चलिए अब हम वेब डिज़ाइनिंग के अंतर्गत CSS को पढ़ने वाले हैं। CSS का जो पूरा नाम है वो आप देख सकते हैं यहाँ पे कैस्केडिंग स्टाइल शीट। ये है क्या, इसके बारे में पूरा डिटेल में हम पढ़ेंगे। पहले जान लेते हैं CSS होती क्या है। CSS के बारे में देखिए, जैसे हम HTML की अगर बात करें तो HTML में आप जब वेब पेज बनाते थे तो आपको एक स्ट्रक्चर बना मिलता है। स्ट्रक्चर मतलब एक, एक खाका तैयार मिलता है। पर अगर बात करें हम उसकी फॉर्मेटिंग की तो फॉर्मेटिंग आपको यहाँ बिल्कुल भी नहीं दिख रही। जैसे देखिए यहाँ पे आपको एच वन में आपने एक हेडलाइन दी है तो एच वन आपका ऑलरेडी दिया हुआ, और अगर हम इसमें कलर फिल करना चाहते हैं तो वो यहाँ पे है नहीं। इसके अलावा हम देखें यहाँ पे देखिए एक पैराग्राफ या फिर एक सब हेड लिया गया है। उसके बाद देखिए बुलेट्स नंबरिंग लिया गया है, मतलब यहाँ पे आपको लिस्ट का प्रयोग किया गया है। फिर आपको देखिए यहाँ पे हेडिंग वन पैराग्राफ लिया गया है, कुछ लिंक का प्रयोग किया गया है, स्टाइल वन, स्टाइल टू, फोर तक। उसके बाद फिर आपका हेडलाइन ली गई है। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं आपको नेक्स्ट फिर पैराग्राफ नजर आ रहा है, नो स्टाइल शीट यहाँ दिख रही है। इसके बाद देखिए साइड बार में फिर साइड हेडिंग दिख रही है और यहाँ पे आपको पैराग्राफ दिख रहा है। तो यहाँ पे आपको किसी भी प्रकार की फॉर्मेटिंग नज़र नहीं आ रही है। तो हम चाहते हैं कि इसमें फॉर्मेटिंग हो, यानी कि इसमें जो फॉन्ट कलर हो, इसमें कुछ बैकग्राउंड आए या फिर इसमें कोई इमेजेस आए, मतलब कहीं पे भी आप इमेज लाना चाहते हैं या फिर कहीं आप जो उसको सजाना चाहते हैं, कलर करना चाहते हैं, तो उसका अपीयरेंस को आप चेंज करना चाहते हैं, तो उन सारी चीज़ों के लिए यहाँ पर ज़रूरी होता है CSS। तो CSS किस प्रकार अपनी भूमिका निभाता है, किस प्रकार उसका प्रयोग करेंगे और कौन कौन सी चीज़ें उसमें होती है, वो सारी चीज़ हम यहाँ पे विस्तार से जानने वाले हैं। तो एक बार फिर से हम देख लेते हैं। देखिए जब हम यहाँ पे देखिए जैसे हमारा ये नॉर्मल वेब पेज है और अगर हम स्टाइल वन पे जाते हैं, स्टाइल सीट वन पे, तो हमको इस प्रकार कुछ सजावट मिलेगी। यानी कि देखिए आपका जो बैकग्राउंड कलर है वो आपका ग्रीन हो गया, उसके बाद सब हेड यहाँ पे आ गई है। साथ ही आप देखिए साइड, साइड बार आ गया और यहाँ पे आपको सारी चीज़ें यहाँ सजी हुई मिल रही है। देखिए जिस स्टाइल सीट पे हम हैं उस पर करंट एक्टिव पोजीशन आपकी नज़र आ रही है, यानी कि ग्रीन दिख रहा है और यहाँ पे आपका उसका कलर चेंज दिख रहा है। फिर आप यहाँ देख सकते हैं, देखिए नेक्स्ट जो दिख रहा है स्टाइल टू, मतलब स्टाइल सीट टू, फिर थ्री, फिर फोर और नो स्टाइल सीट। अगर हम स्टाइल सीट टू पे जाते हैं तो उसके लिए सेम टू सेम जो करंट जो स्टाइल सीट है वो पूरी पूरी चेंज हो जाएगी, मतलब जो एरिया है या डिस्प्ले है वो सारी चीज़ें यहाँ पे चेंज हो जाएगी। देखिए आप जैसे ही स्टाइल स्टाइल सीट टू में जाते हो तो आप यहाँ पे देखिए आ, क्या हो रहा है, पूरा लुक चेंज हो गया है वेब पेज का। और अगर स्टाइल सीट फोर थ्री में जाते हो तो आपका देखिए फिर से वेब पेज यहाँ पे चेंज नज़र आ रहा है। साथ ही आप स्टाइल सीट फोर में अगर जाते हैं तो आपके देखिए इस, इस प्रकार आपका जो है वेब पेज का व्यू या अपीयरेंस नज़र आएगा। तो आप देख सकते हैं आप एक ही वेब पेज में मल्टीपल स्टाइल सीट को अप्लाई कर सकते हैं अलग अलग। मतलब जो स्टाइल सीट होती है वो एक प्रकार से फॉर्मेटिंग का कलेक्शन होती है, यानी कि फॉर्मेटिंग यानी कि कलर हो गया है, हेडिंग, जो भी आपको अलाइनमेंट और जो भी सारी चीज़ें आपको अपीयरेंस चेंज करना है वो सारी चीज़ किस में होती है, CSS में होती है, कैस्केडिंग स्टाइल सीट में होती है। तो हम यहाँ पे मल्टीपल CSS को एक CSS को मल्टीपल वेब पेज में भी यूज़ कर सकते हैं और एक मल्टीपल CSS को एक वेब पेज में भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे चेंज करके देखेंगे, देखिए स्टाइल सीट वन यूज़ करें, टू, थ्री, फोर, और अगर हम नो स्टाइल सीट पर क्लिक, क्लिक करते हैं तो आपको जो पिछला वाला जो व्यू है, ये वाला welcome to my home page, ये इस प्रकार से आपका जो है नॉर्मल HTML का जो स्ट्रक्चर है वो आपको नज़र आएगा। मतलब हम चाहते हैं कि फॉर्मेटिंग करें तो हमको उसके लिए ज़रूरत पड़ेगी CSS की। तो आपका वेब पेज अगर अट्रैक्टिव या आकर्षक नहीं देखेगा तो आप ऑडियंस यानी कि जो रीडर्स होते हैं आपके वेब पेज के, या जो भी आ, मतलब आप वेब पेज में जो भी विजिटर्स होते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा कैसे आएंगे, तो आपका जो वेब पेज है वो आकर्षक तरीके से दिखना चाहिए, तभी आपके जो विजिटर्स है आपकी वेबसाइट में ज़्यादा से ज़्यादा विजिट करेंगे और जो आ, मतलब आकर्षक दिखने के साथ साथ में जो भी रीडर्स है वो ज़्यादा से ज़्यादा आपकी वेबसाइट में आएंगे। ठीक है, तो लोगों को आकर्षित करने के लिए हमारे पास में CSS एक महत्वपूर्ण साधन है जो कि HTML में फॉर्मेटिंग का काम करती है। तो हम इसी के बारे में विस्तार से यहाँ पे जानने वाले हैं। आई होप ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई हो गई हो गई होगी कि CSS क्यों यूज़ होता है। अब CSS के बारे में थोड़ी सी जानकारी देख लेते हैं। जैसे कि आपको पता है CSS यानी कि इसका जो पूरा नाम है वो है कैस्केडिंग स्टाइल शीट। कैस्केडिंग का मतलब होता है कि इसमें तीन प्रकार की स्टाइल शीट होती है, एक तो होती है एक्सटर्नल, एक होती है इंटरनल और एक होती है इनलाइन। तो मतलब ऊपर से लेके नीचे तक ये बहाव होता है, फ्लो होता है। ठीक है, मतलब एक के ऊपर एक हम जो स्टाइल शीट यहाँ पे उपयोग कर सकते हैं, उसी के कारण इसको बोला जाता है कैस्केडिंग। यानी कि बहुत सारी लेयर्स होती है, जैसे सेलेक्टर्स होते हैं। सेलेक्टर्स क्या होते हैं वो हम आगे विस्तार से बात करेंगे। सेलेक्टर्स मतलब होता है जो टैग हम यूज़ कर रहे हैं, जैसे एच वन यूज़ करें तो एच वन के नाम से अगर हमने एक कोई स्टाइल शीट कोई टैग बनाया है स्टाइल का, तो उसे हम एलिमेंट सेलेक्टर बोलेंगे। और अगर हम इसी के बाद में अगर आईडी यूज़ कर लेते हैं आईडी सेलेक्ट होता है, क्लास यूज़ कर लेते हैं क्लास सेलेक्टर होता है, कुछ ग्रुप सेलेक्टर होते हैं, कुछ यूनिवर्सल सेलेक्टर होते हैं। तो ये सारी चीज़ हम यहाँ पे बोल सकते हैं सेलेक्टर। तो सेलेक्टर के द्वारा ही हम यहाँ पे जो है बहुत सारी जो टैग है उनमें स्टाइल अप्लाई कर सकते हैं। तो एक सेलेक्टर यूज़ किए, उसके बाद दूसरा सेलेक्टर को भी उसी के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है कैस्केडिंग इस प्रकार हम बोल सकते हैं। स्टाइल का मतलब होता है कि कोई फॉर्म, कोई मतलब एक प्रकार से प्री डिफाइन जो टेम्पलेट है वो बनी बनाई मिलती है, जिसके कारण उसको जो है वो स्टाइल अप्लाई हो जाती है या फॉर्मेटिंग अप्लाई हो जाती है। और सीट मतलब कंप्लीट रूप से अगर बात करें तो ये जो होती है, जैसे CSS में एक्सटर्नल फाइल बना लिए, इंटरनल बना लिए, तो ये सारी चीज़ यहाँ पे हम देखने को मिलती है। तो CSS का पूरा नाम क्या है, कैस्केडिंग स्टाइल शीट। हम देख लेते हैं जो CSS है वो एक प्रकार की लैंग्वेज है जो कि स्टाइल का काम करती है HTML डॉक्यूमेंट में। मतलब HTML जो है ओनली स्ट्रक्चर बनाने का काम करेगा और CSS आपकी उसमें जो है स्टाइल अप्लाई करने का काम करती है। तो एक प्रकार की लैंग्वेज है ये, और ये डिस्क्राइब करती है कि जो HTML एलिमेंट है वो किस प्रकार शो हो वेब पेज में। ठीक है, वेब पेज जब डिस्प्ले होता है यूज़र के सामने तो वो वेब पेज में जो भी HTML एलिमेंट है वो किस प्रकार डिस्प्ले हो उसको डिफाइन करने का काम करती है CSS यानी कि कैस्केडिंग स्टाइल शीट। ठीक है, इसके अलावा हाँ हमारी जो CSS है वो एक प्रकार से क्या डिस्क्राइब करती है, वो HTML एलिमेंट को डिस्प्ले करने के लिए डिस्क्राइब करती है कि वो स्क्रीन पर कैसे डिस्प्ले हो, मॉनिटर स्क्रीन पर या पेपर पर कैसे डिस्प्ले हो, या कोई अदर मीडिया जैसे एनिमेशन है, ठीक है, फ्लैक्स है, बैनर है, या जो भी अदर चीज़ें मीडिया में आती है उसके अंतर्गत जो HTML डॉक्यूमेंट है या एलिमेंट है वो किस प्रकार डिस्प्ले हो, उन सभी को डिस्क्राइब करने का काम करती है CSS। इसके अलावा हमारे जो CSS है, CSS जो है एक CSS, एक CSS यहाँ पे मल्टीपल वेब पेज को यहाँ पे कंट्रोल करने का काम करती है। मतलब वहाँ हम जो लिंक टैग है, लिंक टैग के माध्यम से एक CSS को मल्टीपल वेब पेज में अप्लाई कर सकते हैं। तो मल्टीपल वेब पेज को कंट्रोल करने का काम करती है एक ही CSS, ठीक है। और जो हम अदर फाइल बनाते हैं एक एक्स्ट्रा नोटपैड में या कोई अदर जो एडिटर है, टेक्स्ट एडिटर, उसमें, तो उसको बोला जाता है CSS फाइल, यानी कि एक्सटर्नल जो फाइल होती है, एक्सटर्नल CSS को ही CSS फाइल के रूप में सेव किया जाता है। तो ये चीज़ आपको क्लियर हुई होगी कि CSS क्या है, ठीक है, समझ में आ गया होगा CSS क्यों यूज़ की जाती है। अब आगे हमको जो है धीरे धीरे सारी चीज़ें इसके अंतर्गत यूज़ करना है, ठीक है। तो चलिए अब देख लेते हैं एक बार और। देखिए जैसे HTML की अगर बात करें तो HTML इस प्रकार से स्ट्रक्चर बनाने का काम करेगा। उस स्ट्रक्चर को अगर व्यवस्थित करना है तो किसकी जरूरत पड़ती है, HTML के साथ में CSS यानी कैस्केडिंग स्टाइल शीट की जरूरत पड़ती है। मैंने बताया था हम वेब पेज डिज़ाइनिंग, जो वेब डिज़ाइनिंग का कोर्स कंप्लीट कर रहा है, जिसके अंतर्गत आपको HTML यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब हम CSS पढ़ रहे हैं, तो CSS के अंतर्गत हम देखिए यहाँ पे इस प्रकार से डिज़ाइन करना सीख जाएंगे। अब ये, ये तो सिर्फ डिज़ाइन हुआ है, अभी काम करेगा कि नहीं, मतलब हाँ ठीक है, जैसे हमने डिज़ाइन कर दिए, पर वो काम करेगा। जैसे हम देखिए ओके बटन पर क्लिक कर रहे हैं, ओके बटन पर हमने क्लिक करे तो हमारा जो है वो काम करना चाहिए या फिर कोई भी एक्शन वहाँ पर होना चाहिए। तो उस एक्शन को अप्लाई करने के लिए हमारे पास में एक और लैंग्वेज की ज़रूरत पड़ती है जिसको बोला जाता है जावास्क्रिप्ट, ठीक है, जावास्क्रिप्ट। तो जावास्क्रिप्ट एक प्रकार की स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है जो कि HTML या कोई अदर लैंग्वेज के ऊपर डिपेंड होकर चलती है। तो हम अभी HTML के ऊपर डिपेंड करके उसको चलाएंगे। तो CSS के जस्ट बाद हम क्या पढ़ेंगे, जावास्क्रिप्ट पढ़ेंगे। तो जावास्क्रिप्ट में क्या होता है, यहाँ पे सजावट हो गई, उसके बाद यहाँ पे देखिए click, click here to play, तो ये देखिए ये प्ले हो जाएगा। और देखिए नए मूव अप मूव डाउन, इस प्रकार मतलब जो है एरो की हमको दे दी गई है। और देखिए प्रीवियस नेक्स्ट यहाँ पे दे दिया गया है। तो ये सारी जो बटन में एक्शन का काम करेगी वो कौन करेगी, जावास्क्रिप्ट करेगी, ठीक है। तो HTML सिर्फ स्ट्रक्चर बनाने का काम करेगा, उसको सजाने का काम कौन करेगा, CSS। और उसमें एक्शन यानी कि उसमें जो एक्टिविटी अप्लाई करने का काम कौन करेगा, जावास्क्रिप्ट करेगा। ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई। आगे और एक दो चीज़ें और है, जैसे कि देखिए ह्यूमन की बात करें हम, हमारी जो बॉडी है, बॉडी में जो कंकाल बनाने का काम करेगी, ठीक है, स्केलेटन सिस्टम जो होता है उसको बनाने का काम कौन करेगा, HTML। उसमें जो, जो भी हमारी जो रक्त रहता है, मतलब जो सारी चीज़ हमारी मतलब बॉडी बनाने का काम, और उसके अंदर जो भी चीज़ें रहती ना कि जो ब्लड है, ब्लड का सर्कुलेशन है और बहुत सारे जो सिस्टम है उसको बनाने का काम कौन करेगा, मतलब जो पहले तो हम CSS की बात कर लेते हैं, CSS, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे देखिए, जब स्केलेटन सिस्टम बन गया तो उसको सजाने का काम कौन करेगा, मतलब एक इंसान टाइप वो देखना चाहिए, मानव टाइप। तो ये देखिए जैसे स्केलेटन और यहाँ वेबसाइट यानी कि मानव बनाने का काम कौन कर रहा है, CSS, और मानव काम करना चाहिए। तो देखिए बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन वगैरह सारी चीज़ वहाँ पे एक्यूरेट हो, सही समय में हो, तो उसको मैनेज करने का काम करेगा JavaScript। तो ये चीज़ समझ में आई। फिर एक चीज़ और देख लीजिए यहाँ पे HTML मतलब नॉर्मल एक रोबोट है, रोबोट का एक स्ट्रक्चर बना दी हमने। दूसरी चीज़ उसको प्रेजेंट कैसे करना, उसका अपीयरेंस कैसे देखना चाहिए, तो सही में आप रोबोट जैसे वो दिखने लगा है। अब रोबोट जैसे दिखने लगा तो पुतला हो गया, पर वो काम करना चाहिए। काम करने के लिए यहाँ पे डायनेमिक रूप देने के लिए, एक्शन करने के लिए यहाँ पे JavaScript का प्रयोग किया जाता है। आई होप ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी, तीनों चीज़ें, ठीक है, कि कौन कौन सी चीज़ें किस लिए यूज़ होती है। जैसे हमने HTML तो कंप्लीट रूप से देख लिया, पिछले जो वीडियो से आप देख सकते हैं, मैं अभी बता देता हूँ कहाँ से मिलेंगे वो। उसके बाद आप देखिए जावा CSS अभी हम कंप्लीट करने वाले हैं और उसके बाद हम JavaScript Complete करेंगे, तो तीनों हमारे यहाँ कंप्लीट हो जाएगी। फिर हम जो है वेब पेज डिज़ाइनिंग के अंतर्गत जो या वेब डिज़ाइनिंग के अंतर्गत हमको Photoshop की ज़रूरत पड़ेगी, Photoshop का भी ट्यूटोरियल में लेकर आऊँगा आगे, और अदर चीज़ें जिसकी भी ज़रूरत पड़ती है वो उन सभी चीज़ों को यहाँ पर लेकर आऊँगा, ठीक है। इसके अलावा देखिए मैंने जैसे बात किया वेब डिज़ाइनिंग कोर्स, तो आपको प्लेलिस्ट में जाना है और इस प्रकार आपको देखिए ये जो है web designing full course for beginners के नाम से यहाँ पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, इसमें आप जाकर पूरा कंप्लीट देख सकते हैं। इसके अलावा देखिए HTML आपको देखना है तो HTML का फुल कोर्स भी आपको मिल जाएगा प्लेलिस्ट में, इनको आपको देखना जाकर, तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा, ये लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी इसकी, ठीक है। और नहीं मिले तो आप प्लेलिस्ट में जाकर भी इसको देख सकते हैं, आसानी से मिल जाएगा। इसके अलावा कंप्यूटर के जो कंप्लीट वीडियो है, जैसे एक्सेल है, MS Word है, या पावर पॉइंट है, MS Access है, या फिर VB.net है, फंडामेंटल कंप्यूटर है, जो भी आप कंप्लीट वीडियो देखना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, तो वो आप देखिए कंप्यूटर कंप्लीट कोर्स यहाँ कैप्सूल के नाम से मिल जाएंगे आपको फुल। देखिए 25 वीडियो यहाँ पे देखने को मिलेंगे, इनकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। यदि आपको यहाँ पे नहीं मिल पाते तो आप एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, Sarkar Study Waves Education. देखिए कहाँ पे मिलेगा, ये प्ले प्ले स्टोर में मिलेगा। इस प्रकार का आप लोगो पहचानते होंगे, ठीक है, Sarkar Study Waves Education. और इसको आपको इंस्टॉल करना है और अपने मोबाइल नंबर से लॉगिन करके आपको सारे कोर्स वहाँ पे दिख जाएंगे, तो उसमें भी जाकर आप पढ़ सकते हैं। PDF भी आपको वहीं पे मिलेगी स्टोर मतलब जो एप्लीकेशन में, तो वहाँ से आप डाउनलोड करके इसको रिवाइज़ कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं हम CSS में हमको पढ़ना क्या क्या है। CSS में देखिए कंटेंट यहाँ पे हम देख लेते हैं। सबसे पहले तो हम CSS के बारे में यहाँ पे देखेंगे, तो CSS के बारे में ऑलरेडी हम देख चुके हैं। तो इंट्रोडक्शन यानी what is CSS, CSS क्या होती है, किस लिए यूज़ होती है, सारी चीज़ें हमको पता है, फिर भी हम एक बार देख लेंगे। फिर उसके बाद हम देखेंगे टाइप्स ऑफ CSS, और ये जो टाइप्स ऑफ CSS है इसमें हम देखिए तीन प्रकार की CSS देखेंगे, साथ ही सेलेक्टर्स के बारे में बात करेंगे, कमेंट्स के बारे में नेक्स्ट में देखिए कमेंट्स क्या होती है। कमेंट्स कुछ ज़रूरी चीज़ें होती है, यानी कि एक एक समझदार जो वेब डिज़ाइनर होता है, मतलब एक अच्छा जो डिज़ाइनर होता है, वो कमेंट का यूज़ ज़रूर करता है। कमेंट दो प्रकार की होती है, एक तो वन लाइन होती है, एक मल्टीपल लाइन होती है। तो यहाँ देखिए कमेंट की यूज़ होती है जब हमने कोई कोड लिखा है, मान लीजिए हमने कोड लिख दिया है और कोई दूसरा वेब डिज़ाइनर उसको पढ़ने वाला है, तो हम चाहते हैं कि वो वेब डिज़ाइनर उसको समझ पाए, तो हम उस कोड के नीचे लिख देंगे कि वो कोड क्यों यूज़ हुआ है। अब वो कोड जो है आपका वेब पेज में रन नहीं होगा, वो सिर्फ इग्नोर कर देगा। वेब पेज इसको क्या कर देगा, इग्नोर। वो सिर्फ किसको देखेगा, बैकग्राउंड में, यानी कि कोड यानी नोटपैड या टेक्स्ट एडिटर में ही देखेगा, वो सिर्फ दूसरे वेब डिज़ाइनर के लिए काम का होगा। तो एक जो कमेंट है काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, हालांकि वेब, वेब पेज इसको इग्नोर कर देता है। दूसरी नेक्स्ट चीज़ यूज़ करेंगे हम कलर, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे CSS में, काफ़ी इंपॉर्टेंट जो भूमिका निभाता है। उसके बाद मेजरमेंट यूनिट, कलर को देने के लिए या फॉन्ट को देने के लिए, कुछ भी चीज़ को देने के लिए हमको यूनिट की ज़रूरत पड़ती है, मेजरमेंट यूनिट। तो वो कौन-कौन सी होती है वो हम यहाँ पर देखने वाले हैं। फिर टेक्स्ट में काम करना देखेंगे CSS के अंतर्गत। फिर फॉन्ट में, फॉन्ट में कैसे काम करते हैं, मार्जिन, मार्जिन में कैसे काम करते हैं, पैडिंग में काम कैसे करते हैं, ठीक है, हाइट और विड्थ, बॉर्डर। तो देखिए बॉर्डर, पैडिंग और मार्जिन, इन चीज़ों को, इन तीनों चीज़ों को मिलाकर हमारा जो है एक चीज़ का निर्माण होता है जिसे हम बोलते हैं बॉक्स मॉडल, ठीक है। तो बॉक्स मॉडल को भी हम यहाँ विस्तार से पढ़ेंगे, किस प्रकार उसको डिज़ाइन करते हैं। हाइट और विड्थ हम देखेंगे यहाँ पे, पैडिंग भी देखेंगे, बॉर्डर, पोजीशंस क्या होती है वो भी हम देखेंगे, आउटलाइन क्या होती है, लिंक स्टाइल क्या होती है, लिंक मतलब जो हाइपर लिंक होती है उसकी स्टाइलिंग कैसे की जाती है, फ्लोट एंड क्लियर भी देखेंगे। जैसे हम तीन बॉक्स लिए हैं पेज में तो उनको किस प्रकार एडजस्ट करना है स्क्रीन पर, वो हम सारी चीज़ यहाँ पे विस्तार से जानने वाले हैं। चलिए एक एक करके हम आगे चलते हैं अब धीरे से। जैसे कंटेंट, कंटेंट में हम पहली चीज़ कवर करते हैं इंट्रोडक्शन। तो इंट्रोडक्शन में मैंने बता चुका हूँ आपको CSS क्या है। CSS का पूरा नाम होता है कैस्केडिंग स्टाइल शीट, ये आप देख चुके हैं, ठीक है। और इसका शॉर्ट फॉर्म होता है CSS। और CSS का जो प्रयोग है HTML डॉक्यूमेंट को डिज़ाइन करने के लिए किया जाता है, ये भी आपको पता चल गया है। इसके अलावा CSS जो है background colour, images, height, width और text, font, font size, layout, इन सभी चीज़ों को अपने अंदर मतलब कंट्रोल करने का काम करती है, ठीक है, अगर हम उसको HTML में यूज़ करते हैं। और काफ़ी आसान है, मतलब एक प्रकार की स्टाइलिंग लैंग्वेज इसको बोला जाता है, जो कि एक वेब पेज या HTML जो डॉक्यूमेंट है उसको कंट्रोल करने का काम करती है, मतलब एक लेआउट देने का काम करती है H T L, H T M L web page को। इसके अलावा HTML पर बोल्ड करने के लिए हम बी यूज़ करते थे, स्ट्रॉन्ग यूज़ करते थे, इटालिक यूज़ कर सकते थे, है ना, स्मॉल यूज़ कर सकते थे, बिग यूज़ कर, तो इन सभी का इस्तेमाल होता था। परंतु CSS के अंतर्गत हम जो है सारी चीज़ें ये अलग से यूज़ होती है, हमको ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पे यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती जब हम CSS का उपयोग करते हैं HTML डॉक्यूमेंट के अंतर्गत। इसका जो सिंटैक्स मतलब हम देखें तो यहाँ देखिए आप देख सकते हैं किसका, जो HTML का। तो अगर टेक्स्ट को बोल्ड करना है HTML के अंतर्गत, अगर टेक्स्ट को बोल्ड करना है तो हम क्या लिखते थे, बी लिखते थे ब्रैकेट के अंदर, मतलब इस प्रकार से एंकर टैग के अंतर्गत बी लिखते थे और अंदर जो टेक्स्ट लिखना है, बोल्ड का जो टेक्स्ट लिखना वो लिखते थे और बी जो टैग है उसको बंद करते थे। इस प्रकार हमारा टेक्स्ट बोल्ड होता था, ठीक है। पर यहाँ देखिए हम अगर बी को डिफाइन करना, जैसे हमने बी लिखे कहीं, ठीक है, तो बी को हम और डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे बी जो है एलिमेंट सेलेक्टर यहाँ पे यूज़ हो रहा है, और फॉन्ट का वेट हम क्या कर देते हैं, फॉन्ट वेट जो एक प्रॉपर्टी है, ये प्रॉपर्टी है। देखिए एक तो सेलेक्टर हो गया, सेलेक्टर डिफाइन करता है कि किस किसको अप्लाई करना है स्टाइल। दूसरा करली ब्रैकेट यहाँ पे शुरू और बंद करने के लिए यूज़ होता है, उसके अंतर्गत हम मल्टीपल प्रॉपर्टी और वैल्यू को यूज़ कर सकते हैं। ये हो गई आपकी प्रॉपर्टी और ये हो गई आपकी वैल्यू। तो आप देखिए जैसे फॉन्ट जो बोल्ड है, बोल्ड की प्रॉपर्टी अगर दो वर्ड में आई है, दो शब्दों में आई है, तो बीच में डैश लग रहा है, और उसके बाद जब वैल्यू लिखना है तो वैल्यू लिखने के लिए हमको सेम कॉलन लगाना पड़ता है, मतलब कॉलन मतलब डबल डॉट, ठीक है, इस प्रकार से। और जब हम वैल्यू लिख देते हैं, वैल्यू लिखने के बाद उसको टर्मिनेट करना तो टर्मिनेट करने के लिए सेमी कॉलन लगाया जाता है। ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, मतलब प्रॉपर्टी लिखे, प्रॉपर्टी लिखने के बाद आपको कॉलन लगाना है, और वैल्यू लिखने के बाद आपको क्या लिखना है, सेमी कॉलन लगाना। तो एक प्रकार से एक प्रॉपर्टी हमारी टर्मिनेट हो गई, यानी कि ये वर्क करेगी। फिर दूसरी चीज़ अगर एंटर करके लिखना है या इसी की साइड में हम लिख सकते हैं, तो हमको यही सेम फॉर्मूला यहाँ पे फॉलो करना है। तो ये कंप्लीट हमारा सिंटैक्स हो गया। कैसे, हमने एलिमेंट टैग जैसे एच वन हमको देना है, जैसे पी देना है, तो पी देना था हमको करली ब्रैकेट यहाँ स्टार्ट करें, और पी के लिए हमने यहाँ पे लिख दिए टेक्स्ट अलाइन, टेक्स्ट अलाइन हमने लिख दिए, और यहाँ पे लगाए हमने क्या कॉलन, और कॉलन लगाने के बाद हमने लिख दिए सेंटर, और सेंटर लिखने के बाद हमने सेमी कॉलन लगाए और करली ब्रैकेट एंड कर दी। तो ये हो गया सेलेक्टर का नाम, ये ब्रैकेट स्टार्ट और एंड, ये हमारे जो हो गए कंट्रोल करते हैं सारे मतलब जो ब्लॉक को। और यहाँ पे एक प्रॉपर्टी का नाम हो गया, प्रॉपर्टी के बाद हमने कॉलन लगाए, कॉलन के बाद हमने वैल्यू लिखे, और वैल्यू लिखने के बाद हमने सेमी कॉलन लगाए। तो इस प्रकार हमारी जो एक सेलेक्टर है उसका काम एंड हो जाता है। तो ये हो गया हमारा सिंटैक्स, ठीक है। इसके बाद हम देख लेते हैं स्टाइल शीट के प्रकार, यानी कि टाइप्स ऑफ स्टाइल। तो तीन प्रकार की स्टाइल शीट होती है। हम यहाँ पे पहले तो यूज़ करना देख लेते हैं, यूज़ ही कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको यहाँ पे आकर समझाऊंगा कौन कौन सी स्टाइल होती है। आप पहले देख लीजिए। एक तो होती है inline style sheet. Inline style sheet आपको यहाँ पे नज़र आ रही। इनलाइन मतलब होता है फॉर जो एलिमेंट के अंतर्गत यूज़ होती है, मतलब जो टैग के अंतर्गत। जैसे मान लीजिए हमने एच वन लिखे और यहीं पे हम लिख देते हैं स्टाइल और इक्वल लगा के डबल कोट के अंदर सारी चीज़ हम लिखते हैं, तो ये कहलाएगी आपकी, ये एक प्रकार से जो इनलाइन है वो एट्रीब्यूट के रूप में यूज़ होती है। एट्रीब्यूट मतलब आपने पढ़े होंगे एचटीएमएल में, एट्रीब्यूट क्या होता है। एट्रीब्यूट मतलब होता है जो भी टैग होता है उसकी एक्स्ट्रा फीचर्स को यहाँ पर डिफाइन करने का काम करता है एट्रीब्यूट। तो एट्रीब्यूट एक स्टाइल हो गई, तो स्टाइल के अंतर्गत ही हम जो यहाँ पे स्टाइल शीट डिफाइन कर सकते हैं। तो इस प्रकार की स्टाइल शीट को हम इनलाइन स्टाइल शीट बोलते हैं, जो कि हमने पहले प्रयोग भी किए थे। फिर एक होती है इंटरनल स्टाइल शीट। तो इंटरनल के लिए हमने हेड सेक्शन ही डिफाइन किया था, मतलब HTML web page के अंतर्गत हेड सेक्शन में जो डिफाइन की जाती है स्टाइल टैग के माध्यम से, तो उसे हम बोलते हैं इंटरनल। और एक होती है एक्सटर्नल। एक्सटर्नल को हमने लिंक टैग के माध्यम से यहाँ पर यूज़ करते हैं। तो ये हो गई एक्सटर्नल CSS। चलिए हम एक आ, पहले तो हम एक वेब पेज बनाते हैं HTML के अंतर्गत, और उसके बाद हम एक एक करके सारी स्टाइल शीट को यहाँ पर यूज़ करेंगे, तो आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा सारी चीज़ें, ठीक है। चलिए एक एक करके यहाँ हम देखने वाले हैं।
हम यूज़ कर लेते हैं। आपको पता होगा हम जब स्टाइल शीट लिखते हैं तो हमको टेक्स्ट एडिटर की ज़रूरत पड़ती है। तो चलिए मैं टेक्स्ट एडिटर भी आपको बता देता हूँ। टेक्स्ट एडिटर क्या होता है। जब हम कोई कोड लिखते हैं तो हमको एक टेक्स्ट एडिटर की ज़रूरत पड़ती है। तो कौन-कौन से हो सकते हैं? सबसे जो स्टैंडर्ड है वो है नोटपैड, ठीक है। और नोटपैड का एक और आता है प्लस प्लस। तो नोटपैड आप बेसिक तौर पर विंडोज़ जब इंस्टॉल करते हैं तो आपको बेसिक तौर पर उसी में मिल जाता है, पर आप इंटरनेट से अगर डाउनलोड करना तो नोटपैड प्लस प्लस आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए मैं गूगल आपका ओपन करके बताता हूँ, Google Chrome notepad plus plus कैसे आपको इंस्टॉल करना है। आप डायरेक्टली गूगल के जो पेज है वहाँ पर आप लिख सकते हैं नोटपैड प्लस प्लस डाउनलोड करके इस प्रकार। तो नोटपैड प्लस प्लस की ये वेबसाइट खुल जाएगी और यहाँ पे आपको इसको खोलना है। तो सबसे लेटेस्ट वर्जन जो notepad plus plus eight point one point two release हो चुका है और इसको आपको जाके क्लिक करना है और यहाँ देखिए डाउनलोड का ऑप्शन लिखा है, तो इसको डाउनलोड कर लोगे तो आपका डाउनलोड हो जाएगा। दूसरी चीज़, आप एक दूसरा जो टेक्स्ट एडिटर है उसका उपयोग भी कर सकते हैं जिसको बोलते हैं सबलाइम, सबलाइम टेक्स्ट। ये काफ़ी अच्छा है, मतलब ऑटो कंप्लीट और जो अपीयरेंस है सारी चीज़ें आपको चेंज मिलती है, मतलब जो आपके कोड लिखने की जो एफिशिएंसी है वो काफ़ी अच्छा बनाती है, मतलब आप काफ़ी स्पीड से यहाँ कोड लिख सकते हैं। तो आपके लिए जो सुटेबल रहे वो आप यूज़ कर सकते हैं, या तो नोटपैड प्लस प्लस यूज़ कर सकते हैं या फिर सबलाइम यूज़ कर सकते हैं। विजुअल बेसिक जो कोड है उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर जो सबलाइम टेक्स्ट है उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ से डाउनलोड फॉर विंडोज़ लिखा है, सबलाइम टेक्स्ट 4 नंबर का जो है उसको आप यहाँ कर सकते हैं। तो इस प्रकार देखिए आपको इस प्रकार का एनवायरनमेंट दिखेगा, काफ़ी अच्छा एनवायरनमेंट आपको नज़र आ रहा है यहाँ पे। तो ये सारी चीज़ आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ जैसे visual basic, visual basic code editor, ठीक है, ये कोड एडिटर भी आप डाउनलोड कर सकते हैं इस प्रकार से, तो ये भी काफ़ी अच्छा है। तो ये तीनों में से कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं, तो आपके लिए काफ़ी आसान हो जाएगा। हम यूज़ करते हैं यहाँ पे, देखिए मैं आपको यहाँ पे सबलाइम पे काम करना दिखाऊंगा। सबलाइम हमने यूज़ करे तो देखिए आपको इस प्रकार का एनवायरनमेंट मिल गया है। तो साइड में देखिए अलग-अलग हो सकता है, प्लस के बटन यहाँ लिए हमने तो एक वेब पेज मतलब एक पेज बन गया है। पेज बन गया तो इसको पहले तो क्या करेंगे हम सेव करेंगे। चलिए यहाँ पे हम एक, एक फोल्डर बना लेते हैं। फोल्डर देखिए एच टी एम एल जो हमारा पेज है ये वाला है ना, जो हमारा फोल्डर है उसी के अंतर्गत अगर हम जाएं यहाँ पे और एक और न्यू फोल्डर मान लेते हैं, किसके नाम से, CSS के नाम से। CSS हम उपयोग कर रहे हैं, तो हम जो है टाइप्स के नाम से, टाइप्स ऑफ CSS के नाम से टाइप्स डॉट एच टी एम एल कर लेते हैं, ठीक है। देखिए टाइप्स डॉट एच टी एम एल जैसे करें हमने तो यहाँ पे हमारा जो है ये किस क्या नाम से सेव हो गया है, वेब पेज के नाम से। जब हम यहाँ पे ब्रैकेट लगाते हैं और एच टी एम एल लिखते हैं, ठीक है, एच टी एम एल लिखते हैं तो देखिए आप यहाँ पे जो है सारी चीज़ आपको ऑटो कंप्लीट मिलेगी जैसे ही आप ऐसा एंटर करते हो, ठीक है।
इस प्रकार। और इस प्रकार एंटर करते देखिए पूरा डॉक्यूमेंट का जो स्ट्रक्चर है, स्केलेटन, वो ऑटोमेटिक आपका आ जाता है, ठीक है। तो ये जो चीज़ हमारे लिए ज़रूरी नहीं उसको हम हटा देते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब आप देखिए यहाँ पे ये चीज़ तो आपको क्लियर होगी जब आप HTML पढ़े होंगे। डॉक टाइप जो रहते हैं, डॉक्यूमेंट टाइप का डेफिनेशन और वर्जन को लिखने के लिए यहाँ पे यूज़ होता है। दूसरा HTML रूट एलिमेंट होता है। उसके बाद हेड आपका पता है, हेड में आपको एक तो टाइटल मिलता है, दूसरी मेटा इन्फॉर्मेशन मिलती है, लाइक CSS मतलब जो कि लिंक टैग यूज़ करना है, JavaScript यूज़ करना है, सारी चीज़ हमको यहाँ पर देखने को मिलती है। नेक्स्ट जो है आपका टाइटल है, टाइटल में तो आप हेडिंग लिखते हो, जो टाइटल आपका शो हो रहा है वो वेब पेज में जो शो कराना वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। तो हम लिख देते हैं टाइप्स ऑफ CSS लिख देते हैं। उसके बाद यहाँ देखिए हेड टैग को हमने बंद कर दिया, टाइटल बंद कर दिया, काम होने के बाद हेड टैग को बंद कर दिया। अब बॉडी, बॉडी में वो चीज़ें लिखी जाती है जो विजिबल रूप से वेब पेज में दिखती हैं। तो हम लिख देते हैं यहाँ नॉर्मली क्या, एच वन लिख देते हैं, ठीक है, एच वन लिख देते हैं। इस प्रकार देखिए ये काफ़ी अच्छा है, ठीक है। जैसे हमने ये लिखे और एच लिखे और वन लिखे, और अगर हम एंटर कर देते हैं तो देखिए हमारा स्टार्टिंग टैग भी मिल जाता है और क्लोजिंग टैग भी। तो सबलाइम में हमको काफ़ी आसानी होती है। मैंने पिछले जो HTML है उसमें आपको नोटपैड का उपयोग करना दिखाया था, नोटपैड प्लस प्लस का। इसमें हम जो है सबलाइम टेक्स्ट का उपयोग करना देख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ हम लिख देते हैं जैसे कि दिस इज़ हेडिंग, ठीक है, हेडिंग वन इस प्रकार लिख देते हैं। और एक और लिख देते हैं हम यहाँ पे पैराग्राफ, ये पैराग्राफ लिखे, एंटर करें, पैराग्राफ में हम लिख देते हैं दिस इज़ फर्स्ट पैराग्राफ, इस प्रकार लिख देते हैं, ठीक है, इस प्रकार लिख देते हैं और हो गया। अब इसको हम कर देते हैं सेव, सेव करते हैं और हम कहाँ जाते हैं, डेस्कटॉप में। ये फोल्डर हम ओपन कर लेते हैं यहाँ पे और डेस्कटॉप में जाते हैं, HTML के अंतर्गत जाकर CSS में जाते हैं और ये टाइप्स को ओपन करते हैं। तो देखिए दिस इज़ हेडिंग वन और this is para first paragraph, इस प्रकार हमने लिखे। हम चाहते हैं इसमें कुछ हम फॉर्मेटिंग करें, तो फॉर्मेटिंग किसके माध्यम से की जाएगी, है मतलब जो HTML के अंतर्गत स्टाइल यूज़ कर रहे हैं हम उसके अंतर्गत। तो पहली तो होती है इनलाइन। इनलाइन कैसे यूज़ करते हैं, जैसे देखिए ये लिखा हमारा टैग, टैग कौन सा लिखा है एच वन और दूसरा लिखा है पी। तो इसी के अंतर्गत हम स्पेस देकर अगर स्टाइल यूज़ करते हैं ऐसा, देखिए स्टाइल यूज़ करें, इक्वल लगा और डबल कोट के अंदर हमारा आ गया। हम चाहते हैं कि इसका टेक्स्ट अलाइन हो, टेक्स्ट अलाइन हो और टेक्स्ट अलाइन क्या हो जाए, सेंटर, ठीक है, इस प्रकार। तो देखिए जैसे हमने प्रॉपर्टी लिखे, तो प्रॉपर्टी जब दो शब्दों में है तो बीच में डैश का साइन लगाना है, ठीक है, और वो ऑटोमेटिक भी लगा जाएगा अगर टेक्स्ट एडिटर आपका है ए, मतलब सक्षम। दूसरी चीज़ आप देख सकते हैं टेक्स्ट अलाइन के बाद में आपको डबल डॉट यानी कि कॉलन लगा हुआ है, और जब वैल्यू लिख देते हैं हम तो सेमी कॉलन लगा, फिर स्पेस देकर आप इसी के साइड में एक और लिख सकते हैं। तो यहाँ सिर्फ आप कलर लिख सकते हैं, कलर मतलब इसका कलर अप्लाई करने के लिए, तो मैं बता भी दूंगा प्रॉपर्टी सारी यूज़ करना आगे हम धीरे धीरे देख लेंगे। एंटर करें तो कलर को हम कर देते हैं, देखिए यहाँ पे रेड कर देते हैं।
ठीक है, यहाँ पे हमने रेड करे, डार्क रेड कर देते हैं, तो डार्क रेड के नाम से एक प्रॉपर्टी है, मतलब वैल्यू है, वो आ गई। तो देखिए यहाँ पे हमने एच वन के अंतर्गत ही स्टाइल ली है, स्टाइल एट्रीब्यूट ली है, एट्रीब्यूट को ही हम इनलाइन बोल सकते हैं, ठीक है, इनलाइन। और यहाँ पे हमने देखिए डबल कोट के अंदर क्या लिए हैं, टेक्स्ट अलाइन सेंटर। जो चीज़ मैंने बताया यहाँ पे रूल क्या है कि भाई यहाँ पे आपको कॉलन लगाना है किसके बाद में, प्रॉपर्टी के बाद में, और जब वैल्यू लिख दो तो सेमी कॉलन लगाना है। जब दूसरी प्रॉपर्टी आपको लिखना है तो फिर से आपको जो प्रॉपर्टी लिखकर कॉलन लगाना, फिर आपको जो वैल्यू है वो लिखकर सेमी कॉलन लगाना। तो इस प्रकार आपका स्पेस देकर यहाँ पे बहुत सारी प्रॉपर्टी और वैल्यू हम लिख सकते हैं। और लास्ट में हमारा जो डबल कोट है वो बंद हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि स्टाइल का अंतर्गत जो है डिफाइन किया गया है। अब हम कर देते हैं देखिए यहाँ पे पी, पी के अंतर्गत हमारे स्टाइल देते हैं। तो स्टाइल हम देख सकते हैं, देखिए पी को क्या करना है, पी को हम कर देते हैं टेक्स्ट अलाइन, टेक्स्ट अलाइन कर देते हैं, ठीक है, ये हम पी को टेक्स्ट अलाइन कर देते हैं। टेक्स्ट अलाइन इसको क्या कर देते हैं, राइट कर देते हैं, ठीक है, राइट कर दिए। और इसके कलर को क्या कर देते हैं, कलर को कर देते हैं इसके ग्रीन, ठीक है, ये ग्रीन कर दिए इस प्रकार, ठीक है, दो चीज़ हो गई। अब हम इसको करते हैं सेव, सेव कर देते हैं और हम जाते हैं हमारे पेज में, कहाँ पे वेब पेज खुला हुआ है, रिफ्रेश करते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे डार्क रेड आ गया है, ठीक है, हेडिंग आ गई, सेंटर भी आ गया, और एक पैराग्राफ है जो कि ग्रीन कलर में आ गया है। ग्रीन कलर मैं बड़ा करके दिखाता हूँ, ग्रीन कलर में आ गया है और राइट अलाइनमेंट भी आ गया है। तो हमने दो चीज़ें दिए थे, किसमें, एच वन में भी दो चीज़ दिए थे और एक पैराग्राफ में भी दो चीज़ दिए थे। तो हमने देखिए स्टाइल का प्रयोग किए हैं किसमें, एलिमेंट के अंतर्गत रहकर ही स्टाइल का प्रयोग किए हैं, यानी कि इनलाइन स्टाइल सीट यहाँ पे उपयोग हुई है। दूसरी चीज़, अगर हम इंटरनल स्टाइल सीट यूज़ करते हैं तो इंटरनल के लिए हमको क्या यूज़ करना पड़ता है, चलिए इनलाइन तो हमने कर ली है, इंटरनल करते हैं। इंटरनल के लिए आपको देखिए टाइटल में जाना पड़ता है, टाइटल के जस्ट नीचे आप एंटर करोगे और आपको स्टाइल टैग लिखना है। ये देखिए स्टाइल साइड स्टाइल जो टैग है वो लिखे और एंड वाले को हमने नीचे कर दिए। अब ये जो टाइप्स है, ये टाइप्स को आप लिखना हो नहीं लिखना हो वो आपकी मर्जी, नहीं भी लिखोगे तो काम नहीं करेगा, मतलब काम ऐसा कोई इफेक्ट नहीं करेगा, इसको हम हटा देते हैं, लिखोगे भी तो भी अच्छी बात है, ठीक है। तो यहाँ देखिए स्टाइल में हम लिख देते हैं। अब आपको यहाँ पे तीन चीज़ें ध्यान रखना है। सेलेक्टर्स, सेलेक्टर्स एक होता है देखिए एच वन हम नॉर्मली लिख देते हैं तो वो होता है क्या, एलिमेंट सेलेक्टर। और अगर हम डॉट लगा के हेड वन लिख देते हैं तो डॉट हो गया, ये देखिए क्लास सेलेक्टर हो गया। ये क्या होता है सारी चीज़ हम उपयोग करना देखेंगे। यदि आप यहाँ पे हैश लगा के हेड लिख देते हो हेड वन, तो ये हो गया आईडी टैग। और अगर आप कॉमा लगा लगा बहुत सारी चीज़ लिख देते हैं, जैसे एच वन है, कॉमा पी है, कॉमा और कुछ हम लिख देते हैं तो ये ग्रुपिंग हो गया। या फिर आप इस प्रकार भी लिख देते हैं, इस प्रकार लिख देते हैं तो इस प्रकार आप नॉर्मली स्टाइल लिख देते हो स्टार लगाकर, तो वो आपका यूनिवर्सल सेलेक्टर हो गया। तो चारों चीज़ें, पांचों चीज़ें हम उपयोग करना देखेंगे। अभी हम जो है क्या क्या यूज़ की हमने, एच वन यूज़ किए हैं और पी यूज़ किए हैं, तो हम एच वन को दे देते हैं।
एच वन हम यहाँ यूज़ करते हैं। देखिए एच वन के अंतर्गत हम यहाँ पे देख लेते हैं। अभी हमने क्या क्या चीज़ें दी हैं, देखिए टेक्स्ट अलाइन दे दिया है और कलर दे दिया है, ठीक है। अब हम यहाँ देखिए जैसे हमने कलर ली है, कलर हम ले लेते हैं और कलर लेने के बाद इसको कर देते हैं क्या, ग्रीन कर देते हैं, ठीक है। और एंटर करते इस प्रकार एंटर कर करके लिख सकते हैं। और टेक्स्ट अलाइन भी ले लेते हैं फिर से, और टेक्स्ट अलाइन लेने के बाद इसका जो हम राइट ले लेते हैं, ठीक है। दो चीज़ें लिए। उसके बाद हम पैरा पी भी ले लेते हैं और पी लेने के बाद हम देखिए इस प्रकार लेते हैं और इसमें भी हम ले लेते हैं कलर ले लेते हैं। यहाँ कलर कौन सा लिए हमने पैराग्राफ में, देखिए यहाँ पे ग्रीन कलर लिए तो यहाँ पे हम ले लेते हैं रेड, ठीक है, या फिर और कुछ ले लेते, चलिए डार्क रेड ले लेते हैं। और उसके बाद टेक्स्ट अलाइन हम ले लेते हैं, टेक्स्ट अलाइन हम ले लेते हैं, इसका आ, सेंटर ले लेते हैं। तो आप देखिए जब हम यहाँ स्टाइल उपयोग करें हैं और अंदर भी हमारी स्टाइल उपयोग है, देखिए यहाँ पे एक है हमारी एच वन और एच वन के अंतर्गत हमने लिए स्टाइल, जिसके अंतर्गत टेक्स्ट अलाइन सेंटर लिए, कलर हमने लिए डार्क। उसके बाद हमने यहाँ पे देखिए पी में भी स्टाइल ली है, टेक्स्ट अलाइन और कलर दोनों चीज़। और यहाँ पे इंटरनल के अंतर्गत भी हमने दो चीज़ें प्रॉपर्टी ली हैं, कौन कौन सी, इसको हम आगे कर देते हैं, ठीक है। ये यहाँ पे अलाइन ठीक रहेगा। यहाँ देखिए ध्यान से, तो हमने देखिए दो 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 प्रॉपर्टी मतलब ओवर ओवर राइड हो रही है, मतलब यहाँ पे भी वही प्रॉपर्टी यूज़ की गई है और यहाँ पे भी, पर वैल्यू चेंज है। तो हम देख लेते हैं हमारी जो वैल्यू है वो क्या दी गई है, सेंटर अलाइन दिया गया है और डार्क रेड दिया गया है। और यहाँ पे हम जो है पैराग्राफ में भी मैंने उसी प्रकार दिया हूँ। जब हम रिफ्रेश करते हैं तो देखिए कोई चेंजेस नज़र आ रहा है क्या, नहीं आ रहा है। जबकि हमने ऊपर देखिए क्या दी है, कलर हमने हेडिंग का ग्रीन दी है, जबकि यहाँ रेड आ रहा है, और अलाइनमेंट हमने राइट दी है, जबकि यहाँ सेंटर आ रहा है। और पैराग्राफ में हमने देखिए डार्क रेड दी है और सेंटर दिए, तो डार्क रेड नहीं आ रहा है, ग्रीन आ रहा है और सेंटर भी नहीं आ रहा है। मतलब क्या हो रहा है, जब हम दो स्टाइल सीट उपयोग करते हैं, मतलब एक तो इंटरनल उपयोग कर रहे हैं, दूसरी हमने इनलाइन यूज की है, है ना। तो पहले काम मतलब प्रायोरिटी अगर देखें तो प्रायोरिटी पहले किसकी आ रही है, इंपॉर्टेंट कौन है पहले, इनलाइन है। तो मतलब जो टैग के साथ में यूज़ हुई है इनलाइन एट्रीब्यूट के रूप में, वो पहले काम करेगी आ, किसकी अपेक्षा, ये इंटरनल की अपेक्षा। तो इंटरनल क्या है, देखो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, सबसे पहले ये वर्क करेगी इनलाइन, दूसरे नंबर पर कौन वर्क करेगी, स्टाइल जो हमने इंटरनल यूज़ की है। तो आप समझ गए होंगे दोनों में सबसे ज़्यादा पावरफुल कौन सी है, इनलाइन है, जो कि यहाँ पे यूज़ होती है, ठीक है। तीनों में फ़र्क बताऊंगा मैं कि कौन सी मतलब यूज़ करना चाहिए, कौन सी कब यूज़ करना चाहिए, सारी चीज़ें हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो देखिए आप समझ गए। अगर मान लो मैं यहाँ से स्टाइल को हटा देता हूँ, ये ये वाली, ठीक है। यहाँ देखिए जब मैं स्टाइल को हटा दिया तो आप देखिए जो हेडिंग है, हेडिंग का कलर कैसा होगा, ग्रीन हो गया और अलाइनमेंट राइट हो गया। किसका काम किया है, इंटरनल स्टाइल शीट का जो वैल्यू और प्रॉपर्टी है वो काम की है। उसके बाद पैराग्राफ की अभी भी काम नहीं कर रही, मतलब पैराग्राफ में अभी भी internal style inline style sheet हमारी अप्लाई है। तो इसको भी आप बंद कर दो, मतलब हटा दो और सेव करो और रिफ्रेश करो। तो आप देखिए यहाँ पे वर्क कर लिया। आप समझ गए होंगे इनलाइन कहाँ यूज़ होती है, टैग के अंतर्गत यूज़ होती है, और इंटरनल कहाँ यूज़ होती है, हेड के अंतर्गत। अब हम देखिए इसी को हम एक एक्सटर्नल फाइल में बनाकर देखते हैं। तो हम देखिए यहाँ पे एक types dot H T M L हमारा दिख रहा है, तो एक न्यू फाइल बना लेते हैं। न्यू फाइल हमने बनाए और इसको सेव कर देते हैं। इसको सेव करते हैं इसी के अंतर्गत CSS के नाम से, मतलब एक types dot C S S के नाम से। CSS एक एक्सटर्नल फाइल होती है, ये हमको पता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे देख लेते हैं, देखिए एच वन हम लेते हैं, ठीक है, और एच वन को हम देखिए फिर से यहाँ पे कलर दे देते हैं। कलर हम दे देते हैं इसका रेड दे देते हैं, डार्क रेड, ठीक है। और हम जो है इसका टेक्स्ट अलाइन दे देते हैं। टेक्स्ट अलाइन हम क्या दे देते हैं, लेफ्ट दे देते हैं, ठीक है, ये लेफ्ट दे दिए। और एक पैराग्राफ भी ले लेते हैं, ठीक है, पी भी ले लेते हैं, और पी के लिए भी हम देखिए यहाँ पे आ, कलर ले लेते हैं। कलर जैसे ही हमने लिए तो कलर इसका कर देते हैं हम ग्रीन फिर से, ठीक है। और इसका जो टेक्स्ट अलाइन है वो क्या कर देते हैं, टेक्स्ट अलाइन हम इसका कर देते हैं लेफ्ट, ठीक है। अब आप देखिए ये हम सेव कर देते हैं, ठीक है, सेव कर दिए, सेव कर दिए। अब हम यहाँ पे इसका यूज़ करना देखेंगे, ठीक है। रिफ्रेश करते हैं पहले, तो देखिए कोई इफेक्ट तो हुआ नहीं, कोई इफेक्ट कैसे नहीं हुआ। देखिए ये जो फाइल है ये टाइप्स वाली ये अलग है और types dot H T M L भी अलग है, ठीक है। तो मान लो हम इसको कर देते हैं कमेंट, पहले हम इसको कर देते हैं कमेंट, ठीक है, इसको हम कमेंट में यूज़ कर लेते हैं। चलिए इसको पहले हटा देता हूँ मैं, यहाँ पे इसको हम जो है हटा देते हैं, ठीक है। सेव करते हैं, देखिए ये नॉर्मल में आ गया, जबकि हमारे पास में types dot C S S external file है। तो अब देखिए ये फाइल अलग है और ये फाइल अलग, दोनों एक दूसरे को पहचान रहा है क्या? बिल्कुल नहीं पहचान रहा है। तो ये जो CSS है इसको बताना पड़ेगा ये डॉट एच टी एम एल वाले को कि भाई ये CSS नाम की एक फाइल है जो इसमें यूज़ करने के लिए बनी है। तो इसको बताने के लिए एक टैग होता है, तो हम यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं, देखिए यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं लिंक टैग। कहाँ पे यूज़ करना है? लिंक जैसे ही हम यूज़ करें हेड के जस्ट नीचे टाइटल है, टाइटल के नीचे लिंक टैग यूज़ करना है, जिसमें रिलेशन किस टाइप का है, स्टाइल शीट टाइप का है, और टाइप्स कैसा है, टाइप्स ये जो है टेक्स्ट या CSS है, और एच आर ई एफ में आपको नाम देना है। नाम क्या है? नाम है types dot C S S, types dot C S S. अब टाइप्स नहीं लिखना, ओनली टाइप है, type dot C S S. एक और चीज़ कंडीशन ध्यान रहे ये चीज़, जो type dot C S S है वो कहाँ सेव होनी चाहिए, जहाँ type dot H T M L save है, मतलब जहाँ वेब पेज सेव है वहीं पे आपकी CSS सेव होनी चाहिए, तभी नॉर्मल इस प्रकार आप यूज़ कर सकते हैं। नहीं तो आपको उसका पूरा यू आर एल लिखना पड़ेगा कि कौन से फोल्डर में है, किस ड्राइव में है, सारी चीज़ें। तो आप दोनों चीज़ों को एक ही जगह सेव कर दें तो आपकी जो सारी चीज़ है वो आ, काम कर लेगी। चलिए सेव करते हैं और यहाँ देखिए ये काम कर लिया। मतलब हमने यहाँ पे किसी प्रकार की स्टाइल शीट नहीं दी, हमने कहाँ दी है, एक एक्सटर्नल फाइल में स्टाइल शीट बनाकर दी है, जो कि आपकी किस किससे आई है, लिंक टैग के माध्यम से यहाँ पे लाई गई है और अप्लाई हो गई यहाँ पे। पर हम यहाँ पे जो चीज़ हमने उठाए थे, चलिए यहाँ पे मैं जो हमने एक, चलिए स्टाइल फिर से प्रयोग कर लेते हैं, स्टाइल टैग, ठीक है, जो इंटरनल स्टाइल है वो उपयोग कर लेते हैं फिर से। मान लो एच वन है और एच वन को हम इस प्रकार लिख देते हैं, कलर, कलर हमने उसमें क्या दी है, कलर हम दे देते हैं यहाँ पे येलो दे देते हैं, ठीक है, येलो दे देते हैं और इसका टेक्स्ट अलाइन हम दे देते हैं, क्या टेक्स्ट अलाइन दे देते हैं राइट, ठीक है। चलिए अभी क्या आ रहा है, this is heading red colour में आ रहा है और लेफ्ट अलाइन आ रहा है और हम इसको रन करते हैं तो दिस इज हेडिंग क्या आ रहा है, येलो में आ जा रहा है और राइट अलाइनमेंट जा रहा है, ठीक है। जबकि एच वन में हमने यहाँ कलर डार्क रेड दी हैं और टेक्स्ट अलाइन लेफ्ट दी हैं और यहाँ आ कैसे रहा है, राइट साइड में आ रहा है, येलो में आ रहा है। तो हमने येलो कहाँ पे दिए हैं, इंटरनल के अंतर्गत। तो आपको ध्यान रहे कि जब एक्सटर्नल और इंटरनल की बात हो तो काम कौन करेगा, पहले इंटरनल ही काम करेगा, एक्सटर्नल काम नहीं करेगा। तो आपको यहाँ पे ध्यान रहे, देखिए मैं आपको वहाँ पे चल के बताता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले की अगर बात करें तो सबसे पहले आपकी जो यहाँ पे जो है इनलाइन काम करेगी, उससे छोटी कौन सी होगी, इंटरनल होगी, ठीक है, और उससे छोटी कौन सी होगी, एक्सटर्नल होगी। ये चीज़ आपको ध्यान रखना, मतलब सबसे पहले पावरफुल अगर यूज़ हुई है, सेम प्रॉपर्टी है, सेम मतलब वैल्यू चेंज है, तो सेम प्रॉपर्टी है तो यहाँ पे सबसे पहले इनलाइन उपयोग होगी, फिर इंटरनल उपयोग होगी और फिर एक्सटर्नल उपयोग होगी। तो ये क्रम आपको पता होने चाहिए। और अगर यहाँ पे इनलाइन उपयोग नहीं हुई है, इंटरनल भी उपयोग नहीं हुई तो एक्सटर्नल ऑलरेडी काम करेगी, पर इंटरनल उपयोग हुई है तो एक्सटर्नल वहाँ पर क्रॉस हो जाएगी और इंटरनल काम करेगी। तो हमने तीनों चीज़ें देख ली है, कौन कौन सी, इनलाइन भी देख लिए जो कि एलिमेंट के अंतर्गत यहाँ पे यूज़ होती है इस प्रकार स्टाइल एट्रीब्यूट के माध्यम से। एक होती है स्टाइल जो टैग होता है उसके माध्यम से जो कि हेड सेक्शन में उपयोग होती है। उसके बाद नेक्स्ट जो होती है लिंक टैग, मतलब लिंक के माध्यम से यहाँ पे लाई जाती है एक्सटर्नल जो CSS फाइल है वो। तो वेब पेज को डिज़ाइन करने के लिए इनलाइन, इंटरनल और एक्सटर्नल CSS का इस्तेमाल किया जाता है, ये चीज़ आपको पता चल गई है, ठीक है। अब इनलाइन के बारे में थोड़ी चीज़ें जान लेते हैं जो कि हमने प्रयोग कर लिए है। आई होप सारी चीज़ें आपको पता चल गई होगी, फिर भी हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो इनलाइन CSS ये स्टाइल एट्रीब्यूट के द्वारा दी जाती है और इनलाइन CSS ये सिर्फ जो है उसी एलिमेंट पर अप्लाई होती है जिस एलिमेंट पर उसे दिया जाता है। मान लीजिए हम चलते हैं वापस यहाँ पे और मैं आपको यहाँ पे फिर से वेब पेज में दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए ये एच वन है, एच वन के अंतर्गत हम स्टाइल देते हैं, ठीक है, स्टाइल देते हैं और यहाँ पे हम जो है कलर दे देते हैं। आ, कलर देने की अपेक्षा जो है फ़ॉन्ट के साइज़ दे देते हैं, फ़ॉन्ट के साइज़ दे देते हैं और यहाँ पे हम दे देते हैं इसके साइज़ को थ्री ई एम दे देते हैं, ठीक है, इस प्रकार। तो हम इसको रन करते हैं अब, ठीक है, देखिए ये बड़ा हो गया। पर ये जो स्टाइल के अंतर्गत फॉन्ट साइज दी है थ्री ई एम, ये किसके अंतर्गत वर्क कर रहा है, सिर्फ ये एच वन के लिए काम कर रहा है, पी के लिए काम कर रहा है क्या, या कोई अदर एच टू या एच थ्री हम देंगे उसके लिए काम कर रहा है, बिल्कुल नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि ये सेपरेट जो है इसी के लिए डिफाइन किया गया है, जो कि एट्रीब्यूट है के रूप में यूज़ किया गया है एच वन के अंतर्गत। पर यदि हम इंटरनल की बात करें तो इंटरनल में अब एक और चीज़ है, ये कठिनाई होती है तो हम क्या करते हैं, दूसरे में हम उपयोग करते हैं, तो उसी कठिनाई से बचने के लिए हमने किसका उपयोग करे थे, इंटरनल का। तो इंटरनल में हम देखिए एक एच वन डिफाइन किए तो एच वन के द्वारा दूसरी एच वन में भी ये उपयोग होगा।
पर एक और चीज़ ध्यान दीजिए, जब हम एक वेब पेज बनाते हैं तो चलिए एक वेब पेज के लिए हमने स्टाइल लिख दी, पर हम मल्टीपल वेब पेज बना रहे हैं तो मल्टीपल के लिए ये कोड को हम बार बार हर एक में कॉपी करेंगे क्या? बिल्कुल नहीं करेंगे। तो उसी समस्या से बचने के लिए हम यहाँ पे एक्सटर्नल CSS उपयोग करते हैं। तो एक्सटर्नल में हमने पूरा कोड लिख दिए और कोड लिखने के बाद हमने जो है यहाँ पे सिर्फ हर एक वेब पेज में लिंक टैग के माध्यम से उसको अप्लाई कर दिया, ठीक है। तो इससे क्या होगा, हमारी एक ही CSS जो है मल्टीपल वेब पेज को कंट्रोल करेगी। तो सभी CSS का अपना एक महत्व है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, सभी अपनी जगह में इंपॉर्टेंट है। तो देखिए मैंने क्या बताया यहाँ पे, इनलाइन CSS जो है उसी टैग में, मतलब एच वन है तो एच वन में ही अप्लाई होगी, दूसरे टैग में अगर अप्लाई करना तो उसमें फिर से डिफाइन करना होता है। ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। दूसरी चीज़ यहाँ देखिए, इनलाइन जो CSS है ये अलग अलग एलिमेंट के लिए अलग अलग दी जाती है। मान लो हमने एच वन लिखे, ठीक है, तो एच वन में अलग दे सकते हैं, फिर दूसरी एच वन लिए तो एच वन दूसरी एच वन में अलग दे सकते हैं, पी में अलग दे सकते हैं। स्टाइल एट्रीब्यूट को हेड एलिमेंट पर या बॉडी एलिमेंट पर जो है डिफाइन किया जा सकता है, तो वो इंटरनल के अंतर्गत यहाँ पे आ सकती है, ठीक है। तो देखिए इस प्रकार हम इसका एग्जाम्पल भी देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे हमने देखिए बॉडी के अंतर्गत ली है, बॉडी एक प्रकार का क्या है, टैग है, और उसके अंतर्गत स्टाइल एट्रीब्यूट के रूप में लिया गया है, और बैकग्राउंड कलर क्या ले लिए हैं, येलो। तो हम यहाँ पे देखिए बॉडी के अंतर्गत बैकग्राउंड कलर ले सकते हैं। तो बॉडी कहाँ यूज़ हुई है, ये देखिए यहाँ पे बॉडी यूज़ हुई है। तो देखिए पहले हमने लिए स्टाइल, ठीक है, स्टाइल ले लिए, और यहाँ पे हम जो है बैकग्राउंड कलर ले सकते हैं। बैकग्राउंड कलर क्या ले लेते हैं हम, यहाँ पे ले लेते हैं बैकग्राउंड कलर ग्रे, ठीक है, ये ग्रे ले लिए और इसको सेव कर दिए। जब हम इसको रिफ्रेश करते हैं तो हमारी बॉडी का बैकग्राउंड कलर क्या हो जाएगा, ग्रे हो जाएगा। ये चीज़ आपको पता चल गई। उसी प्रकार आप देखिए फॉन्ट साइज ले सकते हैं, अभी हमने लिए थे हेडिंग का। उसके बाद स्टाइल जो है एच वन दूसरा, उसका बैकग्राउंड कलर चेंज कर सकते हैं। मान लो हमने ये जो एच वन है ये स्टाइल ली है, और यहीं पर हम ले लेते हैं क्या, बैकग्राउंड कलर। बैकग्राउंड कलर हम ले लेते हैं इसका क्या, ब्लैक ले लेते हैं, क्योंकि फॉन्ट किस प्रकार में है, ये ब्लैक हमने ले लिए, ठीक है। और यहाँ इसको जाके रिफ्रेश करते हैं, ये देखिए इसका बैकग्राउंड कलर क्या आ गया, this is heading back black colour में आ गया, और येलो इसका क्या है, कलर है। तो ये दोनों चीज़ हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद कलर हमने ले चुके हैं, ठीक है, फॉन्ट वेट नॉर्मल लेना है, तो ये हम सारी चीज़ें किसके अंतर्गत यूज़ कर सकते हैं, उसी एलिमेंट टैग के अंतर्गत ही उपयोग कर सकते हैं स्टाइल एट्रीब्यूट के माध्यम से। डबल कोट के अंतर्गत लिखना है आपको प्रॉपर्टी, फिर कॉलन लगा के वैल्यू, और फिर सेमी कॉलन लगा के उसको टर्मिनेट करना है। तो ये चीज़ आपको पता चल गई, ठीक है। नेक्स्ट जो आती है इंटरनल CSS। तो इंटरनल का मतलब होता है जो कि हेड टैग में लिखी जाती है। तो ये चीज़ आपको देख लिए किस प्रकार लिखी जाती है, स्टाइल टैग के माध्यम से लिखी जाती है। टाइप हम दे सकते हैं, नहीं देना तो कोई दिक्कत नहीं, और इस प्रकार स्टाइल के माध्यम से बंदी हो जाती है। तो स्टाइल एलिमेंट द्वारा यहाँ पे डिफाइन की जाती है, ठीक है। और ये जो इंटरनल CSS है एक वेब पेज के सभी एलिमेंट के लिए होती है, सिर्फ एक वेब पेज की बात की जा रही है। अगर मल्टीपल वेब पेज की बात होती है ये काम नहीं करेगी, मल्टीपल वेब पेज में ये काम नहीं करती, सिर्फ एक वेब पेज में काम करती है। तो ये हेड के अंतर्गत स्टाइल एलिमेंट जो है इसके अंदर लिखी जाती है।
जैसे देखिए यहाँ में हेड लिए, हेड के बाद हमने स्टाइल ले लिए, ठीक है, और स्टाइल लेने के बाद हमने देखिए बॉडी, बॉडी के लिए एलिमेंट टैग है, मतलब एक सेलेक्टर है, ठीक है। सेलेक्टर मतलब क्या होता है, जो कि काम करता है आ, सिर्फ जो हम बॉडी डिफाइन कर रहे हैं हमने टैग, तो उसमें ऑटोमेटिक काम कर लेता है, तो ये एलिमेंट सेलेक्टर है। तो बॉडी का बैकग्राउंड कलर हम यहाँ ले सकते हैं, ठीक है। जैसे हम देखिए, जैसे मान लीजिए हमने देखिए बॉडी के अंतर्गत क्या दिए हैं, बैकग्राउंड कलर ग्रे दिए हैं, और यहाँ पे हम ये देखिए इंटरनल के अंतर्गत ले लेते हैं बॉडी, और यहाँ ले लेते हैं इस प्रकार, तो इस प्रकार लिए बैकग्राउंड कलर, बैकग्राउंड कलर हम ले लेते हैं यहाँ पे आ, क्या ले लेते हैं, ग्रीन, ठीक है। इसको हम सेव कर देते हैं और यहाँ पे जो वेब पेज है उसमें जाकर रिफ्रेश करते हैं। तो अभी बॉडी का जो कलर है, बैकग्राउंड कलर, वो ग्रे क्यों आ रहा है? ग्रे इसलिए आ रहा है क्योंकि हमने देखिए उसका खुद का, मतलब यहाँ पे हम हटा देते हैं ये इनलाइन वाला, इनलाइन में अगर हटा देते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे हम जो है इसको, ये देखिए अभी ग्रीन वाला जो टेक्स्ट है वो नहीं दिख रहा पैराग्राफ का, तो ग्रीन टेक्स्ट को हम क्या कर देते हैं, उसको चेंज कर देते हैं। CSS वाले जा उसमें जाकर ग्रीन को हम कर देते हैं येलो, ठीक है, और यहाँ जाकर रिफ्रेश करिए, देखिए येलो पैराग्राफ भी दिख रहा है और ये भी दिख रहा है। तो हम समझ गए यहाँ पे देखिए बॉडी का जो, और एच वन हमने डिफाइन करके देख लिया ऑलरेडी, बैकग्राउंड कलर हम दे सकते हैं इसमें। उसके बाद एक और चीज़ हम देखिए यहाँ पे जो एलिमेंट सेलेक्टर है ये दिए, और डॉट लगाकर अगर देते हैं तो डॉट लगाकर हम यहाँ पे दे सकते हैं क्लास के रूप में। तो क्लास उपयोग कैसे करना वो हम देख लेते हैं। चलिए यहाँ पे उपयोग करना बताता हूँ मैं आपको क्लास। जैसे हम यहाँ पे चलते हैं, ठीक है, और बॉडी के बाद यहाँ पे हम ले लेते हैं डॉट हेड वन के नाम से, ठीक है, हेड वन के नाम से हमने ले लिए। और यहाँ पे इसका जो आ, क्या ले लेते हैं, जहाँ पे भी इसका उपयोग करेंगे वो हम ले सकते हैं। तो हमने देखिए यहाँ पे क्या लिए हैं, ये हटा देते हैं, ठीक है, कलर इसका हटा देते हैं, ठीक है। इस हेड वन के अंतर्गत हम ले लेते हैं कलर, और कलर लेने के बाद हम इसका जो है कलर क्या कर देते हैं, येलो, ठीक है। अभी इसको सेव करते हैं और यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं, तो देखिए यहाँ पे कलर कुछ नहीं आ रहा, जबकि हमने येलो ली है, और येलो ली है तो कलर क्यों नहीं आ रहा है? तो देखिए इस हेड वन को हमको डिफाइन करना होता है, मतलब एक बताना पड़ता है कि कहाँ यूज़ होना है। जैसे कि देखिए हमने एक एक्सटर्नल CSS ली, उसको लिंक टैग के माध्यम से बताया, उसी प्रकार डॉट लगाए हैं तो ये क्लास सेलेक्टर है। ये कैसा था, ये एलिमेंट सेलेक्टर था और ये क्लास सेलेक्टर है। तो क्लास कैसे यूज़ होता है, डॉट के नाम से। तो क्लास बताना पड़ता है। देखिए आपको क्लास यहाँ लिखना पड़ेगा, मतलब यहाँ पे अगर लिखना है तो क्लास आपको लिखना पड़ता है, ठीक है। तो चलिए दूसरी हेडिंग ले लेते हैं, एक एच वन फिर से ले लेते हैं, एच वन, और यहाँ लिख देते हैं दिस इज हेडिंग टू, ठीक है। और यहाँ एच वन के जस्ट साइड में हम ले लेते हैं क्लास। क्लास लेते हैं तो क्लास हमको बताना पड़ता है क्या नाम से ली है, हेड के नाम से लिए हैं, हेड वन के नाम से लिए हैं, ठीक है। हेड वन के नाम से लिए, देखिए डॉट हेड वन, तो डॉट आपको वहाँ नहीं लगाना, सिर्फ डिफाइन करने के लिए डॉट लगता है। तो यहाँ हेड वन के नाम से लिए और इसको रिफ्रेश करते हैं तो देखिए यहाँ पे येलो फॉन्ट में क्या आ गया, हेडिंग टू आ गया, जो कि हमने यहाँ पे डिफाइन किए थे। ये देखिए अब हेडिंग टू है तो ऑटोमेटिक उसका जो है मतलब हेडिंग वन का ही टू है, मतलब सेकंड नंबर है, तो हेडिंग वन का जो फॉन्ट साइज वो ऑटोमेटिक ले लिया, सिर्फ कलर हमने दिए थे। तो देखिए क्लास आपको समझ में आई, डॉट लगा के डिफाइन करते हैं और उसको यहाँ डिफाइन करता है। दूसरी चीज़ नेक्स्ट हम ले लेते हैं क्या, आ, इस प्रकार से, इस प्रकार से भी ले लेते हैं और हेड वन के नाम से ले लेते हैं और ब्रैकेट लगा के एंटर करते हैं और इसका भी कलर हम कुछ और कर देते हैं। कलर इसका कर देते हैं हम क्या, आ, रेड कर देते हैं, ठीक, डार्क रेड नहीं करते हैं इसका, और कर देते हैं जैसे ग्रीन कर देते हैं, ठीक है, या ग्रीन कर देते हैं या वाइट कर देते हैं, चलो वाइट कर देते हैं। अब ये वाली जो हेड वन है ये कहीं यूज़ नहीं हो रही, क्यों यूज़ नहीं हो रही, क्योंकि हमने हेडिंग जो हेड वन है उसको यूज़ नहीं करे हैं। तो इसको यूज़ करने के लिए फिर से हम क्या कर देते हैं, एक और हेडिंग लेते हैं। ये हमने लिए इस प्रकार हमने लिए एच वन एंटर करें और यहाँ पे ले लिए दिस इज, चलिए यहाँ पे हमने जो है एच वन लिए और एच वन को हमने मतलब तीसरी हेडिंग ले ली है, ठीक है, दिस इज हेडिंग थ्री, इस प्रकार लिए और इस प्रकार हम इसको सेव कर देते हैं, रिफ्रेश करते हैं। तो देखिए हेडिंग तो आ गई है, परंतु आप समझिए हेडिंग आ रही है परंतु उसमें फॉर्मेटिंग आ रही है क्या, वाइट कलर आ रहा है क्या, उसका बिल्कुल नहीं आ रहा। क्यों? क्योंकि इसके अंतर्गत हमने कोई भी आईडी नहीं ली है। तो आईडी क्या होती है, जैसे हमने दे दें अलग पहचान के लिए एक आईडी एट्रीब्यूट होता है, तो आईडी हमने लिए तो आईडी के अंतर्गत हम क्या ले लेते हैं, हेड वन हम ले लेते हैं इस प्रकार से। तो देखिए हेड वन नाम से एक आईडी दी, उसी नाम से हमने स्टाइल बना दिए, तो इस प्रकार से आईडी हमारा यूज़ होता है। तो चलिए इसको सेव करके रिफ्रेश करके देखते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे काम कर रहा। तो देखिए तीनों चीज़ आपको समझ में आ गई। एक एलिमेंट सेलेक्टर होता है जिसके अंतर्गत हम डायरेक्टली फॉन्ट का नाम मतलब जो टैग का नाम है वो दे देते हैं और उसके अंतर्गत प्रॉपर्टी वैल्यू लिख देते हैं। दूसरी चीज़ हमने दिए थे डॉट लगा के दिए तो क्लास सेलेक्टर हो गया जिसको हमको डिफाइन करना होता है इस प्रकार क्लास लगा के, ठीक है। उसके बाद हमने आईडी सेलेक्टर लिए तो हैज़ लगा के डिफाइन किया और यहाँ पे आपको आईडी के अंतर्गत हेड वन मतलब जो भी आपकी आईडी है वो लिखना होता है, तो इस प्रकार ये अप्लाई हो जाता है। चलिए वापस चलते हैं हमारे पीपीटी में। तो आप देखिए यहाँ पे हमने एक लिए एलिमेंट सेलेक्टर, दूसरा लिए क्लास सेलेक्टर और तीसरा लिए है आईडी सेलेक्टर। तो तीनों चीज़ों को देखिए एलिमेंट सेलेक्टर ऑलरेडी जो ऑटोमेटिक अप्लाई हो जाएगा। क्लास के लिए हमको क्लास लगाना पड़ता है इस प्रकार जहाँ भी हमको अप्लाई करना है, और आईडी के लिए भी हमको इस प्रकार से लिखना होता है, ठीक है, जिस जहाँ भी हमको अप्लाई करना होता है। तीनों चीज़ें आपको क्लियर हो गई, तीन सेलेक्टर, ठीक है। उसके बाद एक्सटर्नल CSS की बात करते हैं। तो एक्सटर्नल CSS में आपको ध्यान देना है।
डॉट CSS के नाम से जो फाइल एक्सटेंशन के नाम से सेव होती है, जैसे हमने देखिए अलग से टाइप डॉट CSS के नाम से एक फाइल सेव करे हैं, तो ये क्या कहलाएगी, ये कहलाएगी एक्सटर्नल CSS। तो एक्सटर्नल CSS डॉट CSS इस एक्सटेंशन के द्वारा फाइल सेव की जाती है और एक्सटर्नल CSS को वेब पेज पर इंपोर्ट करने के लिए एक लिंक टैग का उपयोग किया जाता है, जैसे कि हमने यहाँ पर करे हैं। वेब पेज वाले सेक्शन में चले जाइए और यहाँ देखिए लिंक टैग हमने उपयोग करे, जिसमें हमको क्या दिया जाता है, देखिए एट्रीब्यूट रिलेशन, जिसके अंतर्गत वैल्यू आपकी स्टाइल शीट होती है, टाइप होता है, टाइप में टेक्स्ट या CSS होता है, और एच आर ई एफ एक और एट्रीब्यूट होता है जिसके अंतर्गत लिंक दी जाती है जो भी हमको स्टाइल शीट उपयोग करना है। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई, ठीक है। ये तो हमारा दूसरी चीज़ है। चलिए आगे चलते हैं। इसके अलावा देखिए एक्सटर्नल CSS का इस्तेमाल एक से ज़्यादा वेब पेज, मान लीजिए एक स्टाइल शीट है, एक स्टाइल शीट से हमको बहुत सारे वेब पेज को हैंडल करना है, तो एक स्टाइल शीट डिफाइन कर लिए, web page one, web page two, web page three, web page four, तो इन सभी वेब पेज को एक ही स्टाइल शीट से हैंडल कर किया जा सकता है, वो है एक्सटर्नल CSS, ठीक है। एक्सटर्नल CSS हमने अभी देख लिया उपयोग करके कैसे बनाए। देखिए एक्सटर्नल हमने बनाए और सेव किए और उसको इंपोर्ट करने के लिए हमने लिंक टैग का उपयोग किए, तो ये चीज़ आपको पता चल गई। तो देखिए यहाँ पे हमने देखिए एच वन वो उपयोग किए हैं, एलिमेंट टैग मतलब जो बॉडी है उसके अंतर्गत, ठीक है, ये एक्सटर्नल CSS है, ठीक है। तो बॉडी का बैकग्राउंड कलर येलो ले लिए, जो भी आपको लेना वो हमने अब लेकर देख लिया, ठीक है। तो एक्सटर्नल में भी हम डिफाइन कर सकते हैं, यहाँ पे भी आप डिफाइन कर दोगे तो यहाँ वाला पहले वर्क करेगा पर, ठीक है। इनलाइन मैंने प्रायोरिटी बता दी हूँ किस क्रम में वो चलेगी सीक्वेंस उनका। दूसरा मैंने यहाँ पे आपको एक्सटर्नल CSS का उपयोग भी बता दिया। तो ये सारी चीज़ें आप डिफाइन कर सकते हैं आईडी के रूप में भी, और डिफाइन करने के बाद आपको लिंक टैग के माध्यम से इस प्रकार से लेकर आना है, जो भी आप इस उपयोग करें हैं वो सारी चीज़ आपकी काम कर लेगी, ठीक है। सिंटेक्स ऑलरेडी हम देख चुके हैं। सिंटेक्स क्या होता है, सिलेक्टर का नाम होता है, ठीक है, जो आईडी होती है, क्लास होती है या फिर आई एलिमेंट होते हैं, तो ये सेलेक्टर होते हैं। सेलेक्टर का मतलब जैसे एलिमेंट मतलब एच वन, ये एक सेलेक्टर कहलाएगा। डॉट लगा के हेड वन दी है तो वो भी एक सेलेक्टर कहलाएगा। हैज़ लगा के सेलेक्टर मतलब नाम दी है तो वो भी एक सेलेक्टर कहलाएगा, ठीक है। तो इसके अंतर्गत हम एग्जाम्पल के तौर पर देखिए H one, P, B, strong ये सब ले सकते हैं एलिमेंट के अंतर्गत। क्लास के अंतर्गत डॉट लगा के लेते हैं, dot class name for example my class dot my class, ठीक है। और आईडी जो होती है, सेलेक्टर का नाम देखिए हैज़ लगा के आईडी का नाम लेते हैं। तो तीनों चीज़ हम ऑलरेडी देख चुके हैं, आप इसको उपयोग करके देख सकते हैं, ठीक है। जब भी आप वीडियो देखते हो तो उसको आप उपयोग करते रहें, मतलब साथ में लैपटॉप में आप उसका उपयोग करते रहें तो आपके दिमाग में वो अच्छे से फिट हो जाएगी। सिर्फ पढ़ने बस से काम नहीं होगा क्योंकि ये प्रैक्टिकली चीज़ है, ठीक है। तो आप प्रैक्टिकली तौर पर करते रहें तो आपको आसानी से वो क्लियर होते चलेगी, ठीक है। तो आप यहाँ देख भी सकते हैं सिंटेक्स में हम देखिए सेलेक्टर उपयोग करते हैं, सेलेक्टर में एच वन उपयोग कर सकते हैं, प्रॉपर्टी में आप देखिए कलर उपयोग कर सकते हैं, और डॉट जो कॉलन लगा उसके बाद आप वैल्यू रेड ले सकते हैं या फिर उसके बाद सेमी कॉलन लगा बंद कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर देखें तो एच वन है, कलर रेड, ये देखिए इस प्रकार ये जो हो गया सेलेक्टर हो गया, ये प्रॉपर्टी हो गई कलर, और ये वैल्यू हो गई।
तो यहाँ पे हम देखिए इसमें भी टेबल में, टेबल एक सेलेक्टर है, टेबल के अंतर्गत देखिए बॉर्डर नाम से एक प्रॉपर्टी है, कॉलन लगा है, वन पिक्सल, तीन चीज़ एक साथ आती है। बॉर्डर जब हम पढ़ेंगे तो आसानी से समझ में आ जाएगी। तो वन पिक्सल है, कलर इसका सॉलिड मतलब उसका प्रकार सॉलिड रहेगा और कलर ये हेक्साडेसिमल पॉइंट में हमने दे दिया, सेमी कॉलन लगा के उसको बंद कर दिए। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर क्लियर हो गई होगी सिंटैक्स, ठीक है। सिंटैक्स टू में भी आप देखिए यहाँ पे आप देखें तो वो जो हमने पहले लिए वही यहाँ पे सिंटैक्स टू में हमको दिख रहा है। तो देखिए वैल्यू बहुत सारी हो सकती है, जैसे कि देखिए वन पिक्सल एक वैल्यू है, रेड भी एक वैल्यू है, सॉलिड भी एक वैल्यू है। तो ये बॉर्डर के सारी वैल्यू है, बॉर्डर के अंतर्गत वन पिक्सल उसकी मोटाई रहेगी, कलर उसका रेड रहेगा, उसका प्रकार सॉलिड रहेगा, यानी कि पूरी भरी हुई मिलेगी। तो ये वन मल्टीपल जो वैल्यू है वो हो सकती है उसके हिसाब से, ठीक है। आईडी सेलेक्टर हमने देख, देखिए एलिमेंट सेलेक्टर हमने देख लिए यहाँ पे जो भी हमारा नाम से होता है एच वन, आईडी सेलेक्टर हमने इस प्रकार देख सकते हैं, देखिए ये जो हमको दिख रहा है। उसके बाद यहाँ देखिए क्लास सेलेक्टर की अगर बात करें तो क्लास डॉट लगा के यूज़ होती है और कहाँ यूज़ करना वो हमने देख लिया अभी। ग्रुपिंग के अंतर्गत मैंने बताया था सभी को कॉमा लगा लगा के लिख देते हैं और जो भी हम प्रॉपर्टी वैल्यू देते हैं वो सभी में अप्लाई होगी, ठीक है। तो वो हम देख लेंगे आगे धीरे धीरे जब भी हम उपयोग करेंगे, आप इस प्रकार उपयोग करोगे सब में उपयोग हो जाएगी। उसके बाद यूनिवर्सल सेलेक्टर की अगर बात करें सिर्फ स्टार लगा कर आपको प्रॉपर्टी और वैल्यू देना है तो आपका सब में ये उपयोग हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद multiple style for single selector, तो मल्टीपल स्टाइल तो दे सकते हैं, हमने देखा देख लिया एच वन के अंतर्गत हमने कलर भी दे दिए थे, बैकग्राउंड कलर भी, फॉन्ट वेट दे सकते हैं, फॉन्ट साइज दे सकते हैं, तो मल्टीपल वैल्यू हम दे सकते हैं, आ, मतलब मल्टीपल जो है प्रॉपर्टी और वैल्यू दे सकते हैं एक ही सेलेक्टर के अंतर्गत। ये चीज़ भी हमको पता चल गई है। उसके बाद सेलेक्टर आर केस सेंसिटिव, तो इनसेंसिटिव यहाँ लिखा है, तो हम देखिए यहाँ पे आ, या तो कैपिटल में लिख सकते हैं मतलब या आ, बड़े में, अलग अलग लेते हैं तो एक ही हो सकता है, मतलब यहाँ केस सेंसिटिव नहीं है। जैसे एच टी एम एल में भी हम देख सकते थे केस सेंसिटिव नहीं था, पर कुछ लैंग्वेज ऐसी होती है जैसे जावा स्क्रिप्ट है। जावा स्क्रिप्ट कैसी है, केस सेंसिटिव है। केस सेंसिटिव मतलब हम अगर बात करें कैपिटल की तो कैपिटल में कैपिटल ही रहेगा और स्मॉल में स्मॉल, मतलब दोनों की अलग अलग पहचान होगी। जैसे हमने ए नाम से डिफाइन की वेरिएबल और ए नाम से डिफाइन की तो दोनों ये डिफरेंस रहेंगे। पर यहाँ देखिए सेलेक्टर ये केस इनसेंसिटिव होते हैं, मतलब एक ही सेलेक्टर को अपर केस और लोअर केस में अलग अलग देते हो तो उनके स्टाइल को कंबाइन किया जाता है। तो यहाँ देखिए मतलब ये अलग अलग भी दिया जाता है तो एक ही हो जाता है, ठीक है। तो आपको लोड लेने की ज़रूरत नहीं, आप कैपिटल स्मॉल दोनों में लिख सकते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। एग्जाम्पल के तौर पे हमने देखिए यहाँ पे लिख भी ली है, माई क्लास ली है और एक माई क्लास कैपिटल में ली है, तो दोनों को यहाँ पे कंबाइन किया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है इसकी। ओवर राइटिंग, ओवर राइटिंग का मतलब क्या होता है कि भाई जो एक क्लास है, जैसे माई क्लास में रेड ली है और यहाँ पे हमने ली है ब्लू, तो यहाँ देखिए माई क्लास में जो रहेगा मतलब यहाँ पे एक ही कलर यूज़ होगा, ठीक है, जो भी आपका पहले रहेगा वो। पर यहाँ पे आपके दोनों में है तो यहाँ पे हम इस प्रकार लेते नहीं, हम इनलाइन लेते हैं, इंटरनल लेते हैं और एक्सटर्नल लेते हैं। तो अगर इनलाइन में हमने कलर रेड ली हैं और इंटरनल में हमने क्या ली हैं, ब्लू ली हैं, तो इनलाइन वाला पहले यूज़ होगा, और अगर एक्सटर्नल और इंटरनल है तो पहले इंटरनल वाला यूज़ होगा, और कुछ नहीं है तो फिर एक्सटर्नल यूज़ होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ कमेंट की अगर बात करें तो कमेंट आपको पता है कमेंट कैसे देते हैं। देखिए स्लैश लगा के स्टार लगा देते हैं तो हम कमेंट देना देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए, यहाँ हम ले लेते हैं ये दिस इज़ हेडिंग वन, ठीक है, और फिर से हमने स्टार लगाए और ये बंद करें तो ये रन नहीं होगा। जब हम इसको सेव करते हैं और रिफ्रेश करते हैं तो किसी प्रकार के कोई चेंजेस नहीं दिख रहे, यानी कि ये कमेंट है। कमेंट मतलब हमारे लिए पर्सनल इन्फॉर्मेशन है कि हमने ये किस लिए यूज़ की है, तो उसके लिए हम यहाँ पर कमेंट देते हैं, मतलब वेब पेज में दिखाएगा नहीं, यानी कमेंट पर दी गई लाइन ब्राउज़र पर इग्नोर कर दी जाती है, यानी ब्राउज़र भी ये सिर्फ हमारे इंस्ट्रक्शन, यूज़र के इंस्ट्रक्शन के लिए होते हैं। मान लो एक यूज़र बना रहा है और दूसरे यूज़र को उसको एडिट करना है, तो उसको समझ में तो आना चाहिए किस लिए यूज़ हुआ है वो कोड। उसके बाद सिंगल लाइन कमेंट के लिए हमने अभी देखकर देख ली, इस प्रकार हम यूज़ कर सकते हैं। और मल्टीपल लाइन के लिए एंटर कर करके लिखते जाओ, उसी प्रकार यूज़ करना है, मतलब स्लैश लगाना स्टार, फिर कमेंट लिखना पूरी, और फिर स्टार और स्लैश लगा के उसको बंद कर देना है। तो ये हो गया हमारा बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर कंप्लीट। चलिए शुरू से चलते हैं, एक बार मैं बता देता हूँ आपको हमने क्या-क्या चीज़ें पढ़े, फिर उसके बाद हम दूसरे टॉपिक की ओर बढ़ेंगे। शुरू से चलते हैं। हमने सबसे पहले देखिए CSS क्यों यूज़ होता है वो बताया यहाँ पे। CSS को जो सारी चीज़ है मतलब उसका पूरा नाम बताया, CSS क्यों यूज़ होता है, स्ट्रक्चर बनाने का काम HTML का होता है, उसमें स्टाइल अप्लाई करने का काम किसका होता है, CSS का होता है। जैसे देखिए अलग-अलग स्टाइल शीट हम यहाँ पे बनाए हुए हैं। CSS के बारे में बेसिक चीज़ें मैंने पूरी बता दिया, HTML काम क्या करता है, CSS क्या कैसे काम करता है और JavaScript क्यों उपयोग किया जाता है, वो सारी चीज़ हम यहाँ देख ली। जैसे ये स्ट्रक्चर मैंने बताया था आपको, ये देखिए किस प्रकार काम करता है। HTML की वीडियो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, ये चीज़ें मैंने बता दी। एप्लीकेशन में भी आपको मिल जाएंगे। कंटेंट में क्या क्या पढ़ना वो चीज़ हमने देखे, इंट्रोडक्शन, उसके बाद हमने सिंटैक्स देखे, स्टाइल के प्रकार देखे, इनलाइन है, इंटरनल है और एक्सटर्नल, तीनों चीज़ों को हमने यहाँ पे बेसिक तौर पर उपयोग करना देखें, ठीक है। उसके बाद सिंटैक्स भी हमने देख लिए। एलिमेंट जो सेलेक्टर है वो पांच प्रकार के होते हैं, एक तो होता है एलिमेंट सेलेक्टर, एक होता है आईडी सेलेक्टर, तो उसके बाद होता है क्लास सेलेक्टर, फिर होता है ग्रुपिंग और यूनिवर्सल, ठीक है। और एक ही सेलेक्टर में हम मल्टीपल वैल्यू और प्रॉपर्टी को यहाँ पे उपयोग कर सकते हैं, ये भी चीज़ हमने देखे, ठीक है। सारी चीज़ यहाँ पे देख लिए। केस सेंसिटिव नहीं होता है, ये अलग-अलग डिफाइन करते हैं अलग-अलग नाम से, तो दोनों को कंबाइन कर लेता है, ये चीज़ हमने देखें, ठीक है। ओवर राइटिंग और कमेंट भी हमने देख लिए। आई होप सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। फिर हम इसके बाद जो है नेक्स्ट चैप्टर की ओर बढ़ेंगे।
चलिए अब हम पढ़ने वाले हैं CSS के अंतर्गत कलर। तो कलर आप देख सकते हैं, कलर का मतलब होता है जब तक हम जो कोई, कोई भी पेज हो, वेब पेज हो या जो भी चीज़ हो, उसमें हेडिंग हो, सब हेडिंग हो या फिर उसका बैकग्राउंड हो, तो इन सभी चीज़ों में हम कलर नहीं देंगे तब तक वो आकर्षक नहीं बनेगा। तो उसी को आकर्षक बनाने के लिए यहाँ पे हम कलर के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो कलर के बारे में सारी चीज़ हम जानेंगे। साथ ही हम जो है कलर यानी कि जैसे फॉन्ट है, ठीक है, फॉन्ट या टेक्स्ट है, टेक्स्ट के अंतर्गत हम कलर कैसे करते हैं, ठीक है, या फिर हम जो बैकग्राउंड उसके अंतर्गत कलर कैसे करते हैं, तो इन सभी चीज़ों के बारे में हम जानेंगे। साथ ही कलर किस किस प्रकार से किया जाता है, यानी कि आरजीबी होता है, रेड ग्रीन ब्लू होता है, दूसरा हेक्साडेसिमल कोड होता है, और उसके अलावा अगर बात करें हम तो कुछ हेक्साडेसिमल के बाद एचएसएल भी होता है। तो तीन चीज़ों में हम देखेंगे, तीनों चीज़ों की जो वैल्यू है, मेजरमेंट मतलब उनको किस प्रकार मैनेज किया जाता है, सारी चीज़ें हम देखेंगे परसेंटेज वाइज, और किस किस प्रकार उनको जो है अप्लाई किया जाता है। तो चलिए यहाँ पे हम जानते हैं कलर के बारे में। तो पहले बेसिक चीज़ें जान लेते हैं, उसके बाद हम जो है बाकी की चीज़ें यानी कि जो प्रैक्टिकल है उसके बारे में देखेंगे, ठीक है। कलर की अगर बात करूँ मैं तो कलर ये जो है वेबसाइट के लिए बहुत ही काफ़ी महत्वपूर्ण हिस्सा होते हैं। अगर आप एक बढ़िया वेबसाइट बनाना चाहते हैं तो कलर का इस्तेमाल करना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो जैसे हम बात करें यहाँ पे कलर की, तो कलर तीन प्रकार से हमको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। पहला होता है देखिए यहाँ पे नेम के अनुसार, नेम मतलब होता है आप सिंपल जो है कलर डालकर क्या डाल सकते हो, सिल्वर डाल सकते हो, ग्रे, या फिर आप ग्रे इस प्रकार भी लिख सकते हो, ब्लैक डाल सकते हो, रेड, मैरून, इसके अलावा आप येलो, ऑलिव, लाइम, या जो भी आप कलर का नाम आपको याद है वो कलर का नाम आप सिंपल लिख कर आप यहाँ पे कलर दे सकते हैं। दूसरी चीज़ होती है यहाँ पे हेक्साडेसिमल कोड, ठीक है। हेक्साडेसिमल कोड आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए इस प्रकार जीरो से लेकर एफ तक इसकी वैल्यू होती है, यानी जीरो से लेकर एफ तक की वैल्यू होती है। जैसे यहाँ पे देखिए बीच में सी आ गया या फिर जीरो आप लिख सकते हैं। तो इसमें दो दो कैरेक्टर का पेयर होता है। जैसे देखिए दो दो जो अंक है उनका केयर, पेयर होता है, जैसे दो दो, तो दो दो किस प्रकार से होता है, ये रेड ग्रीन ब्लू के हिसाब से होता है। और एक शॉर्ट कोड भी होता है, वो भी हम आगे देखने वाले हैं। इसके अलावा कुछ आरजीबी वाले भी होते हैं, रेड ग्रीन ब्लू। तो आरजीबी में सिर्फ आपको आरजीबी लिखना होता है, ब्रैकेट के अंदर आपको उसकी वैल्यू लिखना होता है। तो इसकी वैल्यू आपको ध्यान में रखना है, जीरो से लेकर दो सौ पचपन तक होती है प्रत्येक की, यानी कि पहला वाला दो सौ पचपन तक रहेगा, दूसरा वाला भी दो सौ पचपन तक और तीसरा वाला भी दो सौ पचपन तक। अगर आप one ninety two, one ninety two, one ninety two देते हैं तीनों में, यानी कि रेड ग्रीन ब्लू तीनों को आप one ninety two, one ninety two, one ninety two देते हो, तो उसका कलर क्या बनेगा, यहाँ पे सिल्वर बनेगा। और अगर सिल्वर आपको हेक्साडेसिमल कोड में बनाना तो आप हैश लगाना है और आपको C O C, C zero, C zero, C zero करके लिखना पड़ेगा, तब कहीं जाके आपका सिल्वर बनेगा। अगर आपको ग्रे बनाना तो आपको ग्रे नॉर्मल लिखना नेम में, हेक्साडेसिमल में आपको इस प्रकार की वैल्यू लिखना है और आरजीबी में आपको one twenty eight, one twenty eight लिखना है। ब्लैक बनाना तो आप देखिए जीरो जीरो कर दीजिए यहाँ पे हेक्साडेसिमल कोड में, और आरजीबी में आपको भी जीरो जीरो करना है आरजीबी लिखकर। तो ये चीज़ें आपको क्लियर हुई, आप इसको प्रयोग करना अभी हम बाद में देखने वाले हैं। चलिए आगे चलते हैं। जैसे मान लो हमको देखिए कलर हम देकर देख लेते हैं। पहले हम चलते कहाँ पे, हम कलर के अंतर्गत चलते हैं कहाँ पे, जो हमारा सबलाइम टेक्स्ट एडिटर है। सबलाइम आपको पता है एक टेक्स्ट एडिटर है, मैंने कल डाउनलोड करना भी बताया था। हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो आप नॉर्मली देखिए एक वेब पेज का स्ट्रक्चर आपका पहले से बना हुआ है। हम चाहते हैं बॉडी में बैकग्राउंड का कलर करना, ठीक है, या फिर हम चाहते हैं टेक्स्ट का कलर करना। तो हम जो एच वन है, एच वन के अंतर्गत हम यहाँ पे नॉर्मली क्या दे सकते हैं, इनलाइन स्टाइल शीट का प्रयोग कर रहे हैं हम, ठीक है। तो यहाँ पे आप नॉर्मली कलर लीजिए और कलर में आप यहाँ पे रेड ले सकते हैं, डार्क रेड, ठीक है। ये नॉर्मली हमने कलर ले लिए और कलर लेने के बाद हम इसको क्या करेंगे, रिफ्रेश करेंगे। रिफ्रेश करने के लिए आप चले जाइए कहाँ पे, CSS वाले फोल्डर में, जहाँ पे हमने कल सेव करे थे। HTML के अंतर्गत CSS वाला एक फोल्डर बना है, उसमें अभी एक वेब पेज बना है, ठीक है। इसको हम क्लिक करेंगे तो अब देखिए डार्क रेड यहाँ पे आ गया है। तो ये तो हो गया फॉन्ट की बात, ठीक है। हम इसी प्रकार जो है बैकग्राउंड कलर भी कर सकते हैं। तो बैकग्राउंड कलर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहीं पे हमको डायरेक्ट लिखना पड़ेगा बैकग्राउंड कलर, ठीक है। बैकग्राउंड कलर हमने लिखे और यहाँ पे हम कर सकते हैं इसको वाइट कर सकते हैं, वाइट नहीं करते हम ग्रीन कर सकते हैं क्योंकि वो उसमें अपोजिट कलर अच्छा रहेगा, ठीक है। उसके बाद हम इसको रिफ्रेश कर देते हैं। देखिए यहाँ पे जो है ग्रीन बैकग्राउंड आ गया है और जो डार्क रेड है वो आ गया फॉन्ट का कलर, यानी टेक्स्ट का कलर आ गया। तो दोनों चीज़, एक तो हमने कलर करना भी देखे, तो कलर में आप नॉर्मली यहाँ पे नाम लिख सकते हैं। नाम लिखने के बाद आप जो बैकग्राउंड कलर उसमें भी आप नाम लिख कर दे सकते हैं। और अगर आपको हेक्साडेसिमल कोड में देना है तो आप देखिए यहाँ पे एफ एफ सिक्स एफ अगर लिख देते हैं, यानी कि आप जो है इसको फुल दे रहे हैं सभी में एफ में, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे जो है वाइट कलर बन जाता है। और अगर आप इसको जीरो जीरो देते हैं, यानी कि छः जीरो आप लिख दीजिए, ठीक है, ये छः जीरो आपने लिख दिए, ये हेक्साडेसिमल कोड होता है, तो देखिए ये ब्लैक बन गया। उसी प्रकार हम इसको आरजीबी में भी दे सकते हैं। तो आरजीबी के लिए आपको नॉर्मली आरजीबी लिखना है और अंदर देखिए जीरो जीरो आया है तो जीरो जीरो अभी देकर देख लेते हैं। तो देखिए जीरो जीरो में ब्लैक बनेगा। और अगर हम इसको कर देते हैं जैसे वन फिफ्टी कर देते हैं, इसके अलावा इसको भी वन फिफ्टी कर देते हैं और इसको भी हम वन फिफ्टी कर देते हैं, तो हम यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए आपको कुछ और कलर बनकर मिलेगा, या सिल्वर या ग्रे कलर आपको बनकर मिल रहा है। अगर आप इसको 255 255 कर देते हो, ठीक है, जैसे हम कर देते हैं 255, यानी कि आ, जो आरजीबी है उसकी प्रत्येक की वैल्यू जीरो से लेकर 255 होती है, तो हम सभी को क्या कर देते हैं 255 कर देते हैं। तो ये हम यहाँ पे देखिए वाइट बन जाता है। तो दोनों चीज़ आपको समझ में आई, यानी कि हेक्साडेसिमल कोड में भी हम दे सकते हैं, आरजीबी में भी दे सकते हैं, और दूसरी चीज़ हम जो है इसको नॉर्मली नेम के अनुसार दे सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे पीपीटी में देख पा रहे हैं, ठीक है। तो पीपीटी में हम यहाँ देख सकते हैं, देखिए हमने नॉर्मली यहाँ पे जो स्टाइल है एच वन की बैकग्राउंड कलर हमने ली है वाइट, ठीक है, या फिर सिल्वर ले सकते हैं। तो आप देखिए सबका यहाँ पे जो है सबका यहाँ पे दिखाया गया है। जैसे मान लीजिए पर्पल है तो पर्पल कैसा बनेगा ये आप देख सकते हैं, ठीक है। आ, ये जो नेवी कलर है, ये देखिए नेवी कलर कैसा बनेगा। तो आप सभी कलर को यहाँ पे प्रयोग कर सकते हैं, सबको किसी भी टैग के अंतर्गत आप इसको प्रयोग कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे एच वन के अंतर्गत प्रयोग किया, आप यहाँ पे पी के अंतर्गत जो है स्टाइल अप्लाई करके इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे यूज़ करके बताता हूँ आपको, जैसे पी है और पी के अंतर्गत आपको स्टाइल लेना है और स्टाइल लेने के बाद आप देखिए यहाँ पे बैकग्राउंड कलर लेना है। तो बैकग्राउंड कलर लेने के बाद आप क्या कर सकते हैं, इसको जैसे ब्लैक है तो ब्लैक की जगह आप जो है इसको आ, क्या कर सकते हो, येलो बैकग्राउंड के साथ कर सकते हैं। तो जब आप रिफ्रेश करोगे तो देखिए यहाँ पे येलो बैकग्राउंड के साथ में आ गया है। मतलब हम देख सकते हैं हमने पैराग्राफ में भी इसको अप्लाई कर लिया है और हेडिंग में भी इसको अप्लाई कर लिया है। तो आप कहीं भी अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी चीज़ कलर जो दी है, देखिए बैकग्राउंड कलर को हमने येलो नाम से दिए। अगर हम चाहते हैं आरजीबी में इसको लें तो आरजीबी आप इस प्रकार ले सकते हैं और इसको जो है जैसे वन यहाँ कर देते हैं हम 200, ठीक है, और यहाँ पे भी कर देते हैं हम 200, इसके बाद इसको भी कर देते हैं 200, ठीक है, और यहाँ पे इसको कर देते हैं रिफ्रेश। तो आप देखिए इसका जो बैकग्राउंड कलर है सिल्वर कलर में आ गया है। तो आप इस प्रकार देख सकते हैं, देखिए आरजीबी में ले सकते हैं, हेक्साडेसिमल कोड में भी हम इसको उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि हमने अभी उपयोग करे हैश लगाना है, ठीक है, मतलब हैश का निशान लगाना है। उसके बाद आप देखिए बीच में आप लिख सकते हैं सी जीरो, ठीक है, सी जीरो और सी जीरो, जैसे कि हमने वहाँ पे लिखा था, ठीक है। तो आप इस प्रकार देखिए हेक्साडेसिमल कोड में भी इसको दे सकते हैं। आई होप ये चीज़ें आपको क्लियर हुई होगी। हमने कलर दिए हैं, कलर हमने आरजीबी में भी दे दिए हैं, कलर नेम के अनुसार भी दे दिए और उसके बाद हमने हेक्साडेसिमल कोड के अनुसार भी दे दिए। तीनों चीज़ें आपको क्लियर हुई। अब हम चलते हैं हमारे पीपीटी में। तो आप देखिए इस प्रकार इसको प्रयोग कर सकते हैं कलर को। नेक्स्ट जो है टेक्स्ट कलर इन CSS. हमने देखिए टेक्स्ट कलर को उपयोग करना देखे, जैसे टेक्स्ट कलर कैसे देते हैं अभी उपयोग करे हैं, तो मैं एक बार फिर से बता देता हूं आपको। देखिए HTML में ब्राउजर का जो बैकग्राउंड है बाय डिफॉल्ट वाइट होता है और टेक्स्ट का कलर जो है बाय डिफॉल्ट ब्लैक होता है, तो उसकी वजह से वो ऑटोमेटिक जिस जिस प्रकार हम देख पा रहे हैं वैसा दिखता है। पर हम चाहते हैं कि हमारी इच्छा अनुसार हम चेंज करें, तो हम करते हैं जैसे एच वन है तो एच वन के अंतर्गत डायरेक्टली हम स्टाइल ले सकते हैं और स्टाइल के अंतर्गत कलर प्रॉपर्टी के अंतर्गत टोमेटो जो कलर का नाम है उसको दे सकते हैं, सेमी कॉलन से उसको टर्मिनेट कर दिए। और जो हेलो वर्ल्ड है वो किस प्रकार आएगा, ये टोमेटो कलर में आएगा। दूसरी चीज़ अगर बात करें, देखिए टोमेटो कलर आपको यहाँ पर नजर आ रहा है। अगर पैराग्राफ की बात करें, पैराग्राफ में आपको देखिए डजर ब्लू यहाँ नजर आ रहा है, तो ये जो पैराग्राफ लिखा पैराग्राफ को ब्लू कलर में कर दिया उनने। और दूसरा जो नेक्स्ट जो पैराग्राफ है मीडियम सी ग्रीन कर दिए, तो यहाँ देखिए मीडियम सी ग्रीन आपको नजर आ रहा है नेक्स्ट पैराग्राफ में। तो हमने टेक्स्ट का कलर यहाँ पे देकर देख ली है। टेक्स्ट का कलर आप यहाँ देकर भी देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। बैकग्राउंड कलर हमने दिए और उसके बाद हम जो है इसको नॉर्मली कलर दे देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम जो है इसको नॉर्मली कलर दे दिए। कलर देने के बाद इसको नाम दे देते हैं, ठीक है। तो हमने क्या ली है, सिल्वर कलर ली है, तो हम इसको दे देते हैं रेड नॉर्मली, ठीक है।
रेड दे दिए और यहाँ पे इसको रिफ्रेश करते हैं। कहाँ पे चले जाए, बैकग्राउंड में। तो अब देखिए, ये देखिए रेड कलर में आ गया, बैकग्राउंड आपका सिल्वर कलर में दिख रहा है। तो हम इस प्रकार भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये तो हो गई बात किसकी, टेक्स्ट की, ठीक है। टेक्स्ट कलर आपको समझ में आ गया, आप प्रयोग भी कर सकते हैं। अब आगे चलते हैं। मान लीजिए टेक्स्ट का कलर हमने चेंज किया, बैकग्राउंड कलर तो हमने अभी ऑलरेडी देख चुके हैं। तो बैकग्राउंड कलर के बारे में हमने यहाँ पे देखिए HTML के हर एलिमेंट के अंतर्गत जो है बैकग्राउंड कलर दे दिया जा सकता है। जैसे एच वन में हमने बैकग्राउंड कलर दे दिए, कोई भी कलर हम देख सकते हैं, हेक्साडेसिमल कोड आप देख सकते हैं या आरजीबी फॉर्मेट में आप देख सकते हैं, ठीक है। स्टाइल जो पैराग्राफ है उसके अंतर्गत बैकग्राउंड कलर टोमेटो हम ले सकते हैं। तो आप देखिए ये वाला पहले में हमने देखिए यहाँ पे ब्लू ले लिया और दूसरे में हमने टोमेटो कलर ले लिए। तो ये चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट है CSS की बॉर्डर। तो बॉर्डर भी आप ध्यान दे सकते हैं। बॉर्डर के अंतर्गत आपको एक चीज़ ध्यान देनी होगी, एक बॉर्डर जो है एक सेलेक्ट मतलब एक जो है प्रॉपर्टी है, ठीक है। बॉर्डर क्या है, एक प्रॉपर्टी है और उसके अंतर्गत वैल्यू को मल्टीपल रूप में दिया जाता है। मल्टीपल कैसे, एक तो उसकी मोटाई दी जाती है टू पिक्सल, दूसरा उसका टाइप दिया जाता है सॉलिड, और तीसरा उसका कलर दिया जाता है। चलिए बॉर्डर यूज़ करके देखते हैं। तो हम एच वन है, तो एच वन में देखिए हमने जो है पहला एच वन में हमने इसका कलर यूज़ किया, दूसरे एच वन में हम इसको जो है आ, क्या कर लेते हैं, बॉर्डर यूज़ कर लेते हैं। तो बॉर्डर इस प्रकार हम जैसे देते हैं, चलिए यहाँ पे जो है स्टाइल के अंतर्गत बॉर्डर, तो बॉर्डर जैसे देते हैं तो बॉर्डर में हम देखिए यहाँ पे किस प्रकार दे सकते हैं, जैसे हमने थ्री पिक्सल इसकी दे दी है मोटाई, ठीक है, और उसके बाद उसका जो है टाइप दे दिए सॉलिड, और सॉलिड देने के बाद हम जो है स्पेस देकर क्या करते हैं, कलर दे देते हैं। कलर मान लीजिए हम दे देते हैं रेड, ठीक है, रेड दे देते हैं, ये देखिए, ठीक, डार्क रेड दे दिए, और इसको जाकर हम रिफ्रेश करते हैं। तो जब आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको देखिए ये जो है हेडिंग है उसके आसपास एक बॉर्डर नजर आएगी। तो बॉर्डर कैसे नजर आई, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने बॉर्डर दिए, बॉर्डर के अंतर्गत तीन वैल्यू नजर आई, एक तो पिक्सल में उसकी मोटाई नजर आई, उसके बाद टाइप्स नजर आया और डार्क रेड। तो ये आप देख सकते हैं तीन चीज़ें। यहाँ आप जो है सॉलिड की जगह डैश कर सकते हो, डैश मतलब होता है डैश डैश में आएगी, या डॉट डॉट भी कर सकते हैं, डॉटेड भी कर सकते हैं, और इसके बाद इसका कलर जो है टोमेटो हम दे देते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम जो है इसको रिफ्रेश करते हैं तो आप देखिए डैश डैश कलर में आ गया, डैश डैश आ गया और टोमेटो कलर इसका आ गया है। हम डैश डैश की जगह डॉटेड भी कर सकते हैं, तो ये आप चीज़ ध्यान रखिए, ठीक है, डॉटेड, और इसका कलर हम कर सकते हैं जैसे ब्लू इसका कलर हम ले सकते हैं, यहाँ पे कोई भी कलर आप ले लीजिए, ठीक है। तो देखिए डॉटेड कलर में, तो यहाँ पे आपको पिक्सल में देना, पिक्सल आप कितने भी ले सकते हैं अपनी इच्छा अनुसार, रिक्वायरमेंट आपकी जितनी उतनी ले सकते हैं। दूसरी चीज़ आप यहाँ पे जो स्टाइल है उसकी आप कोई भी स्टाइल अपनाई अप्लाई कर सकते हो, तो डैश डैश कर सकते हैं, डॉटेड भी कर सकते हैं, या फिर सॉलिड कर सकते हैं, कोई भी। इसकी बहुत सारी जो स्टाइल है वो हम आगे देखने वाले हैं बॉर्डर के अंतर्गत। उसका कलर आप कलर नेम मैंने बता दिया हूँ, कलर नेम आप दे सकते हैं, या फिर आरजीबी फॉर्मेट में देंगे तो वो ज़्यादा दे, वो दे सकते हैं, हेक्साडेसिमल में दे सकते हैं, पर ज़्यादा सरल आपका कलर नेम के अनुसार होगा, ठीक है। तो ये मैं यहाँ से इनको हटा देता हूँ, ये कोई काम के नहीं है।
चलिए बॉर्डर हमने देख लिए, आई होप बॉर्डर आपको समझ में आ गई कि आप देखिए टोमेटो कलर में बॉर्डर दी है, टोमेटो आ गई, ये ब्लू कलर में दी है और ये दी है आपकी वायलेट कलर में। तो आप तीनों चीज़ों को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और दूसरा मैंने बता दिया सॉलिड की जगह आप डैश डैश उपयोग कर सकते हो, या फिर आप जो है इसको डॉटेड फॉर्म में उपयोग कर सकते हैं, या फिर सॉलिड है तो सॉलिड उपयोग कर सकते हैं। ऑलरेडी आपका सॉलिड तो आएगा ही, ठीक है। नेक्स्ट जो होता है CSS की कलर वैल्यूज। CSS की कलर वैल्यूज जो होती है किस किस फॉर्मेट में दी जा सकती है, एक तो आरजीबी फॉर्मेट में, आरजीबी फॉर्मेट में मैंने बताया आरजीबी लिखना और अंदर आपको उसकी वैल्यू लिखना। तीन चीज़ होती है, आर पहला होता है आर यानी कि ग्रीन रेड होता है, और जी मतलब होता है ग्रीन, और तीसरा ब्लू, बी मतलब होता है ब्लू। तो तीनों की जो वैल्यू होती है जीरो से लेकर दो सौ पचपन होती है। तो तीनों को हम यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और किसके अंतर्गत दी है, एच वन के अंतर्गत। आप देखकर देख सकते हैं इसका, ठीक है, हमने ऑलरेडी देख ली है। नेक्स्ट जो होता है हेक्साडेसिमल वैल्यू होती है। हेक्साडेसिमल वैल्यू मतलब जीरो से लेकर एफ तक होती है, जीरो से लेकर एफ तक उसकी वैल्यू होती है और प्रत्येक दो अंक के पेयर होते हैं। दो अंक मतलब जीरो एफ हो सकता है, एफ एफ हो सकता है, और ये टोटल छः होते हैं। छः मतलब आर जी बी, टोटल छः यानी दो दो का पेयर है और सामने लगता है हैश। तो जैसे आप यहाँ देख सकते हैं हैश का निशान और टोटल छः अंक का पेयर होता है। तो जैसे हम यहाँ पे दे सकते हैं तो ये कलर यहाँ पे आ जाएगा बैकग्राउंड का। तीसरी चीज़ होती है हेक्सा मतलब एच एस एल में होता है, ठीक है। एच एस एल में हम देख सकते हैं, एच एस एल में आप देखिए ह्यू, सेचुरेशन और लाइटनेस होता है। तो इसको नॉर्मली अंक में दिया जाता है, एच को, ह्यू को, सेचुरेशन को परसेंटेज में दिया जाता है और लाइटनेस को भी परसेंटेज में दिया जाता है। तो ये तीनों चीज़ें हम यहाँ पे ध्यान में रख सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पे आ, कलर नेम भी हम देख सकते हैं। देखिए कलर नेम के अनुसार जैसे टोमेटो है, टोमेटो हमने दिए और उसका परसेंटेज हमने दे दिए पचास परसेंट। तो पचास परसेंट ये ट्रांसपेरेंसी यहाँ पे अगर लेना है तो लास्ट में देखिए आर जी बी ए, ए मतलब होता है परसेंट, मतलब यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी अल्फा इसको बोला जाता है। ए का मतलब क्या होता है, अल्फा। तो ये जो होता है ट्रांसपेरेंसी को दर्शाता है। तो इसकी जो वैल्यू होती है जीरो पॉइंट जीरो से वन पॉइंट जीरो तक होती है। तो हमने ट्रांसपेरेंसी फिफ्टी परसेंट यहाँ पर रखा मान लीजिए। तो देखिए टोमेटो कलर फिफ्टी परसेंट में यहाँ पर ट्रांसपेरेंट होकर दिख रहा है। तो जीरो पॉइंट फाइव को हम जो है वन पॉइंट जीरो तक ले जा सकते हैं। एच एस एल ए में भी दे सकते हैं, एच एस एल ए में भी हमने ट्रांसपेरेंसी दे दी। एच एस एल होता है पर ए में अल्फा लगा दिए और आर जी बी होता है तो आर जी बी में ए लगा दिए, तो अल्फा नाम से जुड़ गया, ट्रांसपेरेंसी को दर्शाता है। चलिए हम यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी को अप्लाई करके देखते हैं, सब लाइन में चलते हैं। जहाँ पे हमने आर जी बी यूज़ किए वहाँ पे हम जो है आर जी बी ए यूज़ करते हैं, ठीक है। तो आर जी बी ए यूज़ करें और यहाँ पे हम दर्शा देते हैं जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। और हम ब्राउज़र में चलते हैं और रिफ्रेश करते हैं तो देखिए ये जो है, देखिए ट्रांसपेरेंसी फिफ्टी परसेंट ट्रांसपेरेंट हो गया है। और इसी के अलावा अगर एच एस एल में देते हैं हम तो एच एस एल भी आप दे सकते हैं, एच एस एल। चलिए मैं इसको पूरा हटा देता हूँ, ठीक है, ये पूरा मैं हटा देता हूँ और फिर से लिखते हैं हम H S L, H S L, ठीक है, एच एस एल ए ले लेते हैं, ठीक है। तो पहले हम देखिए यहाँ पे जीरो परसेंट फिफ्टी परसेंट कुछ लिखा है यहाँ पे, और इसको जो है हम कर देते हैं जीरो पॉइंट थ्री परसेंट यहाँ पे ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, ठीक है। तो इसको रिफ्रेश करके देखिए, देखिए ये दिख रहा है आपको। और इसके अलावा हम इसको बढ़ाते हैं, जैसे मान लीजिए इसको हम कर देते हैं दो सौ कर देते हैं, ठीक है।
कितने कितने तक वैल्यू दी जाती है वो हम आगे विस्तार से पढ़ेंगे। एच एस एल और एच एस एल ए अगर हटा देते हैं तो ट्रांसपेरेंसी यहाँ पे गायब हो जाएगी, ठीक है। चलिए अब देखिए एच एस एल उपयोग करके देखिए, ये देखिए इस प्रकार हम जो है कलर को मैनेज कर सकते हैं। तो हम हेक्साडेसिमल में भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे हम जो है कलर आरजीबी में भी यूज़ कर सकते हैं, नाम के अनुसार हेक्साडेसिमल और एच एस एल एच, और सभी के साइड में हम जो है ए लगा दे तो अल्फा यानी कि ट्रांसपेरेंसी को दर्शा देता है। तो ये चीज़ें हमको देखने को मिली। चलिए आगे चलते हैं। आरजीबी, जैसे कि हमने आरजीबी देखा तो आरजीबी जो होता है तीन कलर को रिप्रेजेंट करता है। कौन कौन से, एक तो आर मतलब रेड, जी मतलब ग्रीन और बी मतलब ब्लू, ठीक है। ये तीनों चीज़ों का यहाँ सोर्स होता है। जैसे हम देखें आरजीबी हमने लिखे तो आरजीबी में रेड ग्रीन ब्लू यहाँ पे आता है, और इन कलर की जो वैल्यू होती है जीरो से लेकर दो सौ पचपन होती है, जो कि हमने ऑलरेडी यहाँ पे देख लिया है। सिंटेक्स कैसे लिखा जाता है, तो जैसे हमने देखिए आरजीबी अंदर आपको वैल्यू देना है जीरो से लेकर दो सौ पचपन इसके अंतर्गत देना है, जीरो से लेकर दो सौ पचपन इसके अंतर्गत देना है, जीरो से लेकर दो सौ पचपन इसके अंतर्गत, तब कहीं जाकर जो कलर मिक्स है वो बनेगा। और अगर आप वाइट कलर प्रदर्शित करना चाहते हैं सबकी वैल्यू आप फुल कर सकते हैं, यानी कि मैक्सिमम वैल्यू आर यानी रेड की वैल्यू मैक्सिमम कर सकते हैं दो सौ पचपन, ब्लू जो ग्रीन है उसकी वैल्यू दो सौ पचपन कर सकते हैं और ब्लू है उसकी वैल्यू दो सौ पचपन कर सकते हैं। सबकी वैल्यू मैक्सिमम अगर करेंगे तो आप समझ सकते हैं यहाँ पे क्या होगा, वाइट आपका बनकर नजर आएगा। और अगर आप चाहते हैं कि ब्लैक बने तो ब्लैक बनने के लिए आपको आरजीबी लिखना पड़ेगा और सभी की जो वैल्यू है माइनस करके जीरो कर दीजिए। यहाँ पे जैसे नीचे लिखा है जीरो तो वहाँ पे बैकग्राउंड कैसा बनेगा, ब्लैक बन जाएगा, ठीक है। तो ये हम करके भी देख चुके हैं, आप एक बार और फिर से करके देखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। मेरे साथ साथ आप प्रैक्टिकल करते चले तो आपकी जो प्रैक्टिस है ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। तो आप यहाँ देखिए, जैसे हमको यहाँ पे टोमेटो कलर बनाना है तो टोमेटो कलर आप देखिए दो सौ पचपन लिखे आपने, एक में रेड दो सौ पचपन दे दिए, ग्रीन को आप जीरो कर दीजिए और ब्लू को भी जीरो, तो इस प्रकार कलर बनेगा। और अगर आप चाहते हैं डार्क ब्लू बने तो आप देखिए दोनों जो शुरू वाले हैं, मतलब ये रेड बन गया, ठीक है, क्योंकि एक ही है, रेड को हमने फुल कर दिया, बाकी जीरो कर दी तो रेड बन गया, और दो को जीरो कर दिया और बाकी जो ब्लू को फुल कर दिया यानी कि वो ब्लू बन गया। इसके अलावा आरजीबी इस प्रकार का लाइट ग्रीन बनाना है तो आपको सिक्सटी, वन सेवेंटी नाइन और वन वन थ्री इस प्रकार से आप अगर दोगे तो आपको जो है आरजीबी कलर में इस प्रकार का कलर देखने को मिलेगा। आरजीबी में आप इसको लाइट पर्पल बनाना चाहते हैं तो ये देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आप येलो बनाना चाहते हैं तो मिक्स कलर आप देखने को मिलेगा, यानी कि आपको दो कलर का कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा, एक तो रेड का और एक आपको ग्रीन का। दूसरा आप देखिए इस प्रकार से बनाना चाहते हैं तो आप देखिए तीन कलर का कॉम्बिनेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये आप जो है इस प्रकार की वैल्यू को अपने जो सोर्स कोड है उसमें प्रयोग करके देखेंगे तो आपका कलर बनकर निकल पाएगा, ठीक है। साथ ही अगर बात करें यहाँ पे देखिए बैकग्राउंड कलर आप इस प्रकार देते हो तो ये रेड बन गया, ठीक है। नेक्स्ट आप जो है ब्लू अगर देते हैं ब्लू बन गया, और अगर आप मिक्स कलर देते हैं तो आप यहाँ पे देखिए मिक्स कलर देख पाएंगे, ये देखिए हमने अभी देखे हैं। तो ये सारी चीज़ हम देख सकते हैं, आप इसको प्रयोग करते चलें ज़्यादा अच्छा रहेगा।
इसके अलावा आप देखिए यहाँ पे अगर हम जीरो जीरो कर देते हैं तो आपको ब्लैक बनकर मिलेगा, और अगर आप थोड़ी वैल्यू बढ़ाते जाते हैं धीरे धीरे तो आपको जो है उस प्रकार जो है उसको क्रम बढ़ता जाएगा, यानी कि लाइट ब्लैक मिलेगा, उसके बाद और लाइट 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 और लास्ट में आपको वाइट देखने को मिलेगा, क्योंकि मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू का वाइट देखने को मिलेगा। अब R G B A, R G B A जैसे कि मैंने बताया था, आर जी बी मतलब रेड ग्रीन ब्लू, और जो ए मतलब होता है अल्फा, अल्फा होता है ट्रांसपेरेंसी वैल्यू दर्शाता है। तो आर जी बी का मतलब जीरो से लेकर दो सौ पचपन, और जो ए है वो ए उसकी वैल्यू जो होती है जीरो वन, जीरो पॉइंट जीरो से लेकर वन पॉइंट जीरो के बीच में होती है। तो आप जिस भी प्रकार देंगे, मैक्सिमम अगर ट्रांसपेरेंसी देना तो वन पॉइंट जीरो दे सकते हैं, और ट्रांसपेरेंसी जीरो लेवल पे देना तो जीरो पॉइंट जीरो कर सकते हैं। तो ये दोनों चीज़ आप मेंटेन कर सकते हैं। जैसे कि मैंने अल्फा की वैल्यू आपको देखकर दिखाया था जीरो पॉइंट फाइव, तो फिफ्टी परसेंट यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी देखने को मिली थी। तो ये चीज़ आप देख सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ देखिए जीरो परसेंट ट्रांसपेरेंसी, यानी कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो अल्फा है उसकी वैल्यू जीरो परसेंट दी गई, ठीक है। और इसके अलावा जीरो पॉइंट टू, तो ये क्रम इसका बढ़ते गया। देखिए यहाँ पे जो है आ, मतलब जो ट्रांसपेरेंसी जीरो यानी कि पूरी ट्रांसपेरेंसी यहाँ मिलेगी, और वन अगर कर दिए तो देखिए यहाँ पे जो है आपको कलरफुल देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे जो है इसको प्रयोग करके देख सकते हैं आर जी बी के साथ में अल्फा को, ठीक है। अब हेक्स कलर की बात करें, हेक्साडेसिमल होता है इसका पूरा नाम, हेक्साडेसिमल कलर कोड जो है वो आप इस प्रकार देख सकते हैं। इनकी वैल्यू जो है जीरो से लेकर एफ तक होती है, मतलब मिनिमम यहाँ पे जीरो होता है और सबसे बड़ी जो वैल्यू होती है एफ होती है। तो कैसे लिख सकते हैं आप, इस प्रकार भी लिख सकते हैं। देखिए मैक्सिमम जो है आ, मतलब जो कैपिटल में है आर आर यानी कि रेड, जी जी यानी कि ग्रीन और वी बी यानी कि ब्लू, या फिर स्मॉल में भी लिख सकते हैं, या फिर शॉर्ट कोड में आप इस प्रकार भी लिख सकते हैं। शॉर्ट कोड कैसे लिखते हैं वो हम आगे देखने वाले हैं। चलिए हमने अभी देखे थे हैश का साइन लगाते हैं और देखिए एफ एफ लिखे यानी कि ये रेड बनकर आएगा, और जीरो जीरो ये दो है, ये ग्रीन और ब्लू है, तो ये दोनों जो है जीरो जीरो लेंगे, जैसे ये बन गया। और ब्लू अगर लेना है तो लास्ट वाले का एफ एफ फुल कर देते हैं, तो ये देखिए ब्लू बन गया। और अगर आप मिक्स कोड लेते हैं, ठीक है, तो जीरो से लेकर एफ तक जैसे मैंने बताया थ्री सी बी थ्री और सेवन वन इस प्रकार लेंगे तो इस प्रकार का कोड यहाँ पे बनकर आएगा। अगर आपको बनाना है इस प्रकार लाइट पिंक तो आप इस प्रकार का कोड ले सकते हैं। तो यह मिक्स जो कोड है वो इसका यूज़ करके देखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। हमने एक बार अभी यूज़ करके देख ली, आप मेरे साथ साथ इसका यूज़ करते चलें। चलिए जैसे यहाँ पे भी आपको कलर दिख रहा है, ठीक है, तो आप इसका प्रयोग करेंगे इस प्रकार, तो ये जो कलर आपको दिख रहा है वो आपको बनकर मिलेगा, ठीक है। वाइट अगर लेना तो एफ एफ फुल ले सकते हैं और ब्लैक लेना तो जीरो जीरो ले सकते हैं सब में, ठीक है। या फिर शॉर्ट कोड में आप इस प्रकार भी ले सकते हैं। ये देखिए शॉर्ट कोड मतलब इसी का शॉर्ट कोड है, ठीक है, ये आप, आप देख सकते हैं। आगे चलें, यहाँ पे देखिए आपको ब्लैक में देखने को मिल रहा है, तो देखिए जीरो जीरो आपने लिए हैं तो ब्लैक बन गया। उसके बाद आप मिक्स कोड करके बढ़ाते जाते क्रम एफ तक ले जाते हैं तो वो वाइट बनते जाता है। तो ये आप इसको ध्यान में रख सकते हैं। अब थ्री डिजिट यानी कि शॉर्ट कोड जो होता है वो होता है, जैसे हमने लिए थे आर आर, जी जी और वी वी, मतलब छः अंकों का कोड मिक्स करके लिए थे, किसके साथ में, हैश के साथ में। अब शॉर्ट कोड में हमको सिर्फ तीन अंकों का लेना, तीन यानी कि तीन डिजिट में जो होता है वो हेक्साडेसिमल कोड मतलब शॉर्ट में होता है, ठीक है। और इसके अंतर्गत जो है मतलब कभी-कभी हम जो है इसको शॉर्ट कोड के रूप में उपयोग कर सकते हैं, काम वही करेगा। तो कैसे उपयोग करना है वो उसको हम देख लेते हैं। जैसे हमने यहाँ पे लिए हैं F F zero zero C C, तो तीनों को यहाँ पे क्रॉस मतलब हम शॉर्ट करके क्या ले लेते हैं, इसका एक एफ उठा लेते हैं, दूसरे का जीरो उठा लेते हैं और तीसरे का सी उठा लेते हैं। तो ये शॉर्ट कोड काम वैसे ही करेगा, मतलब जिससे ये कलर बनता, मतलब ये वाले कोड से जो कलर बन रहा है वही कलर ये वाले कोड से भी बनेगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे, जैसे हम उपयोग करके देखते हैं यहाँ पे, जैसे हमने क्या लिए हैं, कुछ और लेते हैं हम हैज़ ये वाला, ठीक है। तो इसको हम ले लेते हैं शॉर्ट में सी ले लेते हैं, सी सी, ठीक है। और यहाँ पे हम इसको जो है पैराग्राफ की स्टाइल हमने चेंज की है, तो आप देखिए यहाँ पे जो है इसका कलर आपको दिख रहा है, है ना। और इसके अलावा हम ले लेते हैं एफ एफ एफ, और अगर इसको सेव करते हैं तो देखिए वाइट हो गया है। और अगर इसको कर देते हैं जीरो जीरो ये, ठीक है, तो हमने छः अंकों की जगह तीन अंक ले रहे हैं तो ये ब्लैक बन गया। तो कोई डिफरेंस नहीं है ज़्यादा, हमको सिर्फ क्या करना है, छः अंक की जगह तीन अंक प्रयोग करना। मतलब इसका अगर मैक्सिमम अगर लेना तो ये ले सकते हैं, और इसका अगर मैक्सिमम लेना तो ये ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो हम short code, short hand code भी उपयोग कर सकते हैं, मतलब शॉर्ट हैंड कोड का प्रयोग करके भी कलर अप्लाई कर सकते हैं, और लॉन्ग मतलब जो छः अंकों वाला है उसको भी प्रयोग करके यहाँ पर कम कलर मतलब जो कलर है वो अप्लाई कर सकते हैं। तो थ्री डिजिट में हम जो है इसका कलर किस प्रकार अप्लाई होगा ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। फिर आता है H S L। H S L मैंने बताया था ह्यू, सेचुरेशन, लाइटनेस, इनकी जो वैल्यू होती है वो कैसे दी जाती है, सिंटेक्स तो आप देख सकते हैं तीनों का इस प्रकार लिखा जाता है। तो इसकी जो वैल्यू है आपको अंकों में मतलब नॉर्मल जीरो से लेकर तीन सौ साठ तक होती है। जीरो मतलब रेड होता है, वन ट्वेंटी मतलब ग्रीन होता है और वन टू ट्वेंटी फोर मतलब ब्लू होता है। तो आप इस प्रकार इसको मैनेज कर सकते हैं, कहीं बीच में अगर वैल्यू देंगे तो वो मिक्स कलर बनकर मिलेगा। सेचुरेशन का जो है वो परसेंटेज दिया जाता है जीरो से लेकर हंड्रेड परसेंट, मतलब फुल कलर अगर लेना तो हंड्रेड और जीरो कम कलर लेना तो जीरो। लाइटनेस की अगर बात करें तो वो भी जीरो से लेकर, देखिए जीरो में आपको ब्लैक देखने को मिलेगा, फिफ्टी परसेंट में आपको आ, ना तो ब्लैक ना तो लाइट देखने को मिलेगा, ना डार्क ना लाइट देखने को मिलेगा, और हंड्रेड परसेंट में आपको वाइट देखने को मिलेगा। तो हमने एच एस एल का भी उपयोग करके देख लिए अभी, ठीक है। एच एस एल का आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए, जैसे हम तीन सौ साठ लेते हैं, तीन सौ साठ डिग्री अगर लेते हैं और यहाँ रिफ्रेश करते हैं तो आपको इस प्रकार का कलर देखने को मिलेगा। तीन सौ साठ मतलब मैक्सिमम, ठीक है। तो आप इसमें मिक्स कलर भी उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हमने एच एस एल में देखें, हमने ऑलरेडी पहले प्रयोग कर लिए, इसलिए मैं आपको सिर्फ यहाँ पे बता रहा हूँ कि जो थ्योरी है उसमें क्या-क्या चीज़ें हमको देखना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखिए बैकग्राउंड कलर में एच एस एल की वैल्यू कैसे ले सकते हैं, जीरो लिया है यानी कि रेड आएगा, और यहाँ हंड्रेड परसेंट और जो भी आपने देखा। उसके बाद आप देखिए यहाँ पे टू ट्वेंटी फोर लिए हैं तो आपको ब्लू देखने को मिलेगा, टू फोर्टी आप देख सकते हैं।
Hundred percent, fifty percent, one forty seven लिया तो आपको ग्रीन, लाइट ग्रीन देखने मिलेगा, पर्पल आप देख सकते हैं उसके बाद की वैल्यू, उसके बाद आप देख सकते हैं येलो ली है और ये डार्क ब्लू आप देख सकते हैं, ठीक है, लाइट ब्लू आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो इस प्रकार आप जो है एच एस एल की वैल्यू दे सकते हैं। उसके बाद आप इस प्रकार भी एच एस एल की वैल्यू देख सकते हैं, जीरो जीरो आपने सब में लिया, उसके बाद आप इधर की वैल्यू बढ़ाते घटाते हो तो आप इस प्रकार कलर को क्रम में देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद आप देखिए यहाँ पर ब्लैक के संबंध में अगर देखें तो इसकी जो परसेंटेज है जीरो कर लेते हैं तो आप ब्लैक बनकर मिलेगा। उसके बाद उसको बढ़ाते जाते हैं तो वो आप धीरे धीरे जो है वाइट की तरफ बढ़ते जाता है, ठीक। ये भी आप ध्यान में रख सकते हैं, इसको भी आप प्रयोग करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। जीरो जीरो सब में कर दिया और इसकी वैल्यू हम बढ़ाते जा रहे हैं तो हमको ब्लैक से वाइट देखने को मिलेगा। अब एच एस एल ए, तो एच एस एल आपने समझ गए, तो ए का मतलब होता है अल्फा, और अल्फा की वैल्यू जो होती है जीरो पॉइंट जीरो से लेकर वन पॉइंट जीरो, यानी कि ट्रांसपेरेंसी नहीं होती, वन पॉइंट जीरो ये वैल्यू में ट्रांसपेरेंसी नहीं होती और जीरो पॉइंट जीरो में पूरी तरह ट्रांसपेरेंट होता है। तो ह्यू सेचुरेशन लाइटनेस के बाद अल्फा लेना है और अल्फा की वैल्यू जो है zero point zero, zero point two, zero point four, zero point six, zero point eight और वन, ये आप ध्यान में रख सकते हैं। यहाँ पे सारी चीज़ें देखें तो आपको यहाँ पे क्रम देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप ये ध्यान में रख सकते हैं। चलिए ये तो बात हो गई हमारी किसकी, बैकग्राउंड कलर की। तो कलर हमारे यहाँ पे कंप्लीट हो गया, तीन चीज़ें हमने देखें। चलिए मैं बता देता हूँ आपको। एक तो हमने नॉर्मली जो है नेम के अनुसार देखें, नेम में आप टोमेटो, रेड या कोई भी आप नाम देंगे तो वो काम कर लेगा। दूसरी चीज़ आपने जो है आर जी बी में देखें, और तीसरी चीज़ हमने जो देखे हैं वो देखे हैं हेक्साडेसिमल कोड में, और चौथी चीज़ हमने एच एस एल में देखे, मतलब ह्यू, सेचुरेशन और लाइटनेस। इसी के बाद आर जी बी में हमने आर जी बी ए यानी कि अल्फा के बारे में देखे, हेक्साडेसिमल में तो आपने शॉर्ट हैंड कोड देखे, और एच एस एल ए यानी कि अल्फा के बारे में देखे। तो ये ट्रांसपेरेंसी को दर्शाता है जीरो पॉइंट जीरो से लेकर वन पॉइंट जीरो तक। तो फुल ट्रांसपेरेंसी लेना जीरो पॉइंट जीरो और यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी नहीं होगी। नेम में आप जो है नॉर्मली नेम से प्रयोग कर सकते हैं। आई होप आपको कलर का कंप्लीट यहाँ पे समझ में आया होगा। अब हम बात करेंगे किसकी, बैकग्राउंड के बारे में। तो बैकग्राउंड के बारे में हम यहाँ पे विस्तार से जानने वाले हैं कि बैकग्राउंड क्या होता है, ठीक है। चलिए हम बात कर रहे हैं अब बैकग्राउंड्स के बारे में। तो बैकग्राउंड्स का मतलब बैकग्राउंड में मान लीजिए एच वन ली है तो एच वन का आप बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। तो बैकग्राउंड में क्या क्या दे सकते हैं, एक तो कलर दे सकते हैं, दूसरी आप इसके अंतर्गत इमेज भी दे सकते हैं। पर इमेज ज़्यादातर अच्छा रहेगा कि हम पूरे बैकग्राउंड में यानी कि बॉडी के अंतर्गत दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो बॉडी के बैकग्राउंड में हम कलर भी दे सकते हैं, बैकग्राउंड की इमेज भी दे सकते हैं, इमेज को रिपीट कराना नहीं कराना वो भी दे सकते हैं, अटैचमेंट दे सकते हैं, या फिर हम उसकी पोजिशन चेंज कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ हम मैनेज करेंगे किसके अंतर्गत, बैकग्राउंड के अंतर्गत, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम बात करते हैं किसकी, बैकग्राउंड के अंतर्गत कुछ चीज़ें होती है, जैसे बैकग्राउंड है तो इसमें कलर, इमेज सारी चीज़ दे सकते हैं, पर हम प्रयोग कहाँ से करेंगे, बैकग्राउंड कलर से। तो चलिए हम पहले प्रयोग करते हैं। तो हम यहाँ पे जो है बॉडी के अंतर्गत लेते हैं, बॉडी हमने लिए। चलिए मैं जो पुरानी चीज़ है वो पूरी हटा देता हूँ यहाँ से। जैसे मान लीजिए इसकी स्टाइल हम गायब कर देते हैं क्योंकि हमको यहाँ पे नहीं लेना, ठीक है। हमने प्रयोग करके देख ली है, ये सारी चीज़ हम यहाँ से हटा देते हैं जो भी हमने स्टाइल प्रयोग की है, क्योंकि हमको इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
जब हम इसकी ज़रूरत थी तब हमने इसको प्रयोग कर लिया। तो हमारी नॉर्मल अभी कोई भी स्टाइल शीट यहाँ पे अप्लाई नहीं है, तो हम इसको रन करके देखते हैं। देखिए रन करके देखें नॉर्मल पेज आ रहा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, बॉडी के अंतर्गत हम लेंगे स्टाइल, स्टाइल लेंगे। अच्छा, जो चीज़ मैंने अभी आपको इनलाइन में प्रयोग करके दिखाया पूरी कलर के अंतर्गत, वो आप इंटरनल स्टाइल शीट में भी प्रयोग करके देख सकते हैं, और आपकी एक्सटर्नल स्टाइल शीट है, जैसे कि हमने एक स्टाइल शीट एक्सटर्नल बनाए थे, उसमें भी आप प्रयोग करके देख सकते हैं। हम लेंगे बैकग्राउंड कलर। सबसे पहली जो प्रॉपर्टी हमारी बैकग्राउंड कलर है, और बैकग्राउंड कलर में हम ले सकते हैं लाइट ब्लू ले सकते हैं। लाइट ब्लू हमने लिए और जाकर पेज में रिफ्रेश करिए तो ये देखिए हमारा जो है लाइट ब्लू यहाँ पे नज़र आ गया। ठीक है, तो ये चीज़ हम यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा दूसरा कलर अगर लेना है तो हम लाइट ही सियान ले सकते हैं, लाइट ग्रे ले सकते हैं, लाइट रेड ले सकते हैं, या फिर हम जो है देखिए यहाँ पे लाइट में आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को, लाइट ग्रीन, लाइट पिंक, जो भी कलर आपके सारे लाइट में अवेलेबल होते हैं। ठीक है, तो आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, लाइट आप कलर का नाम लिख देंगे तो वो अप्लाई हो जाएगा। इसके अलावा नॉर्मल आप जो है नॉर्मल जो कलर है, जैसे मान लीजिए इसका कलर आपको क्या लेना है, येलो लेना है, तो आप नॉर्मल येलो लिख सकते हैं और येलो लिख के आप रिफ्रेश करेंगे तो काम करेगा। दूसरी चीज़ आप ग्रीन लिखना है तो ग्रीन लिख सकते हैं। ठीक है, येलो और ग्रीन लेना है तो देखिए वो भी मिक्स होकर आएगा, तो देखिए मिक्स कलर होकर आ रहा है। तो आप देखिए यहाँ पे आपने क्या देखे हैं, बैकग्राउंड का कलर देखे हैं। मान लीजिए बैकग्राउंड का कलर हमको नहीं लेना, बैकग्राउंड में हमको एक कोई इमेज लाना है, पिक्चर लाना है, पिक्चर मतलब कोई भी नॉर्मल कोई पिक्चर हो सकती है, तो उसको भी हम यहाँ ला सकते हैं। चलिए मैं इसको हटा देता हूँ। बैकग्राउंड इमेज की बात करते हैं। देखिए बैकग्राउंड इमेज हमने एंटर करे और बैकग्राउंड इमेज के अंतर्गत आपको यूआरएल देना होता है, तो यूआरएल आप इस प्रकार लेंगे और यूआरएल के बाद आप जो है इमेज का नाम लिखेंगे। तो इमेज, इमेज ना लिखकर आप देखिए CSS हम पढ़ रहे हैं, C S S dot P N G लिख देते हैं। ठीक है, और इसको रिफ्रेश करते हैं तो आप देखिए यहाँ CSS की जो पिक्चर है वो आप देख सकते हैं। देखिए एक लोगो था, एक लोगो था, राइट में भी हो गया है और नीचे बॉटम में भी आपका लोगो चला गया है। तो इसकी दूसरी जो प्रॉपर्टी, मतलब देखिए एक तो बैकग्राउंड इमेज होती है और अगर हम इसको सेमीकोलन के बाद लिखें तो बैकग्राउंड रिपीट नाम से एक प्रॉपर्टी होती है। बैकग्राउंड रिपीट, बैकग्राउंड रिपीट के नाम से एक प्रॉपर्टी होती है, जैसे हमने लिखे बैकग्राउंड रिपीट और यहाँ पे हम कर देते हैं नो रिपीट। नो रिपीट अगर करते हैं तो जो CSS का लोगो है वो देखिए राइट में भी रिपीट हुआ है और बॉटम में भी रिपीट हुआ, तो ये रिपीट नहीं होगा। तो देखिए एक जगह स्थायी हो गया है। ठीक है, ये देखिए हम अगर चाहते हैं कि ये जो लोगो है लोगो सेंटर पे आए तो उसके लिए हम एक अलग प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे। ठीक है, नो रिपीट हमने कर दी। अच्छा रिपीट, रिपीट तो हमने नो रिपीट कर दी, पर हम चाहते हैं कि सिर्फ राइट में रिपीट हो, राइट में मतलब हॉरिजॉन्टल में रिपीट हो, तो हॉरिजॉन्टल में रिपीट के लिए हम जो है इसको लिखेंगे रिपीट और रिपीट एक्स लिख देंगे। रिपीट एक्स मतलब हॉरिजॉन्टल में रिपीट होगा। देखिए, देखिए राइट में रिपीट हो रहा सिर्फ, और अगर हॉरिजॉन्टल सिर्फ बॉटम में रिपीट करना है तो इसके लिए एक्स की जगह हम क्या कर देंगे, वाई। वाई के लिए देखिए वर्टिकल में नीचे देखिए नीचे रिपीट हुआ है और कहीं भी रिपीट नहीं करना था हम इसको कर देंगे नो रिपीट। नो रिपीट कर दीजिए और इसके बाद रिफ्रेश करिए तो देखिए नीचे भी रिपीट नहीं हुआ और राइट में भी रिपीट नहीं हुआ। फिर एक और प्रॉपर्टी होती है बैकग्राउंड अटैचमेंट। तो बैकग्राउंड अटैचमेंट, चलिए पहले पोजीशन देख लेते हैं। बैकग्राउंड पोजीशन की बात करते हैं, सेंटर होता है, लेफ्ट होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हम सेंटर कर देते हैं, देखिए सेंटर कर दिए मतलब पेज के बीचों बीच में सेंटर में आ गया है, ठीक है, सेंटर में आ गया, ये देख सकते हैं आप। और इसी के अलावा हम सेंटर की जगह कर देते हैं लेफ्ट, ठीक, ये लेफ्ट कर देते हैं तो लेफ्ट में भी देखिए, ये देखिए लेफ्ट में दिख रहा है, लेफ्ट में। और अगर इसकी जगह हम राइट कर देते हैं, ठीक है, तो हम राइट भी कर सकते हैं, ठीक। यहाँ पे देख सकते हैं हम राइट करेंगे तो राइट में आएगा, बीचों बीच में आप देख सकते हैं। और अगर इसको कर देते हैं सेंटर, तो सेंटर अभी कर लेते हैं हम, सेंटर में आप देख सकते हैं, देखिए सेंटर में आ गया है। फिर एक और प्रॉपर्टी होती है बैकग्राउंड अटैचमेंट। तो बैकग्राउंड अटैचमेंट हम कर देते हैं फिक्स्ड। फिक्स्ड क्या होता है कि एक ही जगह स्थायी हो जाएगा, मतलब देखिए जब हम पेज को स्क्रॉल करेंगे तो आपका जो लोगो है बीचों बीच में दिखेगा, चाहे तो आप पेज के बॉटम में चले जाइए, चाहे तो पेज के आप टॉप में चले जाइए, तो आपका जो लोगो है वो सेंटर पे दिखेगा। तो हमने देखिए पांच प्रॉपर्टी देखे, एक तो बैकग्राउंड कलर देखे, वो ऑलरेडी देख चुके हैं। बैकग्राउंड इमेज में आपको यूआरएल लिखना है, अंदर ब्रैकेट के अंदर आपको इमेज का नाम लिखना है, डॉट उसका एक्सटेंशन लगाना, सेमी कॉलन से उसको बंद करना। पर ध्यान रहे कभी कभी ये डबल कोट के अंदर वर्क करता है, कभी कभी बिना डबल कोट के वर्क करता है। दूसरी चीज़, जब आपने इस पेज को सेव करे, type dot H T M L आपका सेव है कहीं मान लो कोई फोल्डर में, तो उसी फोल्डर में आपको इस इमेज को भी कॉपी करके लाना है, तभी ये एक्सेस होगी, नहीं तो आपको पूरा यूआरएल देना होता है। दूसरी प्रॉपर्टी देखिए, ये दूसरी हो गई है बैकग्राउंड इमेज। तीसरी हमने देखे बैकग्राउंड रिपीट, जिसके अंतर्गत हमने नो रिपीट, एक्स और बाय दोनों चीज, तीनों चीज़ें देखें। फिर बैकग्राउंड पोजीशन में हमको सेंटर, लेफ्ट और जो राइट है वो तीनों चीज़ देखने को मिली। बैकग्राउंड अटैचमेंट जो दर्शाता है वो दर्शाता है फिक्स्ड है या नहीं है, मतलब एक जगह स्थायी होने के लिए। तो ये तीनों जो चारों पांचों चीज़ें हमने वो हमने ऑलरेडी यहाँ पे देख चुके हैं। चलिए हम इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं ताकि आपके दिमाग में क्लियरिटी हो जाए थोड़ी सी। जैसे वेबसाइट है, वेबसाइट के कैटेगरीज के अनुसार उनका बैकग्राउंड बदलना जरूरी होता है। किसी में हम इमेज ला देते हैं, किसी में हमने कलर ला दिए, तो ये सारी चीज़ हमारी इच्छा अनुसार या रिक्वायरमेंट के अनुसार हमको बदलना जरूरी होता है। जैसे कि बैकग्राउंड हम बदल सकते हैं, कलर इमेज ला सकते हैं, ये इमेज को अलग अलग प्रकार से हम मैनेज कर सकते हैं। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो कलर होता है वाइट होता है, ठीक है। तो हम बदलना चाहते हैं तो बदल के हमने देख लिया ऑलरेडी। तो हम इसमें देखिए बैकग्राउंड कलर हमने काम करके देख लिए, बैकग्राउंड इमेज देख लिए, बैकग्राउंड इमेज जो रिपीट है वो देख लिए, अटैचमेंट हमने देख लिए, पोजीशन देख लिए। तो इस CSS जो बैकग्राउंड है उसकी प्रॉपर्टीज हमको देखने को मिलती है। चलिए बैकग्राउंड प्रॉपर्टी के अंतर्गत जो पहली प्रॉपर्टी है ये बैकग्राउंड, बैकग्राउंड के अंतर्गत हम नॉर्मली सभी चीज़ उपयोग कर सकते हैं। तो बैकग्राउंड अगर नॉर्मली लिखे, कलर नेम लिखे, कलर अप्लाई हो जाएगा। बैकग्राउंड लिख के अगर यूआरएल इमेज दे दिए तो इमेज अप्लाई हो जाएगी। बैकग्राउंड यूआरएल के बाद इमेज पाथ हमने दिए तो इमेज पाथ यहाँ पे हो जाएगा। बैकग्राउंड इमेज को रिपीट भी कर सकते हैं। बैकग्राउंड का यूआरएल देखें इमेज का पाथ जो बार बार हम देखिए पोजीशन अटैचमेंट सारी चीज़ हम इस अकेले जो प्रॉपर्टीज में दे सकते हैं, पर हम चाहें तो हम देखिए अलग अलग उपयोग कर सकते हैं। दूसरा है देखिए यहाँ पे बैकग्राउंड और कलर नेम हमने दे दी जो कि हमने दिए थे। कलर नेम हम अलग अलग दे सकते हैं, जैसे हमने कलर के बारे में बात की है तो कलर हम दे सकते हैं normally colour name, hexadecimal code, R G B, R G B A, H S L, H S L A और आर जी जो हेक्साडेसिमल उसको शॉर्ट कोड में भी दे सकते हैं। तो ये चीज़ हम देखने यहाँ पे देखिए कलर नेम दे सकते हैं। कलर नेम कोई भी एग्जाम्पल के तौर पर red, hexadecimal code short code दे सकता है या फिर लॉन्ग कोड। आर जी बी में हम देखिए जीरो से लेकर दो सौ पचपन की वैल्यू दे सकते हैं और एच एस एल में हम देखिए अंदर जो है पर पहले तो हम देखिए जीरो से लेकर तीन सौ साठ, फिर परसेंटेज परसेंटेज मतलब ह्यू सैचुरेशन और लाइटनेस को हम मैनेज कर सकते हैं, ठीक है, बैकग्राउंड कलर के अंतर्गत। तो आप देकर देखेंगे एक बार फिर से, अभी मैंने बता दिया आपको। जैसे आप देखिए एक क्लास बनाया हमने डिव नाम की और उसके अंतर्गत हमने लिए शॉर्ट कोड लिए हेक्साडेसिमल कोड। एक क्ला एक क्लास बनाया डिव टू नाम से जिसमें रेड कलर लिए, और एक क्लास बनाया है डिव थ्री नाम से जिसमें आर जी बी लिए, और डिव फोर नाम से एच एस एल लिए। तो तीनों चारों को हम जहाँ भी उपयोग करेंगे, मतलब जैसे मान लीजिए एच वन लिए और एच वन के बाद हम जो है इसको क्लास इक्वल टू क्या ले लेते हैं, डिव वन, और डिव वन लेके हम इसको जो है कोई भी टेक्स्ट लिखते हैं और एच वन को क्लोज कर देते हैं, तो कौन सा अप्लाई होगा, ये वाला कलर अप्लाई होगा, मतलब फुल्ली रेड आएगा, ठीक है, क्योंकि एफ दिया है। फिर उसके बाद बैकग्राउंड कलर में हमने ये लिए तो यहाँ पे भी रेड आएगा क्योंकि रेड ऑलरेडी है, और आर जी बी में भी पहला कलर क्या है, रेड है, तो उसके बाद एच एस एल में भी रेड है। तो चारों को हम जो है इस प्रकार से क्लास के तौर पर डिप का नाम बदलकर उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। हमने ऑलरेडी पीछे देख चुके हैं इसके बारे में, मतलब जो सेलेक्टर्स है उसमें देखे थे उसके बारे में मैंने बताया था। अब बैकग्राउंड यूआरएल हमने ऑलरेडी देखे हैं, इमेज पाथ यहाँ देना होता है, जैसे इमेज मतलब यहाँ पे डबल कोट के अंदर दे दीजिए या बिना डबल कोट के। तो डिव माई डिव के नाम से हमने क्लास बनाया, बैकग्राउंड के अंतर्गत यूआरएल इमेज हमने लिए और इमेज आपकी अप्लाई हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ देखिए बैकग्राउंड का रिपीट अगर करना तो रिपीट के अंतर्गत नो रिपीट या फिर एक्स पोजीशन में हम कर सकते हैं और वाई पोजीशन में, ये चीज़ हमको देखने को मिलती है। इसके बाद एग्जाम्पल टू में हम देखें तो बैकग्राउंड देखिए यहाँ पे रिपीट एक्स करे थे हॉरिजॉन्टल में रिपीट होगा, दूसरी चीज़ बाय यानी कि वर्टिकल में रिपीट होगा, ठीक। इसके अलावा हम देख सकते हैं देखिए पोजीशन उपयोग कर सकते हैं। पोजीशन क्या होती है, पोजीशन मतलब जो होता है सेंटर, लेफ्ट और जो राइट होता है, वो तीन चीज़ हम उपयोग करे थे, और अटैचमेंट में हम इसको फिक्स्ड कर देते हैं एक ही जगह में। तो ये चीज़ भी हमने ऑलरेडी देख चुके हैं, आप उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। देखिए राइट टॉप में ये भी पोजीशन का ही एक हिस्सा है, राइट टॉप लेफ्ट टॉप इस प्रकार भी हम देख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए ये चीज़ हमने देख लिया, background colour, background image, background attachment, repeat, position. और आगे देख लेते हैं क्या चीज़ देखने को मिलती है। ये देखिए ये चीज़ हमने ऑलरेडी देख चुके हैं।
बैकग्राउंड कलर की प्रॉपर्टी के अंतर्गत ये चीज़ हम देख चुके हैं, ठीक है। और syntax for background colour property, तो ये भी हम देख चुके हैं। देखिए कलर नेम दे सकते हैं, H S H E X यानी कि हेक्साडेसिमल कोड दे सकते हैं, शॉर्ट और लॉन्ग दोनों, R G B, R G B A दे सकते हैं, H S L, H S L A दे सकते हैं, ठीक है। ट्रांसपेरेंसी ये देना है तो अल्फा दे सकते हैं। इनिशियल मतलब डिफॉल्ट वैल्यू सेट की जा सकती है और इनहेरिट मतलब पेरेंट क्लास की वैल्यू यहाँ पर सेट की जाती है, ठीक है। आई होप ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी, हमने अभी प्रैक्टिकल करके देखे थे। इसके अलावा आप ये प्रयोग करके देख सकते हैं जो हमने अभी उपयोग करे थे, मतलब colour name, hexadecimal code, R G B, H S L, तीनों चीज़ यहाँ पे उपयोग की गई है। देखिए यहाँ पे हमने ऑलरेडी उपयोग कर ली है। ट्रांसपेरेंसी अगर लेना है तो हमको जो है अल्फा लेना पड़ता है, या फिर हम बैकग्राउंड कलर को यहाँ पे ट्रांसपेरेंट ले सकते हैं, ठीक है। ये, ये प्रॉपर्टी भी हम उपयोग कर सकते हैं। इनिशियल वैल्यू अगर लेना है तो देखिए हम बैकग्राउंड कलर को इनिशियल ले लेते हैं, डिफॉल्ट वैल्यू सेट हो जाती है। और अगर हमको इनहेरिट करना है तो इनहेरिट वैल्यू पेरेंट एलिमेंट के बैकग्राउंड कलर की वैल्यू को अप्लाई किया जाता है, ठीक है। तो बैकग्राउंड कलर हमने लिए ब्लू और दूसरे में हमने ले लिए क्या, बैकग्राउंड कलर इनहेरिट, तो मतलब ब्लू कलर को ऑटोमेटिक इनहेरिट कर लेगा। तो ये हो गई बैकग्राउंड कलर का इनहेरिट, ठीक है। इसके अलावा जो है बैकग्राउंड इमेज, तो बैकग्राउंड इमेज हमने ऑलरेडी यहाँ पे देखे हैं। तो बैकग्राउंड इमेज को कैसे लेते हैं, यूआरएल अंदर आपको ब्रैकेट में लिखना है डबल कोट में, या फिर बगैर डबल कोट के आपको इमेज का नाम साथ एक्सटेंशन लिखना है और उसको सेव करके रिफ्रेश करना है, तो आपकी बैकग्राउंड इमेज यहाँ पे शो हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पे यूआरएल पाथ में मतलब एक या उससे ज़्यादा इमेज का पाथ सेट किया जा सकता है। नन मतलब डिफ़ॉल्ट बैकग्राउंड इमेज नहीं दी जा सकती। इनिशियल में जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू वो सेट की जाती है और इनहेरिट में पेरेंट क्लास की वैल्यू को यहाँ पर सेट किया जाता है, ठीक है। अब ये, ये जो है ये तो हमने देख लिए हैं ऑलरेडी। बैकग्राउंड अटैचमेंट ये फिक्स्ड वैल्यू यहाँ पर सेट की जाती है, तो जो सेंटर में अगर सेंटर में ही रहेगा, लेफ्ट में तो लेफ्ट में ही रहेगा और राइट में तो मतलब एक ही पोजीशन पे वो फिक्स हो जाती है, ठीक है। और एक और होता है बैकग्राउंड अटैचमेंट, तो अटैचमेंट जो होता है यहाँ पे अगर देखें ये जो पोजीशन है वो तो यहाँ पे हम देख सकते हैं अलग अलग मतलब अटैचमेंट है, अटैचमेंट ही हम देख रहे हैं यहाँ पे, और फिक्स्ड यहाँ पे हो जाती है। और एक होता है रिपीट, तो रिपीट में हमने देखे थे एक्स पोजीशन पे रिपीट किया जा सकती है, बाय पे या फिर नो रिपीट, तीनों चीज़ें हमने देखे हैं, ठीक है। देखिए no repeat, X position, Y position, और इनिशियल में डिफॉल्ट वैल्यू होती है और इनहेरिट में जो पेरेंट क्लास है उसकी वैल्यू को एक्सेस कर लेता है, ठीक है। नो रिपीट वैल्यू ये तो हमने देख ली है, ठीक है। रिपीट एक्स भी देख ली, रिपीट वाई भी देख लिए हैं, बैकग्राउंड की पोजीशन भी हमने देख ली है, यानी टॉप सेंटर और जो राइट है, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे सेट कर सकते हैं, ठीक है। देखिए राइट सेंटर हम दे सकते हैं या फिर लेफ्ट सेंटर दे सकते हैं, अलग अलग प्रकार से। देखिए यहाँ पे top centre, right centre, bottom centre, left centre, right left top, इस प्रकार की वैल्यू जो है किसके अंतर्गत दी जा सकती है, पोजीशन के अंतर्गत हम वैल्यू दे सकते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ हम यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है।
कीवर्ड्स हम देख सकते हैं, परसेंटेज में हमने देखकर देख ली हैं, ठीक है। मेजरमेंट वैल्यू जो है, मेजरमेंट मतलब जो पिक्सल होती है या जो, जो भी नापने योग्य होती है, जो कि वैल्यू को नापती है वो मेजरमेंट हो कहलाती है। कलर हमने देख ली है, ठीक, कलर नेम के अनुसार सारी चीज़ें हम यहाँ पे देख चुके हैं, ठीक है। आई होप सारी चीज़ें आपको यहाँ पे समझ में आ गई होगी। मतलब हमने यहाँ पे जो है कलर को भी देख लिया इसके पहले, और दूसरी चीज़ हमने बैकग्राउंड को भी देख ली। तो बैकग्राउंड में भी हमने क्या क्या चीज़ें देखें, नॉर्मल हम कलर दे सकते हैं, इमेज दे सकते हैं, और उसके बाद हमने क्या दिए थे, अटैचमेंट हम दे सकते हैं, नो रिपीट मतलब जो रिपीट है उसको दे सकते हैं, पोजीशन हम देख सकते हैं। ये पांच चीज़ें हमने देखे हैं। और एक और जो होती है बैकग्राउंड नॉर्मल, तो बैकग्राउंड में हम जो है कलर भी दे सकते हैं और इमेज भी। तो आई होप सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होगी। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इन सभी की जो है मतलब C S S, H T M L complete हो चुका हमारा पहला, तो एच टी एम एल आप प्लेलिस्ट में जाकर दे सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको जो है उसकी लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा, या फिर प्लेलिस्ट में जाकर आप देखेंगे, ठीक है। इसके अलावा आप जो है CSS की जो और एच टी एम एल की जो PDF आपको चाहिए तो आप एप्लीकेशन से भी प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम जो है CSS के अंतर्गत मेज़रमेंट यूनिट के बारे में जानेंगे। अगर हम CSS का प्रयोग अच्छे से करना चाहते हैं तो हमको इसकी जानकारी होना अति आवश्यक है। तो इसके अंतर्गत क्या क्या चीज़ें हमको देखने को मिलती है, एक तो होती है रिलेटिव और एक होती है एब्सोल्यूट, ठीक है। तो रिलेटिव के अंतर्गत जो होती है जो प्राइमरी होती है, जैसे कि हम बात करें सी एम यानी सेंटीमीटर की बात करें, I N यानी इंच की बात करें, एम एम यानी मिलीमीटर, इसके बाद पी सी यानी पिक्स, और इसके अलावा पी टी है और पिक्सल है। तो ये सभी चीज़ों के बारे में हम यहाँ पे देखेंगे उपयोग करके, ठीक है। इसके अलावा इनसे ही बनने वाले, मतलब इनसे बनने वाले या फिर एक तरीके से हम बोले तो एब्सोल्यूट यानी कि किसी दूसरे पर जो निर्भर रहते हैं, जैसे कि परसेंटेज की बात करें, ई एम यानी कि एम्फेसिस की बात करें, E X X height, R E M यानी कि रूट एलिमेंट, बी मैक्स है, बिट है, जो बी मैक्स है इसके अंतर्गत ही viewport, maximum width height आती है, बी मिन आता है इसके अंतर्गत, फिर बी एच है और वी डब्ल्यू है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ हमको देखने मिलेगी, तो इनका प्रयोग हम यहाँ पे देखेंगे विस्तार से। इसके अलावा इनमें से कुछ चीज़ें जैसे कि परसेंटेज और ई एम, इनका प्रयोग भी हम देखेंगे। इसके बारे में हम जो है धीरे धीरे जो है एक एक करके हम इनको कवर करते हैं। तो चलिए पहले बेसिक चीज़ें जान लेते हैं, उसके बाद हम जो है इसको प्रैक्टिस करके देखेंगे। तो जैसे CSS की बात करें तो CSS को पूरी तरह से सीखने के लिए CSS के अंतर्गत हमको मेजरमेंट यूनिट के बारे में जानना बहुत ज़रूरी होता है। कभी-कभी जो है HTML एलिमेंट को हाइट, विड्थ और बॉर्डर या फिर जो बहुत सारी चीज़ इनके अंतर्गत प्रॉपर्टीज़ देने की जो है ज़रूरत होती है, तो इसी में हमको मेजरमेंट यूनिट यहाँ ज़रूरी होती है। इसके अलावा CSS मेजरमेंट यूनिट जो होती है नेगेटिव भी होती है। जैसे एग्जांपल के तौर पर देखें तो माइनस में इनको दिया जाता है तो ये नेगेटिव में काम करती है, और अगर बिना माइनस के चिन्ह के अगर दिया जाता है तो वो पॉजिटिव में काम करती है, मतलब इंक्रीमेंट के ओर बढ़ती है। यहाँ ध्यान देने की बात है कि जो मेजरमेंट यूनिट है दो तरीके की होती है, ठीक है। एक तो होती है एब्सोल्यूट जो होती है मेजरमेंट यूनिट और एक होती है रिलेटिव मेजरमेंट यूनिट, ठीक है। तो यहाँ बात करें एब्सोल्यूट की, मैंने शुरू में जो है आपको तो जो बताया था देखिए इसको रिलेटिव बोला था, तो ये जो है एब्सोल्यूट है। जो सेंटीमीटर वाली है वो एब्सोल्यूट है। एब्सोल्यूट मतलब जो डायरेक्टली काम करती है, यानी सेंटीमीटर जो है खुद पे डिपेंड रहेगी, इंच जो है खुद पे डिपेंड रहेगी, परंतु जो रिलेटिव है, रिलेटिव मतलब दूसरे से संबंधित रहेगी, ठीक है। दूसरे से संबंधित मतलब आ, किसी दूसरी प्रॉपर्टीज़ या दूसरी जो वैल्यू है उसके अंतर्गत वो उससे रिलेटेड यहाँ पर काम करेगी। तो जैसे एम एम है, मिलीमीटर है, पिक्स है, पिक्स है, यहाँ पे पीटी यानी कि पॉइंट है, उसके बाद पिक्सल पी एक्स जिसे बोलते हैं पिक्सल। तो यहाँ हम बात करें देखिए सेंटीमीटर क्या होता है। सेंटीमीटर आप देखिए स्केल आपने देखा होगा, इंच भी आपने देखा होगा, ठीक है। सेंटीमीटर एक सेंटीमीटर आप ध्यान में दे सकते हैं, और इंच मतलब होता है 2.54 सेंटीमीटर का एक इंच होता है। इसके अलावा एम एम की बात करें तो एक जो पॉइंट है देखिए एम एम कहलाता है, ये जो सेंटीमीटर वो एक कहलाता है, और इसको अगर हम ढाई के आसपास कर दे तो वो एक इंच बन जाता है। इसी के साथ ही हम देखें तो जो बाकी की चीज़ें जैसे पीसी है, पीटी है और पिक्सल है, ये सारी चीज़ भी हमको देखने को मिलती है, ठीक है। तो यहाँ देखिए एब्सोल्यूट जो मेजरमेंट यूनिट है ये अपने हिसाब से और स्क्रीन रेजोल्यूशन के हिसाब से स्क्रीन पर मेजरमेंट को दर्शाते हैं, और इनका मेजरमेंट फिक्स्ड होता है, मतलब दूसरे से संबंधित बिल्कुल भी नहीं होते हैं। तो यहाँ अगर बात करें हम सबसे पहले सेंटीमीटर की, तो चलिए यहाँ पे हम जो है इसको उपयोग करके देखते हैं। हम यहाँ पे स्टार्ट कर लेते हैं Sublime text editor. Text editor यहाँ उपयोग करें हमने, और यहाँ पे हम जो है न्यू फाइल अगर बनाते हैं तो न्यू फाइल बना लेते हैं हम और इसको सेव कर लेते हैं। सेव करने के बाद हम यहाँ पे इसको क्या करेंगे, यहाँ पे मेज़रमेंट के मेज़रमेंट के नाम से हम जो है एम ई एस के नाम से डॉट एच टी एम एल के नाम से इसको सेव कर लेते हैं। और यहाँ पे हम जो है एच टी एम एल को लिखते हैं, पूरा स्ट्रक्चर आ गया एच टी एम एल का, और यहाँ पे हम दे देते हैं मेज़रमेंट यूनिट है, ठीक है। ये मेज़रमेंट यूनिट नाम से एक जो है पेज हमने दे दी। ये मेटा जो अनावश्यक चीज़ है इसको हम हटा देते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे बॉडी के अंतर्गत क्या देते हैं, बॉडी के अंतर्गत एक डिव देते हैं, ठीक है। और डिव देते हैं, डिव के अंदर हम लिख देते हैं क्या, एच वन, यहाँ लिखते हैं हम एच वन, ठीक है। एच वन लिखे और दिस इज हेडिंग फर्स्ट, ठीक है। उसके बाद एक और ले लेते हैं यहाँ पे एच वन या फिर एच टू ले लेते हैं, ठीक है। ये ले ली हमने H two, this is heading two, ठीक है। और एक दो पैराग्राफ ले लेते हैं, पैराग्राफ ले लिए, दिस इज पैराग्राफ फर्स्ट, एक पैराग्राफ और ले लेते हैं, दिस इज पैराग्राफ सेकंड, ठीक है।
अब इसको हम सेव करते हैं, फाइल मेनू में गए, सेव करें और हमारे फोल्डर में चले जाते हैं हम। हमको पता है कहाँ पे है, डेस्कटॉप में, और H T M L C S S के अंतर्गत ये जो है एम ई एस के नाम से। अब आप देखिए यहाँ पे आपको सारी चीज़ दिख रही है, पर डिप जो बनाया हमने उसमें किसी प्रकार की फॉर्मेटिंग नहीं की है। तो हम इसमें जो है मेजरमेंट यूनिट का प्रयोग करेंगे। तो आपको पता है हम एक इंटरनल CSS का उपयोग करते हैं। इंटरनल CSS कहाँ दी जाती है आपको पता होगा, हमने पीछे बताया है। हेड के अंतर्गत आपको स्टाइल जो टैग है, स्टाइल टैग के द्वारा जो CSS है वो डिफाइन की जाती है, कौन सी, इंटरनल वाली। इस प्रकार हमने यहाँ पे ले ली। अगर एक्सटर्नल लेना तो आपको अलग से एक फाइल बना के यहाँ लिंक टैग के माध्यम से उपयोग करना होगा। तो हमने एक क्लास बनाना है डॉट बॉक्स वन के नाम से। डॉट जो होती है क्लास को इंडिकेट करती है, ठीक है, और बॉक्स जो है उसका नाम है, जब हम प्रयोग करेंगे तो इस नाम से इसको अप्लाई करेंगे। उसके बाद हमने जो है इस प्रकार लिए और यहाँ हम दे देते हैं बॉर्डर, सॉरी यहाँ पे हम दे देते हैं क्या, आ, इसकी जो हाइट है, ठीक है, हाइट दे देते हैं कितनी, टेन। हमने सबसे पहले कौन सा लिए हैं, सेंटीमीटर लिए, टेन सी एम दे दिए। और विड्थ अगर देना है तो विड्थ हम दे देते हैं आ, कितनी, आ, ये भी टेन सी एम दे देते हैं। और इसकी जो बॉर्डर है, चलिए यहाँ पे हम इसको सिर्फ इतना देकर और आ, रन करके देखते हैं, ठीक है, ठीक है। ये किसी प्रकार से देखिए काम नहीं कर रहा है, इसका मतलब है कि क्लास जो है इसको उपयोग नहीं करे हैं। तो इसको उपयोग कैसे करते हैं, डिप के अंतर्गत हम जो है क्लास नाम से यहाँ पे बॉक्स वन, बॉक्स वन के नाम से इस प्रकार हम ले लेते हैं और फिर रिफ्रेश करते हैं। तो अभी भी किसी प्रकार का इफेक्ट नहीं हो रहा। तो आप समझ सकते हैं, देखिए यहाँ सिर्फ हाइट और विड्थ दी है, परंतु हमने डिव का जो है बॉर्डर भी नहीं दिए हैं, बैकग्राउंड कलर भी नहीं दिए, किसी प्रकार की फॉर्मेटिंग नहीं की है। तो हम यहाँ क्या कर लेंगे, हम बॉर्डर दे देते हैं। और बॉर्डर का आपने पढ़ा होगा, बॉर्डर हम दे देते हैं पहले टू वन सी एम करके दे देते हैं, वन सेंटीमीटर की बॉर्डर होनी चाहिए, ठीक है, ये यूनिट हम दे रहे हैं। उसके बाद हम जो है इसको सॉलिड स्टाइल में होना चाहिए और कलर होना चाहिए इसका लाइट ब्लू होना चाहिए, ठीक है, इतना हमने दे दिए। और अब हम इसको रन करके देखते हैं। तो आप ध्यान में दीजिए यहाँ पे सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर देखिए बहुत अधिक चौड़ा आ रहा है। और अगर हम सेंटीमीटर के बदले में यहाँ पे अगर दे देते हैं पिक्सल, ठीक है, वन पिक्सल, तो आप देखिए इसकी जो बॉर्डर है काफ़ी पतली आ रही है, यानी कि सेंटीमीटर जो है पिक्सल से काफ़ी बड़ा होता है। और अगर हम दे देते हैं यहाँ थ्री पिक्सल, थ्री पिक्सल दे देते हैं, ठीक है, तो इस प्रकार से देखिए अब जो है इसको बड़ा देखने को नज़र मिल रहा है, ठीक है। या फिर पिक्सल की जगह हम दे देते हैं पीटी, ठीक है, तो ये देखिए इससे बड़ा नज़र आ रहा है। इसके अलावा पीसी अगर बात करें तो पीसी भी हम दे सकते हैं, जो हमारी यूनिट है एब्सोल्यूट यूनिट, देखिए पीसी में काफ़ी बड़ा नज़र आ रहा है। इसके अलावा और कौन-कौन सी यूनिट हमको देखने को मिली, देखिए हम एम एम दे सकते हैं, I N दे सकते हैं। चलिए इसको जो है हम फाइव एम एम दे देते हैं, ठीक है, फाइव एम एम भी देंगे तो यहाँ पे देखिए आप जो है काफ़ी बड़ा नज़र आएगा।
उसके बाद है इंच अगर देते हैं तो इंच काफ़ी बड़ा है तो हम एक इंच देते हैं, एक इंच देखिए काफ़ी चौड़ाई में ये नज़र आएगी बॉर्डर, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे हमने सी एम भी प्रयोग कर लिए, I N भी प्रयोग कर लिए, एम एम भी, पी सी भी प्रयोग कर लिए, पी टी भी और पिक्सल भी। तो ये जो सेंटीमीटर है, ये जो है सेंटीमीटर मेजरमेंट यूनिट होता है, ये इंच में होता है और ये मिलीमीटर होता है। इसके बाद पिकास होता है ये, इसके अलावा देखिए पॉइंट में दर्शाता है पी टी, और यूनिवर्सल यूनिट है पिक्सल, यहाँ पे हम देखने को मिलता है। तो हमने सारी चीज़ यहाँ पे उपयोग कर ली। इसी के साथ में हम जो है इसकी हाइट और विड्थ भी यहाँ पे ध्यान में रख सकते हैं, आ, किस हिसाब से, पूरी मेजरमेंट यूनिट के हिसाब से। तो आप सारी चीज़ यहाँ पे ध्यान में रख सकते हैं। इसके अलावा हम जो है इसका आ, कलर भी, बैकग्राउंड कलर भी दे सकते हैं। बैकग्राउंड कलर अगर देंगे तो यहाँ पे देखिए लाइट सियान करके दे देते हैं और तो हमारा जो बैकग्राउंड कलर है वो भी यहाँ पे देखने को मिलेगा। देखिए हम बॉर्डर को थोड़ा कम कर देते हैं, बॉर्डर को इंच की जगह हम दे देते हैं थ्री पिक्सल, पिक्सल में देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और लाइट की जगह हम कर देते हैं यहाँ पे ओनली ब्लू कर देते हैं, ठीक है, ये ब्लू कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ जाकर हम जो है रिफ्रेश करते हैं तो आप देखिए यहाँ पे ध्यान देने की बात है, हमारा जो बॉक्स है वो आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। इसके अलावा हम यहाँ पे नेक्स्ट देखें तो आप देखिए यहाँ सेंटीमीटर बॉक्स हमने जो बनाए हैं, ठीक है। पैराग्राफ का फॉन्ट साइज आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, हमने ऑलरेडी देख चुके हैं पहले ही, ठीक है। बॉक्स हमने लिए हैं जिसमें हमने यूनिट ली है, मेजरमेंट यूनिट सेंटीमीटर, ठीक है। सेंटीमीटर की जगह आप जो है I N inch का प्रयोग कर सकते हैं। उसके बाद आप जो है पिक्सल का प्रयोग कर सकते हैं, पीटी का प्रयोग कर सकते हैं, पीसी का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है, एमएम का प्रयोग कर सकते हैं। सारी चीज़ यूनिट का प्रयोग आप इसमें कर सकते हैं। पर आप ध्यान देना है कि कुछ यूनिट का जो है मेजरमेंट ज़्यादा मतलब बड़ा होता है, जैसे इंच है, इंच बड़ी होती है, किससे, पिक्सल से बड़ी होती है, पीसी, एमएम इन सभी से बड़ी होती है। तो आप जो है जैसे इंच देते हैं तो आपको कम देना पड़ेगा, ठीक है, कम पॉइंट देना पड़ेगा, तब जाके वो कहीं आ, मतलब वहाँ पर नज़र आएगा बॉक्स, ठीक है। बॉर्डर भी देखो, बॉर्डर हमने देखिए बहुत वन सेंटीमीटर बहुत बड़ी हो जाएगी तो हमने zero point zero one centimetre यहाँ दी है, रेड उसका कलर लिए और सॉलिड उसका टाइप लिए है। इसके अलावा पैराग्राफ, ये तो हो गई हमारी एच टी एम एल की चीज़ें, तो एच टी एम एल की चीज़ों में उसको अप्लाई किया जाएगा स्टाइल को। चलिए आगे बढ़ते हैं इन, तो इन में हमको देखिए हाइट और विड्थ देखिए दो इंच और एक इंच यहाँ पे लेना पड़ता है। बॉर्डर आपने इंच में ली है तो देखो जीरो पॉइंट जीरो वन इंच आपने लिया है और बाकी की चीज़ें आपको ध्यान में देने की ज़रूरत जैसे वैसे ये सारी चीज़ आप प्रयोग कर लेंगे एक बार तो आपके दिमाग में क्लियरिटी हो जाएगी, ठीक है। और जो बॉक्स लिए हमने, बॉक्स को हम देखिए डिप के अंतर्गत क्लास नाम से एक प्रकार से इसको कॉल करते हैं बॉक्स, ठीक है, डबल कोट के अंदर, ठीक है। इसके अलावा एम एम की अगर बात करें तो एम एम काफ़ी छोटी यूनिट होती है, तो आपको ध्यान देना है कि इसको बड़े आकार में लेना है, यानी कि 50 एम एम आपको ध्यान में देने की ज़रूरत है और 100 एम एम जो है इसकी विड्थ लेना है। और अगर बॉर्डर की बात करें तो 1 एम एम काफ़ी अच्छी जो है बॉर्डर हो जाती है, और हम बात करें किसकी जो इंच की तो वो उसको का, काफ़ी कम लेना पड़ता है क्योंकि वो बड़ी यूनिट है।
और ये सारी चीज़ आपकी जैसे वैसे ही यहाँ पे नज़र आएगी। इसके अलावा पीसी की अगर बात करें, पिका ये जो है एब्सोल्यूट मेजरमेंट यूनिट है, वो हमने देख चुके हैं। जैसे कि हम बात करें फाइव पीसी और फाइव पीसी और टेन पीसी लेते हैं तो ये जो है काफ़ी बड़ी यूनिट होती है ये भी, तो इसको भी हम जो है ज़्यादा ज़्यादा आकार में देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। वन पीसी अगर दे दिए तो बॉर्डर काफ़ी बढ़िया जाती है। नेक्स्ट पीटी की अगर बात करें तो पॉइंट होता है, ठीक है, जिसके अंतर्गत देखिए पॉइंट में ये काफ़ी छोटी यूनिट होती है, तो हमको देखिए टू हंड्रेड पी टी और थ्री हंड्रेड पी टी यहाँ देने की ज़रूरत है, ठीक है। इसके अलावा पिक्सल की अगर बात करें तो पी एक्स में दिया जाता है, ये भी काफ़ी छोटी यूनिट होती है, तो इसको भी हम बड़े आकार में दे सकते हैं। तो ये सारी चीज़ आप उपयोग करेंगे। दूसरी होती है रिलेटिव मेजरमेंट यूनिट। रिलेटिव का मतलब होता है कि जो यूनिट किसी अन्य पर डिपेंड होती है, ठीक है। मतलब यहाँ देखिए मेजरमेंट यूनिट ये दूसरे एलिमेंट से संबंधित रखती है, मतलब संबंध रखे यहाँ पे जो है अपना मेजरमेंट दर्शाती है। जैसे परसेंट की अगर बात करें तो ये जो है किसी दूसरी वैल्यू से संबंधित होती है। ई एम यानी एम्फेसिस जो होता है ये करेंट फॉन्ट के मुताबिक, मतलब जो करेंट फॉन्ट होता है, नॉर्मल जो डिफ़ॉल्ट फॉन्ट होता है वो हंड्रेड पी टी होता है, हंड्रेड पिक्सल होता है, ठीक है। तो उसको मतलब एक ई एम मतलब हंड्रेड सिक्सटीन, सॉरी यहाँ पे सिक्सटीन पिक्सल होता है, और अगर एक ई एम की बात करें तो सिक्सटीन पिक्सल, टू एम की बात करें थर्टी टू, इसके अलावा जो है मल्टीप्लाई करते जाता है। यानी कि देखिए यहाँ पे जो एक ई एम होता है फॉन्ट का साइज़ जो होता है वो नॉर्मल होता है, और टू एम मतलब जो फॉन्ट का साइज़ उसका मल्टीप्लाई टू कर देगा। इसी प्रकार वो आगे बढ़ते जाता है। ई एक्स मतलब एक्स हाइट होता है, ये करेंट फॉन्ट के एक्स हाइट के मुताबिक चलता है। आर ई एम के मतलब होता है रूट एलिमेंट, और रूट एलिमेंट जो होता है एच टी एम एल के मुताबिक चलता है। इसके अलावा वी मैक्स की अगर बात करें तो व्यू पोर्ट मैक्सिमम विड्थ हाइट ये होता है, तो रिस्पॉन्सिव मैक्सिमम विड्थ और हाइट के जो एक परसेंट है उससे होता है। फिर उसके बाद वी मिन की अगर बात करें तो व्यू पोर्ट मिनिमम विड्थ हाइट, तो यहाँ रिस्पॉन्सिव मिनिमम विड्थ और हाइट के एक परसेंट होता है यहाँ पर। उसके बाद बी एच की अगर बात करें तो व्यू पोर्ट हाइट जो होता है रिस्पॉन्सिव व्यू पोर्ट हाइट के एक परसेंट होता है। फिर बी डब्ल्यू व्यू पोर्ट विड्थ होता है तो रिस्पॉन्सिव व्यू पोर्ट विड्थ के एक परसेंट में होता है। तो इनमें से हम सभी चीज़ों को अभी विस्तार से तो देखने नहीं वाले हैं, हम परसेंटेज देखेंगे और ई एम देखेंगे, एम्फेसिस देखेंगे। तो यहाँ देखिए परसेंटेज की अगर बात करें, चलिए हम इसको उपयोग कर लेते हैं। पहले हम यहाँ बात करते हैं जैसे ये बॉक्स की विड्थ है, तो इसको हम क्या कर लेते हैं, बॉक्स की विड्थ को हम जो है यहाँ पे आ, क्या कर लेते हैं, पचास प्रतिशत कर लेते हैं, पचास प्रतिशत कर लेते हैं और रिफ्रेश करते हैं। तो आप पचास प्रतिशत की अगर बात करें, देखिए यहाँ पे जो है आपका आ, पूरा फुल ब्राउज़र की विंडो से पचास प्रतिशत यहाँ दिख रहा है, और अगर हम ब्राउज़र की विंडो छोटी कर देते हैं तो फिर भी पचास प्रतिशत वो देखने को मिलेगा। तो ये क्या है, सिंगल है, ठीक है। पर हम अगर बात करें यहाँ पे कहीं और दे देते हैं, मतलब ये जो है प्रतिशत अभी सेपरेट है, पर यहाँ देखिए अभी जो डिव है, डिव के अंतर्गत हमने बॉक्स सेपरेट लिए हैं, मतलब यहाँ पचास प्रतिशत, और अगर हम एच वन को दे देते हैं तो एच वन की एक अलग बनाते हैं, ठीक है, एच वन एलिमेंट का एक अलग स्टाइल बनाते हैं और उसको हम दे देते हैं, ठीक है। आ, इसका बैकग्राउंड कलर दे देते हैं, ठीक है, बैकग्राउंड कलर क्या दे देते हैं, आ, कुछ भी दे सकते हैं हम, जैसे अभी उसका कलर ब्लैक है तो हम इसका बैकग्राउंड कलर दे देते हैं येलो, और इसकी जो विड्थ है, विड्थ की अगर बात करें तो इसकी विड्थ दे देते हैं पचास प्रतिशत, ठीक है। तो देखिए जो कंप्लीट जो बॉक्स है, बॉक्स जो है किसकी आ, मतलब पूरी कंप्लीट जो ब्राउज़र विंडो उसका पचास प्रतिशत है, परंतु उसके अंदर हमने क्या लिए हैं एच वन, तो एच वन किसके अंदर है, इस बॉक्स यानी डिव के अंदर है, और डिव की जो है ऑलरेडी पचास है, तो ये अपने आप में हंड्रेड कहलाएगा किसके लिए, एच वन के लिए। तो उसकी पचास प्रतिशत कौन ले रहा है, जो एच वन है वो ले रहा है। तो ये क्या है, इसके ऊपर मतलब देखिए ये रिलेटिव मतलब इससे संबंधित है, इसके कारण इसका पचास परसेंट ले रहा है, और ये किससे संबंधित है, ब्राउज़र विंडो से, इसलिए ये इसका पचास परसेंट ले रहा है। तो आप समझ गए होंगे परसेंटेज किस हिसाब से काम करता है, तो आप परसेंटेज को भी यहाँ पे उपयोग करके देख सकते हैं। इसके अलावा एम्फेसिस भी होता है, तो हम अगर बात करें फॉन्ट साइज़ की, तो यहाँ पे हम ले लेते हैं, चलिए पी लेते हैं एक, ठीक है, आ, एक पी लेते हैं, यहाँ पे हम जो है पी नाम से एक एलिमेंट लेते हैं और इसको दे देते हैं फॉन्ट साइज़, ठीक है, फॉन्ट साइज़ दे देते हैं वन ई एम। तो वन ई एम मैंने बताया था, आ, जो फॉन्ट साइज़ है वो ऑलरेडी रहते हैं, ठीक है। और अगर हम बात करें टू ई एम की तो वो मल्टीप्लाई कर लेगा टू से, ठीक है। चलिए यहाँ पे जो है पी एक्स नहीं लेना, पी लेना है। ये देखिए, देखिए यहाँ पे उनने सिक्सटीन से मल्टीप्लाई कर लिया, अगर हम थ्री कर लेते हैं तो क्या करेगा वो, देखिए ये थ्री से मल्टीप्लाई, तो ये मल्टीप्लाई करता है सिक्सटीन से, ठीक है। बाय डिफ़ॉल्ट जो होता है ब्राउज़र की जो आ, जो फॉन्ट की साइज़ होती है वो सिक्सटीन पी एक्स होती है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो दोनों चीज़ हमने यहाँ पे देखे हैं, कौन कौन सी, एक तो हमने देखे हैं प्रतिशत यानी परसेंटेज जो कि रिलेटिव होते हैं, किसी अन्य पर निर्भर होती है, जो कि हमने यहाँ देखे। देखिए जो पी है पैराग्राफ, इसकी तीस परसेंट लिए हैं और बैकग्राउंड कलर रेड ले लिए, तो किसका तीस परसेंट आएगा, इस बॉक्स का तीस परसेंट आएगा। बॉक्स ऑलरेडी तीस परसेंट में, उसका तीस परसेंट ये आएगा, मतलब जैसे पूरी विंडो है, पूरी विंडो का तीस परसेंट इतना आसपास हो जाएगा, तो उसका तीस परसेंट यहाँ हमको देखने को मिलेगा। जैसे एच वन एच वन बीस परसेंट में आएगा, एच टू दस परसेंट में आएगा। तो ये सारी चीज़ जो है किस पे डिपेंड है, बॉक्स पर, और बॉक्स किस पे डिपेंड है, बॉडी यानी कि जो ब्राउज़र विंडो है उस पर डिपेंड है। तो ये सारी चीज़ हमने देख ली है। उसके बाद यहाँ हम देखिए, यहाँ पे जो है हमने देखे थे अभी, जो देखे हैं उसी को यहाँ पे देख लेते हैं प्रैक्टिकल के तौर पे। तो माई डिप के नाम से एक लिए हमने, जिसके विड्थ है तीस परसेंट, हाँ, मतलब टोटल ब्राउज़र विंडो की तीस परसेंट, कलर येलो ले लिए बैकग्राउंड कलर। और एच वन है जो तीस परसेंट है, ये अपने आप में हंड्रेड परसेंट किसके लिए, एच वन के लिए, तो ये बीस परसेंट उसका आएगा। फिर एच टू दस परसेंट आएगा। तो ये सारी चीज़ किस पे डिपेंड है, माई डिप, यानी कि जो मेन जो बॉक्स है डिप जो लिए हमने ये वाला, उस पर डिपेंड है। और डिप किस पे डिपेंड है, ये बॉडी यानी कि ब्राउज़र विंडो जो होती है उस पर डिपेंड है। तो आई होप ये समझ में आ गया होगा आपको। फिर बात करते हैं ई एम की। तो डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र का जो फॉन्ट साइज़ है वो वन ई एम यानी कि सिक्सटीन पिक्सल होता है, ठीक है। तो यहाँ हम देख भी सकते हैं डिफ़ॉल्ट जो होता है सिक्सटीन पिक्सल होता है। और अगर हम टू, टू ई एम लेते हैं तो यहाँ पर थर्टी टू पिक्सल हो जाता है, थ्री ई एम लेते हैं तो फोर्टी एट पिक्सल यहाँ पर देखने को मिलता है। यानी कि ई एम जो है एम्फेसिस, ये रिलेटिव मेजरमेंट यूनिट होता है, ये ब्राउज़र के डिफ़ॉल्ट फॉन्ट साइज़ से संबंधित होती है। अगर जो है करंट एलिमेंट की फॉन्ट साइज ट्वेल्व पिक्सल हो तो वन ई एम होता है ये, और टू ई एम दिया जाता है तो ये दुगुनी यानी कि ट्वेंटी फोर पिक्सल हो, जो डिफ़ॉल्ट है उसका डबल कर लिया जाता है जब टू एम लेते हैं, ठीक है। तो टू एम देने पर जो है करंट फॉन्ट की जो साइज़ है वो दो गुनी हो जाती है और थ्री एम में तीन गुना हो जाती है। अब यहाँ एग्जाम्पल के तौर पर देखें तो वन ई एम मतलब आप समझ सकते हैं जो बाय डिफ़ॉल्ट है, यानी कि बारह पिक्सल हो सकती है या फिर सिक्सटीन पिक्सल या सोलह पिक्सल यहाँ देखने को मिलती है, और उसका डबल कर देते हैं तो वो क्या हो जाती है, वो हो जाती है डबल, यानी दो गुना हो जाती है, ठीक है। आई होप ये मेजरमेंट यूनिट आपको समझ में आ गई होगी। और बाकी की जो बची है जैसे कि देखिए ई एक्स है, R E M, V max है, वी मिन है, बी एच है, वी डब्ल्यू, ये कभी जब ज़रूरत पड़ेगी तो इनको हम देख लेंगे, अभी हाँ, वर्तमान में इनकी ज़रूरत नहीं है। तो आई होप सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होगी। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पे हम जो है किसकी, टेक्स्ट की, मतलब CSS के अंतर्गत हम जो है टेक्स्ट की बात करते हैं। टेक्स्ट होता क्या है, टेक्स्ट के अंतर्गत हम बहुत सारी चीज़ें देखेंगे, जैसे कि टेक्स्ट का कलर हो सकता है, टेक्स्ट का डायरेक्शन हो सकता है, लेटर स्पेसिंग और बहुत सारी चीज़ें यहाँ हमको देखने को मिलेगी। मतलब जो टेक्स्ट जो लिखा है वो अपने आप में एक टेक्स्ट है और उसमें क्या-क्या चीज़ें हम इफेक्ट डाल सकते हैं वो होती है CSS के अंतर्गत टेक्स्ट, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं हम एक एक करके सारी चीज़ें। तो यहाँ देखिए वेबसाइट, बहुत सारी वेबसाइट आपने देखे होंगे जिसके अंतर्गत टेक्स्ट का अलग-अलग कलर होता है, ठीक है, और बहुत सारी चीज़ें उसके अंतर्गत देखने को मिलती है। तो इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है जो कि हम देख लेंगे। सबसे पहली तो होती है कलर। तो कलर क्या होता है, कलर को हम प्रयोग करके देखते हैं पहले, ठीक है। तो यहाँ देखिए कलर में टेक्स्ट का कलर अगर देना है तो आपको नॉर्मली क्या लिखना होता है, नॉर्मली यहाँ पे देखिए कहीं भी हम एच वन दी हैं तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कलर और एंटर करें तो हम ले लेते हैं क्या, इसका कलर ले लेते हैं हम क्या, बैकग्राउंड कलर येलो लिए हैं तो इसका कलर ले लेते हैं ब्लू।
ठीक है, इस प्रकार ले लिए, ये हमने ब्लू ले लिए नॉर्मल, और इसको जाकर रिफ्रेश करते हैं तो देखिए ब्लू कलर में यहाँ पे आ गया है। ठीक है, तो ब्लू कलर आ गया है। तो नॉर्मली कलर अगर लेना है तो कलर हम इस प्रकार से उपयोग कर सकते हैं। अब कलर अलग-अलग हो सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको कलर के जो प्रकार है वो आरजीबी बताया था, नॉर्मली कलर नेम के हिसाब से बताया था, एचएसएल बताया था, हेक्साडेसिमल बताया था, हेक्साडेसिमल में भी शॉर्ट और लॉन्ग दोनों बताया था। ये शॉर्ट हो गया, और लॉन्ग की अगर बात करें तो लॉन्ग में हमको पूरा छः अंक देना देना होता है, यानी कि इस प्रकार लिखा होता है और एफ एफ और एफ इस प्रकार छः देना होता है। छः की जगह अगर तीन देते हैं तो शॉर्ट हैंड कोड कहलाता है किसका, हेक्साडेसिमल का। ठीक है, कलर कोड। और डीप टू में हमने रेड दे दी है और नॉर्मली कलर नेम से देते हैं। आरजीबी की अगर बात करें तो आरजीबी में कैसे देते हैं, आरजीबी लिखते हैं, ब्रैकेट के अंतर्गत आपको तीन वैल्यू देना होता है, यानी कि रेड देना होता है, ग्रीन देना होता है और ब्लू देना होता है। ठीक है, तो उनकी वैल्यू कहाँ से कहाँ तक होती है, जीरो से लेकर 255, यानी कि जीरो से लेकर 255 तक होती है प्रत्येक की वैल्यू, जीरो से लेकर 255 तक होती है। इसकी वैल्यू का अगर बात करें जीरो से लेकर 255 होती है। तो तीन वैल्यू हमको देखने को मिलती है। ठीक है, तीनों में से हम जो है अगर सभी को मैक्सिमम देना तो वो भी दे सकते हैं और सबसे मिनिमम देना तो वो भी दे सकते हैं। मैक्सिमम देंगे तो वाइट कलर बनेगा और मिनिमम देंगे तो ब्लैक कलर बनेगा आरजीबी में। और मिक्स कलर अगर बनाना सिर्फ सिर्फ 255 दिए हैं और बाकी का जीरो जीरो तो ये रेड बनेगा। अगर इसको जीरो दिए हैं, इसको 255 दिए तो ये ग्रीन बनेगा। अगर सबको जीरो दिए और लास्ट वाले को 255 दिए तो ब्लू बनेगा। तो इस हिसाब से हम जो है इसमें आरजीबी में कलर डिफाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें तो एचएसएल की बात करें, एचएसएल में जो पहले वैल्यू होता है वो कलर कहलाती है। फिर नेक्स्ट जो होता है वो कौन सा रहता है, वो होता है आ, मतलब यहाँ देखिए एचएसएल मतलब ह्यू जो होता है वो नॉर्मली 360 तक दे सकते हैं और जो सेचुरेशन होता है वो 100% तक दे सकते हैं और लाइटनेस जो होती है वो भी 100% तक दे सकते हैं। मतलब दो चीज़ें परसेंटेज में आएगी और एक जो चीज़ है यानी कि 360 जो है वो ह्यू होता है। ठीक है, तो वो दिखाएगा यहाँ पे। इसकी भी कुछ वैल्यू होती है, जीरो किस पे होगा, दो सौ एक सौ बीस पे क्या बनेगा, दो सौ चालीस पे क्या बनेगा, तीन सौ साठ पे क्या बनेगा, सारी चीज़ हम ऑलरेडी देख चुके हैं। तो कलर को आप इस प्रकार से भी दे सकते हैं। तो हम आरजीबी में भी दे सकते हैं, कलर नेम से, हेक्साडेसिमल से, एचएसएल, इन सभी से दे सकते हैं। और एक और चीज़ होती है जैसे आरजीबी, तो आरजीबी में ए लगा देते हैं तो अल्फा यानी ट्रांसपेरेंसी को दर्शाता है, और अगर एचएसएल में अगर ए लगा देते हैं तो ये एचएसएल अल्फा, तो ये भी ट्रांसपेरेंसी को दर्शाता है, तो ये भी आप दे सकते हैं। इसके अलावा डायरेक्शन की अगर बात करें तो डायरेक्शन आपने देखा होगा जब हम अलाइनमेंट की बात करें तो डायरेक्शन होता है, मतलब जैसे ये बॉक्स लिए, बॉक्स का जो है डायरेक्शन हम नॉर्मली दे सकते हैं। एल एक होता है L T R, L T R, L T R मतलब लाइट राइट टू मतलब लेफ्ट टू राइट होता है एक, तो लेफ्ट टू राइट ऑलरेडी है तो हमको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। पर अगर इसकी जगह हम कर देते हैं R to L, R to L मतलब आर टी एल मतलब right to left, right to left कर देते हैं और यहाँ पे हम देखें तो देखिए ये राइट टू लेफ्ट, इस प्रकार से अलाइनमेंट इसका चेंज हो गया। दो चीज़ यहाँ देखने को मिलती है। फिर L T R, L T R अगर कर देते हैं तो हम देखिए यहाँ पे जो है लेफ्ट से राइट यहाँ देखने को मिलता है। तो ये डायरेक्शन होता है, तो आप जहाँ भी देना चाहे डायरेक्शन दे सकते हैं, ठीक है। तो डायरेक्शन प्रॉपर्टी जो है यहाँ देखिए क्या होता है, जब हम इसको एल टी आर देते हैं तो ये जो होती है डिफ़ॉल्ट तो रहती है, पर बाद में हम सेट करें तो ये काम करती है। तो डिव में ये दे सकते हैं, पूरे डिव का जो टेक्स्ट का डायरेक्शन है वो चेंज हो जाता है, मतलब लेफ्ट टू राइट हो जाता है, या फिर आर टी एल देते हैं, ठीक है। तो आर टी एल का मतलब होता है राइट टू लेफ्ट हो जाता है। तो ये दोनों चीज़ आप उपयोग करके देख सकते हैं। फिर बात करते हैं लेटर स्पेसिंग की टेक्स्ट के अंतर्गत। तो लेटर स्पेसिंग दो कैरेक्टर के बीच की स्पेसिंग, दो कैरेक्टर मतलब जैसे हमने लिखे हैं यहाँ पे, आ, ये लिखे हमने, ये देखिए सरकार ये लिखे हैं, तो इन सभी के बीच में मतलब एस और ए के बीच में दूरी कितनी है वो डिफाइन करने के लिए यहाँ पे लेटर स्पेसिंग की ज़रूरत पड़ती है। तो हम देखिए उपयोग करके देखते हैं। आ, यहाँ देख लेते हैं लेटर स्पेसिंग। लेटर स्पेसिंग हम दे देते हैं टू पिक्सल। पिक्सल इसलिए दे रहे हैं क्योंकि सबसे छोटी यूनिट है, ठीक है। तो यहाँ देखिए सबके बीच में यहाँ गैप आ गया है, ठीक है, ये देखिए गैप आ रहा है। उसके अलावा हम जो है चलिए यहाँ पे जो है किसकी एच वन की विड्थ यहाँ पे हटा देते हैं, एच वन की विड्थ हटा देते हैं, ठीक है, वो नीचे आ जा रहा। ये देखिए, अब देखिए जो दिस लिखा है इनमें सभी में गैप आ गया। और अगर हम ज़्यादा गैप देना चाहते हैं तो हम देखिए यहाँ पे लेटर स्पेसिंग को क्या कर देते हैं, फाइव पिक्सल अगर कर देते हैं तो वो देखिए काफ़ी दूर दूर हो जाएंगे। और अगर हम वन पिक्सल करते हैं तो भी यहाँ पे देखिए दूरी रहेगी, और अगर हम उसको हटा देते हैं तो वो नॉर्मल हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ हम उपयोग कर सकते हैं। तो लेटर स्पेसिंग आपको समझ में आएगा। फिर टेक्स्ट अलाइन होता है, तो टेक्स्ट अलाइन हम ऑलरेडी उपयोग कर चुके हैं, फिर भी एक बार देख लेते हैं। टेक्स्ट अलाइन नाम से ही होती है इसकी प्रॉपर्टी का अगर बात करें तो देखिए हम आ, जो वैल्यू है, प्रॉपर्टी तो हो गई, लेफ्ट होता है, राइट होता है, सेंटर होता है, जस्टिफाई, ये मुख्य रूप से चार होती है, ठीक है। लेफ्ट, राइट, सेंटर, जस्टिफाई, ठीक है। तो ये चीज़ों को उपयोग करके देख सकते हैं। लेफ्ट तो बाय डिफ़ॉल्ट होता है, राइट कर सकते हैं आप, तो राइट कर देंगे। देखिए यहाँ ब्राउज़र में जाकर इसको रन करें तो जैसे डायरेक्शन था वैसे ही यहाँ पे ये प्रॉपर्टी काम कर रही, ठीक है। उसी के अलावा हम इसको सेंटर उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। ये हमने सेंटर लिए, सेंटर को हम देख सकते हैं यहाँ पे देखिए सेंटर उपयोग कर सकते हैं। और अगर हम बात करें किसकी, राइट तो हमने ले ली, लेफ्ट ऑलरेडी रहता है, जस्टिफाई, जस्टिफाई होता है पैराग्राफ के लिए, तो पैराग्राफ चलिए जस्टिफाई उपयोग करके देखते हैं, जस्टिफाई, और यहाँ पैराग्राफ हम ज़्यादा ले लेते हैं, जैसे हमने ये पैराग्राफ लिए हैं, ठीक है, और इसी में हम पेस्ट कर देते हैं, ये देखिए कर दिए पेस्ट, बहुत सारा पैराग्राफ ले लिया। और जब हम रिफ्रेश करते हैं देखिए जस्टिफाई मतलब होता है दोनों तरफ से बराबर। तो ये चीज़ें देखिए चारों प्रॉपर्टी हमने उपयोग कर ली हैं, किसके अंतर्गत, टेक्स्ट अलाइन। ये समझ में आ गया होगा।
फिर नेक्स्ट जो है टेक्स्ट डेकोरेशन। टेक्स्ट डेकोरेशन का मतलब इसके अंतर्गत हम डेकोरेशन जैसे कि अंडरलाइन वगैरह चीज़ें को वहाँ उपयोग कर सकते हैं। तो देखिए अभी अंडरलाइन है क्या, नहीं है, पर हम टेक्स्ट डेकोरेशन देते हैं। कहाँ पे, डिव में जाकर देते हैं। जो बॉक्स हमने लिए हैं प्रॉपर्टी, मतलब जो क्लास ली है बॉक्स डिव की, उसमें हम देते हैं टेक्स्ट का डेकोरेशन। ये देखिए टेक्स्ट डेकोरेशन आ गया और इसमें हम अंडरलाइन दे देते हैं, ठीक है, अंडरलाइन इस प्रकार हम दे देते हैं। और अगर आप जिसको जाकर रिफ्रेश करते हैं, देखिए सभी में यहाँ अंडरलाइन आ जाती है। तो ये टेक्स्ट का डेकोरेशन होता है, हम इसको हटा देते हैं। और जो गैप हमने दी है लेटर स्पेसिंग, लेटर स्पेसिंग हमने दी है, लेटर स्पेसिंग को कर देते हैं जीरो, ठीक है। और आप देखिए नॉर्मल जो डेकोरेशन था किसका, मतलब टेक्स्ट का, वैसे ही ऑलरेडी आ चुका है। चलिए अगली प्रॉपर्टी देखते हैं, टेक्स्ट इंडेंट। टेक्स्ट इंडेंट का मतलब पैराग्राफ छोड़ के लिखना। तो टेक्स्ट इंडेंट भी आप देकर देख लीजिए, टेक्स्ट डैश लगा इंडेंट लिखिए, इंटर, और यहाँ दे देते हैं हम थ्री पिक्सल, ठीक है, थ्री पिक्सल दे देते हैं और इसको करते हैं रिफ्रेश। तो थोड़ा सा गैप आया है। फिर हम दे देते हैं यहाँ पे टेन पिक्सल करके, देखिए ये देखिए, देखिए यहाँ फर्स्ट पैराग्राफ में गैप आ रहा है। तो फर्स्ट पैराग्राफ में गैप आ रहा है, ये और जान लेते हैं हम। देखिए इसको हम जो है कॉपी करके और इसमें ले जाकर पेस्ट कर देते हैं। तो दूसरा पैराग्राफ में भी यहाँ पे देखिए, और थोड़ा ज़्यादा देते हैं तो अच्छे से समझ में आएगा। हाँ, टेन की जगह हम दे देते हैं थर्टी पिक्सल। ये देखिए गैप आ रहा है, मतलब इंडेंट जो होता है पैराग्राफ छोड़ के, मतलब लाइन छोड़ के थोड़ा सा वो जो है जगह बनाता है, ठीक है। तो हमको समझ में आ गया ये। और उसके बाद हम जो है नेक्स्ट प्रॉपर्टी की ओर चलते हैं। टेक्स्ट की शैडो आती है। तो टेक्स्ट की शैडो में आपको ध्यान देने की ज़रूरत है कि आपको देखिए इसकी जो है विड्थ देना होता है फाइव पिक्सल फाइव पिक्सल, क्योंकि थ्री डी में होती है दो देना होता है और उसका कलर भी डिफाइन करना होता है। यहाँ अगर बात करें जो आ, क्या आया सेमी कॉलन, सेमी कॉलन के बाद हम जो है कलर दे सकते हैं, यानी कि लाइट सियान दे सकते हैं, जो भी हमको देना। तो चलिए यहाँ पे हम जो है टेक्स्ट की शैडो देते हैं, ठीक है, जैसे टेक्स्ट शैडो इस प्रकार अगर लिए तो हम दे देते हैं फाइव पिक्सल दे दिए, दो डायमेंशन यहाँ देना पड़ता है, और कलर दे दी हमने, आ, कलर शैडो का लाइट ही आता है तो हम दे देते हैं लाइट सियान, लाइट सियान हम दे देते हैं और जाकर रिफ्रेश करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो है इसका शैडो आ गया है, पर इसका शैडो क्यों नहीं दिख रहा है? इसका शैडो इसलिए नहीं दिख रहा है क्योंकि ऑलरेडी बैकग्राउंड लाइट सियान में अवेलेबल है। और अगर हम दे देते हैं लाइट येलो, चलिए यहाँ पे हम दे देते हैं लाइट, लाइट ग्रे दे देते हैं, ठीक है, लाइट ग्रे दे देते हैं और यहाँ रिफ्रेश करते हैं। तो देखिए आप ध्यान दीजिए दीजिए यहाँ पे जो है सभी में शैडो आ गई है। तो आप इस प्रकार भी शैडो दे सकते हैं। किसके माध्यम से शैडो दी हमने? टेक्स्ट शैडो एक प्रॉपर्टी है जो कि टेक्स्ट के अंतर्गत हमको देखने को मिली है।
तो यहाँ पे हमको देखने को मिली। फिर नेक्स्ट जो प्रॉपर्टी है वो हमको देखने को मिलती है वर्ड स्पेसिंग। वर्ड स्पेसिंग का मतलब क्या होता है, देखिए पहले हमने देखे लेटर स्पेसिंग, यानी कि जो कंप्लीट वर्ड लिखा है इसमें डब्ल्यू ओ आर डी इनमें गैप देने के लिए, परंतु अब वर्ड और स्पेसिंग दोनों के बीच में अगर गैप देना है तो वर्ड की स्पेसिंग कहलाती है, यानी कि हमको दो शब्दों के बीच में अगर गैप देना है तो वो कहलाती है वर्ड की स्पेसिंग। चलिए हम देख लेते हैं यहाँ पर वर्ड स्पेसिंग, मतलब वर्ड के जब बाद डैश लगाया और स्पेसिंग, और यहाँ अगर नॉर्मल कर दे तो कोई दिक्कत नहीं, पर हम यहाँ पे ट्वेंटी पिक्सल कर देते हैं, ठीक है, ट्वेंटी पिक्सल कर देते हैं, सभी वर्ड के बीच में गैप आ गया। ट्वेंटी पिक्सल की जगह अगर हम कर देते हैं फाइव पिक्सल, तो यहाँ पे फिर भी देखिए गैप आ रहा है। तो हम इस प्रकार जो है वर्ड स्पेसिंग का गैप मैनेज कर सकते हैं। तो ये देखिए वर्ड स्पेसिंग नॉर्मल अगर लेना तो नॉर्मल ऑलरेडी आ जाएगी, ठीक है, मतलब जो बाय डिफॉल्ट रहती है वो आ जाएगी। और यहाँ पे अगर हम अपनी इच्छा अनुसार लेना चाहते थे पिक्सल में पीटी जो सारी चीज़ यूनिट हमने पढ़े उसके अंतर्गत हम दे सकते हैं। फिर एक और होता है वर्ड रैप। वर्ड रैप का मतलब होता है कि जैसे पूरी विंडो दिख रही, जित जितनी विंडो दिख रही उतने में वो जो वर्ड है वो नीचे फिसल कर आ जाना चाहिए। तो वर्ड रैप हमेशा आप क्या लीजिए, नॉर्मल ले लीजिए, ठीक है, नॉर्मल आप ले सकते हैं। बिट आप देखिए यहाँ पे जैसे देखिए वर्ड रैप नॉर्मल, अगर हम यहाँ पे चलिए यहाँ पे ले लेते हैं वर्ड वर्ड रैप क्या ले लेते हैं नॉर्मल, ठीक है, और रिफ्रेश करते हैं। तो यहाँ जो है मतलब वर्ड जो है टूट कर नीचे आ जाना चाहिए विंडो के हिसाब से, तो उसे बोलते हैं वर्ड रैप फैसिलिटी, ठीक है। तो आप ध्यान में रखना, इसको उपयोग करके देख सकते हैं। जैसे वर्ड रैप प्रॉपर्टी का जो इस्तेमाल है चाइनीज़, कोरियन और जापानीज़ लैंग्वेज को छोड़कर सभी लैंग्वेज की लाइन को वैल्यू के हिसाब से ब्रेक करने के लिए, मतलब जैसे यहाँ विंडो तक गया और नीचे जाकर वो टूट कर दूसरी लाइन में आ जा रहा है, यानी कि क्या कहलाएगा, ये वर्ड रैप कहलाएगा। अब वर्ड रैप जो है लाइन के हिसाब से भी टूट जाता है या बॉक्स के हिसाब से, बहुत सारी चीज़ हमको देखने को मिलती है। तो ये हो गया हमने टेक्स्ट पे काम किए। टेक्स्ट पे कौन कौन सी प्रॉपर्टी में हमने काम किए, वर्ड रैप में काम किए, वर्ड स्पेसिंग में काम किए, टेक्स्ट टेक्स्ट शेडो में, टेक्स्ट इंडेंट में, text decoration, text align, letter spacing, direction और कलर, इन सभी प्रॉपर्टी में हमने काम किए। आई होप समझ में आ गया होगा, आप प्रयोग करके भी देख सकते हैं साथ साथ में। उसके बाद कोई दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चलिए अब CSS के अंतर्गत हम पढ़ने वाले हैं फॉन्ट्स के बारे में। फॉन्ट्स होते क्या है? फॉन्ट्स का मतलब होता है जैसे हमने नॉर्मली ये लिखे हैं सरकार, ठीक है, तो इसकी लिपि को चेंज करना है, यानी कि इसको अलग-अलग जो लिपि में चेंज करना है, जैसे टाइम्स न्यू रोमन में करना है, एरियल ब्लैक में करना, या फिर कोई और जो फॉन्ट के प्रकार होते हैं उसमें चेंज करना। तो ये सारी चीज़ होती है फॉन्ट। तो फॉन्ट की फैमिली होती है, इसके अलावा फॉन्ट का साइज़ होता है, ठीक है, और फॉन्ट का वेरिएंट होता है, फॉन्ट की वेट होती है, सारी चीज़ हमको यहाँ पर देखने को मिलती है फॉन्ट के अंतर्गत। इन सभी चीज़ों के बारे में हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं विस्तार से। चलिए एक एक करके हम जानते हैं सारी चीज़ों को।
अब देखिए यहाँ पे CSS font property से जो है टेक्स्ट कंटेंट के फ़ॉन्ट को सेट किया जाता है। जो भी टेक्स्ट हम लिखते हैं, मतलब जैसे हमने जो लिखे हैं ये, ये कहलाएगा टेक्स्ट, ये टेक्स्ट कहलाएगा और इसी को चेंज करना यानी कि फ़ॉन्ट के द्वारा करते हैं। इसके अलावा देखिए बोल्ड, इटैलिक जो है और फॉन्ट के साइज़ है, ये सारी चीज़ें किसके अंतर्गत दी जाती है, फॉन्ट के अंतर्गत। फॉन्ट जो है जेनरिक नेम हम देख सकते हैं। जेनरिक नेम मतलब फॉन्ट के जो फैमिली के प्रकार होते हैं, फॉन्ट फैमिली का ग्रुप होता है, जैसे कि सेंस सेरिफ होता है, ये भी फॉन्ट का प्रकार है। इसके अलावा एरियल होता है, एरियल ब्लैक होता है, एजेंसी एफ वी होता है, बैंक गोटिक होता है, गोथिक कैलिब्री होता है, ठीक है, सारे। इसके अलावा भी बहुत सारे फॉन्ट के प्रकार होते हैं। इसके अलावा फॉन्ट फैमिली के नेम की अगर बात करें तो देखिए Arial, Arial black, agency F V, bank gothic, Calibri, ये सभी जो होते हैं फॉन्ट फैमिली के नाम होते हैं। ये फॉन्ट जेनरिक नेम हो गया, फॉन्ट फैमिली के नाम हो गए। तो यहाँ देख सकते हैं आप, देखिए एजेंसी एफ वी, ये सारी चीज़ें आर्किटेक्ट है, बैंक फ्यूचरिस्टिक है, ब्लैक लेटर है, कैलिब्री है, कोरियर है, डेकोरेटिव है, ठीक है। ये सारे जो है फॉन्ट फैमिली के नेम हम देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ हम देख सकते हैं, जैसे देखिए, जैसे मान लो एरियल में हम लिखते हैं तो इस प्रकार के फॉन्ट आएंगे, एरियल ब्लैक में डार्कनेस हो जाएगी। बुकमैन में अगर देखें तो यहाँ देखिए इस प्रकार के फॉन्ट हमको देखने को मिलेंगे। कॉमिक सेंस एम एस में देखें तो ए बी सी डी के हिसाब से देखने को मिलेंगे। कोरियर की अगर बात करें तो ये देखिए A B C D E F, इस प्रकार जो है जो फॉन्ट की स्टाइल है वो हमको देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं फॉन्ट की कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है। तो फॉन्ट जो होता है सभी इन सभी को, यानी कि font family, font size, font style और फॉन्ट वेरिएंट, फॉन्ट वेट, इन सभी को अपने में ले लेता है एक साथ। मतलब सभी फॉन्ट प्रॉपर्टी को एक ही जगह पर दिया जा सकता है फॉन्ट के हिसाब से, ठीक है। अगर सबको अलग अलग लेना तो यहाँ देखिए फॉन्ट फैमिली अलग ले सकते हैं, जैसे मैं फॉन्ट के प्रकार Arial, black, Times New Roman, ये सभी सेट किया जाता है। फॉन्ट साइज़ की अगर बात करें, देखिए कंटेंट के लिए जो है फॉन्ट साइज़ यहाँ पे दिया जाता है। फॉन्ट स्टाइल की बात करें तो फॉन्ट स्टाइल यहाँ सेट किया जाता है। फॉन्ट वेरिएंट की अगर बात करें तो स्मॉल कैपिटल लेटर को डिस्प्ले किया जाता है। फॉन्ट वेट में यहाँ पे जो है फॉन्ट का वेट जो कि नंबर या कीवर्ड में दिया जाता है। तो ये हम सभी चीज़ों को यहाँ पे उपयोग करके देखेंगे एक एक करके। चलिए सबसे पहले बात करते हैं फॉन्ट की। तो फॉन्ट के अंदर हम देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे जो है जो फॉन्ट है रिलेटिव, मतलब फॉन्ट रिलेटिव सभी प्रॉपर्टी के वैल्यू को वैल्यू और कुछ स्पेसिफिक कीवर्ड का इस्तेमाल करके इसको उपयोग किया जाता है। जैसे देखिए यहाँ पे फॉन्ट हमने लिए तो बोल्ड हम ले सकते हैं, ट्वेंटी पिक्सल उसका फॉन्ट साइज ले सकते हैं, मोनो स्पेस, यहाँ सभी को हम कंबाइन रूप से एक साथ लिख सकते हैं। किसके अंतर्गत, फॉन्ट जो प्रॉपर्टी है उसके अंतर्गत। चलिए यहाँ लिख कर देखते हैं हम किसमें हम यहाँ पे जो है उपयोग करते हैं फॉन्ट। फॉन्ट हमने लिए तो फॉन्ट हम ले सकते हैं यहाँ पे देखिए ट्वेंटी फाइव पिक्सल यहाँ पे। चलिए इसके अंतर्गत नहीं, हम एक पैराग्राफ के अंतर्गत लेते हैं, ए पैराग्राफ के अंतर्गत लेते हैं तो अलग से समझ में आएगा। फॉन्ट हमने लिए, ठीक है, फॉन्ट में हम ले सकते हैं फोर्टी पिक्सल, ठीक है, उसका कलर ले सकते हैं रेड। हाँ चलिए फॉन्ट ये तो हमने कलर पहले ही ले लिए, इसको हम ले सकते हैं जैसे एरियल ले सकते हैं, ठीक है, एरियल। और क्या ले सकते हैं, इसके अलावा हम जो है इसको जो है बोल्ड ले सकते हैं, ठीक है, तीन चीज़ें ले सकते हैं या बोल्डर ले सकते हैं। चलिए यहाँ पे हम जो इसको रिफ्रेश करते हैं तो अब देखिए जो पैराग्राफ है, पैराग्राफ दोनों पैराग्राफ हमारे जो है इस स्टाइल में चेंज हो गया जो हमने दिए हैं। फोर्टी पिक्सल, फोर्टी पिक्सल की जगह हम कर देते हैं ट्वेंटी पिक्सल और एरियल में आना चाहिए। ये देखिए टाइम्स न्यू रोमन, चलिए उसको रहने देते, यहाँ हम दे देते हैं वर्दाना दे देते हैं, ठीक है। फॉन्ट के जो प्रकार है वो आप आ, नाम याद रख सकते हैं और यहाँ पे दे सकते हैं। एरियल अगर ब्लैक दे देते हैं, ठीक है, तो इसको डैश लगा के देना पड़ेगा, तो यहाँ पे ये काम कर लेगा, ठीक। चलिए यहाँ पे आप फॉन्ट के नाम आप दे सकते हैं अलग अलग प्रकार से, जो भी आपके फॉन्ट के नाम। मैं आपको फॉन्ट के नाम दिखाता हूँ कहाँ से देखेंगे। जैसे आप एम एस वर्ड खोल लीजिए, एम एस वर्ड खोल लीजिए कोई भी, और आप न्यू डॉक्यूमेंट बनाइए और यहाँ से आप देखिए एरियल कैसे लिखा जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए आप बहुत सारे एरियल ब्लैक, एरियल नैरो, जो फॉन्ट के प्रकार है वो सारी चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो आप इस प्रकार अगर देखते हैं, ठीक है, तो इनको आप कॉपी करके भी ले जा सकते हैं और या तो आप लिख सकते हैं। तो ये फॉन्ट हो गई। इसके अलावा हम देखें तो हमको फॉन्ट फैमिली देखने को मिलती है, फॉन्ट फैमिली, ठीक है। फॉन्ट फैमिली में देखिए हम यहाँ पे बहुत सारे देखने को मिलते हैं, सेंस सेरिफ है या फिर जो है एरियल, हम जो है एरियल ब्लैक दे सकते हैं। चलिए यहाँ पे हम जो है सेंस सेरिफ दे देते हैं, सेंस सेरिफ दे देते हैं और रिफ्रेश करते हैं। देखिए सेंस सेरिफ में आ गया है ये, ठीक है, जो फॉन्ट है हमारा सेंस सेरिफ में आ गया है। हम इसकी जो है शैडो हटा देते हैं, ये शैडो हटा देते हैं और वर्ड स्पेसिंग भी हटा देते हैं, वर्ड रैप भी हटा देते हैं। देखिए नॉर्मल ये दिख रहा है। इसके अलावा हम इसकी जो है जो बाकी की चीज़ है, मतलब यहाँ फॉन्ट फैमिली में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है। यहाँ हम देख सकते हैं सेरिफ भी दे सकते हैं, सेंस सेरिफ, कर्सिव, कर्सिव देकर देखते हैं, ये देखिए कर्सिव में आ गया। इसके अलावा हम जो है फॉन्ट साइज़ लेना चाहते हैं तो फॉन्ट साइज़ हम दे सकते हैं यहाँ पे, वहाँ एक साथ दे दिए थे, यहाँ फोर्टी पिक्सल हम अलग से दे सकते हैं। देखिए बड़े हो गए। उसके अलावा हम जो है इसको कम कर देते हैं, नॉर्मल भी अगर करेंगे जैसे ट्वेंटी पिक्सल कर देते हैं तो देखिए नॉर्मल ट्वेंटी पिक्सल हो गया, ठीक है। इसके अलावा चलिए हम वापस चलते हैं। फॉन्ट में हमने सभी चीज़ों को उपयोग करके देख सकते हैं, मतलब यहाँ पे इटैलिक भी कर सकते हैं, बोल्ड भी कर सकते हैं, उसका पिक्सल मतलब जो साइज़ है वो भी दे सकते हैं और उसका जो फॉन्ट फैमिली का नाम है वो भी दे सकते हैं। इसके अलावा कुछ इस प्रकार भी हम दे सकते हैं, स्मॉल कैप्स उपयोग कर सकते हैं, इटैलिक, बोल्ड, मोनो स्पेस ये नाम है, सारी चीज़ हम दे सकते हैं। इसके अलावा फॉन्ट फैमिली में तो सिर्फ फॉन्ट फैमिली दे सकते हैं, जैसे एरियल है, सेंस सेरिफ है। इसके अलावा टाइम्स न्यू रोमन इस प्रकार दे सकते हैं, सेरिफ दे सकते हैं, एरियल मोनो स्पेड स्पेस्ड दे सकते हैं, ठीक है, कोरियर दे सकते हैं, मोनो स्पेस। ये सभी हम जो है फॉन्ट फैमिली के नाम इस प्रकार याद रखें तो हम दे सकते हैं, जो कि हमने देखे। फॉन्ट साइज़ में हम जो पिक्सल में दे सकते हैं, इस प्रकार भी दे सकते हैं, स्मॉल, स्मॉलर, हाँ, स्मॉल या medium, large, extra large, double extra large, इस प्रकार दे सकते हैं, या फिर पिक्सल में दे सक मतलब प्रतिशत में दे सकते हैं pixel. Initial default value, inherit मतलब जो पेरेंट क्लास उसकी वैल्यू यहाँ पे डिफाइन हो जाती है, ठीक है। फिर होती है फॉन्ट स्टाइल। तो फॉन्ट स्टाइल हम देख सकते हैं इटैलिक, ऑब्लिक और नॉर्मल दे सकते हैं। तो यहाँ देखिए फॉन्ट जो स्टाइल है, फॉन्ट स्टाइल हम दे सकते हैं इटैलिक, ठीक है। यहाँ पे रिफ्रेश करके देखिए, देखिए इटैलिक हो गया। ऑब्लिक अगर देना है तो ऑब्लिक भी दे सकते हैं, ठीक है, ठीक है, उसमें कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं, नॉर्मल आप कर सकते हैं और इटैलिक दे सकते हैं, ठीक है। इटैलिक हम दे देते हैं, ये देखिए, ठीक। इसके अलावा जो हम बात करें नेक्स्ट प्रॉपर्टी की, ये तो फॉन्ट स्टाइल हो गया। फॉन्ट स्टाइल में हम नॉर्मल भी दे सकते हैं, ऑब्लिक भी और इटैलिक भी, ये सभी चीज़ें हम यहाँ पे दे सकते हैं। उसके बाद फॉन्ट वेरिएंट की अगर बात करें तो यहाँ पे स्मॉल कैपिटल को ध्यान में रखकर चीज़ें दी जाती हैं, ठीक है, अपर केस लोअर केस। तो हम चलते हैं यहाँ पे फॉन्ट वेरिएंट। फॉन्ट वेरिएंट में स्मॉल कैप्स इस प्रकार दिया जाता है। तो हम इसको जो है रिफ्रेश करके देखते हैं, तो देखिए ये देखिए स्मॉल कैपिटल में यहाँ पे आ गया है। तो हम फॉन्ट के प्रकार चेंज करते हैं, पहले कर्सिव को हम कर देते हैं एरियल, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो है स्मॉल कैपिटल आ गया है, या फिर हम सेंस सेरिफ कर देते हैं तो भी वो हमको समझ में आ जाएगा। ये देखिए इटैलिक को हटा देते हैं, हमने उपयोग कर लिया इटैलिक, ठीक है, इटैलिक की जगह सीधा आ गया और स्मॉल कैपिटल को ध्यान में रखकर यहाँ पे ठीक ये आ जाता है। इसके अलावा बाकी की भी जो प्रॉपर्टी है इसके अंतर्गत हमको वैल्यू देखने को मिलती है, जैसे फॉन्ट वेरिएंट में आप जो है देखिए और बहुत सारी चीज़ें स्मॉल कैपिटल नॉर्मल इस प्रकार दे सकते हैं, ठीक है। इसको मैं हटा देता हूँ, उपयोग कर लिया हमने। नेक्स्ट जो है आगे चलते हैं, यहाँ पे लाइन की हाइट दे सकते हैं। लाइन की हाइट मतलब जैसे आप बात करें गैप, तो चलिए यहाँ पे पहले देकर देख लेते हैं। लाइन हाइट, लाइन हाइट दे देते हैं, जैसे हम दे देते हैं थ्री पिक्सल। रिफ्रेश करके देखिए, ये देखिए लाइन की हाइट यहाँ पे जो है देखिए एक पैराग्राफ तो पूरा आ गया है। और उसके अलावा अगर हम इसको बढ़ाते हैं, जैसे ट्वेंटी पिक्सल करते हैं, देखिए ये देखिए 20 पिक्सल में लाइन की हाइट यहाँ पे आ गई, और बढ़ाएंगे तो और यहाँ पे चेंज हो जाएगी, ठीक है। चलिए यहाँ पे 50 पिक्सल कर देते हैं। देखिए ये देखिए लाइन का गैप यहाँ पे चेंज हो रहा है। तो हम इसको जो है यहाँ पे अगर देंगे तो हम अपने हिसाब से दे सकते हो, नहीं तो आप हटा देंगे तो वो नॉर्मल ले लेता है, जिसे नॉर्मल जो था वो ऑलरेडी आ जाता है, ठीक है। तो लाइन की हाइट हम देखिए यहाँ पे लाइन हाइट 2 दे सकते हैं, 5 नॉर्मल 200 200% दे सकते हैं, 50 पिक्सल 100 पिक्सल यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा फ़ॉन्ट वेरिएंट हमने देख लिया, फ़ॉन्ट वेट भी होता है एक, ठीक है। फ़ॉन्ट साइज़ हमने देख लिए, फ़ॉन्ट फैमिली हमने देख लिए, फ़ॉन्ट सारी कंबाइंड प्रॉपर्टी हमने देख ली। तो देखिए हमारी तीन चीज़ें मतलब यहाँ पे जो है सारी जो प्रॉपर्टीज़ है वो क्लियर हो चुकी है। मतलब हमने फ़ॉन्ट पढ़ ली। इसके पहले की अगर बात करें तो हमने जो है क्या क्या चीज़ें पढ़े। इसके पहले हमने जो है मेज़रमेंट यूनिट, मेज़रमेंट यूनिट के बारे में पढ़े। उसके बाद हमने जो है टेक्स्ट प्रॉपर्टी, मतलब जो टेक्स्ट की जो है CSS टेक्स्ट उसके बारे में पढ़े, उसकी विभिन्न प्रॉपर्टीज़ और वैल्यू को हमने जाना। इसके पहले भी हमने बहुत सारी चीज़ों को पढ़ लिया। तो आप सीक्वेंस में अगर लेक्चर देख रहे हैं तो आपको सारी चीज़ें क्लियर यहाँ पर समझ में आते रहेगी। तो ये सारी चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है। मैं उसका डाउट ज़रूर, मतलब जो डाउट है वो आपका ज़रूर क्लियर करूँगा आने वाले लेक्चर्स में, ठीक है। इसके बाद हम जो है नेक्स्ट चैप्टर में जाएंगे जो कि हमारा मार्जिन है। चलिए अब हम पढ़ने वाले यहाँ पे मार्जिन के बारे में। मार्जिन होती क्या है वो हम यहाँ पे जान लेते हैं। जैसे मान लीजिए ये आपका पेज है, ठीक है, और पेज के इधर देखिए लेफ्ट में, राइट में, टॉप में और बॉटम में, चारों तरफ से आप देख सकते हैं कि थोड़ी-थोड़ी जगह छूटी जाती है, ठीक है, या थोड़ी-थोड़ी जगह यहाँ पे छोड़ दी जाती है। तो उसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, मार्जिन बोलते हैं। अब मार्जिन जो होती है ऑटोमेटिक भी हो सकती है, मतलब जो ब्राउज़र है या फिर जो सिस्टम है उसके अनुसार ऑटोमेटिक हो सकती है, या फिर हम बोल सकते हैं हम खुद अपनी इच्छा अनुसार यहाँ पे दे सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे सारी चीज़ों के बारे में देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्जिन अगर टॉप से हम देते हैं ट्वेंटी पिक्सल, तो इस प्रकार देखिए आप टॉप से ट्वेंटी पिक्सल ले सकते हैं। या फिर मार्जिन राइट से हम देखें फिफ्टी परसेंट हम देखें तो देखिए मार्जिन राइट से फिफ्टी परसेंट मतलब आधी विंडो में यहाँ पे मार्जिन दी गई है। और अगर हम लेफ्ट से मार्जिन फिफ्टी परसेंट देते हैं तो हम यहाँ पे देख सकते हैं लेफ्ट से फिफ्टी परसेंट यानी विंडो का जो आधा है, आधा भाग यहाँ पे दिख रहा है आपको राइट साइड में हो गया, ठीक है। बॉटम से अगर फिफ्टी पिक्सल देखते हैं तो नीचे से आपको गैप देखने को मिलेगा। तो मार्जिन हम कंप्लीट अगर देखें तो चारों तरफ की जो मार्जिन होती है यानी कि टॉप है, टॉप, बॉटम, लेफ्ट, राइट, ये चारों मार्जिन हम एक साथ दे सकते हैं या फिर सिंगल सिंगल दे सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों को हम यहाँ पे विस्तार से जानेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। तो CSS के अंतर्गत हम मार्जिन पढ़ रहे हैं। CSS में देखिए एलिमेंट के अंतर्गत टॉप, राइट, बॉटम और लेफ्ट, इन सभी को मार्जिन दे सकते हैं, ठीक है। और ये मार्जिन जो होती है नेगेटिव वैल्यू, नेगेटिव वैल्यू का मतलब होता है जैसे आप 50 पिक्सल दे रहे हो ना, तो 50 पिक्सल को माइनस में भी दे सकते हैं, ठीक है। तो ये माइनस और प्लस दोनों में दी जा सकती है, ठीक है।
और यहाँ पे देखिए, पर यहाँ पे ओवरलैप होने की संभावना हो जाती है, तो इसलिए हम माइनस में न देकर प्लस में देते हैं, और प्लस में देते हैं तो यहाँ पे आपको प्लस लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। मार्जिन के डेमोन्स्ट्रेशन के लिए यहाँ पे हम देखें तो हम बॉर्डर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो हम देखिए कुछ चीज़ें यहाँ पे जान लेते हैं। चलिए पहले तो मैं एग्जांपल के तौर पे आपको आ, रन करके दिखाता हूँ, मतलब कुछ एग्जांपल आपको बनाकर दिखाता हूँ। तो हम हमने यूज़ करे थे Sublime text. Sublime text editor हम उपयोग करते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। इसको हम बड़ा कर लेते हैं और एक नया डॉक्यूमेंट हम बनाते हैं, ठीक। नया डॉक्यूमेंट, ये न्यू फाइल हमने बनाया, न्यू फाइल हमने बनाया और फाइल मेनू में जाकर क्या करना है हमको, सेव। और सेव करने के लिए हमने देखिए डेस्कटॉप पे HTML के अंतर्गत एक CSS फोल्डर बनाया और CSS में हम देखते हैं यहाँ पे हम मार्जिन के नाम से इसको सेव कर देते हैं, ठीक है। मार्जिन वन के नाम से सेव करते हैं और डॉट यहाँ पे लगा देते हैं HTML। या आप HTML नहीं भी लगाओगे, चलिए HTML लगाने की आदत आपके पास में होना चाहिए। ये देखिए सेव कर दिए। अब यहाँ लिखते हैं हम डायरेक्ट यहाँ HTML लिखे, HTML का स्ट्रक्चर पूरा आ गया। आप यहाँ टाइटल लिख देखते हैं, मार्जिन को हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, मार्जिन प्रैक्टिस करके हमने एक पेज बनाया और ये अनावश्यक चीज़ें यहाँ से मैं हटा देता हूँ, ठीक है। हम काम कहाँ करते हैं, हम काम करते हैं बॉडी के अंतर्गत, ठीक है। तो हम यहाँ देखिए जैसे हमने पी लिए, ठीक है। पी कैसे लेते हैं पैराग्राफ के अंतर्गत, तो पी में लिख दिए this is this is first paragraph, ठीक है। इस प्रकार से हम ले लेते हैं। तो फर्स्ट पैरा के अंतर्गत हम यहाँ पे अगर इन लाइन स्टाइल लेते हैं, इन लाइन स्टाइल में हम ले लेते हैं मार्जिन, और मार्जिन को हम टोटली यहाँ दे देते हैं फिफ्टी पिक्सल, ठीक है। इसके अलावा हम इसकी बॉर्डर ले सकते हैं, ठीक है। बॉर्डर आप नॉर्मल कंप्लीट ले सकते हैं, यानी कि हमने फाइव पिक्सल बॉर्डर ले लिए। उसका जो कलर है, कलर हम ले लेते हैं रेड और सॉलिड ले लेते हैं। सॉलिड मतलब होता है उसका प्रकार। अब बॉर्डर में भी हम बॉर्डर जब पढ़ेंगे तो बॉर्डर के बारे में भी आपको विस्तार से बताऊंगा मैं। तो अभी आप क्या कर सकते हैं, बॉर्डर में आपको तीन चीज़ें ध्यान देना होता है। बॉर्डर में देखिए तीन चीज़ें कौन कौन सी, एक तो उसकी मोटाई, ठीक है, उसका एक कलर, और दूसरी चीज़ होती है वो किस प्रकार की होगी, डॉट डॉट में होगी, सॉलिड में होगी या किस प्रकार होगी। तो ये हमने लिए। उसके बाद हम इसको जो है फाइल मेनू में जाकर सेव कर देते हैं। अब आपके पास में पता है आपको कहाँ पे है, हाँ, देखिए HTML नाम का फोल्डर बना हुआ है डेस्कटॉप पे, CSS का भी फोल्डर उसके अंदर, और मार्जिन वन नाम का हमने जो है बनाया है। तो ये जो है आ, कौन से ब्राउज़र में ओपन करना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, राइट क्लिक करें, ओपन विथ में जाना है, गूगल क्रोम में करना है, इंटरनेट एक्सप्लोरर में, माइक्रोसॉफ्ट एज में, फायरफॉक्स में, या फिर कोई अन्य ब्राउज़र आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल है, तो उसके अनुसार आप यहाँ पे, जैसे मैं गूगल क्रोम में इसको रन करा लेता हूँ। तो आप देखिए मान लो यहाँ पे दिस इज़ फर्स्ट पैराग्राफ दिए, तो ऊपर से 50 पिक्सल, लेफ्ट से राइट से 50 पिक्सल, बॉटम से इसलिए हमको समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि बॉटम में कोई एक और पैराग्राफ हमको लेना पड़ेगा। तो चलिए एक पैराग्राफ और ले लेते हैं, एक पैराग्राफ और ले लेते हैं हम, जिसमें हम कुछ भी स्टाइल नहीं देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने पैराग्राफ लिए और पैराग्राफ में हम दे देते हैं दिस इज़ सेकेंड पैरा, ठीक है, सेकेंड पैरा।
अब इसको सेव कर देते हैं और सेव करने के बाद हम जो है गूगल क्रोम में जाते हैं और इसको रिफ्रेश करते हैं। तो आप देखिए ये जो है इससे दूरी बनाए हुए है। अगर हम बॉटम पे नहीं देते हैं तो देखिए हमने बॉटम पे मतलब ये मार्जिन जो है, मार्जिन आपकी कैसे दे सकती है, मतलब ये तो 50 पिक्सल अगर हम सिंगल वैल्यू देते हैं मार्जिन के साथ में तो मतलब समझ जाइए कि चारों तरफ, यानी कि 50 पिक्सल टॉप में भी रहेगी, राइट में राइट में भी रहेगी, लेफ्ट में भी और बॉटम में भी। और हम यहाँ पे अगर वैल्यू देते हैं कैसी, हम यहाँ वैल्यू देते हैं हंड्रेड पिक्सल, ये हंड्रेड पिक्सल, तो आप देखिए दो वैल्यू दी गई है। तो पहली वैल्यू जो होती है वो टॉप और बॉटम के लिए यूज़ होती है और सेकंड वैल्यू जो होती है वो कहाँ के लिए यूज़ होती है, लेफ्ट और राइट के लिए। मतलब पहली वैल्यू टॉप और बॉटम के लिए और दूसरी वैल्यू लेफ्ट और राइट के लिए। तो हम उपयोग करके देखते हैं, मतलब यहाँ पे रिफ्रेश करें तो आप देखिए टॉप से फिफ्टी पिक्सल है, लेफ्ट से और राइट से हंड्रेड हंड्रेड है और बॉटम से भी फिफ्टी है। इसके अलावा हम थर्ड वैल्यू भी लेते हैं। थर्ड वैल्यू मान लीजिए हमने टेन पिक्सल ले लिए, तो थर्ड वैल्यू टेन पिक्सल का मतलब क्या है, देखिए ये होती है टॉप के लिए, ये होती है लेफ्ट और राइट के लिए और ये होती है बॉटम के लिए, ठीक है। तो ये तो तीसरी वैल्यू दी गई है वो कहाँ की होगी, बॉटम की होगी। तो देखिए टेन पिक्सल ली है तो यहाँ पे आपको देखिए पास में आ गया है। इसके अलावा हम चौथी वैल्यू भी अगर दे देते हैं, चौथी वैल्यू भी अगर दे देते हैं तो वो हो जाती है राइट लेफ्ट के लिए। कैसे, ये देखिए टॉप के लिए ये वाली, ये हो गई आ, कौन सी, बॉटम के लिए, मतलब ये हो गई राइट के लिए, ये हो गई बॉटम के लिए, ऐसा सीक्वेंस चलेगा, यानी टॉप है, राइट है, बॉटम है और लेफ्ट है, इस प्रकार ऐसे सीक्वेंस चलेगा। तो चार वैल्यू दे दी, चारों तरफ की हो गई। चलिए यहाँ पे हम उपयोग करके देखते हैं। तो आप देखिए यहाँ से हंड्रेड है परंतु यहाँ से ट्वेंटी है, तो हमने दी है ट्वेंटी। तो चलिए यहाँ पे आपको मार्जिन समझ में आ गया कि चारों तरफ की मार्जिन they सकते हैं, एक साथ भी दे सकते हैं, अलग अलग भी दे सकते हैं, ठीक है। अब हम विस्तार से इसको देखेंगे कहाँ पे हम इंटरनल स्टाइल शीट में इसको उपयोग करेंगे। तो आप यहाँ से हटा दीजिए, यहाँ से मैं इसको हटा देता हूँ, ठीक है, ये हटा दिया मैंने। अब हम इसको एक बार उपयोग करके देख लेते हैं, ठीक है। एक बार यहाँ पे इसको रिफ्रेश करके देखिए तो देखिए नॉर्मल आ रहा है। अब हम स्टाइल देते कहाँ पे, हेड के अंदर। हेड के अंदर आपको स्टाइल टैग लगाना पड़ता है, ये मैं पहले चीज़ें बता चुका हूँ, ठीक है। आप देखिए, और यहाँ बीच में जाके आपको लिखना पड़ता है। तो आप किस चीज़ के लिए बना रहा है, पी के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे पी के लिए बना रहे तो आपको दोनों स्टार्ट करना पड़ेगा। आप देते क्या, आपको मार्जिन देना है, ठीक है। तो आपको मार्जिन देना है तो मार्जिन दे दीजिए। यहाँ पे मैं फिफ्टी पिक्स फिफ्टी पिक्सल दे देता हूँ। उसके बाद आप बॉर्डर दे देते हैं, ठीक है। बॉर्डर आप देखिए फाइव पिक्सल, उसके बाद इसका कलर दे दीजिए, जैसे मैं यहाँ पे ग्रीन दे देता हूँ, ग्रीन या फिर हम ब्लू दे देते हैं, जो भी आपकी इच्छा है वो आप यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाता है। और इसको दे देते हैं डैश्ड, डैश्ड का मतलब होता है डैश डैश में आएगी। चलिए यहाँ पे हम इसको उपयोग करते हैं। तो आप देखिए दोनों पैराग्राफ में बॉर्डर आ गई डैश्ड स्टाइल में, ठीक है। ऊपर वाले नीचे वाले से फिफ्टी फिफ्टी का गैप आ गया है। चलिए हम इसको थोड़ी सी थ्योरी जान लेते हैं। तो देखिए जैसे कि मैंने बताया मार्जिन का मतलब होता है चारों तरफ से जगह छोड़ना, ठीक है। जगह आप कितनी छोड़ना चाहते हो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो हम समझ लेते हैं और बहुत सारी चीज़ें, जैसे मार्जिन है तो मार्जिन जो प्रॉपर्टी है इसमें टॉप, राइट, बॉटम और लेफ्ट ये सीक्वेंस में होता है। यानी कि टॉप कैसे, देखिए ये बॉक्स मान लीजिए पेज है आपका, तो सबसे पहले टॉप आएगा, दूसरे नंबर पे लेफ्ट आएगा, राइट आएगा, ठीक है, और तीसरे नंबर पे बॉटम आएगा, चौथे नंबर पे आपका लेफ्ट आएगा, ठीक है। तो ये सीक्वेंस ही चलता है। जैसे मान लो हम यहाँ पे 50 पिक्सल देते हैं तो चारों में आ जाएगी, हमने अभी देखे हैं, ठीक है। जैसे इस प्रकार हमने दी हैं 50 पिक्सल चारों में आ गई। उसके अलावा एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम देते हैं 50 और 30, 50 और 30 दिए, यानी कि सीक्वेंस होता है। देखिए 50 यहाँ का होगा, 50 यहाँ का होगा, 30 यहाँ का होगा और 30 यहाँ का होगा, मतलब जोड़े से आते हैं, ये जोड़े है और ये जोड़े, मतलब जो भी हम दो वैल्यू देंगे वो टॉप और बॉटम के लिए यूज़ होगी पहली वाली, दूसरी वाली होगी राइट और लेफ्ट के लिए। अब मान लो हम थर्ड वैल्यू दे देते हैं कौन कौन सी, जैसे 50 दिए हैं, 30 दिए हैं और एक 10%, या फिर हम दे देते हैं बॉटम से 10% लेगा, या फिर हम 50 पिक्सल ही दे देते हैं। तो पहला जो है 50 पिक्सल किसका होगा, टॉप का, दूसरा 30 पिक्सल किसका होगा, ये होगा राइट का, और तीसरा जो है बॉटम का, और चौथा अगर ली है तो ठीक है, नहीं तो ये राइट वाले को ही वो यहाँ अप्लाई कर लेगा, नहीं 30 पिक्सल। इसके अलावा एक और चीज़ होती है, अगर हम चार वैल्यू देते हैं, चार वैल्यू मतलब यहाँ देखिए हमने जो है तीन वैल्यू दी है, तीन वैल्यू के बदले में हम एक और वैल्यू दे देते हैं वो लेफ्ट के लिए हो जाएगी। तो ये चीज़ हमने अभी अभी ऑलरेडी देख चुके हैं। तो देखिए मार्जिन से रिलेटेड कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है, तो हमने मार्जिन बस देखे हैं, मार्जिन उपयोग करना देखे हैं, हम अभी और विस्तार से सारी चीज़ें देखेंगे। फिर होती है एक नेक्स्ट टॉप के लिए, यानी कि एक ये पेज है हमारा या कोई भी है, तो ओनली टॉप के लिए दे सकते हैं, ओनली राइट के लिए दे सकते हैं, ओनली बॉटम के लिए, ओनली लेफ्ट के लिए। तो ये चीज़ें आपको देखने को मिलेगी मार्जिन के अंतर्गत प्रॉपर्टीज़ में, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे अगर चारों मार्जिन दी जाती है तो इसमें हम देख सकते हैं, देखिए चारों मार्जिन कैसे देंगे, हमने ओनली लिखे हैं मार्जिन, तो मार्जिन हम यहाँ कॉलन लगाने के बाद 50 पिक्सल दे देते हैं, मार्जिन करके 50 पिक्सल दी जाती है। तो देखिए ये टॉप बॉटम लेफ्ट राइट ये चारों चीज़ के लिए लेगा। तो यहाँ देखिए हम चारों मार्जिन को अलग अलग भी ले सकते हैं, कैसे, margin top, margin right, margin bottom और मार्जिन लेफ्ट के हिसाब से। इसके अलावा मार्जिन प्रॉपर्टी में सिंगल वैल्यू दी जाती है तो वो चारों चीज़ों के लिए ले लेगा, यानी कि देखिए हमने यहाँ पे लिए ना, अगर हम ओनली 50 पिक्सल देते हैं तो वो चारों वैल्यू ले लेगा, कौन कौन सी, टॉप राइट बॉटम और लेफ्ट। यही क्रम हमारा चलता है, यही क्रम चलता मतलब आप देख सकते हैं पहला ये क्रम आता है, दूसरा, तीसरा और चौथा, ये सीक्वेंस इस प्रकार चलता है। उसके बाद अगर मार्जिन में दो वैल्यू अगर दी जाती है, दो वैल्यू का मतलब दो वैल्यू हम दे देते हैं, पहला दे देते हैं 50 पिक्सल और दूसरा दे देते हैं 30 पिक्सल, तो ये वाली जो वैल्यू है टॉप और बॉटम के लिए यूज़ होगी और ये 30 जो होगी राइट और लेफ्ट के लिए यूज़ होगी, ठीक है। और अगर हम मान लो तीन वैल्यू देते हैं तो देखिए पहली वैल्यू तो यूज़ हो गई टॉप के लिए, दूसरी वाली हो गई टॉप मतलब राइट और लेफ्ट के लिए, और तीसरी हो गई बॉटम के लिए, मतलब तीसरी एक्स्ट्रा बॉटम के लिए हो जाती। और अगर हम चार वैल्यू देते तो कोई शक की बात नहीं, चार वैल्यू मतलब टॉप हो जाएगा आपका, बॉटम हो जाएगा, राइट और लेफ्ट, चारों चीज़ें चारों के लिए हो जाएगी, ठीक है। आई होप ये समझ में आ गया होगा आपको, मैंने अभी बताया भी आपको। जैसे यहाँ एग्जाम्पल के तौर पर देख भी लेते हैं, फिफ्टी पिक्सल अगर लेते हैं एक जगह मार्जिन में फिफ्टी पिक्सल अगर लेते हैं, देखिए आपको टॉप में भी फिफ्टी मिलेगी, राइट में भी फिफ्टी मिलेगी, बॉटम में भी फिफ्टी और लेफ्ट में भी फिफ्टी। इसके अलावा आप अगर दो वैल्यू लेते हैं, जैसे ट्वेंटी पिक्सल और फोर्टी पिक्सल लेते हैं, तो आप देखिए यहाँ कैसे होगा, टॉप में आपको ट्वेंटी मिलेगी, बॉटम में आपको ट्वेंटी मिलेगी, ठीक है, क्योंकि पहली वैल्यू आपकी ट्वेंटी है।
और दूसरी वैल्यू फोर्टी है तो यानी राइट में भी फोर्टी मिलेगी और लेफ्ट में भी फोर्टी, तो इस प्रकार लेंगे। और अगर हम तीन वैल्यू लेते हैं, ये देखिए तीन वैल्यू, तो पहली वैल्यू कहाँ जाएगी, टॉप में, दूसरी वैल्यू आपकी कहाँ जाएगी, राइट में, तीसरी वैल्यू आ जाएगी बॉटम, यहाँ बॉटम में, ठीक है। और चौथी वैल्यू कौन सी आएगी, जो राइट में दी गई थी फिफ्टी, वो चौथी वैल्यू यहाँ पे ले लेगा। और मान लो अगर चार वैल्यू दे देते हैं, चार वैल्यू हमने अभी लेकर देखे थे, ठीक है, टेन आ जाएगा टॉप में, ये आ जाएगा राइट में, ये आ जाएगा बॉटम में और ये आ जाएगा लेफ्ट में, ठीक है। तो ये हम देखिए चारों वैल्यू इस प्रकार ले सकते हैं। आई होप ये समझ में आ गया होगा, आप प्रैक्टिस करके देख सकते हैं, इनको उपयोग करके आपको क्लियर हो जाएगा। और एग्जाम्पल के तौर पे मार्जिन जो प्रॉपर्टी है वो हम देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे हमने अभी लेकर भी देखे थे, इस प्रकार से हमने उपयोग करे थे, जिसमें जो है फिफ्टी पिक्सल लिए थे चारों तरफ से। यहाँ पे जो पैराग्राफ है यानी कि हमने पी लिखे हैं, तो पी जो है पी हाँ, पैराग्राफ है एक प्रकार से, ये हमने पैरा लिखे, तो ये ऊपर से भी फिफ्टी आएगी, राइट से भी फिफ्टी, बॉटम से भी और लेफ्ट से भी, ठीक है। चारों तरफ से फिफ्टी अगर लेना है मार्जिन तो हमको एक ही एक ही वैल्यू देना होता है मार्जिन प्रॉपर्टी के साथ में, ठीक है। इसके अलावा इसमें हमको कुछ चीज़ें जैसे मार्जिन को हम कैसे दे सकते हैं, हमने अभी पिक्सल में दिए थे, हम प्रतिशत में भी दे सकते हैं, ठीक है। या हम लेंथ क्या मतलब ऑटोमेटिक रहती है, एक लेंथ होती है, पिक्सल परसेंटेज होता है, इस प्रकार। इनिशियल मतलब होता है स्टार्टिंग वैल्यू, ऑटोमेटिक जो होती है, और इनहेरिट मतलब होता है जो मेन, मेन मतलब होता है उसके ऊपर कोई हमने डिव ली है या फिर कोई चीज़ ली है तो उसकी जो वैल्यू है मार्जिन की वो ऑटोमेटिक अंदर ले लेगा। तो यहाँ देखिए ऑटो का मतलब क्या होता है, ब्राउज़र द्वारा मार्जिन खुद ब खुद दी जाती है। लेंथ का मतलब हम margin measurement unit, measurement unit मतलब पिक्सल है या फिर पीटी है या फिर हम पीसी, इस प्रकार से अलग अलग जो यूनिट्स है जो कि मैंने पहले पढ़ा चुका हूँ आपको, उसके अनुसार यहाँ पे मेजरमेंट यूनिट को उपयोग किया जाता है। फिर होता है परसेंटेज। तो परसेंटेज आप देखिए यहाँ पे परसेंटेज पूरी विंडो है, मान लीजिए पूरी विंडो आप हंड्रेड परसेंट मानेंगे, पूरी विंडो में अगर फिफ्टी परसेंट देते हैं राइट से तो आप देख सकते हैं फिफ्टी तक ही जाएगा पी और इधर से फिफ्टी का जो हो जाएगा मार्जिन हो जाएगी। और अगर हम फिफ्टी परसेंट देते हैं बॉटम से तो यहाँ पे फिफ्टी परसेंट का जो है मार्जिन हो जाएगी, ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ परसेंटेज दिया जाता है। इनिशियल मतलब डिफ़ॉल्ट वैल्यू सेट की जाती है यहाँ पे। इनहेरिट का मतलब होता है पेरेंट एलिमेंट। मैंने बताया ना कि जो डिव है, एक डिव लिए, डिव के अंदर हम पैरा ले रहे हैं, तो जो डिव है डिव की मार्जिन को ऑटोमेटिक लेना है तो यहाँ पे पैरा को हम लिख देते हैं। तो ये होती है इनहेरिट, मतलब इनहेरिटेंस मतलब जो मेन क्लास है उसकी वैल्यू को इनहेरिट कर लेगा। अब हम देखते हैं टॉप, मार्जिन टॉप की देखते हैं। तो देखिए हम उपयोग कर लेते हैं पहले, ठीक, एक एक मार्जिन हम देकर देखते हैं। जैसे यहाँ ये मार्जिन को मैं हटा देता हूँ, अब यहाँ हम लेते हैं मार्जिन। अब देखिए मार्जिन टॉप ले लिए, मार्जिन टॉप हम दे देते हैं फिफ्टी पिक्सल, ठीक है। इसके अलावा मार्जिन अगर हम देखते हैं कौन सी राइट की, तो मार्जिन राइट हम दे देते हैं 200 पिक्सल, ठीक है। इसके अलावा मार्जिन बॉटम की अगर बात करें तो मार्जिन बॉटम हम ले लेते हैं कितनी, ट्वेंटी पिक्सल। इसके अलावा मार्जिन लेफ़्ट लेते हैं, तो मार्जिन हम लेफ़्ट ले लेते हैं। मार्जिन लेफ़्ट की अगर बात करें तो ये हंड्रेड पिक्सल ले लेते हैं, ठीक है। ये ले लिया हमने। अब हम इसको रिफ्रेश करके देखते हैं, तो आप देखिए यहाँ से 200, यहाँ से 100, यहाँ बॉटम से 20 20 ले लिया उन्होंने, यहाँ 20 और 50 लिया ऊपर से, यहाँ 50 लिया है, ठीक है। तो ये आप समझ गए, यहाँ पे हमने देखिए चारों मार्जिन अलग अलग देकर देख ली। परसेंटेज में भी देकर देख सकते हैं, जैसे मार्जिन राइट से हम दे देते हैं, इसको हटाता हूँ 50%, ठीक है, मार्जिन राइट से 50%, ठीक है। तो आप देखिए ये जो है 50% यानी आधी विंडो में आ गया है, और अगर हम 20% लेते हैं तो वो उसके अनुसार एडजस्ट करता है, तो ये परसेंटेज में भी ले सकते हैं हम, और यूनिट जो मेजरमेंट यूनिट है उसमें भी ले सकते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया। चलिए हम वापस चलते हैं। यहाँ देखिए जैसे हमने पी लिए, ठीक है, मार्जिन टॉप में अगर 50 लेते हैं तो सिर्फ टॉप से ही 50 आएगी, ठीक है। इसको भी हम कैसे दे सकते हैं, या तो ऑटोमेटिक ले सकते हैं लेंथ में, परसेंटेज में, इनिशियल, इनहेरिट। तो इस प्रकार इसको जो हम मैनेज कर सकते हैं। 50% हमने लेकर देख लिए। अभी राइट की बात करें तो सेम एस जैसे हमने टॉप के लिए हैं तो ऐसे ही राइट की ले सकते हैं 50 पिक्सल, ठीक है। और इसको भी हम कैसे दे सकते हैं, ऑटोमेटिक दे सकते हैं, लेंथ इसकी दे सकते हैं मेजरमेंट यूनिट के अनुसार, और परसेंटेज भी दे सकते हैं। इसके अलावा इनिशियल और इनहेरिट जो सेम ऐसे हमने पहले जो लिए थे, जो प्रॉपर्टी वैल्यू है उसके अनुसार ही सभी में अप्लाई होगी। अब मार्जिन राइट की अगर बात करें, देखिए ट्वेंटी परसेंट, ये ट्वेंटी परसेंट विंडो को यहाँ पे माइनस कर देगा, ये फिफ्टी लेंगे फिफ्टी में माइनस कर देगा, ठीक है। और विदाउट मार्जिन राइट में तो आप देख सकते हैं ये जो है ये मार्जिन के साथ में है और ये विदाउट मार्जिन है, तो इस प्रकार हम ले सकते हैं। मतलब ये ट्वेंटी परसेंट इतनी लिए, यहाँ तक विंडो है, ये बिना मार्जिन का, ये मार्जिन के साथ में। CSS की जो मार्जिन है बॉटम की अगर देखें तो बॉटम में भी सेम है, मार्जिन बॉटम आपको लगाना है फिफ्टी परसेंट, और इसमें भी वही चीज़ें आपको देखने को मिलेगी जो वैल्यू है, ये सब में हमने देखे तो एक चीज़ अगर बन जाती है तो आपको सारी चीज़ यहाँ पे बन जाएगी। लेफ्ट में भी देखिए आप फिफ्टी पिक्सल लिए तो ये लेफ्ट की फिफ्टी पिक्सल है। जैसे यहाँ पे अगर देखें तो इसमें भी वही वैल्यू यहाँ पे दी जाती है, ठीक है। तो ये ये हमारी सारी जो मार्जिन्स है, मार्जिन्स मतलब हमने देखें चारों तरफ से जो जगह छोड़ी जाती है उसको हम क्या बोलते हैं, मार्जिन बोलते हैं, ठीक है। तो जो हम ऑलरेडी अभी देख चुके हैं, और हमने सेपरेट सेपरेट देखे, यानी टॉप की अलग देख लिए, बॉटम की अलग देख लिए, ठीक है, राइट के अलग देखें और लेफ्ट के अलग देखें। उसके बाद आ, सभी को इकट्ठा करके भी देखें, यानी मार्जिन जो प्रॉपर्टी है उसके बाद अनुसार जो है सभी को इकट्ठा हमने यूज़ करके भी देख लिए। आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में या फिर टेलीग्राम में आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है।
चलिए अब हम पढ़ने वाले यहाँ पे पेडिंग्स के बारे में। हम CSS पढ़ रहे हैं और CSS के अंतर्गत हमने जो है इसके पहले मार्जिन को डिस्कस किया। मार्जिन आपने देखा इसकी कुछ प्रॉपर्टी होती है, जैसे एक मार्जिन होती है, एक टॉप होती है, एक बॉटम होती है, एक लेफ्ट होती है और एक राइट होती है, यानी कि चार चार जो प्रॉपर्टी सेपरेट होती है सेपरेट सेपरेट देने के लिए, और एक मार्जिन जो होती थी वो सभी को एक साथ देने के लिए। उसी प्रकार यहाँ पे जो है पेडिंग भी हमारी काम करती है। तो देखिए मार्जिन और पेडिंग में क्या डिफरेंट है, डिफरेंस है ये हम देख लेते हैं। जैसे ये, ये दो चीज़ हम बना लेते हैं, ठीक है। तो देखिए मार्जिन का मतलब होता है टॉप, टॉप से, राइट से, बॉटम से, लेफ्ट से, इन सभी से जो है इसकी मार्जिन देना, यानी कि दूसरे ऑब्जेक्ट के बीच में, जैसे इस ऑब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट से हमको दूर करना है तो हमको मार्जिन देना होता है। पर इसके अंतर्गत अगर कोई टेक्स्ट लिखा है, जैसे मान लीजिए एस लिखा है, तो एस अंदर बॉर्डर से, यानी कि जो मेन बॉर्डर है, बॉर्डर से वो कितनी दूरी पर रहेगा इसको डिसाइड करने का काम करती है पेडिंग। पेडिंग का मतलब होता है अंदर का गैप। अंदर का गैप मतलब जैसे मान लीजिए ये बॉक्स बना, ये बॉक्स आप देख सकते हैं, इस बॉक्स की दूरी आप देखिए टेक्स्ट से, देखिए यहाँ पे ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे जैसे इस बॉर्डर से यहाँ पे कितनी दूरी पर है, इसको डिसाइड किसने किया है, ये देखिए हमने पेडिंग दी है सेवेंटी पिक्सल, सेवेंटी पिक्सल दिए हैं, ऊपर से दिए हमने, लेफ्ट से दिए हैं, ठीक है, बॉटम से दिए, राइट से भी दिए। अब राइट से यहाँ तक अगर देते तो ये सेवेंटी तक आकर नीचे चला जाता है। तो ये चीज़ें हमको देखने को मिली यहाँ पे पेडिंग के अंतर्गत, ठीक है। तो इसके बारे में हम यहाँ पे विस्तार से बात करने वाले हैं, चलिए देख लेते हैं। पहले तो हम जो है एक वेब पेज बनाकर देखते हैं, उसके बाद हम जो है बाकी की चीज़ यहाँ पे हल करेंगे। तो आपको पता है हम सबलाइम टेक्स्ट एडिटर का उपयोग कर रहे हैं। आप स्टार्ट बटन में जाइए, सबलाइम टेक्स्ट एडिटर को यहाँ ओपन कर लीजिए और यहाँ पे हम जो है एक न्यू फाइल बनाते हैं। फाइल मेनू में गए, न्यू फाइल बनाए और न्यू फाइल को हम सेव कर देते हैं। फाइल मेनू में जाकर सेव, और सेव में यहाँ देखिए हमारा फोल्डर बना है डेस्कटॉप पे HTML और CSS के अंतर्गत आप देखिए यहाँ पे हम पेडिंग नाम से एक फोल्डर बना लेते हैं, padding dot H T M L ऐसा हम लिख देते हैं, ठीक, और सेव बटन पर क्लिक करते हैं। ये देखिए आपका जो हेडर है यहाँ पे padding dot H T M L आ गया। हम HTML कोड लिखना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए आपका जो है padding page, padding web page करके हम जो है इसका नाम दे देते हैं और ये अनावश्यक चीज़ें इसमें जो आ जाती है इसको हटा देते हैं। अब आते हैं हम कहाँ पे, बॉडी में। बॉडी के अंदर आते हैं हम, सिंपल लेते हैं एक पी, पी लेते हैं, पी में ले देते हैं। देखिए दिस इज़ फर्स्ट पैरा, ठीक है, दिस इज़ फर्स्ट पैरा. अब आपको पता है पैराग्राफ में हमने अभी कोई चीज़ अप्लाई नहीं की है स्टाइल, तो हम अभी डायरेक्टली सेव करते हैं और हम मिनिमाइज़ करके कहाँ जाते हैं, हमारा फोल्डर बना है HTML का CSS के अंतर्गत, और यहाँ पे हमने एक फोल्डर बना, मतलब एक पेज बनाया है जिसका नाम है पेडिंग। इसको हम यहाँ पे ओपन विद करके गूगल क्रोम में रन कर लेते हैं। हम जैसे ही यहाँ पे रन करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दिस इज़ फर्स्ट पैरा करके एक पैराग्राफ आ चुका है, ठीक है। हम इसको भी छोटा कर लेते हैं ताकि साइड बाय साइड हम इसको मैनेज कर सकें, ठीक है। यहाँ पे हम जो है इसको छोटा कर लेते हैं।
इसको और छोटा कर लीजिए और यहाँ पे इसको जो है हम इस प्रकार कर लेते हैं। अब देखिए पैराग्राफ में हमने स्टाइल दिए क्या? बिल्कुल नहीं दिए। हम स्टाइल इंटरनल देना देखेंगे। इंटरनल मतलब यहाँ पे हम जो है देखिए इनलाइन होती है जो टैग के अंदर ही लिखी जाती है स्टाइल एट्रीब्यूट के साथ में, एक होती है स्टाइल टैग के साथ में। तो हम टाइटल के जस्ट नीचे आएंगे और हम लिखेंगे स्टाइल। ये हमने स्टाइल लिखे और स्टाइल के बाहर आकर हम जो है इसको इस प्रकार यहाँ लिखते हैं पी के लिए, ठीक है। और पी के लिए हम बनाते हैं क्या, एक यहाँ पे लिखे हमने, और यहाँ पे हम देख सकते हैं आ, क्या लेते हैं हम, पैडिंग लेते हैं, ठीक है। तो पैडिंग देखिए मैंने बताया था ना आपको, देखिए एक पैडिंग होती है, पैडिंग के बाद एक पैडिंग टॉप होती है, पैडिंग राइट होती है, पैडिंग बॉटम होती है, पैडिंग लेफ्ट होती है। तो ये पांच प्रॉपर्टी होती है पैडिंग की। तो पैडिंग जो होती है इसमें एक वैल्यू दे दी जाती है, एक वैल्यू देंगे यानी कि वो सभी में अप्लाई हो जाएगी। अगर हम दो वैल्यू देते हैं तो वो दो अलग अलग चीज़ में अप्लाई होती है। चलिए हम यहाँ पे पैडिंग देते हैं और पैडिंग हम दे देते हैं फिफ्टी पिक्सल। अब पेडिंग को समझने के लिए आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए, जैसे हमने वहाँ पे बॉर्डर उपयोग करे थे, यहाँ पे भी हमको बॉर्डर उपयोग करना होता है। और बॉर्डर में हम क्या दे देते हैं, फाइव पिक्सल दे देते हैं सॉलिड, और सॉलिड के बाद हम इसका कलर दे देते हैं रेड, ठीक है। ये हमने दिए। अब ये कहाँ अप्लाई होगी, पैराग्राफ में ऑटोमेटिक अप्लाई हो जाएगी, देखिए, ठीक है। यहाँ पे हम इसको सेव करते हैं और सेव करने के बाद यहाँ जाकर रिफ्रेश करते हैं। आप देखिए यहाँ ध्यान से हमने ऊपर से भी देखिए यहाँ पे हमने दी है, देखिए यहाँ पे आप जाकर देखिए 50 पिक्सल हमने पेडिंग ली, यानी कि बॉर्डर जो पैराग्राफ की बॉर्डर है उससे 50 पिक्सल टॉप में जो है उसका अंदर गैप आ जाए, राइट से 50 पिक्सल आ जाए, पर राइट में हमको पता इसलिए नहीं चल रहा है क्योंकि पैराग्राफ हमारा छोटा सा है। उसके बाद बॉटम में भी हमको और जो लेफ्ट है वहाँ पे भी पता चल रहा है, पर इसी की जगह हम यहाँ पे दो वैल्यू दे देते हैं, जैसे 50 पिक्सल और हम दे देते हैं 100 पिक्सल। तो दो वैल्यू हम देते हैं यहाँ पे, तो दो तरफ देखिए यहाँ पे 50 से आएगी, यहाँ पे 100, बॉटम में 50, उसके बाद यहाँ पे जो लेफ्ट है वहाँ पे 100, क्योंकि दो दिए, जो पहली वैल्यू है वो टॉप और बॉटम के लिए होती है और जो 100 जो हमने दिए हैं वो लेफ्ट और राइट के लिए होती है। यदि हम तीन वैल्यू दे देते हैं, तीन वैल्यू मतलब यहाँ पे भी हम जो है 100 पिक्सल दे देते हैं, तो यहाँ देखिए सेव करो और यहाँ जाकर इसको रन करो, तो आप देखिए टॉप में 50 आएगी, मतलब पहली वैल्यू, दूसरे में जो है 100 दी है तो वो राइट और लेफ्ट के लिए होगी, और बॉटम में हमने दी है 100 तो बॉटम के लिए यहाँ पे 100 होगी। हम अगर चौथी वैल्यू भी दे देते हैं, चौथी वैल्यू मतलब हम यहाँ दे देते हैं two hundred pixel, two hundred pixel दे देते हैं चौथे में, तो आप देखिए ये लेफ्ट के लिए होगी, देखिए ये देखिए लेफ्ट के लिए होगी। तो आई होप ये चारों चीज़ें आपको यहाँ पर समझ में आ गई होगी। यानी पेडिंग हम सिर्फ एक वैल्यू देते हैं तो वो चारों तरफ यानी कि टॉप के लिए हो जाती है, बॉटम के लिए भी, राइट के लिए और लेफ्ट के लिए, ये चारों चीज़ों के लिए। उसके बाद अगर हम दो दो वैल्यू देते हैं तो दो वैल्यू में पहली वैल्यू जो होती है टॉप और बॉटम के लिए और दूसरी वैल्यू जो होती है वो राइट और लेफ्ट के लिए होती है। यदि हम यहाँ पे तीसरी वैल्यू देते हैं, तीसरी वैल्यू मतलब पहली तो टॉप के लिए हो गई, बॉटम के लिए कब होगी, जब वो तीसरी वैल्यू होगी, पर तीसरी वैल्यू हमने सेपरेट ली, दूसरी वैल्यू राइट और लेफ्ट के लिए होती है, तीसरी वैल्यू बॉटम के लिए हो जाएगी। और यदि हम चौथी वैल्यू देते, चौथे में देखिए यहाँ पे चारों जो पेडिंग है चारों के लिए सेपरेट हो जाएगी। तो ये समझ में आ गया आपको, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ पे देखते हैं कहाँ पे जाते हैं, हम हमारे पीपीटी में चले जाते हैं। तो यहाँ देखिए पेडिंग मैंने बताया, यानी कि जो बॉर्डर है, बॉर्डर से अंदर टेक्स्ट की दूरी कितनी है इंटरनल, वो यहाँ पर दर्शाता है किसके थ्रू, यहाँ पे पेडिंग के थ्रू, यानी पेडिंग के थ्रू हम ये चीज़ें यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो CSS जो है पेडिंग, इसमें जो होता है एलिमेंट के कंटेंट के लिए टॉप, राइट, बॉटम और लेफ्ट, इनके लिए यहाँ पे पेडिंग दी जाती है। पेडिंग का मतलब समझ गया, और इसमें नेगेटिव वैल्यू नहीं दी जाती, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा पेडिंग के डेमो के लिए हमने बॉर्डर का उपयोग की है। तो यहाँ देखिए पेडिंग प्रॉपर्टी पर जो है top, bottom, top right, bottom और लेफ्ट, ये सीक्वेंस चलता है। कैसे, हमने जैसे मार्जिन में देखे थे, तो यहाँ देखिए टॉप का टॉप के लिए पहले नंबर पर जाता है, यहाँ पे दूसरे नंबर पर, यहाँ तीसरे नंबर पर और यहाँ चौथे, यानी कि पहले नंबर पर टॉप आता है, दूसरे नंबर पर राइट, तीसरे नंबर पर आपका बॉटम आता है, चौथे नंबर पर लेफ्ट आता है। तो ये सीक्वेंस यहाँ पे चलता है जैसे कि हमारा मार्जिन में चलता है। यदि हम 50 पिक्सल देते हैं तो ये टॉप, राइट, बॉटम, लेफ्ट, यानी चारों तरफ से इसको अप्लाई कर लिया जाएगा। तो ओनली 50 पिक्सल हमने देकर देखे थे और बॉर्डर हमने ले लिए थे, तो ये चारों तरफ के लिए जो होती है पेडिंग हो जाती है एक वैल्यू। और यदि हम दो वैल्यू लेते हैं, ठीक है, दो वैल्यू इस प्रकार लेते हैं, तो पहली वैल्यू हमारी हो जाएगी कहाँ के लिए, टॉप और बॉटम के लिए, और दूसरी वैल्यू हो जाएगी लेफ्ट और राइट के लिए, ठीक है। ये चीज़ भी हमने देख ली। तीसरी चीज़, तीसरी चीज़ यदि हम तीन वैल्यू लेते हैं, तीन वैल्यू कैसे, पहली वैल्यू 50 पिक्सल यानी कि टॉप के लिए हो जाएगी, दूसरी वैल्यू 30 पिक्सल ये लेफ्ट और राइट के लिए हो जाएगी, और तीसरी वैल्यू जो ली है बॉटम के लिए हो जाएगी। ये चीज़ भी क्लियर हो गई आपको। उसके बाद यदि हम चार लेते हैं तो वो चारों चीज़ के लिए हो जाएगी। नेक्स्ट जो है प्रॉपर्टीज़ की अगर बात करें तो प्रॉपर्टीज़ में हमने पेडिंग डिस्कस कर ली है। हम देखेंगे अभी padding top, padding right, padding bottom, padding left. तो सेपरेट सेपरेट यानी कि हम कॉम्बो यानी कि एक साथ भी दे सकते हैं और अलग अलग यानी पेडिंग टॉप की दे सकते हैं अलग से, राइट की, बॉटम की और लेफ्ट की। चलिए एक एक चीज़ यहाँ देख लेते हैं। यदि चारों तरफ की पेडिंग हमको देना है तो हमको पेडिंग जो प्रॉपर्टी है उसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। और अलग अलग सेपरेट सेपरेट देना है तो देखिए पेडिंग टॉप हम उपयोग कर सकते हैं, padding right, padding bottom, padding left, इनका उपयोग किया जा सकता है। तो सिंगल वैल्यू मैंने बताया ना, सिंगल वैल्यू अगर इसके साथ दी जाती पेडिंग के साथ में तो वो चारों यानी कि टॉप, राइट, बॉटम, लेफ्ट, इन चारों चीज़ के लिए हो जाती। यदि हम दो वैल्यू देते हैं तो दो वैल्यू कहाँ कहाँ किया जाएगी, दो वैल्यू हो जाएगी टॉप बॉटम के लिए, यहाँ पे जो पहली वैल्यू है, और दूसरी वैल्यू जो होगी वो राइट और लेफ्ट के लिए होगी। ये चीज़ भी हमको क्लियर हो गई। यदि हम तीन वैल्यू लेते हैं तो तीन वैल्यू लेते हैं, पहली तो टॉप के लिए हो जाएगी, दूसरी लेफ्ट और राइट के लिए हो जाएगी, और तीसरी हो जाएगी बॉटम के लिए। ये चीज़ भी क्लियर हो गई आपको। यदि हम चार वैल्यू लेते हैं, चार वो सेपरेट सेपरेट, यानी पहली वैल्यू टॉप के लिए, दूसरी वैल्यू राइट के लिए, तीसरी वैल्यू बॉटम के लिए और चौथी वैल्यू आपकी लेफ्ट के लिए आ जाएगी। तो ये चीज़ भी हमने उपयोग करके देख ली है।
तो यहाँ देख सकते हैं, देखिए यदि हम 50 पिक्सल लेते हैं सब में 50 50 आ जाएगा सभी जगह। यदि हम 20 और 40 लेते हैं तो पहला जो है 20 वाला जो टॉप और बॉटम के लिए हो जाएगा, 40 वाला राइट और लेफ्ट के लिए हो जाएगा। यदि हम तीन वैल्यू लेते हैं तो तीन वैल्यू में देखिए पहला तो आपका टॉप हो जाएगा, दूसरा 50 में जो 50 पिक्सल है वो राइट और लेफ्ट के लिए हो जाएगा, और 30 जो ली है वो बॉटम के लिए हो जाएगा। यदि हम चार वैल्यू लेते हैं, चार में हम देखिए separate separate top right bottom left, ये चारों चीज़ के लिए अलग अलग ले सकते हैं। चलिए यहाँ पे अगर मैं बात करूँ उसकी लेंथ जो मतलब जो प्रॉपर्टी है उसकी वैल्यू कैसे दी जाती है, तो यहाँ पे देखिए उसको हम 50 पिक्सल हमने ली है, ठीक है। 50 पिक्सल की जगह हम वहाँ प्रतिशत ले सकते हैं, पीटी ले सकते हैं, पिक, पिकॉस ले सकते हैं, यानी लेंथ में ले सकते हैं, परसेंटेज में ले सकते हैं। इनिशियल मतलब डिफ़ॉल्ट वैल्यू जो होती है, और इनहेरिट मतलब होता है जो मेन ऑब्जेक्ट है उसके अनुसार जो इंटरनल ऑब्जेक्ट है वो ऑटोमेटिक इनहेरिट कर लेगा, जो कि हमने मार्जिन में देख चुके हैं। यानी कि लेंथ जो है मेजरमेंट यूनिट को डिसाइड करता है, ठीक है, मेजरमेंट यूनिट के अनुसार उसको डिसाइड किया जाता है, परसेंटेज प्रतिशत के अनुसार यहाँ पर दिया जाता है, इनिशियल डिफ़ॉल्ट वैल्यू होती है, और पेरेंट जो एलिमेंट है उसके अनुसार यहाँ पर सेट किया जाता है। तो ये चीज़ हम यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अभी हम जो है पेडिंग टॉप देखते हैं। तो padding top, padding right, padding bottom, ये सारी चीज़ हम देख लेते हैं। तो इसको हमको हटाना पड़ेगा, सिंपल सी बात है, जो पेडिंग हमने ली है तो हम ले लेते हैं, हाँ पेडिंग टॉप का उपयोग कर लेते हैं, ठीक है। पेडिंग टॉप में हम दे देते हैं फिफ्टी पिक्सल, ये अलग से हम दे सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें हम पेडिंग राइट की, सेकंड नंबर पर कौन सा होता है राइट, तो हम इसमें दे देते हैं टू हंड्रेड पिक्सल। और उसके बाद पेडिंग लेफ्ट की अगर बात करें, सॉरी बॉटम आएगा तीसरे नंबर पे, तो यहाँ बॉटम पे हम दे देते हैं हंड्रेड पिक्सल। और नेक्स्ट जो होता है हमारा कौन सा होता है, लेफ्ट होता है, तो पेडिंग लेफ्ट। इस प्रकार हमारी पांच प्रॉपर्टी यहाँ पे देख सकते हैं हम। आ, ये दे देते हैं हम वन फिफ्टी पिक्सल, ठीक है। तो ये हमने दिए, और इसका कलर रेड है तो रेड की जगह अब कर देते हैं हम ग्रीन, यहाँ पे कर देते हैं ग्रीन, ठीक है। ये ग्रीन लिए अपन ने, और यहाँ पे इसको हम करते हैं फाइल मेनू में जाते हैं, सेव करते हैं और ब्राउज़र में जाते हैं। ब्राउज़र कहाँ गया, ये है, तो इसको रिफ्रेश करते हैं। तो आप देखिए टॉप के लिए 50 था, इस जो राइट है उसके लिए 200 पिक्सल हमने दिए, उस, उसके बाद बॉटम के लिए हमने 100 दिए, और इधर से हमने डेढ़ सौ, सॉरी यहाँ लेफ्ट के लिए डेढ़ सौ दे दिए, हाँ बॉटम के लिए 100 दिए। तो इस प्रकार हम जो है अलग अलग सबको यूज़ कर सकते हैं। अब वैल्यू इसमें भी हम डिसाइड कर सकते हैं, जैसे हम मार्जिन में डिसाइड किए थे, जैसे टॉप में हमने देखिए यहाँ पे 50 देकर देख लिए, ऑटोमेटिक भी ले, ले सकते हैं इसकी वैल्यू, जैसे ऑटोमेटिक ब्राउज़र के द्वारा पेडिंग दी जाती है, लेंथ मेजरमेंट यूनिट के द्वारा, परसेंटेज प्रतिशत यहाँ डिफाइन किया जाता है, इनिशियल मतलब डिफॉल्ट वैल्यू होती है, इनहेरिट मतलब होता है पेरेंट जो एलिमेंट है उसकी वैल्यू को वहाँ पर सेट किया जाता है, ठीक है। तो जैसे हमने ये लिए थे फिफ्टी परसेंट भी आप ले सकते हैं, जैसे कि हमने वहाँ पर मार्जिन में सेट किए थे, ठीक है। पेडिंग राइट की बात करें, सेम एज टॉप जैसे, सिर्फ आपको पेडिंग राइट लिखना है, फिफ्टी पिक्सल आप ले सकते हैं, ठीक है।
और उसके अलावा इसकी भी वैल्यू आप उसी प्रकार दे सकते हैं जैसे कि आपने टॉप के दिए थे। फिर उसके बाद यहाँ देखिए ये ट्वेंटी परसेंट अगर लेते हैं हम कहाँ से, हाँ राइट से, तो देखिए ट्वेंटी परसेंट ये छोड़कर आ रहा है, ठीक है, और विदाउट पेडिंग के साथ में ये चिपक कर आ रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ हम देख सकते हैं यहाँ पे, जैसे राइट में हमने दी है ट्वेंटी परसेंट और दूसरा हमने विदाउट प्रतिशत के दिए हैं, तो ये चीज़ भी आप देख सकते हैं। बॉटम की बात करें तो सेम एस जैसे राइट में उपयोग की है, जैसे फिफ्टी पिक्सल लिए तो बॉटम से फिफ्टी पिक्सल आएगा और उसकी भी वैल्यू आप इस प्रकार सेट कर सकते हैं, ठीक है। लेफ्ट की बात करें तो जैसे हमने तीन उपयोग करे हैं वैसे यहाँ लेफ्ट के भी उपयोग कर सकते हैं, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। इनको आप पढ़ लीजिए एक बार, ये देखिए, ठीक है। लेफ्ट के हम यहाँ पे फिफ्टी परसेंट अगर लेते हैं तो आधा जो है ऑब्जेक्ट पूरा खाली यहाँ पे दिख रहा है आपको, और इधर ये तो हमने इधर नहीं दी है तो इसकी कोई दिक्कत नहीं, यहाँ अगर लंबा टेक्स्ट होता तो यहाँ तक चला आता, ठीक है। तो ये हमने पेडिंग कंप्लीट रूप में यहाँ देखे हैं। तो पेडिंग आप समझ सकते हैं जो कोई भी ऑब्जेक्ट इंटरनली जो गैप होता है टेक्स्ट का और बॉर्डर का, इनको देने का काम कौन करता है, पेडिंग करता है। आई होप ये सारी चीज़ आपको क्लियर हुई होगी। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं या फिर टेलीग्राम पर आप पर्सनल मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए CSS के अंतर्गत हम पढ़ने वाले अब हाइट एंड विड्थ के बारे में। हाइट एंड विड्थ होती क्या है, जैसे एक बॉक्स आपने बनाया, यानी कि मान लीजिए इसको डिप, डिप की हाइट क्या होगी और उसकी विड्थ क्या होगी, या फिर किसी भी जो ऑब्जेक्ट है जो हम टैग यूज़ कर रहे हैं उसकी हाइट और विड्थ क्या होगी, उसको निर्धारित करने के लिए यहाँ पे इन चीज़ों का उपयोग किया जाता है, हाइट एंड विड्थ का। तो इसी के बारे में हम विस्तार से देखने वाले हैं यहाँ पे। तो जैसे मान लीजिए हम किसी चीज़ की विड्थ देते हैं तो देखिए हंड्रेड परसेंट अगर देते हैं तो देखिए कंप्लीट विंडो में वो फैलकर यहाँ पे दिखेगी। यदि हम फिफ्टी परसेंट किसी की विड्थ लेते हैं तो देखिए आधी विंडो में वो दिखेगी। या फिर पिक्सल में हम दे सकते हैं, यानी कि मेजरमेंट यूनिट का उपयोग कर सकते हैं, पाँच सौ यानी कि फाइव हंड्रेड पिक्सल यहाँ पे दे सकते हैं विड्थ। इसी प्रकार हाइट भी होती है। तो दोनों चीज़ों के बारे में हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो चलिए पहले हम जो है कुछ प्रैक्टिस करके देख लेते हैं। हम ओपन करते हैं सबलाइम टेक्स्ट। सबलाइम टेक्स्ट हमने ओपन करे, एक न्यू फाइल हमने बनाया और यहाँ पे हम जाते हैं सेव में, और डेस्कटॉप पे हमारा एक फोल्डर बना हुआ है HTML के नाम से, उसमें CSS में जाएंगे और यहाँ पे हम जाएंगे किसके, एच और एच बी यानी कि height and width dot H T M L के नाम से हम इसको सेव कर देते हैं। और हम यहाँ HTML एक वेब पेज बनाते हैं, यहाँ पे लिखते हैं हाइट, हाइट एंड विड्थ, ठीक है। इसके अलावा हम जाते हैं कहाँ पे, बॉडी में। बॉडी में हम लेते हैं एक डिव लेते हैं, ठीक है, एक डिव लेते हैं और यहाँ पे, और इसमें हम लिख देते हैं कुछ टेक्स्ट। जैसे मान लीजिए हमने कोई टेक्स्ट लिख दिए, यहाँ लिख देते हैं एक पैराग्राफ लिख देते हैं, ठीक है। पैराग्राफ में दिस इज डिव, जिसके अंतर्गत हमने क्या यूज़ करे हैं, हाइट एंड विड्थ। अब नॉर्मली अगर हम सेव करते हैं, फाइल मेन्यू में जाकर सेव, और यहाँ मिनिमाइज़ करके हम जाते हैं कहाँ पे, हमारे एक फोल्डर बना HTML का, उसमें जाते हैं CSS में, और यहाँ पे हम जो है एक एच डब्ल्यू के नाम से हमने एक फोल्डर बनाया है, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक देखेगा आपको एच और डब्ल्यू के नाम से ये दिखा, और हमने राइट क्लिक करे ओपन विथ गूगल क्रोम, ठीक है। ये हमने देखिए, हमने नॉर्मली अगर यूज़ करें तो दिस इज़ डिव नाम से एक हमारा जो है एलिमेंट रन हो चुका है, ठीक है। इसमें हम जो है हाइट और विड्थ को उपयोग करेंगे। तो हम कहाँ जाते हैं, टाइटल के जस्ट नीचे जाएंगे और हम स्टाइल जो है इंटरनल स्टाइल उसको उपयोग करेंगे। यहाँ जाकर हम जो है एक देखिए क्लास और एक आईडी बनती है। क्लास मतलब क्या होता है, डॉट से हम क्लास बनाते हैं, डॉट डिव, या फिर हम जो है आईडी बनाते हैं। आईडी कैसे बनती है, हैश का निशान आता है और डॉट डिव वन के नाम से हम बना लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम जो है इसको क्या देते हैं, इसको देते हैं हम विड्थ, ठीक है। और विड्थ हम दे देते हैं कितनी विड्थ, आप देखिए यहाँ 50, मतलब जैसे मान लो कोई विंडो है, पूरी विंडो, पूरी विंडो हम फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट देना चाहते हैं तो हम दे देंगे 50%, या फिर हम उसके अनुसार मेंटेन कर सकते हैं, जैसे 50% में देता हूँ, ठीक है। और इसका कलर दे देते हैं, जैसे इसका कलर जो है बैकग्राउंड कलर हम दे देते हैं, ठीक है। बैकग्राउंड कलर क्या दे देते हैं, बैकग्राउंड कलर हम दे देते हैं लाइट सियान दे देते हैं, ठीक है। और हाइट भी अगर देना हो तो हाइट भी हम दे सकते हैं, हाइट भी हम दे सकते हैं जो भी, जैसे कि हम 500 पिक्सल दे देते हैं, या फिर हम जो है इसको और 200 पिक्सल दे देते हैं। चलिए इतना देते हैं। और हमको जो है डिव जो ली है वहाँ पे हमको आईडी के रूप में यहाँ पे उपयोग करना है। क्या उपयोग करना है, जो हमने ली है, जैसे डिव वन हमने ली है, डिव वन हम उपयोग यहाँ पे कर लेते हैं। चलिए अब रिफ्रेश करके देखते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए इस जो डिव है इसकी हाइट और विड्थ यहाँ पे डिफाइन हो चुकी है। अब इसका कलर हमको सही से नहीं दिख रहा है तो हम जो है इसको ग्रीन ले लेते हैं, ग्रीन इस प्रकार ले लेते हैं। और अब रिफ्रेश करके देखिए, देखिए यहाँ पे जो हाई, देखिए हमने विड्थ ली है, विड्थ, विड्थ आप देखिए पूरी विंडो, पूरी विंडो का मतलब होता है 100%, और हमने आधी लिए, आधी लिए यानी कि 50%, और हाइट हमने ली है 500 पिक्सल या 200 पिक्सल, जितनी भी हम लेना चाहते हैं उसको। तो यहाँ पे हाइट और विड्थ दोनों हमारी यहाँ पे आ चुकी है। तो ये चीज़ें होती है, डिव के अंतर्गत ले सकते हैं या फिर कोई भी चीज़ के अंतर्गत हाइट और विड्थ का उपयोग आप कर सकते हैं। तो चलिए हम जो है इसको पढ़ लेते हैं थोड़ा सा, फिर उसके बाद वापस आके हम प्रैक्टिकल करेंगे। तो हाइट और विड्थ देखिए आपको बेसिक समझ में आ गया होगा। आगे होता है हाइट और विड्थ जो प्रॉपर्टी है एलिमेंट, हाइट और विड्थ को सेट किया जाता है। जैसे कि हम स्टाइल हमने लिए थे, डिव हमने लिए, डिव या एक तो क्लास से भी ली, ली जा सकती है और एक जो है आईडी से भी ली जा सकती है, ठीक है। और HTML के कुछ बेसिक एलिमेंट होते हैं, उनमें कोई चीज़ हमको डिफाइन नहीं करना पड़ता। यानी कि हम अगर पी पैराग्राफ के लिए ले रहे हैं तो पी ले, ले, ले लीजिए, अगर हम एच वन के लिए ले रहे हैं तो एच वन आप डायरेक्ट लिख सकते हैं। यहाँ पे देखिए विड्थ हम ले सकते हैं, विड्थ 200 पिक्सल और हाइट हमने 100 पिक्सल। तो आप देखिए इस प्रकार का जो है हमको एलिमेंट दिखेगा यहाँ पे, ठीक है। और बैकग्राउंड कलर क्या लिए हमने, बैकग्राउंड कलर रेड ले लिए, जो कि हमने अभी लिए थे ग्रीन। फिर इसके अलावा देखिए ये जो है हमने यहाँ उपयोग करे थे, जिसके अंतर्गत माई डिव जो क्लास के अंतर्गत क्लास से यूज़ कर रहे थे, ठीक है। अब नेक्स्ट अगर बात करें यहाँ पे तो देखिए मिनिमम विड्थ जो है 200 पिक्सल और मिनिमम हाइट हम 100 पिक्सल दे दी जाती है। तो मिनिमम विड्थ और मिनिमम हाइट यानी कि मिन विड्थ जो होती है मिनिमम के लिए यूज़ होती है और मिन विड्थ मिनिमम हाइट के लिए यूज़ होती है। तो इस, इसका इस्तेमाल जो है ज़्यादातर C S S media query के लिए किया जाता है। हम यहाँ पे इसको विस्तार से यहाँ पे देखने मतलब उपयोग नहीं करेंगे, आपको मैं बेसिक चीज़ें बता दूंगा। मीडिया क्वेरी से रिस्पॉन्सिव वेब पेज को क्रिएट किया जाता है। तो हम यहाँ देखिए मिन विड्थ को इस प्रकार उपयोग कर सकते हैं, जैसे हमने विड्थ लिए थे तो ओनली यहाँ पे ये जो होती है इसकी प्रॉपर्टी होती है विड्थ की, ठीक है, विड्थ का प्रकार होता है। तो मिन विड्थ हमने लिए टू हंड्रेड पिक्सल, मिन हाइट हमने ले लिए हंड्रेड पिक्सल, बैकग्राउंड रेड ले लिए और आप इस प्रकार देख सकते हैं। तो ये कहाँ पे, ये देखिए इस डिव में इसको उपयोग किया जाएगा। माई डिव, माई डिव क्लास हमने बनाए थे तो यहाँ उपयोग कर लिए और ये टेक्स्ट है, ये टेक्स्ट इसके अंतर्गत प्रदर्शित हो जाएगा। अब यहाँ देखिए CSS जो प्रॉपर्टी होती है, देखिए यहाँ पे अगर देखें तो हाइट होती है, हाइट हम देखिए एलिमेंट की हाइट सेट की जाती है, विड्थ विड्थ सेट की जाती है, मिनिमम हाइट मिन हाइट नाम से ली जाता है, मिनिमम हाइट को सेट किया जाता है। इसके अलावा मिन विड्थ की अगर बात करें तो मिनिमम विड्थ को यहाँ पे सेट किया जाता है। इसके अलावा मैक्सिमम, जैसे मिन हाइट और मिन विड्थ होती है उसी प्रकार मैक्सिमम मैक्स हाइट और मैक्स विड्थ होती है। तो यहाँ पे भी देखिए मैक्सिमम हाइट और मैक्सिमम विड्थ को यहाँ पे सेट किया जाता है। अब पढ़ते हैं हाइट के बारे में। तो हाइट के बारे में विस्तार से पढ़ लेते हैं और उसके बाद हम उपयोग करके देखेंगे। तो हाइट प्रॉपर्टी क्या होती है? हाइट प्रॉपर्टी आप देखिए, हाइट मतलब होता है ऊपर से लेके नीचे, यानी वर्टिकल, वर्टिकल लेवल पे आप कितना जो है ऊंचाई देना चाहते हैं उसको बोला जाता है यहाँ पे हाइट। और यहाँ पे देखिए एग्जांपल के तौर पर फिक्स्ड हाइट हम 50 पिक्सल दे देते हैं और विड्थ ये जो है ब्राउज़र के द्वारा ऑटोमेटिकली सेट करेगा, ठीक है। तो अगर हम हाइट दे देते हैं और विड्थ नहीं देते तो विड्थ वो ऑटोमेटिक ब्राउज़र के द्वारा यहाँ पे सेट कर लिया जाता है। ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। तो हम एक क्लास बनाते हैं स्टाइल के अंदर। क्लास बनाने के बाद यहाँ पे हम हाइट दे देते हैं फिफ्टी पिक्सल और बैकग्राउंड कलर दे देते हैं रेड। अब ये जो डिव है, माई डिव हमने क्लास बनाया, क्लास को कहाँ यूज़ कर लेंगे, HTML के अंतर्गत हम जो है डिव, डिव के अंतर्गत जो क्लास है उसको यूज़ किए और माई डिव हमने यहाँ पे यूज़ कर लिए और ये टेक्स्ट हमने लिखे। तो आप इस प्रकार से यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसको भी देख लेते हैं। हम यहाँ पे सबलाइम टेक्स्ट में जाते हैं और अगर हम यहाँ इसको विड्थ को हटा देते हैं और ओनली हम लेते हैं हाइट, ठीक है। तो हाइट हम लेते हैं और बैकग्राउंड कलर यहाँ पे रहने देते हैं। चलिए रिफ्रेश करके देखते हैं यहाँ पे। तो देखिए विड्थ जो है हमने नहीं लिए थे तो ऑटोमेटिक जो ब्राउज़र के द्वारा वो सेट कर ली गई। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं तो देखिए इसका सिंटैक्स होता क्या है। सिंटैक्स आप देखें तो हाइट के अंतर्गत हम ऑटोमेटिक यानी कि ये जो है ऑटोमेटिक सेट कर लिया जाता है ब्राउज़र के द्वारा। उसके बाद लेंथ में हम दे सकते हैं कुछ मेज़रमेंट यूनिट, जैसे कि हमने पिक्सल में दिए थे। परसेंटेज में हम प्रतिशत दे सकते हैं, जैसे 500 मतलब जो है 50 पिक्सल अगर लेते हैं, 50% अगर लेते हैं तो टोटल विंडो का 50% यहाँ पे दिखाई देगा। इनिशियल मतलब डिफ़ॉल्ट वैल्यू सेट की जाती है, इनहेरिट मतलब जो मेन एलिमेंट होता है उसके अनुसार यहाँ पे सेट किया जाता है, ठीक है।
तो ये चीज़ भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो ऑटोमेटिक जो वैल्यू है हाइट प्रॉपर्टी की वो कैसे ली जाती है, तो देखिए हाइट की जो ऑटो होने का जो कारण है वो एलिमेंट कंटेंट के हिसाब से यहाँ पे हाइट सेट कर ली जाती है। तो हम देखिए जो हाइट है वो अगर हम ले लेते हैं यहाँ पे देखिए ऑटो, तो ऑटो अगर लेते हैं तो देखिए यहाँ पे हम रिफ्रेश करके देखते हैं, देखिए ये जो है this is div, this is div के हिसाब से यहाँ पे हाइट सेट कर लिया। और अगर हम दिस इज़ डिव के बदले में और कुछ लिख देते हैं, जैसे एक पैराग्राफ और लिख लीजिए, जैसे हम ये पी करके एक पैराग्राफ और लिख देते हैं, दिस इज़ पैरा करके हम या जो भी हम लिख देते हैं, ठीक है, दिस इज़ पैरा वन और दिस इज़ पैरा टू. इसको हमने सेव करे और रिफ्रेश करे तो देखिए यहाँ पे दो पैराग्राफ हमने लिए तो उसके अनुसार हाइट सेट हो गई। तो पहली जो है आपको समझ में आ गई ऑटोमेटिक, यानी कि जो हाइट है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे सेट कर लिया जाएगा, ठीक है। बैकग्राउंड कलर हमने रेड ले ली और ये सेट करके देख लिए, ठीक है। लेंथ जो वैल्यू होती है लेंथ के हिसाब से अगर देखें तो पिक्सल भी ले सकते हैं, पीसी ले सकते हैं, पीटी ले सकते हैं, ईएम ले सकते हैं और जो बहुत सारी यूनिट होती है उसको हम यहाँ पर उपयोग कर सकते हैं। तो इनमें से आप कोई भी उपयोग करके देख लीजिए। जैसे हमने पिक्सल उपयोग करे थे तो पिक्सल हम देख सकते हैं यहाँ पे देखिए, जो ऑटो है ऑटो की जगह हम यहाँ पे ले लेते हैं हंड्रेड पिक्सल, ठीक है। हंड्रेड पिक्सल अगर लेते हैं, ये देखिए ये बढ़ गई। और इसके अलावा हम यहाँ पे पीसी लेते हैं तो हंड्रेड पीसी लेते हैं और रिफ्रेश करते हैं तो ये बहुत ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि पीसी जो है बड़ी यूनिट है और हंड्रेड की जगह हम यहाँ पे ले लेंगे टेन पीसी, ठीक है। यहाँ पे देखिए, ये देखिए टेन पीसी यहाँ पे बहुत जो है मतलब बहुत बड़ी वैल्यू है ये जो पीसी है। अब इसके अलावा हम अगर नेक्स्ट जो पीसी के बदले में अगर ले लेते हैं पीटी, ठीक है, तो पीटी आप लेकर देखिए यहाँ पे पीटी मैं कर देता हूँ और यहाँ पे मैं रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है। ये देखिए पीटी जो है इतनी हाइट है, ठीक है, पर जो टेक्स्ट है वो हमारा कहाँ चला गया, बाहर चला गया। तो पीटी को हमको बढ़ाना पड़ेगा, जैसे हम यहाँ फिफ्टी कर देते हैं, फिफ्टी पीटी छोटी यूनिट है ये, ठीक है। तो देखिए इसके इसको उनने कवर कर लिया। इसके अलावा आप देखें तो ईएम, तो ईएम जो है बहुत बड़ी यूनिट है, इसको हमको छोटे ही अंकों में देना होता है। जैसे फोर ई एम करके अगर देते हैं तो बहुत बड़ी यूनिट यहाँ पे देखने को मिलेगी। चलिए रिफ्रेश करते हैं तो देखिए फोर ई एम की जगह हम दे देते हैं टेन ई एम। ये देखिए टेन ई एम मतलब यूनिट यहाँ पे बढ़ जाएगी। तो हम परसेंटेज में भी मतलब यहाँ पे जो है यूनिट के हिसाब से दे सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट अगर चलें तो देखिए आपको यहाँ पे फिफ्टी पिक्सल हमने दिए थे तो इस प्रकार से वैल्यू आई। टेन पीसी दिए, पिको पिक्स अगर बोले तो ये जो है देखिए इस प्रकार से यहाँ पे हाइट ले लिया इनने। इसके अलावा पीटी मतलब पॉइंट होता है, सिक्सटी पॉइंट एम्फेसिस होता है और आर मतलब रूट एलिमेंट के हिसाब से ये डिफाइन करता है। फिर परसेंटेज की बात करते हैं। परसेंटेज में आपको पता है हमने अभी देखकर देख लिए, देखिए फिफ्टी परसेंट या फिर थर्टी परसेंट हम यहाँ पे ले सकते हैं। ये ऑलरेडी हम स्क्रीन का रेजोल्यूशन साइज है उसके अनुसार यहाँ पे डिफाइन करता है।
इसके अलावा कुछ और एग्जांपल है, जैसे <clears throat> आई एम जी हमने लिए हैं, आई एम जी का जो हाइट है वो हम देना चाहते हैं फिफ्टी परसेंट, तो ये जो है आई एम जी जो लेते हैं ना हम इमेज, जैसे हमने किस में लिए थे एच टी एम एल में, तो उसकी साइज़ को यहाँ पे डिफाइन करेगा। अब बात करते हैं विड्थ की। जैसे हमने हाइट की बात करें वैसे ही विड्थ होती है। विड्थ में हम जो है इसकी चौड़ाई को लेते हैं और हाइट को हम यहाँ पे डिफाइन नहीं करेंगे। चलिए यहाँ पे हम जो है हाइट को हटा देते हैं और इसकी जो है विड्थ को लेते हैं। विड्थ को ले लेते हैं फिफ्टी परसेंट, ठीक है। ये सिर्फ हमने विड्थ ली है और रिफ्रेश करते हैं ब्राउज़र में जाकर। देखिए विड्थ, विड्थ जो है फिफ्टी परसेंट आ गई और जो हाइट है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे टेक्स्ट के अनुसार ले ले रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे समझ में आ गई। जैसे विड्थ हमने फिफ्टी पिक्सल भी लिए, फिफ्टी परसेंट भी लिए, जो बैकग्राउंड कलर उसका रेड ले लिए। तो डिव में हमने क्लास को यूज़ करी ये वाली और यहाँ जो है इसको टेक्स्ट लिखे, तो इस प्रकार से ये बॉक्स आपको दिखेगा। तो ये कैसे दी जा सकती है, जैसे कि हमने देखिए किसमें दिए थे हाइट में, तो ऑटोमेटिक यानी कि ब्राउज़र के द्वारा विड्थ सेट कर ली जाएगी जितना कंटेंट उसके अनुसार। इसके अलावा लेंथ, लेंथ में मेजरमेंट यूनिट को सेट किया जाता है, जैसे कि हमने हाइट में सेट किए थे, परसेंटेज प्रतिशत में दिया जाता है। जो इनिशियल है वो डिफ़ॉल्ट वैल्यू सेट करता है और इनहेरिट मतलब जो मेन रूट एलिमेंट है या फिर जो पेरेंट एलिमेंट है उसकी वैल्यू को यहाँ पर सेट कर लिया जाता है। इसके अलावा एक चीज़ और होती है मिन हाइट। मिन हाइट मतलब मिनिमम हाइट होती है और ये हमने देखे थे जो क्वेरी होती मीडिया क्वेरी वहाँ पे यूज़ होता है, तो हम यहाँ पे इसका उपयोग नहीं करेंगे, ठीक है। हालांकि आप उपयोग करके देख सकते हैं। मिन हाइट प्रॉपर्टी जो है एलिमेंट पर मिनिमम हाइट को सेट करता है, ठीक है। मिन हाइट प्रॉपर्टी की वैल्यू अगर हाइट प्रॉपर्टी की वैल्यू से बड़ी है तो हाइट प्रॉपर्टी की वैल्यू को इग्नोर कर लिया जाएगा, ठीक है। मतलब अंदर वाली जो मिन हाइट जो प्रॉपर्टी है वो उसकी वैल्यू को यहाँ पे एक्सेप्ट किया जाएगा और जो हाइट प्रॉपर्टी उसकी वैल्यू को यहाँ पे इग्नोर कर दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फिफ्टी पिक्सल अगर देते हैं मिनिमम हाइट और विड्थ जो है ब्राउज़र द्वारा ऑटोमेटिकली ऑटो दी जाती है। तो जैसे हम यहाँ देखते हैं, देखिए मिन हाइट फिफ्टी पिक्सल और बैकग्राउंड जो है रेड ले लिए। अब यहाँ पे डिप क्लास उपयोग करें और मिन हाइट, तो मिन हाइट यहाँ फिफ्टी पिक्सल ले लिए और जो विड्थ है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे सेट कर ली गई है। इसके अंतर्गत भी हम देखिए यहाँ पे लेंथ यानी कि जीरो डिफ़ॉल्ट जो होती है जीरो मिनिमम हाइट को मेजरमेंट यूनिट में दिया जाता है। इसके अलावा परसेंटेज, तो परसेंटेज हम प्रतिशत में दे सकते हैं, फिफ्टी परसेंट, थर्टी परसेंट, ये इस प्रकार दे सकते हैं। इनिशियल जैसे कि आपने पहले देखा डिफ़ॉल्ट वैल्यू, इनहेरिट मतलब होता है पेरेंट एलिमेंट की वैल्यू को यहाँ पर सेट किया जाता है। इसी जैसे मिन हाइट होती है उसी प्रकार मिन विड्थ भी होती है। तो मिन विड्थ जो प्रॉपर्टी एलिमेंट मिनिमम विड्थ को सेट करता है और अगर मिन विड्थ की प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी में जो वैल्यू है वो बड़ी है किससे, जो विड्थ प्रॉपर्टी से, तो विड्थ प्रॉपर्टी को यहाँ पे इग्नोर कर लिया जाएगा जैसे कि हाइट को किया जाता था। तो ऐसे ही हम देखें तो देखिए यहाँ पे मिन विड्थ हमने फिफ्टी दे दी है और हाइट जो है ऑटोमेटिक सेट कर ली गई है, ठीक है। तो हाइट टेक्स्ट के अनुसार यहाँ पे सेट की गई है जैसे कि हमने अभी देखे थे, ठीक है। इसको भी लेंथ दे सकते हैं, परसेंटेज, इनिशियल और इनहेरिट दे सकते हैं। इसके अलावा मैक्स होती है, मैक्स हाइट और मैक्स विड्थ होती है। तो यहाँ देखिए मैक्स हाइट प्रॉपर्टी से एलिमेंट पर जो है मैक्सिमम हाइट को सेट किया जाता है। जैसे कि हम देखें सौ पिक्सल हम दे देते हैं मैक्सिमम। तो यहाँ देखिए मैक्सिमम, जो मैक्सिमम हाइट है वो टेन दे दिए और जो हाइट है वो हंड्रेड दे दिए, ठीक है। तो यहाँ देखिए जो हाइट है वो इस प्रकार से हमको देखने को मिलेगी, ठीक है। इसके अलावा इसको हम कैसे दे सकते हैं, नन, यानी डिफ़ॉल्ट मैक्सिमम हाइट यहाँ पे दी जाती है नन में। लेंथ में क्या होता है, जो मेजरमेंट यूनिट उनको सेट किया जाता है, परसेंटेज में प्रतिशत दिया जाता है, इनिशियल में डिफ़ॉल्ट वैल्यू और इनहेरिट में फिर से पेरेंट एलिमेंट की वैल्यू ले ली जाती है। जैसे मैक्स हाइट होती थी, मैक्स विड्थ भी होती है। तो मैक्स विड्थ में क्या होता है, देखिए यहाँ पे मैक्सिमम जो विड्थ प्रॉपर्टी है वो एलिमेंट पर मैक्सिमम विड्थ को सेट करता है। जैसे कि हम देखिए मैक्सिमम विड्थ हंड्रेड पिक्सल दी गई है, तो यहाँ पे देखिए टेन में जो मैक्स विड्थ है टेन पिक्सल, देखिए यहाँ पे इतना ले लिया उन्होंने, और मैक्स विड्थ प्रॉपर्टी की वैल्यू जो है ये विड्थ प्रॉपर्टी की वैल्यू को ओवरराइट कर देता है, ठीक है। जैसे कि हम यहाँ पीछे देखें तो देखिए मैक्स हाइट प्रॉपर्टी की वैल्यू जो है हाइट प्रॉपर्टी की वैल्यू को यहाँ पे ओवरराइट कर रहा था, ठीक है। तो दोनों चीज़ें एक दूसरे से मिलती जुलती है। नन में डिफ़ॉल्ट मैक्सिमम विड्थ दी जाती है, लेंथ में मेजरमेंट यूनिट, परसेंटेज यहाँ दिया जाता है, इनिशियल वैल्यू और इनहेरिट वैल्यू। तो ये तो थी हमारी हाइट और विड्थ। चलिए एक बार हम यहाँ पे चलते हैं। यहाँ देखिए हम जो है यहाँ मिनिमम विड्थ दे देते हैं, ठीक है, मिनिमम विड्थ यहाँ पे दे देते हैं और यहाँ पे हंड्रेड पिक्सल, ठीक। तो देखिए ये इसने ले लिया, ठीक है। इसके अलावा हम जो है मिनिमम हाइट भी दे सकते हैं, ठीक है। मिनिमम हाइट की अगर बात करें तो इनहेरिट और इनिशियल तो आपको पता है, हम मिनिमम हाइट यहाँ पे ऑटोमेटिक कर देते हैं, या ऑटोमेटिक नहीं, यहाँ पे हम दे देते हैं टू हंड्रेड पिक्सल, ठीक है। ये देखिए समझ में आया। तो ये सारी चीज़ हम यहाँ पे हाइट और विड्थ के द्वारा यहाँ पे मेंटेन कर सकते हैं। आई होप ये चीज़ें आपको क्लियर हुई होगी। हम देख लेते हैं एक बार हमने क्या क्या चीज़ें यहाँ पे पढ़े हैं, ठीक है। तो हमने हाइट और विड्थ देखे हैं। कोई भी ऑब्जेक्ट जो भी हम टैग के अंतर्गत यूज़ करते हैं तो वो उनको वहाँ पे सेट किया जाता है, जैसे डिव है या फिर पैराग्राफ है या जो एच वन है, उनको हम हाइट और विड्थ के द्वारा यहाँ पे मेंटेन कर सकते हैं उनकी हाइट और विड्थ को। तो मेजरमेंट यूनिट में भी सेट कर सकते हैं और प्रतिशत में भी। आई होप समझ में आ गया होगा आपको सारी चीज़ें। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।
चलिए CSS के अंतर्गत हम पढ़ेंगे अब बॉर्डर्स के बारे में। बॉर्डर काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आ, इसके अंतर्गत देखिए पहले हमने जो है मार्जिन को पढ़ा, इसके बाद हम पैडिंग को पढ़ लिए, अब हम पढ़ना है बॉर्डर को। तो जैसे अगर बात करें थ्री डी बॉक्स मॉडल की, तो थ्री डी बॉक्स मॉडल में ये तीनों चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, मतलब मार्जिन, पैडिंग और बॉर्डर। ये तीनों चीज़ें मिलकर आपका जो है एक बॉक्स यानी कि जो थ्री डी बॉक्स है उसको बनाने में काफ़ी हेल्प करते हैं। तो चलिए इन्हीं के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। पहले तो हम देख लेते हैं कि जो बॉर्डर है उसको बेसिक रूप से उपयोग कैसे करते हैं। इसके पहले भी हमने देख चुके हैं कई बार, फिर भी हम जो है अभी से शुरू करते हैं। तो हम स्टार्ट कर लेते हैं सबलाइम टेक्स्ट। सबलाइम टेक्स्ट, अब सबलाइम टेक्स्ट स्टार्ट करें हैं तो यहाँ पे एक बना लेते हैं न्यू फाइल, और न्यू फाइल बनाने के बाद हम इसको कर लेते हैं सेव।
सेव कर लेते हैं। आपको पता है हमारा एक फोल्डर बना है डेस्कटॉप पे एच टी एम एल के अंतर्गत CSS, और यहाँ हम बनाते हैं border, border dot H T M L के नाम से एक एच टी एम एल पेज। ये हमने सेव कर दिए और हम एच टी एम एल, अ, जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसको उपयोग करते हैं। ये लिया है हमने बॉर्डर वेब पेज के नाम से, हम इसको सेव कर देते हैं और ये हमारी अनावश्यक चीज़ें इसको हटा देते हैं। अब हम नीचे आते हैं बॉडी के अंदर। तो बॉडी के अंदर आते हैं तो बॉडी में आप कुछ भी उपयोग करें, जैसे मान लीजिए एच वन उपयोग कर रहे हैं। एच वन में, अ, this is heading first, heading first लिखे, ठीक है। और हम इसके अंतर्गत जो है, चलिए पहले इसको हम जो है नॉर्मली रन करा के देखते हैं। ये हम जाते हैं और मिनिमाइज़ कर देते हैं। मिनिमाइज़ करने के बाद आप जाइए यहाँ पे एच टी एम एल में और आपको जाना है CSS के अंतर्गत और बॉर्डर नाम का जो पेज है उसको ओपन करना है। ओपन कर लीजिए या तो माइक्रोसॉफ्ट एज में या फिर गूगल क्रोम में, दोनों चीज़ में आप किसी में से भी ओपन कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे हेडिंग आपकी शो हो गई है, पर इसके आसपास बॉर्डर आई क्या? बिल्कुल नहीं आई। हम बॉर्डर अभी दिए नहीं हैं इसलिए बॉर्डर नहीं आई है। हम क्या करेंगे यहाँ पे, एक तो आपको पता है इनलाइन आप स्टाइल शीट उपयोग कर सकते हैं, एक आप यहाँ पे टाइटल के जस्ट नीचे हेड के अंदर आप इंटरनल उपयोग कर सकते हैं, या फिर एक आप CSS की अलग से फाइल बना लेते हैं डॉट CSS एक्सटेंशन के अनुसार, तो उसको हम बोलते हैं एक्सटर्नल स्टाइल शीट। तो यहाँ पे आप देखिए एक हम उपयोग करते हैं इंटरनल स्टाइल शीट, एंटर करें और यहाँ जाकर आपको करना क्या है, एक स्टाइल लिखना है। स्टाइल हम बना रहे हैं एच वन की, तो basic H T M L element के अनुसार बनती है, तो हम सिर्फ नाम दे देते हैं। एक बनती क्लास और एक बनती है I D के अनुसार, तो हम एच वन दे देते हैं और यहाँ दे देते हैं बॉर्डर। तो नॉर्मली अगर आप बॉर्डर उपयोग करते हैं तो देखिए बॉर्डर की बहुत सारी जो है प्रॉपर्टीज़ होती है, जैसे एक नॉर्मल बॉर्डर हम उपयोग कर सकते हैं, border width, border style, border colour, border radius और बहुत सारी होती है, जैसे बॉर्डर टॉप होती है, बॉर्डर राइट होती है, बॉर्डर बॉटम, बॉर्डर लेफ्ट होती है। तो इन सभी को हम उपयोग करेंगे धीरे धीरे। हम जैसे ही बॉर्डर उपयोग करते हैं तो हाँ, यहाँ देखिए बॉर्डर में आपको तीन चीज़ें देना होता है। एक तो उसकी मोटाई, मतलब उसकी विड्थ कितनी होगी, उसका कलर कैसा होगा और उसकी स्टाइल कैसी होगी। तीनों चीज़ें आपको एक साथ देना होता है। तो कैसे देंगे आप, आगे पीछे कैसे भी दे सकते हैं। जैसे हमने फाइव पिक्सल उसकी मोटाई दे दी। दूसरी बात हमने जो है उसका सॉलिड स्टाइल दे दिए, मतलब जो सॉलिड फिल फिल होकर आएगी, और उसका कलर कैसा रहेगा, कलर हम दे देते हैं रेड। तो ये तीन चीज़ें आपको देना होता है। डार्क रेड दे देते हैं जो भी आपको देना है। तो देखिए बॉर्डर हमने जो प्रॉपर्टी उपयोग करे है उसमें आपको विड्थ लेना है, सॉलिड उसका स्टाइल लेना है और डार्क उसका डार्क रेड उसका कलर लेना है। तो इतना हम नॉर्मली करते हैं और सेव कर देते हैं। तो अब देखिए इसमें जाकर हम रिफ्रेश करते हैं तो अब देखिए ये बॉर्डर आ चुकी है। बॉर्डर कैसी आई है, सॉलिड आई है, डार्क रेड आई है और उसकी विड्थ आ गई है। हम इसको चेंज भी कर सकते हैं, जैसे डार्क रेड की जगह हम कर देते हैं ग्रीन, इस प्रकार ग्रीन हम उपयोग करते हैं। तो आप देखिए रिफ्रेश कर कर तो यहाँ देखिए ग्रीन आ गई है। उसके अलावा हम सॉलिड की जगह उपयोग कर सकते हैं डैश, डैश मतलब डैश डैश आएगी, तो आप देखिए यहाँ डैश डैश आ गई है। या फिर हम कर सकते हैं डॉट एट, ठीक है, ये हम कर सकते हैं डॉट एट। ये सारी प्रॉपर्टीज़ मतलब जो है यहाँ पे इसको ये करते हैं।
और यहाँ रिफ्रेश करते हैं तो आप देखिए डॉट डॉट यहाँ पे पाएंगे। पिक्सल की अगर बात करें तो पिक्सल आप घटा बढ़ा सकते हैं, जैसे मैं फाइव की जगह टेन कर देता हूँ तो आप देखिए यहाँ पे टेन पिक्सल देख पाएंगे विड्थ। तो ये देखिए बेसिक चीज़ें आपको समझ में आ गई बॉर्डर क्या होती है। अब बॉर्डर के बारे में हम विस्तार से पढ़ते हैं, उसके बाद हम बाकी की चीज़ें उपयोग करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम बॉर्डर के बारे में देख रहे हैं। बॉर्डर जो होती है काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, नहीं जो बॉक्स मॉडल बनाते हैं हम उसके लिए यहाँ पे बॉर्डर काफ़ी अपनी अहम भूमिका अदा करती है। तो इसके अंतर्गत हम क्या क्या चीज़ें दिए थे, एक तो हमने स्टाइल दिए थे। स्टाइल का मतलब होता है जैसे डैश दे सकते हैं, या फिर हम डॉटेड का उपयोग कर सकते हैं, या फिर हम सॉलिड का उपयोग कर सकते हैं। तो ये तीनों चीज़ें, इसके अलावा भी बहुत सारी स्टाइल होती है वो भी हम आगे पढ़ने वाले। इसके अलावा विड्थ दी जाती है, तो विड्थ हमने कैसे दिए, हमने फाइव पिक्सल दिए थे। इसके अलावा हम जो है उसकी ज़रूरत के हिसाब से टेन पिक्सल कर सकते हैं, या फिर आप और भी अगर विड्थ बढ़ाना चाहते हैं तो उसको आप बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा हमने कलर दिए थे, तो कलर आपको पता है कलर रेड होता है, ग्रीन होता है, तो इन कलर का उपयोग आप कर सकते हैं। तो तीनों चीज़ें साथ में दी जाती है। कैसे दी जाती है, ये हमने बॉर्डर लिखे, कॉलन लगाए, कॉलन के बाद हमने फाइव पिक्सल लिखे, यहाँ रेड लिख दिए और बाद में हमने सॉलिड लिख दिए और सेमी कॉलन से इसको क्लोज कर दिए। यानी कि ये कंप्लीट चीज़ मिलकर क्या बनती है, इस प्रकार का हम जो बॉर्डर है वो डिफाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको देखिए कुछ एग्जांपल दी हैं, जैसे हमने बॉर्डर के साथ में वन पिक्सल ली है, उसकी मोटाई, ठीक है, विड्थ, उसके बाद उसका कलर रेड ली है और सॉलिड उसका स्टाइल ली है। फिर अगर देखें नेक्स्ट तो बॉर्डर ली है, बॉर्डर में वन पिक्सल ली है, फिर ग्रीन ले लिए और सॉलिड ले लिए, ठीक है। इसके अलावा हम देख सकते हैं देखिए बॉर्डर यहाँ पे वन पिक्सल लिए, ब्लू लिए हैं और सॉलिड ले लिए। साथ में देखिए सिक्स पिक्सल यानी कि इसकी मोटाई जो है सिक्स पिक्सल हो जाएगी, सियान उसका कलर हो जाएगा, डैश उसकी स्टाइल हो जाएगी। देखिए डैश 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 आया है। फिर एक और देखिए अलग से आपको चीज़ें दिख रही है, देखिए बॉर्डर फाइव पिक्सल, मेजेंडा डबल, ठीक है, ये इसका क्या हो गया, कंप्लीट चीज़ें हो गई। पर एक और चीज़ एक्स्ट्रा दी गई है बॉर्डर रेडियस। बॉर्डर रेडियस का मतलब होता है कर्व, यानी कि देखिए कॉर्नर जो है आपको नुकीले ना देखकर कर्व देखते हैं। तो बॉर्डर रेडियस कितना होगा, थर्टी पिक्सल हमने दे दिए। चलिए इसको उपयोग करके देख लेते हैं। जैसे हम यहाँ पे अगर अलग से ले लेते हैं तो हम बॉर्डर रेडियस बॉर्डर रेडियस करके एक अलग से ही प्रॉपर्टी होती है, यहाँ पे हम दे देते हैं ट्वेंटी पिक्सल, ट्वेंटी पिक्सल करके हमने दे दिए, ठीक है। ये इसको सेव करते हैं और यहाँ जाकर रिफ्रेश करते हैं, कहाँ पे, ब्राउज़र में। यहाँ पे गए, देखिए अब इसको थोड़ा समझने के लिए हम इसको डॉटेड की जगह क्या कर देते हैं, सॉलिड, और सॉलिड यहाँ पे कर देते हैं हम फाइव पिक्सल, फाइव पिक्सल इस प्रकार कर देते हैं। ये देखिए, तो आप देखिए यहाँ पे कॉर्नर जो है आपके कर्व हो गए हैं। कर्व हो गया मतलब थोड़ा राउंड शेप में आ गया, राउंड शेप मतलब है रेडियस हो गया है। तो ये बॉर्डर का रेडियस प्रॉपर्टी है जिसके अंतर्गत हम अपनी इच्छा अनुसार यहाँ पर जैसे थर्टी पिक्सल हम देते हैं, तो थर्टी पिक्सल हम दे देते हैं यहाँ पे। तो देखिए रेडियस जो है आपका बढ़ गया है। चलिए और देखते हैं इसके बारे में।
जैसे आपसे पूछा जाता है CSS जो बॉर्डर है उस पर क्या-क्या किया जा सकता है, तो आपको पता होना चाहिए CSS बॉर्डर में हम कलर दे सकते हैं, बिल्कुल स्टाइल दे सकते हैं, जैसे डैश्ड है, डॉटेड है, या फिर जो सॉलिड है वो दे सकते हैं। कलर में आप कोई भी कलर डिफाइन कर सकते हैं। विड्थ में आप 5 पिक्सल, 10 पिक्सल ज़रूरत के हिसाब से। और चौथी चीज़ होती है रेडियस। रेडियस मतलब होता है जैसे आप इस प्रकार का बॉर्डर देते तो ये आता है, पर रेडियस में ये जो है इस प्रकार आ जाता है, मतलब राउंड सर्कल हो जाता है, मतलब यहाँ पे कर्व हो जाता है, राउंड कॉर्नर बन जाते हैं, तो इसको बोलते हैं रेडियस। तो ये चारों चीज़ें किस में दी जा सकती है, CSS बॉर्डर में। ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। फिर देखिए CSS जो बॉर्डर स्टाइल है, विड्थ है और कलर है, तो उसकी अगर बात करें, देखिए हमने अभी देखकर देखे वैसे भी बॉर्डर जो प्रॉपर्टी है उसके थ्रू हम तीनों चीज़ें दे सकते हैं। कौन कौन सी चीज़ें, एक तो विड्थ दे सकते हैं, एक उसका कलर और तीसरे उसकी स्टाइल दे सकते हैं। तो इस प्रकार अगर देंगे तो हमारे पास में जैसे यहाँ रेड दे दिए, ग्रीन, ब्लू, येलो और विड्थ हम घटाते जा रहे हैं और उसकी स्टाइल देखिए डैश्ड है, डबल भी ले सकते हैं, ग्रुप, इनसेट और आउटसाइड। तो इसकी जो आउटपुट है वो इस प्रकार देखेगा। जैसे मान लो आप बॉर्डर का जो विड्थ है वो 1 पिक्सल लेते हैं और यहाँ पे जो है उसका कलर रेड लेते हैं और सॉलिड लेते हैं, तो जो आपको प्रीव्यू दिख रहा है वो दिखेगा। और अगर आप बॉर्डर 2 पिक्सल लेते हैं, उसका ग्रीन कलर लेते हैं और डॉटेड उसकी स्टाइल लेते हैं, डॉट डॉट आपको स्टाइल दिखेगी। फिर आप डैश्ड अगर लेते हैं, 3 पिक्सल ब्लू लेते हैं तो आपको इस प्रकार से दिखेगा, येलो लेते हैं तो ये दिखेगा, सियान में इस प्रकार ग्रुप में देखिए थोड़ा सा हाँ शेडो बेस्ड दिखेगा। उसके बाद अगर मैजेंटा लेते हैं और इंसेट लेते हैं तो देखिए आपको यहाँ देखिए थ्री मतलब एक दो कॉर्नर का जो है, मतलब दो बॉर्डर का कलर अलग दिख रहा है डार्क और दो बॉर्डर का कलर आपको लाइट दिख रहा है, तो ये इंसेट में आता है मैजेंटा। फिर आपको देखिए बॉर्डर 4 पिक्सल ग्रे आउटसेट लेते तो आप इस प्रकार देखिए दो बॉर्डर आप अलग दिख रही है और दो बॉर्डर आपको अलग दिख रहे हैं, तो इनसेट और आउटसेट होता है ये एक दूसरे के अपोजिट। फिर आप देखिए बॉर्डर स्टाइल अलग से देना तो ओनली बॉर्डर स्टाइल हम दे सकते हैं। चलिए इसका उपयोग करके देखते हैं। चलते हैं हम हमारे सबलाइम में और यहाँ पे हम दे देते हैं, जैसे हम देखिए इनको हटा देते हैं, ये हटाए हमने, रेडियस भी हटा देते हैं, अभी हम रेडियस को बाद में प्रयोग करेंगे, ठीक है। ये हमने यहाँ पे इसको हटाए और यहाँ से हम दे देते हैं बॉर्डर, हम दे देते हैं पहले बॉर्डर स्टाइल दे देते हैं, ठीक है। बॉर्डर स्टाइल क्या दे देते हैं, जैसे हम सॉलिड लेते हैं, सॉलिड की जगह हम ले लेते हैं क्या, आउटसेट, ठीक है, आउटसेट लिए थे हमने। उसके बाद हम ले लेते हैं बॉर्डर का कलर, ठीक है, ये सब सेपरेट लिया जा सकता है। जैसे हम बॉर्डर का कलर दे देते हैं ब्लू, ठीक। उसके बाद हम ले लेते हैं क्या, बॉर्डर की विड्थ, ठीक है, बॉर्डर की विड्थ कितनी होनी चाहिए, मान लो हमने 6 पिक्सल कर दी, ठीक है। तो देखिए हम जो चीज़ें एक साथ दिया करते थे सिर्फ बॉर्डर से, उसके अलावा हम सेपरेट सेपरेट भी दे सकते हैं। बॉर्डर स्टाइल यानी कि अलग से बॉर्डर स्टाइल दे सकते हैं, बॉर्डर कलर अलग से दे सकते हैं और विड्थ अलग से दे सकते हैं। चलिए इनको उपयोग करके देखते हैं।
तो जब आप उपयोग करोगे तो देखिए आउटसेट हमने दी है, आउटसेट में आपको पता है दो बॉर्डर अलग दिखती है और दो बॉर्डर अलग दिखती है, और हमने जो तीनों चीज़ें ली हैं वो आपको यहाँ डिफाइन मतलब प्रीव्यू, प्रीव्यू दिख रहा है। और अगर हम आउटसेट की जगह अगर इंसेट लेते हैं, चलिए इंसेट में भी देख लेते हैं, यहाँ देखिए इंसेट में आपको इस प्रकार से प्रीव्यू दिखेगा, ठीक है। अब और चीज़ें होती है, जैसे आप देखिए बॉर्डर आप सब सेपरेट सेपरेट ले रहे हैं, ठीक है। तो बॉर्डर इस प्रकार, चलिए इनको मैं हटा देता हूँ फिर से, ये हटा दिया मैंने। अब हम लेते हैं बॉर्डर टॉप, बॉर्डर टॉप ले लेते हैं और बॉर्डर टॉप में हम तीन चीज़ें एक साथ दे सकते हैं। कौन कौन सी, जैसे फाइव पिक्सल दे दिए, उसका सॉलिड दे दिए और कलर हमने रेड दे दिए, ठीक है। उसके बाद बॉर्डर हम दे देते हैं कौन सा, राइट, मतलब एक होता है टॉप, एक होता है राइट, एक होता है बॉटम और एक होता है लेफ्ट। तो यहाँ पे देखिए बॉर्डर हम ले लेते हैं राइट, इस प्रकार हम राइट ले लेते हैं। राइट में हम दे देते हैं फाइव पिक्सल और सॉलिड की जगह डैश्ड कर देते हैं, ठीक है, और कलर उसका कर देते हैं ब्लू, ठीक है। अब ले लेते हैं क्या, बॉर्डर बॉटम आएगी तो बॉर्डर बॉटम कर देते हैं, ठीक है। बॉर्डर बॉटम में हम फिर से फाइव पिक्सल ले लेते हैं और यहाँ कर देते हैं डॉटेड और इसका कलर कर देते हैं क्या, येलो कर देते हैं, ठीक है, ये येलो कर दिए। उसके बाद हम बॉर्डर लेफ्ट बची, ठीक है, बॉर्डर लेफ्ट, बॉर्डर लेफ्ट करके इस प्रकार ले लिए और इसमें हमने फाइव पिक्सल दे दिए। इसको दे देते हैं क्या, हाँ, डबल, ठीक है, डबल स्टाइल दे देते हैं और कलर दे देते हैं इसका ग्रीन। तो देखिए जिस प्रकार हम जो है एक ही में, मतलब सिर्फ बॉर्डर में ए देते थे, चारों बॉर्डर आ जाती थी, ठीक है, पर हम टॉप राइट बॉटम लेफ्ट ये चारों चीज़ों के लिए अलग अलग यहाँ पे डिफाइन की हैं। तो देख लेते हैं यहाँ पे इसको उपयोग करके। तो आप देखिए ऊपर वाली हमने रेड दिए थे, इधर ग्रीन दिए थे राइट में, बॉटम येलो दिए थे और इधर दिए थे हमने आ, कौन सा कलर दिए थे, ग्रीन दिए थे। तो ये ग्रीन आ गया, मतलब स्टाइल भी आ गई है, विड्थ भी आ गई है और उसका कलर भी आ गया है। तो हम सेपरेट सेपरेट भी यहाँ पे दे सकते हैं। तो चलिए एक बार फिर से हम चलते हैं वापस हमारी पीपीटी में। तो आप देखिए यहाँ पे हमने देखिए इनको डॉटेड का उपयोग करके देखिए बॉर्डर स्टाइल अलग से उपयोग करके देख ली हमने और उनकी स्टाइल आप इनका जो है उपयोग कर सकते हैं। तो देखिए ये आपको प्रीव्यू यहाँ पे देखने को मिलेगा। फिर बॉर्डर कलर भी हमने अलग से देखिए बॉर्डर कलर अलग से देकर देख ली, तो बॉर्डर कलर कैसे ले सकता है, देखिए देखिए बॉर्डर कलर रेड दे दी, बॉर्डर की स्टाइल भी हमने देकर देख ली, ठीक है, सॉलिड, और बॉर्डर की विड्थ भी हम अलग से करके देख लिए। तो ये भी आप उपयोग यहाँ पे कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको प्रीव्यू देखने को मिलेगा। विड्थ हमने उपयोग करके देख लिया अलग से, विड्थ आप देखिए पिक्सल में भी ले सकते हैं, पीसी ई एम में भी ले सकते हैं, जो मैंने मेजरमेंट यूनिट पढ़ाया शुरू में उसके अनुसार आप यहाँ मेंटेन कर सकते हैं, पी टी आर ई एम, ठीक है, सी एम, ये सेंटीमीटर, इसके अनुसार आप यहाँ पे बॉर्डर की विड्थ को डिफाइन कर सकते हैं। पता होना चाहिए कि कौन सी यूनिट बड़ी होती है, कौन सी यूनिट छोटी होती है, तो उसके अनुसार आप यहाँ पे यूनिट की जो वैल्यू है वो दे सकते हैं।
देखिए यहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगा जो हमने पीछे दिए हैं, ये देखिए यहाँ पे जो एग्जाम्पल हमने उपयोग किया उसकी प्रीव्यू यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। फिर देखिए राउंडेड बॉर्डर अगर लेना तो आपको क्या लेना पड़ता है, रेडियस लेना पड़ता है। तो रेडियस भी हमने उपयोग करके देख ली, उसकी वैल्यू भी आप कैसे दे सकते हैं, पिक्सल में दे सकते हैं, पीसी ई एम में दे सकते हैं, पॉइंट्स में दे सकते हैं, आर ई एम में और सेंटीमीटर में दे सकते हैं। ये चीज़ भी आपको पता चल गई, ठीक है। अब बात कर लेते हैं CSS बॉर्डर की कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है, तो वो हम अभी ऑलरेडी देख चुके हैं, फिर भी हम यहाँ देख लेते हैं। जैसे बॉर्डर है, अगर हम बॉर्डर का उपयोग करते हैं, जैसे हमने बॉर्डर उपयोग कर लेते हैं तो बॉर्डर की सभी प्रॉपर्टी को एक ही जगह लिख लिया जाता है। कौन कौन सी, एक तो बॉर्डर की विड्थ को उपयोग कर लिया जाता है, बॉर्डर का जो कलर है वो उपयोग कर लिया जाता है और बॉर्डर का स्टाइल उपयोग कर लिया जाता है। तीनों चीज़ों को एक साथ अगर लिखना तो हम बॉर्डर प्रॉपर्टी का उपयोग करते हैं। अगर हम सिर्फ बॉर्डर बॉटम का उपयोग करते हैं तो बॉर्डर जो है बॉटम की तरफ आएगी और बॉर्डर बॉटम में कलर में अगर तो सिर्फ कलर आएगा बॉटम का। बॉर्डर बॉटम स्टाइल अगर करेंगे तो ये बॉर्डर बॉटम की जो स्टाइल है उसको अगर मैं मेंटेन करना तो इसको हम दे सकते हैं सेपरेट, और विड्थ अगर मेंटेन करना तो इसकी हम विड्थ दे सकते हैं। तो ये तीन चीज़ हो गई बॉटम की। फिर बॉर्डर कलर से सिर्फ बॉर्डर कलर आएगा, ये चारों तरफ का कलर आएगा, यानी कि जो चार तरफ है चारों तरफ का बॉर्डर कलर लेना तो इससे लेंगे। और बॉर्डर लेफ्ट से बॉर्डर लेफ्ट आएगी, बॉर्डर लेफ्ट का कलर आएगा, स्टाइल आएगी, विड्थ आएगी, रेडियस अगर लेना तो रेडियस का इस्तेमाल राउंडेड कॉर्नर के लिए किया जा सकता है। तो ये देखिए लेफ्ट जो है बॉटम के जैसे उपयोग कर सकते हैं, उसके जैसे ही राइट होती है। तो राइट की तीनों चीज़ें अगर लेना तो राइट की ले सकते हैं, और अगर अलग अलग लेना तो कलर, स्टाइल और विड्थ, ये तीन चीज़ हम अलग अलग ले सकते हैं। फिर बॉर्डर स्टाइल सेपरेट सभी की चारों तरफ की लेना है। फिर बॉर्डर टॉप, तो ये बॉर्डर टॉप में तीनों चीज़ें ले सकते हैं, यानी कि उसका विड्थ ले सकते हैं, कलर और उसकी स्टाइल ले सकते हैं। फिर अगर बात करें बॉर्डर टॉप की तो बॉर्डर टॉप का कलर ले सकते हैं सेपरेट, फिर उसकी स्टाइल, फिर विड्थ, फिर बॉर्डर की विड्थ, ये चारों तरफ की विड्थ ली जा सकती है। तो ये सभी प्रॉपर्टी हमने उपयोग करके देख ली है। इसके अलावा सिर्फ बॉर्डर जो हमने अभी उपयोग करे हैं तो देखिए बॉर्डर से हम तीन चीज़ें एक साथ ले सकते हैं। कौन कौन सी, इस प्रकार सॉलिड ले सकते हैं, आगे पीछे कहीं भी ले सकते हैं, मतलब जो वन पिक्सल है उसको हम बीच में भी लिखेंगे तो भी काम चलेगा, उसको लास्ट में भी लिखेंगे तो भी काम चलेगा, ठीक है, फर्स्ट में लिखेंगे तो भी काम चलेगा। और सॉलिड है, इस प्रकार इनको जो है जो सफल किया जा सकता है, मतलब आगे पीछे लिखा जा सकता है, तीनों का सीक्वेंस कोई भी हो सकता है, पर लिखा जाना चाहिए बॉर्डर के अंदर, ठीक है। तो ये काम करेंगे, जैसे आप यहाँ प्रीव्यू देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट अगर देखें तो बॉर्डर की जो विड्थ है, स्टाइल है, बॉर्डर कलर है, ये सभी हम जो है अलग अलग दे सकते हैं। इनिशियल मतलब डिफ़ॉल्ट वैल्यू होती है और इनहेरिट मतलब पेरेंट एलिमेंट की वैल्यू जो हम पहले देख चुके हैं, ठीक है। बॉर्डर सिर्फ बॉटम के लिए यूज़ होती है, जैसे बॉर्डर बॉटम सॉलिड ले सकते हैं उसका स्टाइल, या फिर हम उसके अंतर्गत तीनों चीज़ें ले सकते हैं जैसे ये हमने देखे हैं, ठीक है। इसके अलावा सिंटैक्स, जो बॉर्डर बॉटम प्रॉपर्टी उसका सिंटैक्स की अगर बात करें तो देखिए हमने ये जो है अभी उपयोग करके देखे हैं, ठीक है। बॉर्डर बॉटम अगर देखें तो ये हमने उपयोग करके देखे हैं, ठीक है, तो आप उपयोग कर सकते हैं। यहाँ पे ये सेम एस हम पहले देख चुके हैं, ठीक है। फिर बॉर्डर बॉटम का कलर अगर देखें, सेपरेटली कलर अगर लेना तो हम इसका उपयोग कर सकते हैं इस प्रॉपर्टी का। जैसे कि आप देखिए बॉर्डर स्टाइल हमने सॉलिड लिए, बॉर्डर बॉटम का कलर हम रेड ले लेते हैं। तो ये देखिए आप देख सकते हैं ये सिर्फ बॉर्डर बॉटम का कलर यहाँ पे होता है। अच्छा, कलर के लिए मैंने ये कुछ चीज़ें जो होती है कलर पढ़ा चुका हूँ। हेक्साडेसिमल जो कोड होते हैं, आरजीबी होते हैं, इनका उपयोग कैसे किया जाता है वो आप एचटीएमएल में देख सकते हैं, कंप्लीट एचटीएमएल। और एक चीज़ ज़रूरी, अगर आप एचटीएमएल के वीडियो नहीं देख पाते हैं तो आप CSS को अच्छे से नहीं उपयोग कर पाएंगे, तो इसलिए एचटीएमएल आपको सीखना ज़रूरी है। उसकी लिंक आपको यहाँ पे आई बटन में मिल जाएगी, या फिर आप जो है टेलीग्राम में जाओगे तो वहाँ पे भी आपको एचटीएमएल के वीडियो की लिंक मिल जाएगी, ठीक है। या फिर प्ले लिस्ट में जाओगे तो उसमें भी मिल जाएगी, ठीक है। तो एचटीएमएल के वीडियो आप देख लें, फिर CSS के देखें। फिर देखिए सिंटेक्स तो हमने देख लिया। यहाँ पे ये बॉर्डर बॉटम की स्टाइल अगर देना है, देखिए बॉर्डर बॉटम स्टाइल इस प्रकार लिख सकते हैं और सॉलिड दे सकते हैं, ठीक है। तो इनका उपयोग आप कर सकते हैं, ठीक है। फिर आप देखिए ये जो है, जैसे मान लो आपको नन देना है, ये जो स्टाइल है किसकी, आ, मतलब जो आप देते हैं ना बिट, मतलब जो एक प्रकार से स्टाइल देते हैं बॉर्डर की, तो उसके लिए हम यहाँ पे नन का उपयोग कर सकते हैं, यानी कि डिफ़ॉल्ट बॉर्डर यहाँ पे देखिए बॉटम बॉर्डर नहीं दी जाएगी, यानी कि नन है। हिडन मतलब नन वैल्यू होती है, हो, जैसे होता है ये मतलब दिखता नहीं है। सॉलिड मतलब होता है, जैसे देखिए सॉलिड मतलब इस प्रकार से सॉलिड कहीं बीच में कटा फटा नहीं रहेगा। डैश मतलब देखिए डैश डैश आएगा। डॉटेड मतलब डॉट डॉट डबल में दो लाइनें आएगी। इनसेट में देखिए आपको देखिए ये जो बॉर्डर कलर पर प्रभाव डालता है, मतलब आउटसाइड के अपोजिट होता है और ये आउटसाइड इनसाइड के अपोजिट होता है। ग्रुप का मतलब होता है शेडो रिज होती है, रिज मतलब थोड़ी मोटी बॉर्डर आती है, ठीक है। और हाँ सॉरी रिज के विरुद्ध होता है, और रिज मतलब होता है देखिए यहाँ पे आप देखें तो ये ग्रुप के विरुद्ध होता है, ठीक। इसके अलावा इनिशियल डिफ़ॉल्ट वैल्यू सेट की जाती है और इनहेरिट मतलब होता है ये पेरेंट एलिमेंट की वैल्यू को एक्सेस कर पाता है, ठीक है। फिर बॉर्डर बॉटम की विड्थ आप मेंटेन कर सकते हैं, ये देखिए मैंने यहाँ पे बताया है। फिर बॉर्डर कलर की अगर बात करें तो चारों तरफ का बॉर्डर कलर लेना तो इस प्रॉपर्टी का उपयोग कर सकते हैं। कैसे करेंगे तो देखिए यहाँ पे देखिए बॉर्डर कलर हमने आरजीबी ली है, यानी कि चारों बॉर्डर को यहाँ मेंटेन करेगा। हेक्साडेसिमल कोड भी आप ले सकते हैं या फिर सिर्फ आप कलर का नाम लिख सकते हैं, या ये देखिए एच एस एल भी ले सकते हैं। तो ये तीनों चारों चीज़ आप यहाँ पे मेंटेन कर सकते हैं। फिर उसके बाद अगर देखें तो बॉर्डर का रेडियस, बॉर्डर का रेडियस हम अलग अलग भी दे सकते हैं। देखिए चारों कॉर्नर का अलग अलग। तो देखिए border top radius, top left radius की अगर बात करें तो टॉप लेफ्ट रेडियस अलग हो जाएगा। चलिए यहाँ पे उपयोग करते हैं, जैसे यहाँ पे हम जाते हैं बॉर्डर टॉप लेफ्ट रेडियस इस प्रकार लेते हैं तो हम दे देते हैं थर्टी पिक्सल, ठीक है। और यहाँ पे हम जाकर क्या करते हैं रिफ्रेश, तो देखिए सिर्फ ये वाला कॉर्नर जो है क्या हो गया है, रेडियस हो गया है, बाकी के कॉर्नर नहीं हुआ है। तो हम सेपरेट भी रेडियस दे सकते हैं और सिर्फ आपको बॉर्डर रेडियस देना तो चारों कॉर्नर को वो मेंटेन कर पाएगा, ठीक है।
ठीक है। बॉर्डर रेडियस से चार वैल्यू दी जा सकती है, मतलब चारों कॉर्नर, और यहाँ अलग अलग देना तो राइट राइट दे सकते हैं, टॉप राइट, ठीक है, बॉटम राइट और बॉटम लेफ्ट, इस प्रकार दे सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे भी दी है, फिफ्टी पिक्सल अगर देते हैं तो चारों में ले लेगा, अगर आप ट्वेंटी फोर्टी देते हैं तो अलग अलग लेगा, ठीक है। जैसे ट्वेंटी ट्वेंटी टॉप और बॉटम, और फोर्टी जो है लेफ्ट और राइट के लिए लेगा। इस प्रकार तीन देते हैं तो ये तीसरी बॉटम के लिए हो जाएगी, बाकी चीज़ें सेम टू सेम, यानी टॉप के लिए, राइट लेफ्ट के लिए और बॉटम के लिए। फिर चार अगर देते हैं चारों के लिए, तो इस प्रकार आप देख सकते हैं, ठीक है। और रेडियस प्रॉपर्टी पिक्सल में दे सकते हैं, PT, PC, CM, centimetre और एमएम, इस प्रकार हमने पहले देख चुके हैं, ठीक है। तो आप देखेंगे यहाँ पे जैसे लेंथ की अगर बात करें तो मेजरमेंट यूनिट हमने देखे अभी, परसेंटेज, परसेंटेज में दे सकते हैं, इनिशियल डिफॉल्ट वैल्यू होती है और इनहेरिट पेरेंट एलिमेंट की वैल्यू, ठीक है। बॉर्डर एलिमेंट, स्टाइल सभी चीज़ें हम यहाँ देख चुके हैं, ठीक है। सिंगल वैल्यू में आपको पता है चारों तरफ की दी जाती है, दो वैल्यू में आपको टॉप बॉटम और लेफ्ट राइट, दो, ये दो वैल्यू जो होते हैं चारों को कवर करती है। तीन वैल्यू मतलब पहली वाली टॉप के लिए, दूसरी वाली राइट और लेफ्ट के लिए और तीसरी वाली बॉटम के लिए होती है। चार वैल्यू मतलब चारों कॉर्नर के लिए, चारों मतलब चारों बॉर्डर के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता चल गई। चलिए ये स्टाइल हमने देख ली है, सॉलिड कैसे आती है, डैश कैसे आती है, डॉटेड कैसे आती है, ये चीज़ हमने देख ली। देखिए ये सारी चीज़ें यहाँ पे, बॉर्डर टॉप भी हमने देख लिए, ठीक। तो ये चीज़ आप पढ़ लेना, PDF आपको मिल जाएगी टेलीग्राम में, तो आप उससे ये देख सकते हैं, ठीक है। बॉर्डर टॉप कलर ले सकते हैं अलग से, इसके अलावा बॉर्डर टॉप की स्टाइल भी हम ले सकते हैं अलग से। इसके बाद लेफ्ट का रेडियस टॉप लेफ्ट का हमने लेकर देख ली है, देखिए इस प्रकार से हमने लिए थे। अगर ज़्यादा लेना है इलिप्स कॉर्नर तो आप इस प्रकार ले सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ हम यहाँ पे देख चुके हैं। आई होप सभी चीज़ आपको यहाँ पे समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो हमने सारी चीज़ें देख ली हैं बॉर्डर के अंतर्गत। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, जैसे हमने मार्जिन पढ़ ली, ठीक है, इसके पहले हमने मार्जिन पढ़े और पेडिंग पढ़े। तो मार्जिन और पेडिंग और बॉर्डर, इन तीनों चीज़ों को मिलाकर आपको बॉक्स बनाना है अच्छा सा, ठीक है। तो ये प्रैक्टिकल आप कर लेंगे तो आपको सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो जाएगी। चलिए कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।
चलिए वेब डिज़ाइनिंग की सीरीज़ में हम अगली चीज़ पढ़ने वाले हैं यहाँ पे जावास्क्रिप्ट के बारे में। जावास्क्रिप्ट होती क्या है, जैसे कि आपको पता हमने पहले HTML के बारे में कंप्लीट रूप से पढ़ा, उसके बाद हमने CSS का कंप्लीट बेसिक जाने। अब तीसरी चीज़ आ जाती है हमारी जावास्क्रिप्ट, ठीक है। देखिए मैं एक चीज़ बताता हूँ आपको, जैसे मान लीजिए आप कोई आ, कार की डिज़ाइन ले लेते हैं, यानी कि कार का जो स्ट्रक्चर है, कार बनी है, कार बनी यानी कि इसका स्ट्रक्चर बनाने का काम किसने किया है, उसका स्ट्रक्चर बनाने का काम HTML के द्वारा किया गया है। और यदि बात करें हम उसको डिज़ाइन देने के लिए, यानी कि उसको सजावट देने के लिए, उसको कलर देने के लिए, या जो भी चीज़ हम जो भी उसमें सजाने के लिए करते हैं, डिज़ाइन के लिए करते हैं, वो काम करता है CSS यानी कैस्केडिंग स्टाइल शीट।
और तीसरी चीज़ होती है, देखिए कार बनकर तो तैयार हो गई है, कार बन गई है, परंतु उसमें एक्शन कैसे होगा, डायनेमिकली जो एक्शन होते हैं रन टाइम पर उसको वहाँ परफॉर्म करने के लिए यहाँ JavaScript की ज़रूरत होती है। तो सिंपल सी चीज़ हम बात करें HTML की, तो HTML मतलब हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, जो कि एक वेब पेज का स्ट्रक्चर बनाने का काम करती है। और CSS मतलब होता है कैस्केडिंग स्टाइल शीट, जो कि इसमें स्टाइल परफॉर्म करती है, यानी कि स्टाइल को अप्लाई करने का काम करती है। और JavaScript जो होती है उसमें एक्शन देने का काम करती है, यानी रन टाइम पर एक्शन देने का काम करती है। तो JavaScript एक प्रकार की स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है और जो कि डायनेमिकली वर्क करती है किसमें, HTML में। HTML जो होता है सिर्फ स्ट्रक्चर तैयार करता है, यानी रन टाइम पर उस पर कुछ काम करना तो वो अकेले कुछ नहीं कर सकता, उसके लिए यहाँ पर ज़रूरत होती है JavaScript की। तो इसी के बारे में हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं सारी चीज़ें यहाँ पर एक एक करके। तो हम इसके बारे में पूरा बेसिक से लेकर एडवांस तक कंप्लीट रूप से यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे सिंपल अगर बात करें हम HTML की, HTML का मतलब क्या होता है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, जो कि एक सिंपली हम देखें एक स्माइली का उदाहरण लेते हैं तो स्माइली एक स्ट्रक्चर बना है, उसको वो भी अव्यवस्थित है और उसको व्यवस्थित करने का काम कौन करेगी, CSS। यानी कि HTML में अगर CSS जोड़ दी जाती है तो देखिए इस प्रकार से सही डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाती है। पर ये सिर्फ डिज़ाइन बनी है, डिज़ाइन को यहाँ पे एक्शन परफॉर्म कराना है तो उसके साथ में HTML तो हो गया, CSS भी हो गई, अब JavaScript, JavaScript इसके साथ मिल जाती है तो देखिए यहाँ पे हम एक्शन कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पे जो भी स्माइली है उसमें यहाँ पे काम कर सकते हैं। तो सिंपल सी बात हम समझें, HTML जो होता है बेसिक स्ट्रक्चर बनाने का काम करता है, उसको एक सही जो लुक है उसको प्रदान करने का काम CSS करती है और JavaScript जो है उसमें एक्शन देने का काम करती है। ये चीज़ आपको क्लियर हुई। तीस नेक्स्ट और जो चीज़ है हम देखिए दूसरे उदाहरण से देते हैं, जैसे ह्यूमन है। ह्यूमन का मतलब होता है इंसान, यानी कि हम, हमारी बात करें तो स्केलेटन जो सिस्टम है, स्केलेटन सिस्टम मतलब हमारा जो बेसिक जो ढांचा होता है उसको बनाने का काम जो होता है HTML ने किया, ऐसा मान लेते हैं, ठीक है। उसके बाद उसको देखिए ढांचा है, ढांचा में हम देखें, यहाँ देखिए हमने एक डिज़ाइन बन गई है, यहाँ पे तो आपको पहचान में नहीं आ रहा, पर यहाँ सही रूप में पहचान में आ रहा थी, एक जो है वेबसाइट बन चुकी है। पर वेबसाइट सही रूप से काम कब करेगी, जब उसमें देखिए ये इंसान बन गया, इंसान काम कब करेगा, जब उसमें देखिए मांसपेशियों का यहाँ पे संग मांसपेशियाँ होगी और वो सही रूप से यहाँ पे रक्त का परिसंचरण यहाँ पे होगा, तो उसमें जो रक्त परिसंचरण का काम या जो भी उसकी एक्टिविटी यहाँ जनरेट करने का काम किसने किया, JavaScript ने। तो सिंपल सी चीज़ हम समझे, HTML मतलब हो गया बेसिक यहाँ ढांचा तैयार करना, CSS मतलब हो गया उसको सजाना यानी सही रूप प्रदान करना, यानी कि कपड़े वगैरह जूते जो भी हम जो डिज़ाइन देख रहे हैं वो सारी चीज़ किसने दिया है, CSS ने। और उसमें यहाँ पे वर्क करने का काम कौन कर रहा है, यहाँ JavaScript कर रही है। अगली चीज़ देखिए एक और उदाहरण से हम समझ लेते हैं, HTML basic structure बनाने का काम करता है, जैसे रोबोट का स्ट्रक्चर बन गया। दूसरी चीज़ CSS प्रेजेंटेशन कैसा होना चाहिए, अपीयरेंस कैसा होना चाहिए, ये चीज़ यहाँ पे क्लियर करती है।
और तीसरी चीज़ यहाँ पे वो परफॉर्म कैसे होगा, डायनेमिकली, यानी कि उसमें एक्शन कैसे डाले जाएंगे, ये काम करती है जावास्क्रिप्ट। तो आप समझ गए होंगे जावास्क्रिप्ट का क्या काम है। आगे हम विस्तार से इसके बारे में जानने वाले हैं। तो चलिए एक एक करके सारी चीज़ें जानते हैं। पहले तो हम जान लेते हैं यहाँ पे कि हम क्या-क्या कंटेंट को यहाँ पे कवर करने वाले हैं। तो बेसिक रूप से पहली चीज़ तो इंट्रोडक्शन से शुरू होती है। इंट्रोडक्शन इसके बारे में हम जानेंगे पहली चीज़। दूसरी चीज़ इसके अंतर्गत वेरिएबल क्या होते हैं, वेरिएबल को कैसे डिफाइन किया जाता है, उसमें काम कैसे किया जाता है, ये सारी चीज़ देखेंगे। अब वेरिएबल ली हैं तो उसके प्रकार हम देखेंगे, उनके प्रकार को बोला जाता है डेटा टाइप। डेटा टाइप क्या होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, उसके टाइप्स हम यहाँ पे देखेंगे। उसके बाद बात करेंगे ऑपरेटर्स की। ऑपरेटर्स मतलब होता है जो किसी एक्शन को परफॉर्म करते हैं, जैसे प्लस माइनस इंटू डिवाइड या इसी प्रकार के बहुत सारे जो सिम्बॉल्स होते हैं उनको हम यहाँ पे ऑपरेटर्स के रूप में पढ़ने वाले हैं। फिर होती है लूपिंग स्टेटमेंट। देखिए दो स्टेटमेंट होती है, एक तो लूपिंग और एक कंडीशनल, इनको बोलते हैं कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट। तो दोनों हम देखिए, लूपिंग मतलब होता है जब तक कि हमारा टास्क कंप्लीट ना हो तब तक यहाँ पर आ, काम करेगी, वो उसको बोला जाता है लूपिंग, यानी बार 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 उसी चीज़ को यहाँ पे करना है। या मान लीजिए हमने एक से लेकर दस तक यहाँ पे गिनती प्रिंट कराना, तो उसके लिए यहाँ पे लूपिंग स्टेटमेंट उपयोग में आती है। कंडीशनल स्टेटमेंट की अगर बात करें तो जैसे शर्त की बात करें, मतलब जैसे आपने एक बाउंड्री तैयार की है शर्त, और उस बाउंड्री को यहाँ पर सही या गलत बताना, उस मतलब वहाँ पे उस शर्त को क्लियर करता है तो ट्रू आंसर होगा और नहीं करता है तो फॉल्स आंसर होगा। तो इस प्रकार की अगर कंडीशन लेना तो हमको किसकी ज़रूरत पड़ती है, कंडीशनल स्टेटमेंट की ज़रूरत पड़ती है। फिर बात करते हैं फंक्शंस की। तो देखिए फंक्शंस क्या होते हैं। फंक्शंस का मतलब होता है विभिन्न जो कार्य होते हैं, मतलब एक जो कंप्लीट जो कार्य है उसका एक कलेक्शन होता है जिसको हम एक नाम दे देते हैं, तो इसको बोलते हैं फंक्शन। तो फंक्शन में हम कोई विशेष टास्क को परफॉर्म करते हैं और सिर्फ उस फंक्शन को बुलाते हैं तो वो टास्क हमारा परफॉर्म हो जाता है, इसको क्या बोला जाता है, फंक्शन। फिर बात करेंगे एरे की। एरे का मतलब क्या होता है, देखिए आप वेरिएबल लेते हैं तो सिर्फ एक वैल्यू स्टोर कर पाते हैं। अब एक वैल्यू वो हो सकती है या तो स्ट्रिंग टाइप की हो सकती है या फिर आप न्यूमेरिक टाइप की ले सकते हैं, बुलियन टाइप की या डेसिमल, मतलब जो डबल है दशमलव वाली संख्या हम ले सकते हैं। और यहाँ पे अगर एरे की बात करें तो ये भी एक प्रकार का वेरिएबल होता है, परंतु सेम डेटा टाइप का कलेक्शन होता है। देखिए एक वैल्यू स्टोर करे यानी कि वेरिएबल, और एक से अधिक वैल्यू को एक साथ स्टोर करने का काम कौन करता है, एरे यहाँ पे करता है। ठीक है, ये चीज़ आप क्लियर समझ गए। इसके बाद हम पढ़ेंगे डायलॉग बॉक्सेस के बारे में। डायलॉग बॉक्सेस होते क्या है, जैसे मान लीजिए आपने कोई गलत आ, काम मतलब गलत एंट्री फिल की है, तो उसके बारे में यहाँ पे वार्निंग जो शो करेगा उसको बोला जाता है यहाँ पे डायलॉग बॉक्स। ठीक है, समझ गए आप। तो चलिए एक एक करके सारी चीज़ें हम यहाँ डिस्कस करते हैं। जैसे मान लीजिए पहले हम शुरू करते हैं इंट्रोडक्शन से। तो इंट्रोडक्शन पहले हम जानेंगे हम जावास्क्रिप्ट क्या है, इसके बारे में बेसिक चीज़ें। ठीक है, तो जावा स्क्रिप्टिंग जावास्क्रिप्ट एक स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज का मतलब होता है छोटे छोटे जो लाइंस होती है, छोटे छोटे जो कोड होते हैं, उनको हम किसी लैंग्वेज में, यानी कि किसी विशेष लैंग्वेज, जैसे मान लीजिए हम H T M L hyper text markup language की सहायता से उसको रन करते हैं, तो इसे बोला जाता है स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज। ठीक है, तो स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज मतलब जावास्क्रिप्ट क्या है, एक प्रकार की स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है जो कि डिपेंडेंट लैंग्वेज है, यानी कि बिना एच टी एम एल की सहायता से या बिना कोई अदर लैंग्वेज की सहायता से इसको रन किया जाना पॉसिबल नहीं है। जैसे कि CSS की बात करते हैं, CSS भी क्या है, CSS भी एक डिपेंडेंट यानी कि एक, उसको फॉर्मेट देने का काम कर रही थी, ये भी एच टी एम एल के साथ ही वर्क करती है। चलिए आगे देखते हैं।
सबसे पहली बात की जा रही है कि जावास्क्रिप्ट जो लैंग्वेज है एक क्लाइंट साइड लैंग्वेज है। क्लाइंट साइड मतलब एक होता है क्लाइंट और एक होता है सर्वर, ठीक है। तो ये किस साइड किस साइड की लैंग्वेज है? क्लाइंट साइड की, यानी कि क्लाइंट साइड में डायनेमिकली एक्शन प्रदान करने के लिए यहाँ पे क्लाइंट साइड लैंग्वेज यानी जावास्क्रिप्ट का उपयोग किया जाता है, जो कि हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज के साथ यूज़ की जाती है, जो कि हम पहले देख चुके हैं। उसके बाद देखिए ये जो है काफ़ी लाइटेड लैंग्वेज है। हम सिंपल सी बात हम समझ पा रहे हैं ये स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। तो स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है मतलब काफ़ी हल्की लैंग्वेज, काफ़ी जो सरल लैंग्वेज इसको बोला जा सकता है। इसके बाद हम देखते हैं, देखिए इसका आविष्कार की बात करें तो ब्रेंडन ईच ब्रेंडन ईच के द्वारा उन्नीस सौ पंचानवे यानी कि सन 1995 के अंतर्गत जो है इसको आविष्कार यानी कि इसका विकास किया गया था। इसके बाद जो लैंग्वेज है जावा प्रोग्रामिंग, जावा प्रोग्रामिंग मतलब एक कंप्लीट उप्स प्रोग्रामिंग है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जावा, जैसे कि सी होती है, सी प्लस प्लस होती है और अन्य जो लैंग्वेज होती है उसी प्रकार जावा भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज और उसी के उसी से प्रेरित होकर जो है जावा स्क्रिप्ट यहाँ पे बनाई गई है, ठीक है। सन माइक्रो सिस्टम के द्वारा जावा बनाई गई है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं, देखिए जावा स्क्रिप्ट का जो पहले नाम था मार्च एंडरसन, मार्च एंडरसन के द्वारा जो है मोचा रखा गया था। फिर बाद में इसका नाम परिवर्तित करके, जैसे कि हम देख सकते हैं मार्च एंडरसन की अगर बात करें तो नेटस्केप, नेटस्केप एक ब्राउज़र है, नेटस्केप नेविगेटर एक ब्राउज़र है, उसके फाउंडर है, ठीक है। उन्होंने इसका नाम लाइव स्क्रिप्ट कर दिया, मतलब पहले क्या नाम था इसका मोचा, फिर उसका नाम लाइव स्क्रिप्ट हो गया और बाद में उन्नीस सौ पंचानवे यानी दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे में सन माइक्रो सिस्टम के द्वारा इसका नाम क्या कर दिया गया, जावा स्क्रिप्ट। तो सिंपल हम समझ सकते हैं, पहले मोचा रखा गया इसका नाम, फिर लाइव स्क्रिप्ट और फिर जावा स्क्रिप्ट। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। अब नेक्स्ट अगर बात करें तो जावास्क्रिप्ट जो लैंग्वेज है इसका इस्तेमाल हम देख सकते हैं, इसका उपयोग जो है वेब डेवलपमेंट के लिए किया जाता है। जैसे कि मैंने बताया पहला जो है H T M L, H T M L किसके लिए यूज़ होता है, H T M L basic structure तैयार करने के लिए होता है, CSS उसको फॉर्मेट देने का काम करता है और उसमें डायनेमिकली एक्शन प्रदान करने का काम कौन करती है, जावास्क्रिप्ट, ठीक है। तो एच टी एम एल के साथ में वेब डेवलपमेंट के लिए जावास्क्रिप्ट का यूज़ किया जाता है, ये चीज़ आपको पता चल गई। उसके बाद एच टी एम एल अगर नहीं होता है तो जावास्क्रिप्ट का इस्तेमाल करना यहाँ पे पॉसिबल नहीं है, यानी कि जावास्क्रिप्ट का इस्तेमाल बिना एच टी एम एल के नहीं किया जा सकता और जावास्क्रिप्ट का कोड एक नॉर्मल वेब ब्राउज़र पर रन किया जा सकता है। दूसरी चीज़, जावास्क्रिप्ट जब रन किया जाता है तो ब्राउज़र में क्या किया जाता है, जावास्क्रिप्ट को इनेबल करना होता है। कुछ ब्राउज़र ऐसे भी आते हैं जो कि ऑटोमेटिक यानी कि पहले से उसमें जो जावास्क्रिप्ट है वो इनेबल कर दी जाती है, तो ये भी चीज़ हमको देखने को मिलती है। तो आगे हम देखेंगे, जैसे कि बेसिक रूप से अगर देखें तो इंटरनेट एक्सप्लोरर आप देख सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट के साथ जो विंडो के साथ आता है, उसमें जावास्क्रिप्ट को इनेबल करना होता है। पर मान लो अगर गूगल क्रोम में हम कोड को रन कर रहे हैं तो वहाँ पे इनेबल करने की ज़रूरत नहीं होती, ऑटोमेटिक वहाँ पे इनेबल होता है। ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद जावास्क्रिप्ट का जो कोड है रन करने के लिए वेब ब्राउज़र में देखिए इसको इनेबल करना होता है, परंतु हमने देखिए इनेबल जैसे गूगल क्रोम अगर आ, चला रहे हैं तो वहाँ पे ऑटोमेटिक इनेबल होता है, यानी कि कुछ ब्राउज़र में जावास्क्रिप्ट पहले से ही इनेबल होता है।
बेसिक रूप से हम जान लेते हैं सिंटैक्स क्या होता है। सिंटैक्स का मतलब होता है उसका प्रारूप, यानी कि हम सिंपल बोल सकते हैं इसको उपयोग करने के लिए हम जो स्ट्रक्चर बनाते हैं उसे हम सिंटैक्स बोलते हैं। तो सिंटैक्स में हम सबसे पहले देखें तो इसको स्क्रिप्ट, जहाँ भी इसको लिखा जाता है तो स्क्रिप्ट इस प्रकार से लिखा जाता है टैग, और बंद करने के लिए इस प्रकार से स्क्रिप्ट लिखा जाता है। दूसरी चीज़, स्क्रिप्ट के अंतर्गत हम टाइप भी ले सकते हैं। टाइप इक्वल करके हम टेक्स्ट या फिर जावास्क्रिप्ट इस प्रकार से भी हम ले सकते हैं। और अगर ये ना लें तो इसके बाद भी हमारा जो कोड है यानी जावास्क्रिप्ट का वो रन किया जाएगा, ठीक है। इन दोनों टैग के बीच में, यानी कि स्क्रिप्ट स्टार्ट है और स्क्रिप्ट एंड है, इन दोनों टैग के बीच में ही हम सारे कोड को लिखते हैं, किसके, जावास्क्रिप्ट को, ठीक। इसके बाद स्क्रिप्ट टैग को जो है हेड टैग के बीच में लिखा जाता है, ठीक है। जावास्क्रिप्ट कोड मतलब जो है कोड वेब पेज पर कहाँ पर इम्प्लीमेंट किया जा सकता है, मतलब देखिए या एक तो हेड टैग के बीच में लिखा जा सकता है इसको, और दूसरा बॉडी के अंतर्गत भी इसको लिखा जा सकता है। दोनों ही जगह आप जो है जावास्क्रिप्ट कोड को लिख सकते हैं। इसके बाद जावास्क्रिप्ट कोड इंप्लीमेंट करने के लिए स्क्रिप्ट टैग में साधारण रूप से क्या यूज़ किया जाता है, टाइप, ठीक है। टाइप जो एट्रीब्यूट है, एक एट्रीब्यूट का मतलब होता है जो जावास्क्रिप्ट है उसका एक अलग से जो फीचर्स होता है उसको एट्रीब्यूट बोलते हैं। तो इसको यूज़ किया जाता है और उसमें दिया जाता है, या देखिए उसमें एक तो टेक्स्ट दिया जाएगा और एक जावास्क्रिप्ट दी जाएगी, ये चीज़ आपको पता होगी, ठीक है। अभी हम आगे देखेंगे उनके बारे में। और यहाँ देखिए कंटेंट कौन से टाइप का होगा वो यहाँ पे दिया जाएगा टाइप के अंतर्गत, यानी टेक्स्ट या जावास्क्रिप्ट। आप देख लेते हैं, देखिए यहाँ सोर्स कोड, तो देखिए जैसे हम सोर्स कोड लिखते हैं तो स्क्रिप्ट टाइप टाइप करके दिए और टेक्स्ट या जावास्क्रिप्ट हम यहाँ पे दे देते हैं, और अंदर हमको कंटेंट लिखना होता है। कंटेंट मतलब जो भी हम जावास्क्रिप्ट में स्टेटमेंट लिखते हैं उसको लिखेंगे और जावास्क्रिप्ट जो स्क्रिप्ट टैग शुरू किए थे उसको एंड कर देंगे। तो हम बेसिक रूप से एक आ, कोड को बनाकर देखेंगे। चलिए हम जो है एक ब्राउज़र यूज़ कर, मतलब सॉरी एक जो टूल्स है, पहले मैं यहाँ बात करता हूँ जावास्क्रिप्ट को रन करने के लिए क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। एक तो टेक्स्ट एडिटर की ज़रूरत पड़ती है। किसकी ज़रूरत पड़ती है? टेक्स्ट एडिटर की, ठीक है। दूसरी ज़रूरत पड़ती है वेब ब्राउज़र की। दूसरी ज़रूरत किसकी पड़ती है? वेब ब्राउज़र की। तो टेक्स्ट एडिटर जो सबसे नॉर्मल वाला है उसकी अगर बात करें तो नोटपैड होता है, plus plus notepad plus plus होता है। हम यूज़ करेंगे क्या? सबलाइम टेक्स्ट एडिटर, ठीक है। और ब्राउज़र की अगर बात करें तो हम यूज़ करेंगे क्या? गूगल क्रोम, ठीक है। ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए हम सबसे पहले सबलाइम टेक्स्ट एडिटर, तो एक चीज़ है कि जैसे सबलाइम टेक्स्ट एडिटर आपको डाउनलोड करना, तो मैंने एच और CSS वाले जो क्लास है उसमें ऑलरेडी बता चुका हूँ। और बिना एच के, बिना एच टी एम एल सीखे और दूसरी चीज़ CSS, इन दोनों को आप पढ़ लोगे तो उसके बाद जावास्क्रिप्ट पढ़ोगे तो काफ़ी अच्छा आपको लगेगा, यानी कि पढ़ने में काफ़ी आसानी होगी। तो इनको भी आप सीख सकते हैं। और एक और चीज़, अगर आपको कोई डाउट रहते हैं तो मैं डाउट सेशन भी आगे लेने वाला हूँ। तो जो भी कमेंट, जो क्वेश्चन मुझे आंसर बताने लायक के लगेंगे, मैं उनको इकट्ठा करके एक सप्ताह में जो डाउट सेशन है वो लूँगा, ठीक है। तो आप जितने भी जो भी आपके क्वेश्चन रहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखते जाएँ, तो उससे क्या होगा, मैं उन क्वेश्चंस को एक सप्ताह में, मतलब हर सात दिन के अंदर मैं एक डाउट सेशन लूँगा, तो उसमें आपको ये क्लियर करते चलूँगा। चलिए हम सबसे पहले उपयोग कर लेते हैं टेक्स्ट एडिटर। टेक्स्ट एडिटर कौन सा है? एक तो नोटपैड प्लस प्लस, नोटपैड और सबलाइम। तो हम उपयोग करते हैं सबलाइम को। तो यहाँ देखिए स्टार्ट करेंगे, हम करेंगे सबलाइम। सबलाइम टेक्स्ट इस प्रकार से हमने ओपन कर लिए, ठीक है। और यहाँ हम एक जो है नया पेज बना लेते हैं, फाइल मेनू में जाकर न्यू, और इस प्रकार से हम इसको जो है सेव कर लेते हैं। फाइल मेनू में गए, सेव करें, और सेव करने के बाद देखिए हमने एक फोल्डर बनाया है desktop H T M L J S के नाम से, और यहाँ हम कर देते हैं क्या, एग्जाम्पल, मतलब एक प्रकार से प्रैक्टिस कर देते हैं, और practice dot H T M L ही इसका एक्सटेंशन रखना है, और सेव कर दिए, ठीक है। आपको basic H T M L format आपको बनाना है, देखिए मैंने बना लिया। और यहाँ हम कर देते हैं जावा स्क्रिप्ट प्रैक्टिस करके हम जो है टाइटल में लिख देते हैं। ये बेसिक आपको पहले से पता होगी, अनावश्यक चीज़ें हम हटा देते हैं, ठीक है। बॉडी के अंदर आते हैं और हम शुरू करते हैं स्क्रिप्ट टैग। स्क्रिप्ट टैग हमने उपयोग करे, देखिए स्क्रिप्ट और टाइप में, देखिए टाइप में हमने क्या ले लिए, एक तो टेक्स्ट लिए या तो जावास्क्रिप्ट। इसका प्रकार कैसा रहेगा ये चीज़ डिफाइन होती है किसमें, टाइप में। और यहाँ देखिए इसको डबल कोट में लिए, और यहाँ पे जैसे ही हम एंटर करेंगे देखिए स्क्रिप्ट टैग आपका बंद हो चुका है। हम बेसिक जो कोड रहता है उसको रन करने के लिए यहाँ पे एक स्टेटमेंट उपयोग करते हैं जिसको बोलते हैं डॉक्यूमेंट डॉट राइट, और उसको ब्रैकेट ऐसे लगाकर ऐसे इस प्रकार, और डबल कोट में हम जो भी हमको लिखना है, जैसे हेलो SSW education, इस प्रकार से हम इसको लिख सकते हैं। और लास्ट में सेमीकॉलन, सेमीकॉलन नहीं भी लगाए तो भी चलेगा, पर सेमीकॉलन हम टर्मिनेट करने के लिए यहाँ पे लगा देते हैं, यानी कि कोई भी स्टेटमेंट जिसको एंड करना है तो वो देखिए यहाँ पे एक लाइन में जो स्टेटमेंट एंड होती है उसको टर्मिनेट करने के लिए यहाँ पे सेमीकॉलन की ज़रूरत पड़ती है। इतना हमने करे और इसको जाकर फाइल मेनू में जाकर सेव कर देते हैं। और हम जाते हैं यहाँ पे डेस्कटॉप में, जैसे डेस्कटॉप में गए, यहाँ डेस्कटॉप में गए, यहाँ HTML हमारा बना हुआ है, जावास्क्रिप्ट का फोल्डर बना हुआ है, और यहाँ प्रैक्टिस के नाम से हमने बना कर रखे। इसको जैसे ही आप रन करोगे तो आप देखिए यहाँ पे हेलो SSW education आपका रन हो चुका है। क्यों हो चुका है? क्योंकि हमने देखिए यहाँ पे document dot write, document dot write और यहाँ ब्रैकेट, यानी कि ब्रैकेट के अंदर डबल कोट में हेलो SSW education यहाँ लिखे हैं और सेमी कॉलन से उसको टर्मिनेट किए हैं। तो ये क्या है, ये जावास्क्रिप्ट है। देखिए यहाँ स्क्रिप्ट टैग से इसको शुरू किया गया, स्क्रिप्ट टैग से इसको बंद कर दिया गया, स्लैश लगा, टाइप उसका दे दिया गया एट्रीब्यूट टेक्स्ट या जावास्क्रिप्ट। ये चीज़ आपको क्लियर हुई। और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे हम उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कमेंट की अगर बात करें तो अगर इसको रन नहीं कराना था हम इस प्रकार से डबल स्लैश लगा देते हैं और सेव करते हैं, तो यहाँ जाकर देखेंगे तो ये रन नहीं होगा। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि वो कमेंट बन गया है। तो कमेंट क्या होती है? कमेंट एक ऐसी चीज़ होती है जो हमारी पर्सनल, जैसे हम यहाँ पे लिखते हैं this is प्रिंट, यानी कि स्क्रीन पर दिस इज़ एक, दिस इज़ वन लाइन या दिस इज़ लाइन जो आ, क्या कर रही है, हेलो एस एस डब्ल्यू एजुकेशन को स्क्रीन पर प्रिंट करने का काम कर रही। तो देखिए हमने इसको जो है किस प्रकार लिखा, इसको स्लैश डबल स्लैश करके this is line hello S S W education इस प्रकार से कमेंट में लिखा। जैसे हम सेव करते हैं तो वो रन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि वो एक कमेंट है। और मल्टी लाइन में भी कमेंट देना है तो मल्टी लाइन कमेंट के लिए हम देख सकते हैं, जैसे हमने स्लैश लगाया। चलिए यहाँ पे हम दिस इज़ यहाँ एंटर कर करके लिख दीजिए मल्टी लाइन कमेंट, ठीक है, इस प्रकार से हम लिख सकते हैं। और अगर हम ये अगर इसको कमेंट में नहीं रखेंगे तो वो रन नहीं होगा। तो इस प्रकार देखिए मल्टी लाइन कमेंट को किस प्रकार लिखते हैं, एक स्लैश लगाया आपने, स्लैश के बाद स्टार लगाए यानी कि एस्टेरिस्क का निशान, और लास्ट में जहाँ तक आपने लिखे पाँच लाइन, छः लाइन, तीन लाइन, यहाँ पे आपको फिर से स्टार लगाना और स्लैश लगाना। तो ये मल्टी लाइन कमेंट हो गई। देखो आप, ये भी रन नहीं होगी। क्यों रन नहीं होगी? क्योंकि ये कमेंट है। तो सिंगल लाइन कमेंट आप इस प्रकार दे सकते हैं डबल स्लैश में, और मल्टी लाइन कमेंट आप इस प्रकार दे सकते हैं। चलिए हम चलते हैं पीपीटी में। तो आपको ये चीज़ समझ में आ गई। हम स्क्रिप्ट टैग शुरू करते हैं और टाइप एट्रीब्यूट के साथ में टेक्स्ट या जावास्क्रिप्ट इस प्रकार ले सकते हैं और अंदर हम स्टेटमेंट बहुत सारी लिख सकते हैं जो जावास्क्रिप्ट के कोड है। और नीचे अगर देखें तो स्क्रिप्ट टैग को हम बंद कर देते हैं, ठीक है, ये चीज़ क्लियर हुई। इसके बाद जावास्क्रिप्ट के लिए सिर्फ स्क्रिप्ट टैग का इस्तेमाल किया जा सकता है, मतलब अगर टाइप हम ना भी लें तो भी वो रन हो जाता है, ठीक है। इसके अलावा हम देखें तो देखिए यहाँ पे सिर्फ स्क्रिप्ट टैग हमने लिए हैं और स्क्रिप्ट टैग को बंद कर दिए, तो ये भी हमारा काम करेगा। मतलब सिंपल बात क्या बोली जा रही है, अगर हम ये नहीं भी लेते हैं, जैसे मान लो मैं इसको हटा देता हूँ और इसको सेव करते हैं और जाकर ब्राउज़र में हम रिफ्रेश करते हैं तो भी तो ये रन हो रहा है। क्यों? क्योंकि उसको टाइप देने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं पड़ रही है, ठीक है। तो हम टाइप दे भी सकते हैं, जैसे हमने ये देखिए टाइप लिखे और यहाँ पे हमने टेक्स्ट या इस प्रकार लिख दिए जावा स्क्रिप्ट, ठीक है, इस प्रकार हम लिख भी सकते हैं, तो इससे भी ये रन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। दोनों आप दे सकते हैं, मतलब आप टाइप एट्रीब्यूट के साथ में भी लिख सकते हैं, मतलब यहाँ पे जैसे हमने लिखे हैं ये वाला, और बिना टाइप एट्रीब्यूट के साथ में भी आप लिख सकते हैं, दोनों चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद देखिए जावा स्क्रिप्ट जो है हेलो वर्ल्ड प्रोग्राम हमने बना चुके हैं। तो आप देखिए यहाँ पे जैसे जावा स्क्रिप्ट में स्ट्रिंग को, स्ट्रिंग मतलब जो हेलो वर्ल्ड या हेलो एस एस डब्ल्यू एजुकेशन हमने प्रिंट की है वो क्या है, एक स्ट्रिंग है। और स्ट्रिंग को ब्राउज़र पर डिस्प्ले करने के लिए क्या स्टेटमेंट लिया जाता है, डॉक्यूमेंट डॉट राइट। ये चीज़ हम ऑलरेडी देख चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए वही चीज़ हमने यहाँ पे लिए, स्क्रिप्ट हमने शुरू की, स्क्रिप्ट एंड कर दिए, टाइप एट्रीब्यूट के साथ में टेक्स्ट या जावास्क्रिप्ट ले लिए और अंदर हमने लिए डॉक्यूमेंट डॉट राइट और ब्रैकेट में हमने लिखे हैं हेलो वर्ल्ड, और ब्रैकेट में कैसे लिखे, डबल कोट के अंदर आपको लिखना है और लास्ट में सेमीकोलन से उसको टर्मिनेट करना है, तो ये आपका रन हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ हम ऑलरेडी देख चुके हैं। HTML टैग जो है देखिए डॉक्यूमेंट डॉट राइट क्या होता है, तो हम देखिए जावास्क्रिप्ट में document dot write as a जो है स्ट्रिंग HTML टैग भी इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है।
देखिए इसके अंदर हम HTML tag कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे आपने बहुत सारे HTML tag उपयोग करे होंगे, जैसे देखिए हम यहाँ पे बी उपयोग कर लेते हैं, ठीक है। बी कौन सा है, बोल्ड है, ठीक है। और यहाँ बी को कर देते हैं क्लोज, बी को क्या कर देते हैं, क्लोज। ये देखिए बी मतलब बोल्ड, और यहाँ जाकर रिफ्रेश करोगे तो देखिए टेक्स्ट आपका बोल्ड में नज़र आएगा। और अगर हम उपयोग कर देते हैं आई, आई मतलब इटैलिक, ठीक है, ये देखिए, और यहाँ आई को जाकर हम कर देते हैं क्लोज, ये देखिए। अब देखना, इसको बंद कर देते हैं, इसको एक को हटा देते हैं, सॉरी यहाँ पे जो है स्लैश हमने लगा दिए थे। अब देखो, देखिए ये बोल्ड भी हो गया और इटैलिक भी हो गया। अब अगर उपयोग करना है तो अंडरलाइन भी उपयोग कर सकते हैं और दूसरे टैग भी हम उपयोग कर सकते हैं। या मल्टी लाइन में हम हमको यहाँ पे प्रिंट करना है, जैसे देखिए हम यहाँ पे मल्टी लाइन प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम बी आर टैग का भी उपयोग कर सकते हैं। लास्ट में गए और यहाँ पे बी आर टैग आपको पता है कैसा आता है, सिंगल आता है, ये पेयर में नहीं आता। इस प्रकार से जैसे देखिए दो लाइन में अगर प्रिंट करना है और अगर हम बी आर टैग नहीं लगाते तो ऐसे डब्ल्यू एजुकेशन साइड में प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ देखिए डॉक्यूमेंट डॉट राइट, यहाँ ब्रैकेट में हमने देखे स्ट्रॉन्ग यानी कि बोल्ड हम उपयोग कर सकते हैं और उसको क्लोज भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से हम जो HTML tag है डॉक्यूमेंट डॉट राइट में यहाँ राइट में यहाँ अंदर ले सकते हैं डबल कोट के अंदर, ठीक है। तो आपको जो भी टैग उपयोग करना तो वो आप इस प्रकार उपयोग कर सकते हैं। कमेंट इन JavaScript, JavaScript में कमेंट का उपयोग कैसे करते हैं, जैसे कि मैंने बताया कमेंट एक प्रकार से ब्राउजर इग्नोर कर देता है, तो सिंगल लाइन कमेंट लेना डबल स्लैश लगा कर ले सकते हैं, और मल्टी लाइन अगर कमेंट लेना तो हम कैसे ले सकते हैं, स्लैश और स्टार लगाए, बीच में आपको 10-12 लाइन या 5 लाइन जितने भी लाइन का कोड लिखना वो लिखे, फिर स्टार लगाए यानी कि एस्ट्रिक और फिर स्लैश लगाए, तो इस प्रकार से लिखा जाता है। तो ये होती है मल्टी लाइन कमेंट, यानी कि कमेंट जो लाइन होती है नॉन एग्जीक्यूटेड होती है, एग्जीक्यूट नहीं होती, ठीक है। और JavaScript का कोड भी कमेंट किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है, जैसे देखिए यहाँ हमने लगाया स्लैश स्टार और डॉक्यूमेंट डॉट राइट हमने लिखे और फिर स्लैश जो स्टार स्लैश से लग दी, तो ये रन होगा क्या, बिल्कुल नहीं होगा। और ये वाला रन होगा कि ये भी नहीं होगा क्योंकि ये सिंगल लाइन कमेंट है। तो JavaScript के कोड को भी यहाँ पे हम कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। फिर देखिए plus for concatenation and arithmetic operation, जो प्लस सिंबल है, प्लस मतलब अर्थमेटिक ऑपरेटर है जो कि जोड़ने का काम करता है, तो जोड़ने के साथ साथ वो क्या करता है, कॉन्केटिनेशन यानी कि दो स्ट्रिंग को आपस में जोड़ने का काम भी करेगा। तो जैसे हम देखते हैं यहाँ पे, चलिए मैं आपको एग्जाम्पल से पहले समझाता हूँ। जैसे हम यहाँ पे अगर बात करें, हम डॉक्यूमेंट डॉट राइट ले लेते हैं, डॉक्यूमेंट डॉट ये राइट लिए, ब्रैकेट स्टार्ट किए और यहाँ पे हम क्या कर देते हैं इस प्रकार से देखिए यहाँ हम देख लेते हैं, जैसे वन प्लस टू और प्लस करे अपन ने डबल कोट के अंदर हमने थ्री ले लिए, ठीक है, ये लिए और इसके बाद इसको लगा दिए स्लैश। अब आंसर क्या आना चाहिए, जैसे वन और प्लस टू क्या हो जाएगा थ्री, और थ्री और थ्री सिक्स हो जाएगा। परंतु यहाँ देखिए ये डबल कोट में है यानी कि थ्री को थ्री जैसा ही ले लेगा और तीन मतलब यहाँ पे थ्री तो आ जाएगा पर ये थ्री जैसे कि वैसे प्रिंट हो जाएगा। चलिए इसको रन करके देखते हैं हम।
देखिए यहाँ पे क्या आया, डबल थ्री। डबल थ्री क्यों आया, क्योंकि यहाँ देखिए डबल कोट के बगैर लगा, यानी कि प्लस करने का काम भी कर लिया और इसको जो कॉन्केटिनेट यानी दो स्ट्रिंग को आपस में साथ में शो करने का काम भी कर लिया। यानी डबल कोट के अंदर लिखा जाएगा यानी कि स्ट्रिंग है, और बिना डबल कोट के लिखा जाएगा यानी कि वो नंबर्स है। उसके बाद हम दूसरी चीज़ भी देख लेते हैं, जैसे हमने लिखे डॉक्यूमेंट डॉट राइट, हमने लिखे ब्रैकेट बंद करें, और पहली अगर स्ट्रिंग को आप कैसे ले लेते हो, पहली जो नंबर है उसको डबल कोट में ले लेते हो तो क्या होगा देखते हैं अपन अभी। जैसे ये लिखे अपन ने और यहाँ पे इसको कर देते हैं, चलो इतना रहने देते और इसको कर देते हैं सेमीकॉलन से बंद, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हैं, देखिए इसको मैं बी आर कर देता हूँ पहले, जैसे हम इसको प्लस करते हैं डबल कोट के अंदर क्या कर देते हैं बी आर, इस प्रकार बी आर हम उपयोग कर सकते हैं ये स्लैश लगाकर। चलिए यहाँ पर रन करते हैं तो आप देखिए वन टू थ्री क्यों आया, क्योंकि पहली जो चीज़ थी वो स्ट्रिंग के रूप में लिया गया तो बाकी सभी को स्ट्रिंग में ले लेगा, यानी कि अगर पहले हमने स्ट्रिंग नहीं लिया है तो पहले वाले को जोड़ देगा, और पहले अगर स्ट्रिंग लिया है तो सभी को स्ट्रिंग टाइप यहाँ पे जोड़कर रख देगा, यानी कि कोई को किसी को भी उनने प्लस नहीं किया है, वन टू थ्री करके प्रिंट कर दिया है। तो उसी बात को हम यहाँ पे बात करने को करने वाले हैं, जैसे स्क्रिप्ट टाइप टेक्स्ट या JavaScript हमने ले लिया और उसको बंद कर दिया, यानी डॉक्यूमेंट डॉट राइट पहले लिया, देखिए यहाँ पे हमने डबल कोट के अंदर वन ले लिया, टू ले लिया और थ्री ले लिया, यानी कि इनको कैसे करना चाहिए, कायदे से टू और थ्री को फाइव करना चाहिए और वन को वैसे प्रिंट, यानी कि पंद्रह आना चाहिए यहाँ पे, पर पंद्रह आएगा क्या, नहीं आएगा, वन टू थ्री जैसे वैसे प्रिंट कर लिया। अब यहाँ क्या होगा, दो और तीन पाँच हो जाएगा, फिर तीन और चार जैसे कि वैसे प्रिंट होंगे, यानी कि पाँच तीन चार, तो इस प्रकार ये प्रिंट हुआ। फिर देखिए दो और तीन पाँच हो गया और तीन को जैसे कि वैसे प्रिंट हो गया, यानी कि फिफ्टी थ्री हो जाएगा। तो ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे जो प्लस है वो कॉन्केटिनेशन यानी कि दो स्ट्रिंग को आपस में जोड़ने का काम कर रहा है और प्लस करने का काम भी कर रहा है, यानी दोनों काम कर रहा है ये प्लस जो ऑपरेटर है यानी कि सिंबल है, ठीक है। उसके बाद not required semicolon on separate lines. अगर सेपरेट लाइन की अगर बात करें तो यहाँ पे देखिए कोई भी जो वेरिएबल और स्टेटमेंट होते हैं तब सेमी कॉलन की ज़रूरत नहीं पड़ती, यानी कि सेपरेट लाइन जो होती है। जैसे कि हम बात करें वेरिएबल है तो इसमें अगर हम सेमी कॉलन ना भी लगाए तो मैंने जैसे कि पहले बता चुका हूँ आपको, तो आप काम कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट डॉट राइट में ए प्रिंट करें तो इसमें सेमी कॉलन नहीं भी लगाए तो भी यहाँ पर काम करेगा, तो ये चीज़ आप उपयोग करके देख सकते हैं। उसके बाद देखिए हम जैसे वेरिएबल लेते हैं, वी ए आर से वेरिएबल लेते हैं, कॉमा लगा के भी हम जो है अगला वेरिएबल ले सकते हैं और सेमी कॉलन लगा के भी अगला वेरिएबल ले सकते हैं। तो देखिए वही बात यहाँ पे कर रहे हैं, सेमी कॉलन से भी यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है, इनलाइन वेरिएबल, और जो कॉमा है कॉमा के द्वारा भी हम जो है इनलाइन वेरिएबल को यहाँ पे स्टेटमेंट को लिख सकते हैं। कैसे इनलाइन वेरिएबल और स्टेटमेंट लिखे जाते हैं तो उन्हें सेपरेट करने के लिए कॉमा लगाया जाता है, ठीक है। कॉमा स्पेशल सिंबल है, ये स्पेशल ऑपरेटर है, और या तो सेमी कॉलन हम लगाते हैं, दोनों में से कोई भी लगाएं काम करेगा। देखिए हम देख लेते हैं यहाँ पे, जैसे स्क्रिप्ट टाइप टेक्स्ट और JavaScript हमने लिए, फिर वी ए आर वेरिएबल लिए हमने ए बराबर फाइव और बी बराबर सिक्स। तो सेपरेट करने के लिए क्या लिया गया है, सेपरेट करने के लिए यहाँ पे सेमी कॉलन लिया गया है। जब हम दोनों को प्रिंट कराएंगे तो काम करेगा। जैसे देखिए यहाँ पे डॉक्यूमेंट डॉट राइट ए करके प्रिंट कर लिए और नेक्स्ट लाइन में आना चाहिए डॉक्यूमेंट डॉट राइट बी, तो ये नेक्स्ट लाइन की जगह हमने उसी में लिख दी क्योंकि सेमी कॉलन से टर्मिनेट होकर लिखा गया।
उसके बाद एक वेरिएबल लिए सी, एक वेरिएबल लिए डी, कैसे लिए हैं, कॉमा लगा लगा के लिए, यहाँ कॉमा लगाए हैं और इस लाइन को अपन ने टर्मिनेट किए सेमी कॉलन से। फिर document dot write C, document dot write D कर दिए कॉमा लगा के, मतलब सेमी कॉलन से भी हम लिख सकते हैं और कॉमा लगा के भी इस प्रकार लिख सकते हैं। तो आंसर आएगा फाइव सिक्स सेवन एट। क्यों? क्योंकि देखिए पहले में फाइव है, दूसरे में सिक्स है, तीसरे में सेवन है और चौथे में एट है, ठीक है। तो ये साथ में उन्होंने प्रिंट कर लिया। तो आप इसको उपयोग करके देख सकते हैं इस प्रोग्राम को, ठीक है। PDF आपको मिल जाएगी कंप्लीट रूप से। जैसे हमने पहले पढ़ ली हैं, क्या-क्या पढ़ ली हैं हमने पहले पढ़े हैं HTML, ठीक है। तो HTML की PDF आपको कंप्लीट मिल जाएगी, CSS की PDF complete मिल जाएगी और JavaScript की भी PDF आपको कंप्लीट मिल जाएगी। अच्छा, ये सारी चीज़ जो है आपको कहाँ मिलेगी, एप्लीकेशन में। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से एप्लीकेशन डाउनलोड करें, एप्लीकेशन में आपको कंप्लीट मिल जाएगी। और यहाँ देखिए सभी जो वीडियो है आप सिक्वेंशियली देखना चाहते हैं, लाइन से देखना चाहते हैं, तो आप एप्लीकेशन में जाओगे तो वहाँ सेपरेट जो है आपको ये बने बनाए जो स्लॉट है पूरे कंप्लीट रूप से मिल जाएंगे। तो वहाँ आपको एक नॉमिनल चार्ज में ये मिल जाएंगे अगर कंप्लीट देखना है तो, नहीं तो यूट्यूब से आप तो देख ही सकते हो, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं हम। आगे यहाँ जाकर देखें तो JavaScript जो है एक प्रकार का केस सेंसिटिव लैंग्वेज है। केस सेंसिटिव का मतलब क्या होता है, अगर मान लो हमने वेरिएबल ली है, एक वेरिएबल ली है, एक वेरिएबल लिए हमने क्या ए, कैपिटल ए, और एक वेरिएबल ली है स्मॉल ए। तो अगर हम इसको देते हैं टेन और इसको देते हैं ट्वेंटी, दोनों को अलग अलग प्रिंट कराते हैं तो देखिए इसकी वैल्यू ये अलग मानी जाएगी और इसकी वैल्यू अलग मानी जाएगी। मतलब क्या है, ए हमने कैपिटल लिए, ए स्मॉल लिए, तो ये सेपरेट रखेगा दोनों को। तो मतलब क्या है, केस सेंसिटिव लैंग्वेज है। जैसे हम मान लीजिए यहाँ पे वेरिएबल ए हमने लिए और फाइव लिए स्मॉल में, और एक वेरिएबल लिए कैपिटल में ए बराबर सिक्स लिए, तो यहाँ अगर हम प्रिंट करते हैं तो डॉक्यूमेंट डॉट राइट जैसे उदाहरण के रूप में हम उपयोग करके देखते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। जैसे वी ए आर ए लिए और ए को हमने दे दी यहाँ पे, जैसे हमने ए को क्या दे दिए टेन, और उसके बाद वी ए आर एक कैपिटल ए लेते हैं और ए को यहाँ दे देते हैं ट्वेंटी। तो आप देखिए हम करते हैं डॉक्यूमेंट डॉट राइट और अंदर करा देते हैं ए को प्रिंट, ठीक है, और एक डॉक्यूमेंट डॉट राइट लेते हैं, ठीक है, और अंदर करा देते हैं कैपिटल ए को प्रिंट। चलिए दोनों को रन करके देखते हैं, अलग अलग रन होंगे दोनों, क्यों होंगे, देखिए टेन आ गया और ट्वेंटी आ गया। अब यहाँ सेपरेट सेपरेट इसलिए हुए क्योंकि केस केस सेंसिटिव है, यानी कि ये देखिए अगर स्मॉल ए है तो उसको अलग लेगा और कैपिटल ए तो उसको अलग लेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप समझ गए। यहाँ पे देखिए फाइव सिक्स अलग अलग आंसर आया दोनों का। अब एक होती है एक्सटर्नल JavaScript. External JavaScript होती क्या है, CSS हमने पढ़े हैं, ठीक है। CSS कितने प्रकार की होती है, इनलाइन, इंटरनल और एक्सटर्नल। इनलाइन मतलब होता है टैग के अंदर लिखा जाना है, इंटरनल यानी कि हेड जो सेक्शन उसके अंदर लिखा जाना है, एक्सटर्नल मतलब उसकी खुद की फाइल बनती है डॉट CSS के नाम से। उसी प्रकार जावास्क्रिप्ट की फाइल बनती है डॉट जे एस के नाम से। तो चलिए हम बनाकर देख लेते हैं। ठीक है, एक फाइल बनाते हैं न्यू। ठीक है, जैसे हमने एक्सटर्नल जे एस करके हमने बनाया है, ये देखिए पहले से बनाया है। यहाँ हमने क्या लिखे, एक फंक्शन लिखे एफ यू एन। ठीक है, F U N function document dot write hello Sarkar और document dot write hello Sarkar solution, ये लिखें। तो प्रैक्टिस में जाएंगे और कहाँ जाएंगे, देखिए हेड सेक्शन के अंतर्गत। हेड सेक्शन में आपको लेना है स्क्रिप्ट। ठीक है, स्क्रिप्ट ले लिए, टाइप टाइप ले लिए टेक्स्ट या JavaScript. S R C, S R C का मतलब होता है जो जावास्क्रिप्ट हम लेने वाले हैं, जैसे एक्सटर्नल डॉट जे एस। ठीक है, ये ले लिया अपन ने। और अब यहाँ जाकर हम जो है इसको रन कराते हैं, कहाँ पे, अंदर। F U N, F U N एक फंक्शन है जो कि हमने ली है। और जब हम इसको रन कराते हैं तो ये यहाँ पे देखिए, हम यहाँ पे देखते हैं जैसे किस में जाते हैं हम, जो हमारा एक्सटर्नल है, जैसे हमने फर्स्ट डॉट जे एस बनाए थे। ठीक है, और देखिए हमने जो है एक्सटर्नल फाइल ली है किसकी, जावास्क्रिप्ट की, dot J S, external dot J S के नाम से लिए, फंक्शन लिखे एक एफ यू एन के नाम से, दो लाइन प्रिंट कराया हमने और उनको कहाँ घोषित किए, देखिए हेड टैग के अंतर्गत टाइटल के नीचे स्क्रिप्ट टाइप टेक्स्ट या JavaScript S R C external dot J S लिखे हमने और स्क्रिप्ट को क्लोज कर दिए। और जो उसके अंदर हमने फंक्शन लिए तो उसको देखिए हमने कहाँ लिए, एफ यू एन, कहीं भी बॉडी के अंदर कहीं भी आप प्रिंट करा सकते हैं जहाँ स्क्रिप्ट ली है, एफ यू एन जो लिए हैं और उसको सेमीकोलन से हमने कर दिए, यहाँ पे ले आ लिए। तो देखिए आप उसके अंदर हेलो सरकार और सरकार सॉल्यूशन हमने लिए थे। अब हम जाकर चेंज करते हैं एक्सटर्नल में, और एक्सटर्नल में जाकर हम चेंज करते हैं, जैसे हम यहाँ लगाते हैं क्या, बी आर, बी आर लगाते हैं इस प्रकार। और अब देखो रन करके देखते हैं क्या हो रहा है। देखिए लाइन नीचे आ गई है। और अगर हम पहले भी बी आर लगा देते तो क्या होगा, जैसे मान लो हम यहाँ पे बी आर पहले भी लगा देते हैं, ठीक है, तो देखिए क्या हो रहा है। देखिए नीचे आ गया, मतलब हेलो सरकार नीचे आ गया, उसके नीचे सरकार सॉल्यूशन नीचे आ गया। तो ये दो लाइन किसकी आ रही है, एक्सटर्नल जावास्क्रिप्ट की, जो कि हमने प्रैक्टिस के अंतर्गत जो हेड है उसके अंदर यहाँ पे डिफाइन किया है। तो एक्सटर्नल जावास्क्रिप्ट होती क्या है वो हमने देख ली। अलग से फाइल बन जाती है जावास्क्रिप्ट की, जिसके अंतर्गत हम जो भी कोड लिखेंगे उसको इसके प्रकार से, यानी कि स्क्रिप्ट टाइप जावास्क्रिप्ट या text S R C external dot J S इस प्रकार से लिए और ये क्लोज कर दिए। ये लिखा जाता है हेड के अंदर, यानी कि जो भी हम लिंक देते हैं एस आर सी के अंतर्गत हम दे सकते हैं। ठीक है, अब आगे चलते हैं। आगे यहाँ कुछ जान लेते हैं इसके बारे में। जैसे एच टी एम एल स्क्रिप्ट में जो है जावास्क्रिप्ट फाइल दूसरे एच टी एम एल स्क्रिप्ट में, में से जो है इंपोर्ट किया जाता है। ये JavaScript file J S extension, J S मतलब जावास्क्रिप्ट एक्सटेंशन के साथ सेव की जाती है। और एक्सटर्नल जावास्क्रिप्ट से एच टी एम एल जो पेज है उसकी गति यानी कि उसकी स्पीड काफ़ी तेज़ हो जाती है। क्यों तेज़ हो जाती है? जैसे हमने एच टी एम एल एक वेब पेज बनाया, अब उसी में हम पूरा जावास्क्रिप्ट का कोड भी लिख देते हैं, उसमें CSS का भी लिख देते हैं, उसमें एच टी एम एल का भी लिख देते हैं, तो क्या होगा, काफ़ी लोडेड पेज हो जाएगा, रन होने में काफ़ी दिक्कत होगी।
पर यदि इसी को हम तीन पार्ट में बांट दें, यानी कि HTML स्ट्रक्चर अलग रहेगा, CSS अलग रहेगा और जावास्क्रिप्ट अलग रहेगा, तो उनको सिर्फ हम कॉल करेंगे, यानी कि हेड सेक्शन में सिर्फ कॉल किया जाएगा तो जो स्पीड रन होने की स्पीड है वो काफ़ी तेज़ हो जाएगी। वही बात यहाँ पर की जा रही है। और एक जावास्क्रिप्ट फाइल को मल्टीपल HTML पेज में भी स्टार्ट जो है इस्तेमाल किया जा सकता है। कैसे? सिर्फ आपको वहाँ पर कॉल करना है, जैसे CSS हम उपयोग करते थे मल्टीपल वेब पेज में, उसी प्रकार इसको भी जो है मल्टीपल वेब पेज में उपयोग किया जा सकता है। ठीक है, फिर देखते हैं एक्सटर्नल जावास्क्रिप्ट के लिए जो है स्क्रिप्ट पर जो है SRC नाम का एट्रीब्यूट लेना होता है और जिसमें हम जो है इस प्रकार से उसका फाइल का नाम डॉट एक्सटेंशन के साथ में यहाँ पे देते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर देखें एक्सटर्नल जावास्क्रिप्ट, तो देखिए एक्सटर्नल जावास्क्रिप्ट जो है स्क्रिप्ट टैग के कोई ज़रूरत नहीं होती है, अगर लगाया जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं होती। जैसे एक्सटर्नल डॉट जे एस और hello dot H T M L ये दोनों फाइल जो है एक ही लोकेशन पर होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि जैसे हम कॉल करते हैं, जैसे मान लो हमने ये सिर्फ external dot external J S dot J S लिखे हैं, तो इसमें जो है जैसे हमने एक एच टी एम एल पेज बनाया है, ठीक है, तो एच टी एम एल पेज और जो जावास्क्रिप्ट वाला जो पेज है वो दोनों एक ही लोकेशन पर होना चाहिए, तब आसानी से इसको कॉल किया जा सकता है, जैसे कि हमने अभी लिखे थे। एक्सटर्नल जावास्क्रिप्ट में एस आर सी पर जे एस फाइल को पूरा पाथ दिया जाता है। ठीक है, और यहाँ देखिए हमने जो है सोर्स कोड क्या लिखे हैं, फंक्शन एंड सैंपल लिए हैं, और सैंपल में हमने देखिए ब्रैकेट लगाया और अंदर लिखे हैं Java document dot write hello world. और इस जावास्क्रिप्ट को हमने देखिए यहाँ एच टी एम एल पेज के अंतर्गत क्या लिखे हैं, external J S dot J S हमने कॉल कर लिए और अंदर जाकर हमने देखिए स्क्रिप्ट के अंतर्गत सैंपल उपयोग करे। तो जो जो एक्सटर्नल फाइल है, मतलब देखिए अलग से एक फाइल बनाए थे हमने, वो कहाँ रन हुई है, वो हमारी एच टी एम एल पेज में रन हुई है। तो ये कमाल है एच टी एम एल में एक्सटर्नल जावास्क्रिप्ट लेने का। ठीक है, और काफ़ी स्पीड हो जाती है H T M L page run होने की। कमेंट्स, कमेंट्स हमने देखे थे, देखिए दो लाइन, दो प्रकार की कमेंट्स होती है जावास्क्रिप्ट में, मतलब ये नॉन एग्जीक्यूटेबल होती है। कुछ जावास्क्रिप्ट कोड में एडिशनल इन्फॉर्मेशन, डॉक्यूमेंटेशन, मतलब यूज़र की जानकारी, जैसे मान लो मैंने कोई वेब पेज बनाया हूँ या फिर कोई हमने वेब डिज़ाइनिंग, वेब डेवलपमेंट की है, ठीक है, अब वो कोड हम किसी के लिए बनाते हैं और वो उस जगह पे जाकर अगर उनको कोई चेंजेस करना है तो वो समझ पाए कि कोड में क्या लिखा है, कोड में कौन-कौन सी चीज़ कहाँ पे उपयोग हुई है, तो उस जानकारी को यहाँ पे डिफाइन करता है कमेंट। तो ये चीज़ हमको किस में देना होता है, कमेंट के अंतर्गत, यानी कि एडिशनल इन्फॉर्मेशन या डॉक्यूमेंटेशन के लिए कमेंट का उपयोग किया जाता है। और ये ब्राउज़र इग्नोर कर देता है, नहीं ब्राउज़र में रन होगी क्या, बिल्कुल नहीं होगी। ठीक है, जावास्क्रिप्ट में कमेंट की जो लाइन है ब्राउज़र में जावास्क्रिप्ट द्वारा इग्नोर की जाती है और जावास्क्रिप्ट के कोड का एग्जीक्यूशन भी कमेंट से बंद किया जा सकता है। सिंपली डबल स्लैश लगाया तो वो कोड बंद हो जाएगा, या फिर इस प्रकार से हम जो है जो कोड है उसको स्लैश कर सकते हैं। यहाँ पे हम बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हैं। दो प्रकार की कमेंट होती है, single line comment, multi line comment. तो दोनों को हमने देखिए यहाँ पे देख सकते हैं।
जावास्क्रिप्ट में सिंगल लाइन कमेंट के लिए देखिए डबल स्लैश लगाया जाए, जो कि हमने पहले देख चुके हैं। तो हम यहाँ पे देखें, आ, अगर डॉक्यूमेंट डॉट राइट हम कुछ कोड लिख रहे हैं तो प्रिंट हेलो वर्ल्ड के नाम से हमने लिखे हैं, ये दर्शा रहा है कि ये क्या है, मतलब इसकी डिफाइन करने का काम कौन कर रहा है, ये कमेंट कर रही है, ठीक है। रन क्या होगा, सिर्फ रन सिर्फ हेलो वर्ल्ड होगा, ठीक है। मल्टी लाइन कमेंट की अगर बात करें हम तो जावास्क्रिप्ट में मल्टी लाइन कमेंट के लिए इस प्रकार से देखिए स्लैश स्टार और स्लैश स्टार स्टार स्लैश, इसके बाद बीच में कुछ भी हम लिख सकते हैं जो कि कमेंट में देना है। तो जैसे देखिए यहाँ पे हमने लिखे हैं this is multi line comment print hello world, तो ये कोई भी चीज़ हमारी रन नहीं होगी, सिर्फ रन क्या होगा, हेलो वर्ल्ड। तो देखिए आप आउटपुट में देख सकते हैं हेलो वर्ल्ड हमारा रन हुआ, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट चीज़ हम बात करने वाले हैं वेरिएबल की। वेरिएबल होते क्या है, एक चीज़ मैं बताता हूँ, जैसे कंप्यूटर कभी भी प्रोसेसिंग करेगा तो वैल्यू पे करेगा और वैल्यू जो है डायरेक्ट प्रोसेस नहीं होती, तो उनके लिए एक जो है आइडेंटिफायर्स की ज़रूरत पड़ती है। आइडेंटिफायर्स का मतलब होता है जो वैल्यू को स्टोर करते हैं। अब आइडेंटिफायर अलग अलग प्रकार के हो सकते हैं। तो एक जो वैल्यू होती है, जैसे वैल्यू है, वैल्यू कहीं ना कहीं तो स्टोर होगी। जैसे मान लीजिए यहाँ वैल्यू स्टोर हुई तो इसको एक सिंबॉलिक नाम दे दिया जाता है, जैसे मान लो ए दे दिए, तो इस जगह जहाँ पे वैल्यू स्टोर हुई है उस जगह को एक सिंबॉलिक नाम दिया जाता है, उसे आइडेंटिफायर बोलते हैं, और आइडेंटिफायर को ही दूसरे नाम से हम वेरिएबल पुकारते हैं, ठीक है। तो वेरिएबल क्या होता है समझ गए, मतलब किसी डाटा की लोकेशन का नाम, जिसको हम यहाँ पे अल्फ़ाबेट के रूप में या कोई भी नाम यहाँ दे सकते हैं सिम्बॉल के रूप में, उसे वेरिएबल बोलते हैं, ठीक है। तो पढ़ लेते हैं इसके बारे में थोड़ी सी चीज़ें, पहले तो हम उपयोग कर लेते हैं, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे कोड में जाओगे तो देखिए हमने जो है यहाँ पे देखिए वी ए आर जो कीवर्ड होता है यहाँ पे इसको डिफाइन करने का काम करता है। एक और होता है लेट, ठीक है, लेट एक कीवर्ड होता है जो कि वेरिएबल को डिफाइन करने का काम करता है। जैसे हमने ए लिए यहाँ पे, यहाँ ले लेते बी, बी लिए और बी को टेन कर दिए यहाँ पे और डॉक्यूमेंट डॉट राइट करे, ठीक है, इस प्रकार से, और बी को हमने प्रिंट कर दिए। बाहर आकर हम सेमीकोलन लगाए और टेन हमारा प्रिंट हो रहा है कि नहीं ये देख लेते हैं हम। देखिए टेन प्रिंट हो गया, मतलब आप सिंपली अगर समझे तो वी ए आर या फिर एल ई टी लेट, ये दोनों में से कोई भी कीवर्ड आप ले सकते हैं जिससे कि वेरिएबल को डिफाइन किया जा सकता है। वेरिएबल एक अल्फ़ाबेट नाम होता है, सिंगल नाम भी हो सकता है, सिंगल कैरेक्टर और मल्टीपल कैरेक्टर का समूह भी हो सकता है, ठीक है। इनके बीच में स्पेस, मतलब स्पेस नहीं दिया जा सकता, अंडर स्कोर का निशान दे सकते हैं। जैसे हमको लिखना फर्स्ट नाम, फर्स्ट नेम, तो फर्स्ट और नेम के बीच में अगर गैप देना है तो हमको अंडर स्कोर देना पड़ता है। वो कैसे देंगे अभी हम आगे देखने वाले हैं धीरे धीरे करके। चलिए हम आगे देख लेते हैं यहाँ पे जो कोड है, जैसे जावास्क्रिप्ट, जावास्क्रिप्ट जो है वेरिएबल में इंफॉर्मेशन को एक जगह पर स्टोर किया जाता है, ठीक है। और वेरिएबल पर कौन से कौन से डाटा टाइप या कौन सी वैल्यू स्टोर की जाती है वो यहाँ डिफाइन की जाती है। तो जो वेरिएबल क्रिएट करने के कुछ रूल्स होते हैं वो हम देख लेते हैं।
इसको डिक्लेयर करने के लिए वी ए आर कीवर्ड का उपयोग किया जाता है, या फिर हमने अभी देखें लेट कीवर्ड का उपयोग किया जाता है। वेरिएबल के नाम की शुरुआत किसी भी लेटर ए से जेड कैपिटल हो सकते हैं, ए से जेड स्मॉल हो सकते हैं, दो के बीच में, यानी कि अगर हमको देना है फर्स्ट नेम, फर्स्ट नेम ऐसे देना है तो बीच में हमको अंडर स्कोर लगाना पड़ता है, ना कि डैश। इसके अलावा या यहाँ पे देखिए डॉलर साइन भी उपयोग किया जा सकता है यहाँ पर, किसमें, जो वेरिएबल है उसके नाम में। वेरिएबल की शुरुआत न्यूमेरिक से नहीं की जा सकती। जैसे आप देखते हैं वैल्यू हमने लिखे हैं तो लास्ट में हम वन लिख सकते हैं, या फिर शुरू में वन लिखेंगे तो इनवैलिड माना जाएगा, यानी कि वन वैल्यू नहीं होगी, वैल्यू वन हो सकती है। ठीक है, ए वन है फॉर एग्जांपल पे अगर देखें तो अल्फा न्यूमेरिक हो सकता है, पर सबसे पहले अल्फ़ाबेट ही उपयोग किया जाएगा, बाद में न्यूमेरिक उपयोग किया जाता है। फिर वेरिएबल जो है जावास्क्रिप्ट का कोई जो है कीवर्ड नहीं होना चाहिए। कीवर्ड का मतलब होता है जैसे पहले से रहता है ना, जैसे इफ़ है, इफ़ क्या है, एक कंडीशनल स्टेटमेंट है, फॉर ये पहले से दिया गया है, लूपिंग ये पहले से, तो जो पहले से डिफाइन जो कीवर्ड है, जिन जो रिजर्व होते हैं, जिनका काम पहले से डिफाइन होता है, उस नाम का अगर वेरिएबल लेंगे तो वो भी इनवैलिड माना जाएगा। ठीक है, वेरिएबल जो होते हैं केस सेंसिटिव होते हैं, यानी कि आप कैपिटल ए और स्मॉल ए लेते हैं तो ये दोनों जो है अलग अलग माने जाएंगे, यानी कि इसकी वैल्यू अलग मानी जाएगी और इसकी वैल्यू अलग मानी जाएगी, तो दोनों डिफरेंट होते हैं। ठीक है, इसके अलावा एग्जाम्पल अगर देखें जावास्क्रिप्ट के अंतर्गत जो वेरिएबल है उसका, तो देखिए वी ए आर करके हमने ले लिए हैं ए, वी ए आर ए, यानी कि वर मतलब वेरिएबल को डिफाइन करने वाला कीवर्ड है, या फिर हम इस प्रकार ले सकते हैं L E T, L E T करके ए ले लेते हैं और टेन ले लेते हैं, तो ये भी डिफाइन कर सकता है वी ए आर के बदले में। Document dot write value of A is, आप देखिए यहाँ दो चीज़ आपको देखने को मिल रही है, एक तो डबल कोट में लिखी जो चीज़ है और दूसरी चीज़ प्लस करके हमने ए लिए हैं जो कि हमने यहाँ डिफाइन किए थे, तो इसको हम यहाँ पर उपयोग करके देख लेते हैं। चलिए यहाँ आते हैं, देखिए यहाँ पे हम लिख देते हैं वी के बदले में, जैसे हम चलिए वी तो रहने देते हैं, हम कोई दूसरा वेरिएबल लेते हैं। ठीक है, एल ई टी यहाँ वी ले लिए या फिर वी ए आर करके ले लीजिए। चलिए यहाँ पे मैं एल ई टी के बदले में ले लेता हूँ, हटा देते हैं इसको, V A R, V A R B ले लिए और वी को हमने ट्वेंटी दे दिए। ठीक है, एंटर किए और डॉक्यूमेंट डॉट राइट करे, ब्रैकेट लगाए यहाँ पे और अंदर डबल कोट में आपको क्या लिखना है, वैल्यू ऑफ बी और डैश लगा के हमको क्या लेना है, बी। पर देखिए डबल कोट में हमने हमारी इच्छा अनुसार तो हमने प्रिंट कर लिए स्ट्रिंग, स्ट्रिंग प्रिंट करे हैं और सिर्फ हमको बी प्रिंट करना है, तो बी प्रिंट करना तो दो स्ट्रिंग को आपस में जोड़कर लाने के लिए, यानी कि एक तो हो गया डबल कोट के अंदर हमारी इच्छा अनुसार, दूसरी चीज़ हम प्रिंट करना चाहते हैं बी में जो स्टोर है, तो बी में जो स्टोर है वो प्लस साइन लगाएंगे और बी यहाँ पे लिखेंगे। बी कौन सा लिखना है, कैपिटल वाला, क्यों, क्योंकि यहाँ पर केस सेंसिटिव होता है तो बी ए वाला लिखना है। ठीक है, और उसके बाद हम टर्मिनेट कर देंगे सेमीकोलन से। ठीक है, अब रन करते हैं, देखो यहाँ देखिए वैल्यू ऑफ बी ट्वेंटी आ गया। क्यों आया, देखिए ये ये चीज़ तो हो गई स्ट्रिंग हमने दी है जो जो कि डबल कोट में लिखी है, एक हो गई बी, तो दोनों का आपस में जोड़कर प्रिंट करने के लिए हम प्लस का निशान लगाते हैं, प्लस साइन लगाते हैं कहाँ पे, जावा स्क्रिप्ट में। ठीक है, वही चीज़ यहाँ पे देखी जा रही है। चलिए यहाँ इसको हम कर देते हैं क्लियर फिर से।
इरेज ऑल, ठीक है। और यहाँ चलते हैं, देखिए प्लस का साइन लगा है किसके लिए, दो स्ट्रिंग को आपस में जोड़ने के लिए। चलिए आगे देखते हैं, वेरिएबल डिक्लेरेशन करने के लिए जावास्क्रिप्ट में क्या किया जाता है। तो जैसे देखिए वेरिएबल जब डिक्लेयर किया जाता है तो वो अनडिफाइंड वैल्यू वहाँ मिल जाती है, यानी कि सिंपल अगर वी ए आर लिखते हैं और ए लिखते हैं और उसको हम प्रिंट करते हैं। चलिए देख लेते हैं, जैसे मान लो हम जावास्क्रिप्ट कोड में चलते हैं और इसको हम वैल्यू नहीं देते हैं, जैसे हमने इसको हटा दिए हैं, सिर्फ वी ए आर बी ली है और बी को हमने यहाँ प्रिंट करा दिया, तो क्या आना चाहिए, वैल्यू ऑफ बी यहाँ पे इक्वल करके लेना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे आना चाहिए, क्या आ रहा है वो देख लेते हैं, अनडिफाइंड करके आएगा। देखिए यहाँ पे वैल्यू ऑफ बी अनडिफाइंड, क्यों? क्योंकि उसमें हमने वैल्यू दी है क्या, बिल्कुल नहीं दी। और अगर मान लो हम उसमें वैल्यू दे देते हैं तो थर्टी दे दिए, ठीक है, तो अब क्या आएगा, अब वो थर्टी आ जाएगा। तो ये चीज़ हमको क्लियर हुई। मतलब जब हम सिर्फ डिफाइन करते हैं, मतलब डिक्लेयर करते हैं, जब उसको डिक्लेयर करते हैं और प्रिंट करते हैं तो इस प्रकार से मैसेज आएगा अनडिफाइंड, ठीक है। और अगर वैल्यू दे देते हैं तो उसके बदले में वैल्यू आएगी, ये चीज़ हमको पता चल गई। वेरिएबल इनिशियलाइजेशन मतलब सिर्फ डिक्लेयर करना, मतलब वी ए आर करके उसका नाम लिखना, परंतु उसमें हमको वैल्यू भी दे देना है। तो जैसे देखिए हमने वी ए आर दिए ए और ए को हमने फाइव दे दिए, फिर वी ए आर बी दिए, बी को हमने टेन दे दिए, और यहाँ पे ए को प्रिंट करा दिए और बी को प्रिंट करा दिए। यानी कि जब हम यहाँ पे वैल्यू प्रदान कर देते हैं, यानी कि इनिशियलाइजेशन। एक उदाहरण बताता हूँ मैं, जैसे देखिए हम कोई कंपनी, हमारी कंपनी मतलब हम उसमें चेयर खरीदना चाहते हैं। पहली बात तो करते हैं, अ, हमारी कंपनी है तो कंपनी के लिए हम बहुत सारी चीज़ खरीदना चाहते हैं, तो एक चेयर बनाने वाली का जो कंपनी है वहाँ जाते हैं, तो वहाँ चेयर बहुत सारी प्रकार की मिलती है, अलग-अलग प्रकार की। अब वो चेयर ऐसा थोड़ी है कि हम जो है वहीं से जो बनाने वाला वो डिफाइन कर दे कि डायरेक्टर की चेयर होगी, ये एम्प्लॉय की चेयर होगी, तो वो डिफाइन नहीं करता। वो सिर्फ क्या करता है, चेयर बनाता है। चेयर बनाता है यानी कि वो सिर्फ क्या बना देता है, वेरिएबल को डिक्लेयर कर देता है। दूसरी चीज़, जब हम उसको खरीद कर लाते हैं तो हम हमारे पास में लाकर उसको बता देते हैं कि डायरेक्टर की चेयर है, ये एम्प्लॉय की है, ये मैनेजर की है, तो मतलब उसको वैल्यू दे दिया जाता है। तो मतलब उसको वैल्यू दे दिया यानी कि नाम दे दिया। तो उसी प्रकार यहाँ दिया जा रहा है कि सिर्फ डिक्लेयर करना यानी कि चेयर बन चुकी है और उसको एक आ, हमने वैल्यू दे दी है, यानी कि वो डिफाइन कर दी कि ए में क्या है, अब फाइव है, बी में क्या है, अब टेन है। तो अब दूसरी चीज़ उसमें लाना है तो हमको ध्यान देना होता है। तो ये चीज़ होती है इनिशियलाइजेशन करना। तो हमने ए को प्रिंट कर दिया, बी को, तो आंसर क्या आएगा, वैल्यू ऑफ ए फाइव और वैल्यू ऑफ बी टेन आएगा, ठीक है। अगली चीज़ की बात करें तो एक ही जो वी ए आर कीवर्ड है उसके साथ मल्टीपल वेरिएबल को कॉमा लगा के कैसे इनिशियलाइज करते हैं। तो देखिए यहाँ पे अगर देखें तो वी ए आर ए लिए और ए में फाइव दे दिए, कॉमा लगाए बी सी और सी को हमने टेन दे दिए। बी जो है इसको सिर्फ डिफाइन डिक्लेयर किया गया है, उसको हम बाद में इस प्रकार से बी इक्वल ट्वेंटी इस प्रकार से ले सकते हैं। तो ये देखिए हम साथ में भी इसको इनिशियलाइज कर सकते हैं और बाद में भी इनिशियलाइज कर सकते हैं, मल्टीपल यानी कि कॉमा लगा लगा कर।
ओवरराइट वेरिएबल वैल्यू, ठीक है। तो जैसे मान लो हम यहाँ पे कोई वेरिएबल लेते हैं, ठीक है, देखिए बी लिए, बी लिए ना यहाँ पे, और बी के हमने थर्टी, थर्टी दे दिए, और बी को हम यहाँ फिर से क्या दे देते हैं, बी को यहाँ फोर्टी दे देते हैं, ठीक है। हमने वेरिएबल डिफाइन नहीं किए हैं, डॉक्यूमेंट लिए, डॉक्यूमेंट डॉट राइट लिए, ब्रैकेट लगाए और अंदर ले लिए वैल्यू ऑफ बी, और यहाँ पे हमने ले लिए क्या, बाहर ले जाकर प्लस करें और बी को प्रिंट कर दिए, और लास्ट में हमने सेमी कॉलन लगा दिए। देखिए पहली बार में जो बी है उसने थर्टी लिया तो थर्टी को यहाँ प्रिंट कर दिया, दूसरी बार में बी फोर्टी ले रहा है तो फोर्टी को यहाँ प्रिंट करना चाहिए, यानी कि बी जो है बी की वैल्यू को ओवरराइट किया जा रहा है। चलिए रन करके देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे पहले थर्टी आ गया और दूसरी बार में फोर्टी आ गया। तो हम यहाँ पे क्या कर लेते हैं, पहले यहाँ पे हम बी आर टैग लगा देते हैं, बी आर लगाए और बी आर को यहाँ पे क्लोज करें। चलिए देखिए ये नीचे आ गया, और इसके बाद इसको भी नीचे लाना तो उसके सामने बी आर लगा दो, कोई दिक्कत नहीं। इस प्रकार से बी आर लगाए और ये हमने देखिए देखिए नीचे आ गया। मतलब पहली बार, पहली बार में जो वैल्यू है वो थर्टी लिया और दूसरी बार में जब हमने ओवर राइट कर दिया तब फोर्टी लिया। तो ये चीज़ आपको पता चल गई। देखिए यहाँ पे वही बात की जा रही है कि जब, जब हमने फाइव ली है तो फाइव को प्रिंट कर दिए, दूसरी बार में हमने टेन लिए तो टेन को प्रिंट कर दिया, यानी कि पहली बार में फाइव आ गया, दूसरी बार में टेन आ गया। वेरिएबल दो प्रकार के होते हैं। दो प्रकार के मतलब वेरिएबल के जो टाइप्स है वो दो होते हैं। कौन कौन से, एक लोकल होता है और एक होता है ग्लोबल। यानी कि लोकल का मतलब क्या है, जैसे मान लो जो मान लीजिए एक फंक्शन लिए, फंक्शन इस प्रकार से लिया जाता है और करली ब्रैकेट शुरू होता है, इसके अंदर हमने ले लिए वी ए आर ए, ठीक है, और इसके अंदर ही उसको प्रिंट करना है तो वो हम कर सकते हैं, परंतु अगर हमको बाहर प्रिंट करना है, ठीक है, तो बाहर के लिए ये वाला वेरिएबल काम नहीं करेगा। मतलब क्या है, ये लोकल वेरिएबल यानी प्राइवेट है, ठीक है। और एक होता है ग्लोबल वेरिएबल जो कि फंक्शन के बाहर ग्लोबली हम उपयोग कर सकते हैं, उसको बोलते हैं ग्लोबल या पब्लिक वेरिएबल, ठीक है। तो दोनों हम देखेंगे यहाँ पे। यहाँ देखिए आ, पहली चीज़ तो बात की जा रही है लोकल वेरिएबल की। लोकल का मतलब होता है कि हम सिर्फ फंक्शन के नाम को एक्सेस कर सकते हैं, उसके अंदर जो चीज़ लिखी है वो, पर वेरिएबल को एक्सेस कर सकते हैं क्या? बिल्कुल नहीं कर सकते। तो जैसे हम एक फंक्शन डिफाइन करते हैं, चलिए यहाँ पे हम आते हैं आ, नीचे और यहाँ पे ले लेते हैं, इस प्रकार से हमने ले लिए, ये ले लिए फंक्शन, ठीक है। अब यहाँ फंक्शन का नाम ले लेते हैं, फंक्शन का नाम क्या ले लेते हैं, सैंपल। इसमें आर्गूमेंट भी पास किए जा सकते हैं, पर हम अभी विदाउट आर्गूमेंट के साथ में ले रहे हैं इस प्रकार से। और ये बॉडी में हम लिख लेते हैं वी ए आर ए और यहाँ दे देते हैं टेन, ठीक है। और डॉक्यूमेंट डॉट राइट करके हम दे देते हैं ए, ए को प्रिंट कर देते हैं और ये रन करते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए हम इसको रन करते हैं तो हमको बाहर आके देखिए सिर्फ फंक्शन है, फंक्शन सिर्फ डिफाइन हुआ है, कॉल हुआ है क्या? कॉल करने के लिए हमको यहाँ लिखना पड़ता है सैंपल और इस प्रकार से हमको लिखना होता है। अब देखिए ज़रा रन होता है या नहीं, देखिए टेन हो गया। अब ये जो है क्या होना चाहिए, डबल कोट के अंदर आपको लिखना पड़ेगा ना, बी ए जो बी आर है ब्रेक, उसको लिखना पड़ेगा और प्लस लगा के इस प्रकार से देना पड़ेगा, तब कहीं नीचे जाके आएगा। और यहाँ पे हमने जो है इसको ब्रैकेट को बंद नहीं किए, देखिए इस प्रकार। चलिए देखिए नीचे आ गया टेन, नीचे आ गया। कैसे? जो फंक्शन है फंक्शन को कॉल किए। पर अगर बात करें हम जो वी ए आर ए लिए हैं, ए को हम कुछ और दे देते हैं, जैसे ए को हम दे देते हैं ई, ठीक है, ये लिए, और इसको हम रिफ्रेश मार रहे हैं तो ये तो हो गया है, परंतु ई जो है, ई को हम यहाँ लेते हैं तो आएगा क्या, जैसे हम ट्वेंटी देते हैं तो ये रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। जैसे हम यहाँ लेते हैं डॉक्यूमेंट डॉट राइट और यहाँ ई को प्रिंट करते हैं, ठीक। चलिए यहाँ पे जो फंक्शन है, फंक्शन यहाँ पे जो वैल्यू है, मतलब जो वेरिएबल है, जैसे यहाँ पे हमने देखिए, यहाँ देखते हैं एग्जांपल में, लोकल वेरिएबल हम पढ़ रहे हैं तो फंक्शन के अंदर हमने क्या लिए हैं, वेरिएबल ए फाइव और फाइव को हमने प्रिंट करा दिए, तो ये देखिए फंक्शन को कॉल करके यहाँ फाइव आ गया। पर इसी के विपरीत हम ग्लोबल वेरिएबल की बात करें तो देखिए फंक्शन है, फंक्शन की जो लेंथ है वो कहाँ तक है, देखिए यहाँ तक है, ये देखिए इतना, ठीक है। तो यहाँ जब हम वेरिएबल ए लेते हैं बाहर फाइव और अंदर लेते हैं वेरिएबल टेन, ठीक है, वेरिएबल ए टेन ले लेते हैं। जब हम बाहर जाकर फंक्शन के बाहर जाकर ए को प्रिंट कराते हैं तो कौन सी वैल्यू आएगी, देखिए ये तो हो गया प्राइवेट वाला, फंक्शन के अंदर जो लेते हैं वो प्राइवेट हो गया, जो सिर्फ फंक्शन के अंदर यूज़ हो जाएगा। और उसके बाद बाहर जो लेते हैं जैसे ए जो फाइव है, तो देखिए डॉक्यूमेंट डॉट राइट जो फंक्शन के बाहर लिया जा रहा है ए में जो है फाइव ही प्रिंट होगा। चलिए यहाँ देखते हैं, ठीक है, मैं यहाँ से सारा कोड हटाता हूँ, अपन फिर से नए सिरे से करते हैं। ये मैं हटा देता हूँ यहाँ से पूरा, ये हटा दिए, ठीक है। हमने लिए वेरिएबल ए और ए को दे दिए टेन, ठीक है, और एक ले ली हमने फंक्शन और फंक्शन को हमने दे दिए सैंपल, आर्गूमेंट हटा दीजिए और बॉडी के अंदर आकर हम ले लेते हैं वेरिएबल ए और इक्वल करके हमने ले लिए ट्वेंटी, ठीक है। और यहाँ आकर हम जो है देखिए document document dot write, document dot write करके हमने ए को अगर प्रिंट कराए हैं तो कौन सा ए आना चाहिए, टेन आना चाहिए या ट्वेंटी आना चाहिए। तो देखिए हम देख लेते हैं कौन सा आना चाहिए। देखिए टेन आया, क्यों आया टेन? देखिए फंक्शन के अंदर कौन सा लिखा है, ए ट्वेंटी वाला, और फंक्शन के बाहर कौन सा लिखा है, ए टेन वाला। क्यों? देखिए ए टेन वाला जो है वो ग्लोबल वेरिएबल है और फंक्शन के अंदर जो लिखा है वो लोकल वेरिएबल है। लोकल वेरिएबल का मतलब होता है जो जिस फंक्शन में डिफाइन किया गया है सिर्फ उसी में वो काम करेगा, और ग्लोबल वेरिएबल का मतलब होता है वो पूरी बॉडी यानी कि स्क्रिप्ट के अंदर वो कहीं पे भी उपयोग किया जा सकता है। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई यहाँ पे ग्लोबल वेरिएबल, और दूसरा होता है लोकल वेरिएबल, ठीक है। अब बात करते हैं हम डेटा टाइप की, ठीक है। तो डेटा टाइप होते क्या हैं?
जैसे हमने देखिए एक लोकेशन थी, लोकेशन में हमने टेन स्टोर करे, उसको नाम दे दिए ए, ए एक आइडेंटिफायर हुआ, मतलब वेरिएबल जो है क्या स्टोर कर रहा है, वैल्यू को स्टोर कर रहा है, वो कोई भी प्रकार की वैल्यू हो सकती है। तो वेरिएबल में जिस प्रकार की वैल्यू स्टोर की जाती है वो उसका टाइप कौन डिफाइन करता है, उसका टाइप डिफाइन करने का काम होता है डेटा टाइप्स का, यानी कि वेरिएबल में कौन से टाइप का डेटा स्टोर किया जाएगा उसको डिफाइन करने का काम यहाँ पर डेटा टाइप, ठीक है, उसी को हम यहाँ पे डेटा टाइप बोलते हैं। तो डेटा टाइप यहाँ देख सकते हैं कौन कौन से होते हैं। तो चलिए एक एक करके हम यहाँ पे बात करेंगे डेटा टाइप्स के बारे में, ठीक है। चलिए जान लेते हैं डेटा टाइप के बारे में विस्तार से। तो देखिए वेरिएबल जो होते हैं, वेरिएबल पर अलग अलग वैल्यू स्टोर करने के लिए डेटा टाइप्स का इस्तेमाल किया जाता है, वो हमने देखे अभी। डेटा टाइप मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, तो एक तो होते हैं प्रिमिटिव डेटा टाइप और एक होते हैं object data type. Primitive data type जो होते हैं इनबिल्ट हम बोल सकते हैं, जैसे स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग का मतलब होता है जैसे हम किसी का नाम लिख रहे हैं, जैसे हमने लिखे अजय, ठीक है, तो अजय को हम कैसे देंगे, आ, डबल कोट में, यहाँ पे डबल कोट में लिख सकते हैं। उसके बाद नंबर, नंबर को हम जैसे टेन है, ट्वेंटी है, इस प्रकार से दे सकते हैं। बुलियन जो होते हैं ट्रू या फॉल्स वैल्यू यहाँ पर देखने को मिलती है, जैसे हमने ट्रू या फॉल्स यानी कि जीरो और वन पर काम करते हैं। अनडिफाइंड जो कि हमने देखे थे अभी, जैसे ए में कुछ हमने नहीं दिए हैं तो वो अनडिफाइंड आता था मैसेज। उसके बाद ऑब्जेक्ट डेटा टाइप का मतलब होता है नल, यानी कि अभी ब्लैंक है। एरे मतलब होता है कलेक्शन, कलेक्शन मतलब जो चीज़ एक से अधिक जो डेटा टाइप होते हैं एक ही डेटा टाइप के जो वैल्यू होती है एक ही वेरिएबल में स्टोर करना, उसको एरे बोलते हैं। फंक्शन हम देखेंगे और ऑब्जेक्ट देखेंगे। चलिए एक एक करके हम देख लेते हैं यहाँ पे। सबसे पहली बात होती है स्ट्रिंग की। तो स्ट्रिंग जो है एक कैरेक्टर्स का एक सीक्वेंस होता है। कैरेक्टर्स का एक सीक्वेंस का मतलब जैसे हमने लिख दिए नॉर्मली इस प्रकार से हमने लिखे सरकार, ठीक है, तो ये ये जो है कैरेक्टर्स यानी कि S A R K A R, ये जो होते हैं कैरेक्टर्स का एक सीक्वेंस होता है जिसे हम स्ट्रिंग बोलते हैं, और इसको डबल कोट के अंदर ही लिखा जाता है या फिर सिंगल कोट के अंदर भी हम लिख सकते हैं, ठीक है। सोर्स कोड हम देख लेते हैं, जैसे स्क्रिप्ट टाइप जो है टेक्स्ट या जावा स्क्रिप्ट हम बोल सकते हैं। वी ए आर नाम से ही लेना है, और अगर हमने एस टी आर वन ले लेते हैं तो सिंपल सी बात आप समझ जाइए वो क्या है। देखिए एस टी आर वन लिए यानी कि इससे डिफाइन नहीं हो रहा टाइप क्या है, परंतु उसके बाद हमने वैल्यू दे दी हेलो, तो ये सिंगल कोट में लिखी गई स्ट्रिंग है। उसके बाद V A R S T R two ले लिए तो डबल कोट में हमने वर्ड लिख दिए, ठीक है, तो ये देखिए डबल कोट में लिखी वाली स्ट्रिंग है। उसके बाद तीसरे हमने V A R S T R क्या लिख दिए ब्लैंक, तो एम टी है भी, ठीक है। तो हम तीनों को यहाँ पर देखते हैं, पहले उपयोग करके देखते हैं, ठीक है। यहाँ हम चलते हैं आ, हमारे जो कोड है उसमें स्क्रिप्ट, यहाँ पे हम सारी चीज़ों को हटा देते हैं पहले। तो हम सिंपली लिखते हैं V A R S T R one, S T R one में हमने दे दिए क्या, हाँ जैसे दे दिए हमने हेलो, और सिंगल कोट में ले सकते हैं, तो सिंगल कोट डबल कोट कोई दिक्कत नहीं, आप सिंगल कोट में ले लीजिए या फिर डबल कोट में ले लीजिए, ठीक है। कमेंट हम लिख देते हैं दिस इज़ जो है सिंगल कोट स्ट्रिंग, इस प्रकार से नहीं लिखना तो रहने दीजिए, आपको कमेंट बनने लगी है तो हम बार बार टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। यहाँ हम डबल कोट में लिख देते हैं क्या, हेलो, सरकार, और वी ए आर करके हमने ले लिए यहाँ पे V A R S T R three, और एस टी आर थ्री को हम ले लेते हैं ब्लैंक, ठीक है, इस प्रकार से। देखिए तीनों चीज़ हमने ले ली यहाँ पे, मतलब आपने पहला लिए एस टी आर वन जिसमें सिंगल कोट में हेलो रख दिए, एस टी आर टू लिए जिसमें डबल कोट में सरकार रख दी, और एस टी आर थ्री जिसमें ब्लैंक रख दिए। जब हम इसको प्रिंट कराते हैं document dot write, document dot write इस प्रकार लिखे, और क्या लिखना है, सिंगल कोट, यहाँ डबल कोट के अंदर लिख दिए सिंगल सिंगल कोट स्ट्रिंग, ठीक है, इस प्रकार से हमने लिखे सिंगल, या फिर हाँ चलिए यहाँ लिख दे सिंगल कॉमा, ठीक है, सिंगल कॉमा स्ट्रिंग यहाँ लिख दिए, और इसको हमने स्पेस दे दिया, डबल इक्वल करके प्लस निशान लगाए और एस टी आर वन करके हमने दे दिए, और ये हमने दे दिए सेमी कॉलन। अच्छा यहाँ सेमी कॉलन भी लगा देते हैं, क्यों? क्योंकि नहीं भी लगाएंगे तो भी चलेगा, पर हम लगा देते हैं, ठीक है। ये हो गया पहला। तो हम एक एक करके रन करा के देखते हैं। यहाँ चलिए ब्राउज़र में देखिए ये हो गया हेलो, हेलो प्रिंट हो गया। दूसरी चीज़ हम इसी प्रकार ले लेते हैं, डॉक्यूमेंट डॉट राइट करके ले लेते हैं नीचे, और एस टी आर टू ले लेते हैं। एस टी आर टू के लिए ये डबल वाली है, ठीक है, डबल को भी हमको प्रिंट कराना पड़ेगा ना, इस प्रकार। चलिए इसको भी रन कराएं तो देखिए डबल वाली यहाँ पर रन हो गई। अब लाइन ब्रेक करना है तो लाइन ब्रेक करना है तो यहाँ पे आप क्या करना पड़ेगा आपको, आ, प्लस डबल कोट के अंदर, हाँ यहाँ पे बी आर और स्लैश लगाए, ये इस प्रकार हमने, ये देखिए हो गया लाइन ब्रेक। आप तीसरी स्ट्रिंग प्रिंट करा देते हैं। तीसरी स्ट्रिंग में क्या है, आ, यहाँ पे एम टी, ठीक है, एम टी लिए, इसको हटा दिए एम टी स्ट्रिंग, और एस टी आर थ्री ले लिए, और अब इसको हम रन कराते हैं तो देखिए एम टी खाली आएगी, ठीक है। इसको भी हम बी आर कर सकते हैं, तो आप कर सकते हैं प्लस लगा के, ठीक है। तो ये हो गया स्ट्रिंग टाइप का, मतलब हम स्ट्रिंग किस प्रकार यहाँ पे डिफाइन करते हैं, स्ट्रिंग कैसे आउटपुट आता है, ये चीज़ आपको पता चल गई। दूसरी चीज़ होती है नंबर। तो नंबर क्या होते हैं, नंबर एक प्रकार का नंबर डाटा टाइप ये जो होते हैं जिसमें हम इंटीजर और फ्लोटिंग पॉइंट दोनों वैल्यू ले सकते हैं। तो कैसे लेंगे, वी ए आर ए लेते हैं तो यहाँ पे ए ले सकते हैं, वी ए आर बी लेते तो फाइव पॉइंट टेन ले सकते हैं फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू, और माइनस वाली वैल्यू भी इसके अंतर्गत ले सकते हैं, या फिर माइनस वाली जो होती है न्यूमेरिक फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू ले सकते हैं। तो आप इनको प्रयोग कर लोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। जैसे देखिए डॉक्यूमेंट, हाँ, पहला हमने लिए document dot write A print कर दिया, यानी कि क्या प्रिंट होगा ए। उसके बाद document dot write B print कर दिए तो क्या प्रिंट होगा five point ten one one zero, और सी प्रिंट करें तो माइनस फाइव, और डी प्रिंट करें तो माइनस फाइव पॉइंट वन जीरो यहाँ पे प्रिंट होगा। अब वन जीरो क्यों नहीं आ रहा, जीरो वो नहीं लेगा उधर, ठीक है, प्रिंट करने पे। तो देखिए यहाँ पे पांचों वैल्यू का यहाँ पे आउटपुट आपको देखने को मिलेगा। बुलियन की अगर बात करें तो बुलियन में ट्रू और फॉल्स बताते हैं, यानी कि दो वैल्यू को स्टोर करता है, या तो ट्रू या फॉल्स। तो वी ए आर ट्रू ले लिए और वी ए आर बी में फॉल्स ले लिए, इस प्रकार भी हम उसको प्रिंट कर सकते हैं। सिंगल वैल्यू यानी कि या तो ट्रू लेगा या तो फॉल्स लेगा। बुलियन, बुलियन जो है एक प्रकार का प्रिमिटिव डेटा टाइप है।
अनडिफाइंड होता है। तो अगर हम ए इस प्रकार से लेते हैं और उसको प्रिंट करते हैं तो आंसर क्या आना चाहिए, अनडिफाइंड। तो ये हमने ऑलरेडी पहले कर कुछ करके देख चुके हैं, तो आप ध्यान दीजिए उस चीज़ को। नल, नल मतलब होता है खाली। तो कैसे, यहाँ देखिए अगर हम ए इक्वल नल लेते हैं और डॉक्यूमेंट डॉट राइट करते हैं, ए बराबर है अनडिफाइंड के, equal to double double dash मतलब डबल बराबर का निशान, यानी कि इक्वल टू ए जो है किसके बराबर है, अनडिफाइंड के। तो सिंपल सी बात, उसमें कोई वैल्यू नहीं है, तो सिंपल सी बात यहाँ पे आंसर क्या आना चाहिए, ट्रू आना चाहिए। आप चाहे तो उपयोग करके देख सकते हैं। देखिए हम यहाँ पे इसको हटा देते हैं, ठीक है, इसको हटा देते हैं और ए इक्वल वी ए आर और ए इक्वल ले लेते हैं नल, क्या ले लेते हैं, नल। और यहाँ हम डिफाइन करते हैं डॉक्यूमेंट, ठीक है, डॉक्यूमेंट डॉट राइट इस प्रकार ले लेते हैं और ए बराबर है अनडिफाइंड के, ठीक है। अब देखते हैं रन करके, इसमें चले जाओ तो देखिए यहाँ ट्रू आ रहा। क्यों आ रहा है, क्योंकि सिंपल सी बात, ए बराबर किसके, अनडिफाइंड के। पर जो एरे है, एरे हम देख लेते हैं, ठीक है। एरे मतलब क्या होता है, एरे जो होता है सेम डेटा टाइप का एक कलेक्शन होता है। जैसे मान लीजिए आपने इंटीजर लिए तो इंटीजर की वैल्यू जो एक साथ है, बहुत सारे वैल्यू को एक ही वेरिएबल में आप रख देते हो तो उसको हम बोलते हैं एरे। और उसको हमेशा यहाँ पे देखिए जो स्क्वायर वाला जो ब्रैकेट आता है, बड़ा वाला ब्रैकेट, इसके अंदर ही लिखा जाता है। और हर वैल्यू को जो है, मतलब देखिए वैल्यू को कॉमा लगा के हम लिख सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं। तो चलिए उपयोग करके देख लेते हैं। पहले आपको यहाँ देखना होगा, जैसे स्क्रिप्ट है V A R A R array का नाम दे दी, इक्वल करके हमने चार वैल्यू ले लिए। और प्रत्येक वैल्यू का एक इंडेक्स होता है। इंडेक्स कहाँ से शुरू होता है, जीरो वन टू थ्री, इस प्रकार से चार वैल्यू है तो थ्री तक जाएगा और इस प्रकार से हम ले सकते हैं। चलिए हम जो है इसको काम करके देखते हैं। यहाँ पे जैसे यहाँ पे हमने इसको हटा देते हैं, V A R A R करके ले लिए, इक्वल करके हमने दे दिए और इस प्रकार से हम ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे सेमीकॉलन से इसको बंद कर दो, जैसे हमने ले लिए one comma two comma three comma four इस प्रकार लिए। और जब हम डॉक्यूमेंट डॉट राइट करते हैं, डॉक्यूमेंट डॉट राइट, तो डॉक्यूमेंट डॉट राइट करते हैं तो क्या आता है, ए आर आर, और अंदर हम ले लेते हैं जीरो और इसको हम प्रिंट कर देते हैं। चलिए इतना प्रिंट करके देखते हैं क्या मिला आपको, वन। और अगर हम इसी प्रकार जो है क्या करते हैं, चार वैल्यू प्रिंट कर देते हैं, ठीक है। जीरो के बदले में क्या कर दो, इंडेक्स आपका जीरो से शुरू होता है, जीरो वन टू थ्री, तीन आ गए। अब हम रन करके देखते हैं, चारों चीज़ आपकी एक साथ आ गई। और बी बी आर टैग लगा देते हैं आप यहाँ प्लस करके, प्लस करके यहाँ पे आप लगा देते हैं क्या, बी आर और स्लैश लगा के बंद कर दो, तो वो लाइन ब्रेक करके नीचे आ जाएगा। तो इस प्रकार भी आप कर सकते हैं, ठीक है। समझ गए ये एरे क्या होती है। एरे मतलब होता है सेम डेटा टाइप का कलेक्शन। आगे हम विस्तार से एरे को भी जानने वाले हैं, ठीक है। तो अभी आप डेटा टाइप के बारे में पढ़ें तो देखिए यहाँ पे आपको वही कोड मिल रहा है और ये आप सेपरेट सेपरेट भी कर सकते हैं, ठीक है।
फंक्शन क्या होता है, फंक्शन जो होता है एक ऑब्जेक्ट डेटा टाइप है, जो यहाँ देख सकते हैं फंक्शन को क्रिएट करने के लिए यहाँ पे फंक्शन कीवर्ड जो कि हम पहले देख चुके हैं, ठीक है। और ब्लॉक होता है एक कंप्लीट रूप से। जैसे हम देखिए फंक्शन एफ यू एन लिखे हमने और ब्रैकेट के अंदर हमने ये लिख दिया और डॉक्यूमेंट डॉट राइट कर दिया और अलग से हम उसको कॉल कर लेते हैं, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं। उसके बाद ऑब्जेक्ट जो होता है data type, object data type होता है, जिसके अंतर्गत ऑब्जेक्ट में मेथड और कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है। जैसे ऑब्जेक्ट के बारे में हम देख सकते हैं नीचे वी ए आर एम्प्लॉय करके लिए इक्वल करके हमने लगाए हैं, करली ब्रैकेट स्टार्ट किए और आई डी को हमने वन दे दिए। नेम में हमने देखिए यहाँ पे कॉलन लगा के क्या दे दिए, रमेश कुमार, और सैलरी में हमने पॉइंट्स में कुछ दे दिए और इसको हमने बंद कर दिए और सेमी कॉलन लगा दिए। फिर डॉक्यूमेंट डॉट राइट एम्प्लॉय नाम से हमने क्या लिए थे, एक ऑब्जेक्ट लिए थे, ठीक है। और डॉट आई डी करके, मतलब एम्प्लॉय के अंदर जो आईडी है डॉट आई डी करके हम उसको बुला सकते हैं, तो क्या प्रिंट होगा, वन। और अगर हम डॉट नेम करके बुलाएंगे तो क्या प्रिंट होगा, राकेश कुमार। और डॉट सैलरी करके बुलाएंगे तो हम अट्ठाईस हज़ार जीरो पाँच हम कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ये आउटपुट आएगा। तो ये चीज़ हम देख देख सकते हैं यहाँ डेटा टाइप। तो देखिए हमने जो है डेटा टाइप के बारे में यहाँ पे पढ़ा है और बहुत सारी चीज़ हमने पीछे भी देख लिया है। इसके बाद हम जो है नेक्स्ट चीज़ें भी यहाँ पे देखने वाले एक एक करके। और यहाँ देखिए आपको कोई भी चीज़ में अगर डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं एक आप नई सीरीज़ शुरू होने वाली एक सप्ताह में जितनी भी कमेंट आएगी, जो डाउट सेशन रहेगा कंप्यूटर से रिलेटेड या अन्य चीज़ों से, उसका मैं लाइव क्लास लूँगा और उसकी टाइमिंग मैं आपको बता दूंगा। और उसके लिए आपको टेलीग्राम में जुड़ना पड़ेगा। टेलीग्राम में आप जुड़ोगे तो टेलीग्राम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ पर सारी सूचनाएँ आपको मिलते रहती है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, उसमें जुड़कर आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेगी। तो आप पढ़ते रहिए, साथ साथ में प्रैक्टिस भी करते रहिए और जो भी आपको दिक्कत होती है उसमें आप कमेंट करते रहिए या फिर टेलीग्राम में आप मुझे पर्सनल मैसेज कर सकते हैं। चलिए अब हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पे ऑपरेटर्स के बारे में। ऑपरेटर्स होते क्या है उसके पहले हम एक चीज़ जान लेते हैं। जैसे कि आप देखिए अगर अपन लेते हैं वी ए आर ए और उसमें देते हैं हम टेन, इसके अलावा हम लेते हैं वी ए आर बी और उसमें देते हैं ट्वेंटी। इसके अलावा इनको हम टोटल करने के लिए एक थर्ड वेरिएबल लेते हैं जिसको हम बोलते हैं सी, ठीक है। और इसमें हम ले लेते हैं ए प्लस बी, ठीक। अब इसको जो है यहाँ आप देखिए आपको कुछ चीज़ें यहाँ देखने को मिल रही है। ये कंप्लीट जो चीज़ है यहाँ पे जो लाइन हम देख पा रहे हैं इसको बोलते हैं एक्सप्रेशन, ठीक है। इसको क्या बोला जाता है, एक्सप्रेशन। अब ये क्या क्या चीज़ यहाँ पे मिलकर बनी है, देखिए यहाँ पे वी ए आर यानी कि आप डिक्लेरेशन जो कीवर्ड है वी ए आर, या फिर इसके बदले में आप एल ई टी ले सकते हैं। दूसरी चीज़ आपको दिख रही है ए, ए क्या है, एक अल्फ़ाबेट है, वो हम जानेंगे, एक वेरिएबल है ये, ठीक है। और दूसरी चीज़ आपको दिख रही है इक्वल का साइन, इक्वल का साइन क्या है, एक सिंबल है, इसी सिंबल को हम यहाँ पर बोलेंगे ऑपरेटर्स, ठीक है। और इसके अलावा आपको एक ऑपरेटर और दिख रहा है, ये असाइनमेंट ऑपरेटर, इसको बोलते हैं इक्वल। इसके अलावा एक ऑपरेटर आपको प्लस दिख रहा है जो क्या कर रहा है, देखिए ए और बी को आपस में जोड़ने का काम कर रहा है। यानी कि हम सिंपल बोल सकते हैं कि ऐसा कोई सिंबल जो क्या करता है, किसी एक्शन को परफॉर्म करता है, उसे हम क्या बोलेंगे, ऑपरेटर।
और ये किस पे, किस पे अपना एक्शन कर रहा है, यहाँ पे ए है बी है, तो ए और बी जो क्या है एक प्रकार के ऑपरेंड है, ठीक है, ये क्या है ऑपरेंड। तो ऑपरेटर और ऑपरेंड को अगर जोड़ दिया जाता है तो कंप्लीट रूप से हमको क्या देखने को मिलती है, हमको देखने को मिलती है एक्सप्रेशन। ये चीज़ आप समझ गए। तो सिंपल हम बोल सकते हैं अगर हम c बराबर a प्लस बी देते हैं तो इसको हम कंप्लीट रूप से एक्सप्रेशन बोलेंगे, जो किस किस से मिलकर बनी है। एक तो ऑपरेंड आपको दिख रहा है, c है, a है, b है, ये तीनों क्या है ऑपरेंड है, और इक्वल का साइन है और प्लस का साइन ये क्या है ऑपरेटर है। तो ऑपरेटर आप समझ गए, ऑपरेटर कोई सिंबल होता है जो किसी एक्शन को परफॉर्म करता है। तो इसी के बारे में हम यहाँ पे विस्तार से जानने वाले हैं, तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले हम एक एग्जाम्पल को हल करते हैं, ठीक है। तो हम स्टार्ट कर लेते हैं सबलाइम टेक्स्ट। सबलाइम टेक्स्ट मतलब जो हमारा टेक्स्ट एडिटर है उसको हम स्टार्ट कर लेते हैं। ऑलरेडी हमारा जो बेसिक कोड है हम पहले से बहुत सारा कर चुके हैं। हम यहाँ से जो अंदर का जो कोड है उसको यहाँ को, यहाँ से हटा देते हैं। तो यहाँ जैसे मैं मान लीजिए यहाँ पे वी ए आर ए लेता हूँ और इक्वल का साइन लगा के हम दे देते हैं टेन। तो देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे जो ए है ये क्या कर रहा है, एक अल्फ़ाबेट है जो कि आइडेंटिफायर है यानी कि वेरिएबल है, और वेरिएबल में हम जो है टेन को स्टोर कर रहा है। अब टेन को स्टोर करने के लिए यहाँ पे क्या यूज़ हो रहा है, यहाँ पे ऑपरेटर यूज़ हो रहा है जो कि प्लस का साइन आप बोल सकते हैं। प्लस का साइन मतलब यहाँ पे देख सकते हैं जो प्लस है वो एक प्रकार का ऑपरेटर है, ठीक है। तो यहाँ हम इसको जो इक्वल है वो ऑपरेटर है और यहाँ पे ए जो है ऑपरेंड है, दोनों से मिलकर हम एक प्रकार से एक एक्शन को परफॉर्म कर रहे हैं जो क्या है एक एक्सप्रेशन बनता है। दूसरी चीज़ अगर हम बोले तो वी ए आर बी लेते हैं और इसको दे देते हैं ट्वेंटी। तो आप देखिए यहाँ पे भी हमको ऑपरेटर की ज़रूरत पड़ी। और थर्ड जो वेरिएबल लेते हैं वी ए आर और सी लेते हैं, इक्वल करके हम ए प्लस बी लेते हैं। तो यहाँ पे एक नेक्स्ट जो ऑपरेटर आया प्लस का, ये क्या कर रहा है, दोनों को जोड़कर सी में स्टोर करने का काम कर रहा है असाइनमेंट ऑपरेटर के अनुसार, ठीक है। और एक हम यहाँ पे स्टेटमेंट प्रिंट कर देते हैं डॉक्यूमेंट डॉट राइट, और ब्रैकेट के अंदर हम सी को प्रिंट कर देते हैं और बाहर आकर ये इसको बंद कर देते हैं। जब हम इसको सेव करेंगे तो हमारे पास में ये जो फाइल है वो कहाँ सेव है आपको पता है, डेस्कटॉप में एक एच टी एम एल का फोल्डर हम बना कर रखे हैं और उसके अंदर जे एस यानी जावा स्क्रिप्ट का और प्रैक्टिस है। जैसे हम इसको ओपन करते हैं तो हमारे पास में थर्टी यहाँ पे नज़र आ जाता है। तो आप समझ गए यहाँ पे ऑपरेटर क्या अपनी भूमिका निभा रहा है। इसके अलावा हम जो प्लस है उसको माइनस भी कर सकते हैं, यानी कि हम देखिए यहाँ पे प्लस के साथ में माइनस भी कर सकते हैं। देखिए ये जो माइनस टेन आ रहा है, क्यों आ रहा है माइनस टेन, आप देख सकते हैं यहाँ पहली वैल्यू जो है टेन में से ट्वेंटी माइनस करें, मान लो हम मैं यहाँ थर्टी कर देता हूँ तो यहाँ पे प्लस टेन आ जाएगा। क्यों आ जाएगा, क्योंकि थर्टी से घटाकर हमने ट्वेंटी को घटाया तो यहाँ पे टेन आ गया है, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें हम इसको मल्टीप्लाई करने की, तो मल्टीप्लाई करने के लिए हम यहाँ पे क्या लगा देते हैं, एस्ट्रिक्स यानी कि स्टार का साइन लगा देते हैं और यहाँ पे ये सिक्स हंड्रेड आ जाएगा। साथ में हम इसको डिवाइड भी कर सकते हैं, तो जैसे डिवाइड के लिए हम यहाँ पे लिखते हैं फोर्टी, फोर्टी लिख देते हैं। फोर्टी में जो है ट्वेंटी का भाग देना है, तो डिवाइड के लिए कौन सा निशान लग जाता है, स्लैश, यानी कि जो डिवाइड का निशान है वो लग जाता है। दो बार यहाँ पे भाग गया। और यदि हम यहाँ पे मॉड्यूल लगा देते हैं, मॉड्यूल मतलब इस प्रकार से, तो ये शेषफल लाएगा, ठीक है। शेषफल कितना आया, जीरो। और यदि हम यहाँ पे लिख देते हैं कितना, फिफ्टी, तो दो बार तो भाग चला जाएगा बीस का, दस बच जाएगा, तो दस यहाँ पे शेषफल आ जाएगा। तो ये क्या हो गया, हमारे एक प्रकार के ऑपरेटर हो गए। तो इन्हीं के बारे में हम यहाँ पे जानने वाले हैं। तो चलिए चल लेते हैं हमारे पीपीटी में। देखिए हाँ, यहाँ ऑपरेटर की जो अलग अलग कैटेगरी आपको देखने को मिलेगी। पहले तो ऑपरेटर देखने को मिलते हैं अर्थमेटिक ऑपरेटर, और यहाँ पे अर्थमेटिक ऑपरेटर को हम देख सकते हैं प्लस माइनस इंटू डिवाइड, ये चार हो सकते हैं। और साथ में हमने एक मॉड्यूल भी देखे हैं जो कि यहाँ पे रिमाइंडर यानी कि शेष फल निकालने का काम कर रहा है, ठीक है। इसके अलावा एक कंपैरिजन ऑपरेटर होते हैं, यानी कि तुलनात्मक जो ऑपरेटर होते हैं उनको हम देखें तो जैसे इक्वल टू, डबल इक्वल लगाते इक्वल टू आता है, ठीक है, ग्रेटर देन और इक्वल टू आ जाता है, लेस देन और इक्वल टू आ जाता है, नॉट इक्वल टू आ जाता है, ठीक है। इस प्रकार से हम जो है इनको यहाँ पर देखने वाले हैं। तीसरे जो कैटेगरी होती है असाइनमेंट ऑपरेटर। असाइनमेंट ऑपरेटर मतलब जो लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड मतलब ए लिखा है और ए के राइट साइड में टेन लिखा है, तो टेन को उठाकर कहाँ रख रहा है, लेफ्ट में, यानी कि जो असाइन करने का काम करते हैं उन्हें बोलते हैं असाइनमेंट ऑपरेटर। अब वो असाइनमेंट ऑपरेटर अलग अलग हो सकते हैं, जैसे सिर्फ इक्वल हो सकता है यानी कि असाइनमेंट ऑपरेटर हो सकता है, प्लस करके इक्वल करने का काम हो सकता है, माइनस करके इक्वल करने का काम हो सकता है, इंटू करके इक्वल करने का काम हो सकता है, डिवाइड करके इक्वल करने का काम हो सकता है। नेक्स्ट जो होते हैं लॉजिकल ऑपरेटर। लॉजिकल ऑपरेटर की अगर बात करूं तो यहाँ देखिए आप लॉजिकल ऑपरेटर तीन देख पाएंगे। एक तो एंड होता है, एंड मतलब ए वाला, ठीक है, एंड मतलब ए वाला यानी कि दो कंडीशन, जैसे ए है और बी है, दोनों के बीच में एंड का निशान लगा है यानी कि दोनों सही होना चाहिए तभी ये ट्रू यहाँ पे देगा। एक होता है और, और डबल और इस प्रकार से लेते हैं तो ये और मतलब या तो ए होगा या तो बी होगा, दो में से कोई भी एक सही होगा तो ट्रू का आंसर यहाँ पे देगा। नॉट इक्वल टू, जब कंडीशन सही है तो वो रॉन्ग मतलब उसको देगा, फॉल्स देगा, और जब कंडीशन गलत है तो उसको ट्रू देगा। तो ये उल्टा काम करता है नॉट ऑपरेटर, तो इनको हम बोलते हैं लॉजिकल ऑपरेटर। नेक्स्ट जो होते हैं बिटवाइज ऑपरेटर। बिटवाइज ऑपरेटर भी आपको देखने मिलेंगे, जैसे आ, ये हैश का, हैश का निशान हो गया एक सिंगल, या कॉमा हम बोल सकते हैं, इनको स्पेशल ऑपरेटर की श्रेणी में भी हम रख सकते हैं। नेक्स्ट लास्ट जो होते हैं कंडीशनल या फिर हम टर्नरी ऑपरेटर बोलते हैं। टर्नरी ऑपरेटर मतलब यहाँ पे जो जैसे देखिए एक ऑपरेंट के साथ यानी कि ए के साथ में अगर प्लस प्लस हम लगा देते हैं क्या कहलाएगा, ये हो जाएगा यूनरी। यूनरी मतलब एक ऑपरेंट के साथ में जो काम कर रहा है, और ए प्लस बी कर लिए यानी कि दो ऑपरेंट के साथ में काम कर रहे हैं यानी कि बाइनरी हो जाएंगे। और इसी प्रकार अगर तीन ऑपरेंट के साथ में काम करें यानी कि उसको हम बोलेंगे टर्नरी, ठीक है। तो टर्नरी ऑपरेटर क्या होगा, एक्सप्रेशन वन, एक्सप्रेशन वन या एक्सप्रेशन टू में से कोई बड़ी है तो ये वाला रन होगा, और नहीं है तो फिर थर्ड जो दिए देते हैं वहाँ पर एक्सप्रेशन उसको रन किया जाता है। तो इसके बारे में अभी हम आगे देखने वाले हैं, ठीक है। चलिए सबसे पहले जो कंडीशन है अर्थमेटिक ऑपरेटर की, जैसे कि हमने अभी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने हल करके देखे हैं। देखिए यहाँ पे प्लस लगाए, माइनस लगाए, इंटू, डिवाइड और मॉड्यूल, ये सभी जो है क्या कहलाएंगे, अर्थमेटिक ऑपरेटर। तो अर्थमेटिक ऑपरेटर जो जोड़ घटाने या गुणा करने की जो गणनाएं करते हैं उनको हम अर्थमेटिक ऑपरेटर बोलते हैं। जैसे कि हम देखें तो प्लस हो गया, माइनस हो गया, यानी कि प्लस मतलब एडिशन, माइनस मतलब सब्सट्रैक्शन, इंटू यानी कि मल्टीप्लिकेशन, डिवाइड यानी डिवीज़न, और जो है मॉड्यूलस, ठीक है, ये रिमाइंडर का काम करता है। जैसे यदि हम यहाँ देखें ए प्लस बी, तो देखिए ए बराबर सिक्स है और बी बराबर थ्री है तो नाइन आएगा। और अगर यहाँ माइनस की बात करें तो थ्री आएगा, ठीक है, माइनस करके। और इंटू की अगर बात करें छः तीन अठारह यानी कि अठारह आएगा। और अगर हम डिवाइड की बात करें तो ये दो आएगा डिवाइड करके। और मॉड्यूल की अगर बात करें तो जीरो आएगा क्योंकि भाग पूरा पूरा चला जा रहा है। तो ये हम देख सकते हैं। इनके प्रोग्राम भी आप एक एक नज़र देख लीजिए, यहाँ पे हमने तो हल करके देख ली हैं। जैसे देखिए वी ए आर करके सिक्स लिए और वी ए आर करके जो बी है, जैसे कॉमा लगा कर हम वेरिएबल को मल्टीप्लाई मल्टीपल जो वेरिएबल है वो एक साथ ले सकते हैं वी ए आर वाली लाइन में। तो यहाँ दे दी हमने दो, सिक्स और थ्री, और सी में ए प्लस बी कर दी, तो आंसर क्या आना है, नाइन। तो डॉक्यूमेंट डॉट राइट से हम यहाँ पे प्रिंट करा सकते हैं। और दो स्ट्रिंग को आपस में जोड़ने के लिए भी मैंने बता चुका हूँ, जब डबल कोट लगाते हैं और उसके बाद में सी हमने प्रिंट करना है तो यहाँ प्लस के साइन से उसको जोड़कर यहाँ पे लिखा जाता है। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं सब्सट्रैक्शन की। सब्सट्रैक्शन मतलब जो एक संख्या है, जैसे मान लो ए है, ए में से अगर माइनस बी करते हैं तो ए की जो वैल्यू है टेन और यहाँ माइनस फाइव, तो यहाँ फाइव आंसर आएगा। जैसे हमने यहाँ दिए सिक्स दिए और थ्री दिए और सी में हमने माइनस करके स्टोर कर लिए, तो यहाँ पे जब सी को प्रिंट करेंगे तो वैल्यू ऑफ सी जो है थ्री आएगा। क्यों? क्योंकि माइनस किया गया है। और अगर मल्टीप्लाई यानी मल्टीप्लिकेशन की अगर बात करें तो गुणा करके यहाँ पे देता है, ये भी एक प्रकार का अर्थमेटिक ऑपरेटर है। जैसे हम यहाँ देखें सिक्स दिए और थ्री दिए, दोनों को मल्टीप्लाई करके सी में स्टोर कर दिए, और यहाँ पे अगर बात करें तो इस सी को प्रिंट करेंगे तो एटीन यहाँ पे नजर आएगा। इसके बाद हम बात करें डिवाइड की यानी डिवीज़न की, तो ये भी अर्थमेटिक ऑपरेटर है जो कि डिवाइड करने का काम करता है। जैसे सिक्स में थ्री का भाग दे रहे हैं तो स्टोर कहाँ हो गया, सी में, और सी को जब हम प्रिंट कराएंगे तो यहाँ पे टू आएगा। और मॉड्यूलस की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको देखने मिलेगा मॉड्यूलस में, जब हम ए में जो है ए में ए मॉड्यूल बी करते हैं तो यहाँ पे जब भाग देने पे जो शेषफल आता है रिमाइंडर वो आता है। अगर मान लो मैं यहाँ पे सात दे देता हूँ तो तीन का भाग दो बार जाएगा और रिमाइंडर क्या बचेगा, एक। तो इस प्रकार से यहाँ पे आंसर आ जाएगा। अभी तो आपका जीरो आ रहा है, आप इसको हल करके देख सकते हैं। नेक्स्ट प्रकार के जो मतलब नेक्स्ट टाइप के जो ऑपरेटर होते हैं वो होते हैं कंपैरिजन, यानी कि एक प्रकार से अगर बोलें तो तुलनात्मक जो ऑपरेटर होते हैं वो हमको यहाँ देखने को मिलते हैं कंपैरिजन ऑपरेटर के रूप में। तो यहाँ पे अलग अलग हो सकते हैं, जैसे इक्वल टू, जब हमको कोई वैल्यू की तुलना करना है, जैसे ए इक्वल टू बी अगर सही है तो आंसर क्या आएगा, ट्रू, और अगर नहीं है तो आंसर आएगा फॉल्स। तो इस प्रकार से ये चीज़ें देखने को मिलती है। ऐसे देखिए यहाँ पे इफ़ कंडीशन आगे हम पढ़ेंगे। इफ़ कंडीशन जो होती है कंडीशनल स्टेटमेंट या कंडीशनल जो कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट होती है, जिसके अंतर्गत हम ए ए और बी हमने जो ली हैं, तो देखिए ए और बी अगर इक्वल टू लगाएंगे इनके बीच में इस प्रकार से तो रिटर्न ट्रू होगा, नहीं तो फॉल्स होगा। और लेस देन का मतलब होता है ए छोटा है बी से, अगर सही है तो रिटर्न ट्रू करेगा और नहीं तो फॉल्स करेगा। और लेस देन और इक्वल टू करेंगे मतलब छोटा है या बराबर है तो उसके लिए अगर सही है तो ट्रू आएगा, नहीं तो फॉल्स आएगा। उसके अलावा ग्रेटर देन यानी कि बड़ा है, तो यहाँ अगर बड़ा है जो ए है वो बड़ा है तो मतलब ट्रू आएगा और नहीं तो फॉल्स आएगा। ग्रेटर देन और इक्वल टू करेंगे, अगर सही है तो ट्रू और नहीं तो फॉल्स। नॉट इक्वल टू मतलब नहीं है, तो देखिए यहाँ पे नॉट मतलब नहीं लगा दिया गया पहले ही, तो यहाँ पे जो फॉल्स मतलब सही होगा तो वो क्या देगा, फॉल्स होगा, और जब फॉल्स होगा तो वो सही देगा। तो चलिए एक एक करके इनको देख लेते हैं। जैसे हम यहाँ पे दो वैल्यू ये ले लिए हमने, यहाँ पे देखिए हम क्या करा देते हैं, ए इक्वल टू बी, और सी को जब प्रिंट कराएंगे तो ए जो है क्या है, बी के बराबर है या नहीं है ये पूछा जा रहा है, ठीक है। तो क्या बोल रहा है, फॉल्स है। क्यों? क्योंकि ए की वैल्यू 50 है और बी की वैल्यू 20 है, तो बराबर है क्या, बिल्कुल नहीं है। और अगर मान लो मैं इसमें बराबर कर देता हूँ, ठीक है, तो बराबर करने के बाद अगर हम रन करें तो देखिए यहाँ ट्रू आएगा। क्यों? क्योंकि बराबर है, ठीक। इसके अलावा हम इसको फिर से कर देते हैं और आप करते हैं ए ग्रेटर देन बी, मतलब ए बड़ा है बी से, तो ये ग्रेटर देन वाला, ठीक है, ट्रू है। और अगर ए ग्रेटर देन बी या बराबर है तो ये भी मतलब बड़ा तो है, ठीक है, बराबर भी रहेगा तो भी यहाँ पे सही बताएगा। और अगर हम इसको कर देते हैं छोटा, ठीक है, ए छोटा है या बराबर बी के, तो ये फॉल्स आएगा। क्यों? क्योंकि छोटा नहीं है, बड़ा है ए। और यहाँ पे सिर्फ लेस देन भी करेंगे तो भी हमारा फॉल्स आने वाला है, ठीक है। इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, हम नॉट का निशान लगा सकते हैं, नॉट, ठीक है। तो देखिए ये यहाँ पे नॉट इक्वल टू कर देते हैं, ठीक है, तो देखिए ट्रू आ रहा है। मतलब यहाँ पे ये ट्रू क्यों आ रहा है, क्योंकि नहीं बोल दिया उसने। तो अब देखिए नहीं बोल दिया यानी कि ये सही है भाई, ये एक दूसरे के बराबर नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे ट्रू आ रहा है। और एक दूसरे के बराबर होते, जैसे मान लो हम बराबर कर देते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी दोनों को कर देते हैं, तो ये फॉल्स आएगा। तो मतलब सही कंडीशन में गलत दिखाएगा, गलत कंडीशन में सही दिखाएगा। क्या मतलब हुआ, नॉट, नॉट मतलब नहीं लगा दिया पहले। तो कंपैरिजन ऑपरेटर में देखिए आप, देखिए यहाँ पे इक्वल टू लगा है, तो ए बराबर है बी के, तो क्या आना चाहिए, ट्रू आना चाहिए। राइट आंसर हमारा ट्रू हुआ, क्योंकि देखिए यहाँ पे हमको संख्या को क्या करना पड़ेगा, सेम करना पड़ेगा, ठीक है। सेम इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे ट्रू तभी आएगा, और अगर संख्या संख्या हम सेम नहीं करेंगे तो ट्रू नहीं आएगा। इसके अलावा लेस देन की अगर बात करें तो ए छोटा है बी से, तो ये क्या है, गलत है। क्यों? क्योंकि ए बड़ा है, तो यहाँ पे फॉल्स आंसर आएगा, ठीक है। इसके अलावा हम बात करें लेस देन और इक्वल टू, मतलब छोटा है या बराबर है, तो जैसे देखिए ए बड़ा है पर यहाँ पे पूछा जा रहा है कि छोटा है या बराबर, तो भी यहाँ पे फॉल्स आने वाला है, जो कि हम अभी ऑलरेडी देख चुके हैं। इसके अलावा ग्रेटर देन की बात करें तो जब ए बड़ा है तो ग्रेटर देन लगाएंगे तो ट्रू आंसर आएगा। जैसे हम देखिए यहाँ पे ट्रू आंसर यहाँ पे आ रहा है।
अब ग्रेटर देन इक्वल टू में भी ट्रू आंसर आएगा, क्यों आएगा, क्योंकि ए ऑलरेडी बड़ा है। तो यहाँ पे देखिए आंसर हमने प्रिंट कराए हैं तो ट्रू आंसर आया है, और अगर बड़ा नहीं रहता तो क्या आता, फॉल्स आंसर आता है, ठीक है, इस प्रकार से। इसके अलावा नॉट इक्वल, नॉट इक्वल मतलब जब बड़ा है तो वो क्या देगा, मतलब जैसे हमने दिए यहाँ पे ए बराबर मतलब नहीं है बराबर बी के, तो सिंपल सी बात है नहीं है, नहीं है मतलब सिक्स और फाइव बराबर थोड़ी है, तो इसलिए यहाँ पे ट्रू आंसर आया। जब हम बराबर कर देते तो फॉल्स आंसर आता, ठीक है। अब बात करते हैं असाइनमेंट ऑपरेटर की। असाइनमेंट का मतलब होता है ए इक्वल बी करते हैं, तो असाइन करके बी को ए में हम पहुंचा रहे हैं, यानी कि असाइन करने का काम कर रहा है। ये प्लस करके भी कर सकते हैं, डिवाइड करके भी कर सकते हैं, इंटू करके भी, माइनस करके भी हम कर सकते हैं। चारों चीज़ से हम यहाँ पे असाइन कर सकते हैं। तो चलिए पहले तो हम एग्जाम्पल यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए यहाँ हम जो है सी को प्रिंट करा रहे हैं, सी में हम क्या स्टोर करने वाले हैं, ठीक है। चलिए हम सी में स्टोर नहीं करते हैं, हम सिर्फ ए को प्रिंट करते हैं यहाँ पे, और ए में हम स्टोर करते हैं ए बराबर बी कर देते हैं। तो ए बराबर बी करें तो नॉर्मली क्या होगा, ट्वेंटी, इसमें अगर हम देखो यहाँ पे सिर्फ ए लेते हैं और ए बराबर बी करते हैं तो क्या आंसर आएगा बताइए आप, ये आएगा ट्वेंटी। क्यों? क्योंकि बी की वैल्यू कहाँ चली गई, ए में। और अगर ए प्लस करके करते हैं तो यहाँ पे देखिए एन एन क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे हमने वैल्यू नहीं दी है, जैसे हम टेन दे देते हैं, ठीक है। अब देखिए ज़रा क्या आ रहा है, थर्टी क्यों आ रहा है, क्योंकि ए में ऑलरेडी टेन था और बी में ट्वेंटी, दोनों को जोड़कर कितना हुआ, जोड़ेगा और फिर असाइन करेगा, तो बी और ए को जोड़ेगा और ए में असाइन करेगा, यानी कि थर्टी आ जाएगा। और अगर हम बात करें माइनस की, घटाएगा फिर लाएगा, तो यहाँ देखिए माइनस टेन आया, क्यों, क्योंकि टेन में से ट्वेंटी घटाया तो माइनस टेन आया, फिर असाइन किया गया है। और अगर हम बात करें गुणा की, चलो इसको ये बड़ी संख्या कर लेते हैं, जैसे यहाँ हम थर्टी कर लेते हैं, ठीक है, और माइनस करके लाएगा तो प्लस टेन ला लेगा, ठीक है। इसके अलावा हम अगर बात करें इंटू करके, इंटू करके असाइन करें तो इंटू करके असाइन कर लेते हैं, सिक्स हंड्रेड यहाँ आ गया। इसके अलावा हम चाहते हैं डिवाइड करके असाइन करें तो डिवाइड करके असाइन करेगा तो वन पॉइंट फाइव, क्योंकि देखिए ट्वेंटी का जब हम भाग देंगे थर्टी में तो एक बार जाएगा, फिर दूसरी बार दशमलव रखे पाँच बार चला जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारे असाइनमेंट ऑपरेटर। आगे चल के हम एक एक करके जान लेते हैं। यहाँ पे देखिए असाइनमेंट ऑपरेटर जैसे ए इक्वल बी करे तो ए की वैल्यू कहाँ चली गई, बी में, मतलब जो बी की वैल्यू है वो ए में चली गई। इसके अलावा प्लस करके असाइन करना है, यानी कि देखिए ए में ऑलरेडी टेन है और प्लस करेगा किसको, बी में जो वैल्यू है ट्वेंटी, प्लस करेगा और फिर असाइन करेगा, यानी कि थर्टी यहाँ पे आंसर आ गया था। इसके अलावा माइनस की बात करें तो जैसे मान लो इसमें हमने थर्टी रखे हैं और इसमें ट्वेंटी, तो माइनस करें तो माइनस टेन आया और टेन करके ए में वो पहुंचा देगा। उसके बाद इंटू की बात करें तो थर्टी और ट्वेंटी कितना हो जाएगा, सिक्स हंड्रेड, यहाँ इंटू करके सिक्स हंड्रेड ए में अप्लाई कर देगा और प्रिंट भी करेगा, ठीक है। इसके अलावा हम बात करें किसकी, डिवाइड की, तो जैसे थर्टी यहाँ लिए और यहाँ ले लेते हैं हम टेन, तो डिवाइड करने के बाद कितना आ रहा है, थ्री, तो यहाँ पे थ्री स्टोर हो जाएगा। तो ये हमने देख लिए। देखिए आप यहाँ देख सकते हैं, जैसे हम देखें ए में हमने लिए टेन और बी में हमने ए को दे दी है, तो मतलब क्या आया, टेन आ गया। और अगर यहाँ देखिए हम लेते हैं यहाँ पे बी में ए में ले लेते हैं टेन और बी में ले लेते हैं फिफ्टीन, तो दोनों में जोड़कर वो यहाँ पे असाइन करेगा, तो टेन और फिफ्टीन कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव। तो ए में क्या आ गया, ट्वेंटी फाइव आ गया। ए को जब हम प्रिंट कराएंगे ट्वेंटी फाइव यहाँ पे आंसर आ जाता है। दोनों की वैल्यू कितनी है, टेन और फिफ्टीन है। दोनों को जब माइनस करके लाएंगे तो यहाँ पे माइनस फाइव आएगा, क्योंकि टेन में से फिफ्टीन गया यानी कि माइनस फाइव आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, इसके अलावा इंटू करने की बात हुई तो टेन और फिफ्टीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन फिफ्टी यहाँ पे आंसर आएगा। तो इंटू करेगा और फिर असाइन करेगा, ये आपका यहाँ पे देखने को मिलेगा असाइनमेंट ऑपरेटर मल्टीप्लिकेशन वाला। फिर डिवीज़न की अगर बात करें तो यहाँ पे देखिए, मान लो इसके बदले में हम और कोई संख्या ले लेते हैं, तो ये तो डिवाइड करेगा तो छोटी संख्या है, मान लो हम यहाँ पे एक सौ पचास ले लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे पहले डिवाइड करेगा, जो यहाँ पे मान लीजिए एक सौ पचास है और यहाँ पे फिफ्टीन है, तो इसको डिवाइड करेगा इसमें और आंसर क्या जाएगा टेन। अभी इसके अनुसार आंसर क्या आ रहा है, जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स। ठीक है, अब बात आती है लॉजिकल ऑपरेटर की। लॉजिकल मतलब जहाँ कोई लॉजिक फिट होता है, जैसे मान लीजिए हम ए बड़ा है बी से और यहाँ पे हम दो सिंबल लगाते हैं, एंड का सिंबल है, और बी छोटा है, मतलब ए छोटा है बी से और बी बड़ा है ए से, इस प्रकार लगाते हैं, तो क्या आना चाहिए, ट्रू, यानी कि दोनों ही कंडीशन हमारी सही होना चाहिए। इसके बदले में अगर हम यहाँ पर लगा लेते हैं ए छोटा है बी से और, और मतलब अथवा, और बी बड़ा है ए से, तो जब ये कंडीशन में से कोई भी एक कंडीशन सही रहेगी तो क्या आएगा, ट्रू, और नहीं तो फॉल्स देगा। एक और होता है नॉट ऑपरेटर. ठीक है, तो तीनों को हम उपयोग करके देखेंगे। जैसे देखिए इसको बोलते हैं लॉजिकल एंड, इसको बोलते हैं लॉजिकल और, और इसको बोलते हैं लॉजिकल नॉट. ठीक है, तीन ऑपरेटर मिलकर यहाँ पे क्या बनते हैं, लॉजिकल ऑपरेटर बनते हैं। ठीक है, तो यहाँ देखिए सबसे पहला दिया है एंड। एंड क्या होता है, जब एक्सप्रेशन जैसे दोनों दो से अधिक एक्सप्रेशन हमने दिए, मतलब दो से अधिक कंडीशन दी है, जैसे ए छोटा है बी से और बी बड़ा है ए से, दोनों में से दोनों ही सही रहेगी तो आंसर हमारा ट्रू आएगा, नहीं तो क्या आएगा, फॉल्स आएगा। चलो रन करके देखते हैं इसको। जैसे ए जो है क्या है, बड़ा है, थर्टी आ गया वहाँ पे, और बी जो है ट्वेंटी आ गया। तो जब हम यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे अंदर हम इसको क्या कर लेते हैं, अंदर ही रन कर लेते हैं। ठीक है, तो ए, चलिए यहाँ पे हम जो है एक वेरिएबल लेते हैं सी, और सी में हम स्टोर कराते हैं ए बड़ा है किससे, बी से, और बीच में लगा देते हैं एंड, और बी छोटा है किससे, ए से। तो जब दोनों कंडीशन हमारी सही रहेगी तो हमारा आंसर यहाँ पे ट्रू आना चाहिए। ठीक है, ये देखो ट्रू आया। मान लो हम एक कंडीशन को क्या कर देते हैं यहाँ पे, जैसे इसको कर देते हैं हम गलत, जैसे बी बड़ा कर दिए दूसरे में और पहले में ए को बड़ा कर दिए, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा। ठीक है, ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी। पर इसके बदले हम यहाँ पे लगा देते हैं क्या, ये वाला ऑपरेटर, कौन सा वाला, लॉजिकल और ऑपरेटर। तो हम यहाँ पे पाएंगे ट्रू आया, क्योंकि इनमें कंडीशन होती है कि कोई भी एक यहाँ पे सही होना चाहिए, तो आपका जो है राइट आंसर यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, इसके बदले में हम यहाँ पे एक चीज़ और लेते हैं, जैसे ये देखिए ए बड़ा है बी से, है बड़ा ऑलरेडी, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे हम इसको ब्रैकेट में लिखते हैं और सामने हम लगा देते हैं नॉट. ठीक है, तो यहाँ पे फॉल्स क्यों आया, क्योंकि ए बड़ा है बी से और नहीं है बोल दिया पहले ही, यानी कि ये नॉट ऑपरेटर है, तो इसलिए क्या आया है, फॉल्स आया है। और अगर हम कर देते हैं क्या, छोटा, तो अब क्या आना चाहिए, अब ट्रू आना चाहिए। क्यों आएगा ट्रू, क्योंकि नहीं है ए बड़ा बी से, तो इसलिए क्या है, सही बात है, नहीं है मतलब नहीं है। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे ये तीन जो है लॉजिकल ऑपरेटर की श्रेणी में यहाँ पे आते हैं। तो पहला भी हमने देख लिए, और ऑपरेटर भी हमने देख लिए। देखिए ए टेन और बी फिफ्टीन करे हैं, और यहाँ पे हम जो है और लगा के इसको देखे थे। ठीक है, और यहाँ पे डबल डंडी लगती है। नॉट ऑपरेटर भी हमने यहाँ पे देख ली हैं। तो देखिए ये जब ट्रू होता है तो फॉल्स रिटर्न करता है और फॉल्स होता है तो ट्रू रिटर्न करता है। तो इस प्रकार से हम देखिए जो ऑपरेटर है वो कंप्लीट रूप से यहाँ पे देख ली हैं। आई होप सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर दिया करो। कमेंट जो भी रहेगी एक सप्ताह की, उसके लिए मैं एक लाइव सेशन लाने वाला हूँ हर सप्ताह। ठीक है, जितने भी कंप्यूटर की वीडियो मैं डालता हूँ उसमें जो भी कमेंट्स आती है उनसे संबंधित जो भी डाउट आपके रहेंगे उसका मैं एक टाइमिंग बता दूंगा, उसमें लाइव सेशन लेंगे आपके डाउट क्लियर करने के लिए, जिसमें आपको भी काफ़ी अच्छा लगेगा। ठीक है, और जो भी कमेंट आती है उनको भी हम सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, चलिए अब हम पढ़ने वाले यहाँ पे कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट के बारे में। कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट होती क्या है, पहले तो हम जान लेते हैं स्टेटमेंट होती क्या है। जैसे मान लीजिए हमने वी ए आर ए लिखे हैं, ठीक है, और उसको दे दी है वैल्यू टेन। ठीक है, उसके अलावा हमने वी ए आर बी लिखे हैं, उसको दे दिए वैल्यू ट्वेंटी। उसके बाद हमने लिखे सी इक्वल, मतलब यहाँ पे भी हमने वी ए आर लगाया, C equal A plus B, और यहाँ पे हमने इनको जोड़कर लिख दिए। उसके बाद हमने लिखे हैं डॉक्यूमेंट डॉट राइट और ब्रैकेट में हमने लिखे हैं सी को प्रिंट कर दिया और ये लिख दिए। तो ये कंप्लीट क्या है, ये कंप्लीट एक स्टेटमेंट मानी जाती है। यानी कि स्टेटमेंट क्या है, सीक्वेंस में हमने वेरिएबल लिया एक, दूसरा वेरिएबल लिया बी, तीसरा वेरिएबल लिया सी, दोनों में जोड़कर प्लस कराया, उसके बाद डॉक्यूमेंट डॉट राइट करके हमने उसको जो है प्रिंट कर दिए। यानी कि जो फ्लो, जो कंट्रोल का जो मतलब जो हमारी स्टेटमेंट है उसका फ्लो कैसा है, सीधा सीधा सीक्वेंस हो रहा है। यदि मान लें हम इसको कंट्रोल करना चाहें, कंट्रोल मतलब हम पहले जो है यहाँ बीच में से कोई स्टेटमेंट को प्रिंट कर दें, इसके बाद कुछ कंडीशन सही हो तो फिर ऊपर आए, या फिर ऐसे हम कहीं से भी उसको जो है मूव कर सकते हैं। तो इन सभी को कंट्रोल करने के लिए, यानी कि जो स्टेटमेंट है इसके फ्लो को कंट्रोल करने के लिए जिन स्टेटमेंट का उपयोग किया जाता है उन्हें बोलते हैं कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट। तो ये दो प्रकार की होती है, कौन कौन सी? एक तो लूपिंग होती है। मान लीजिए हम बार बार कोई काम करना चाहते हैं, जैसे हमने लिए हैं एक से लेकर दस तक हमको गिनती प्रिंट कराना है, तो हमारी फर्स्ट कंडीशन क्या है, एक है, और लास्ट कंडीशन है टेन। तो हम एक बाउंड्री सेट कर दी कि टेन तक जो है जब तक कंडीशन पूरी ना हो तब तक वो राउंड जो है चलते रहे, यानी कि हमारी जो कंडीशन है एक से लेकर दस है। तो ये कंडीशन कब खत्म होगी, जब वो दस के बाद हो जाएगा, यानी कि ग्यारह में पहुँचेगा तो कंडीशन एंड, यानी कि हमारा जो स्टेटमेंट है वो एंड हो जाएगी, ठीक है। तो इन सभी को हम जो है एक प्रकार से लूपिंग बोलते हैं। दूसरी होती है कंडीशनल। कंडीशनल का मतलब होता है जैसे शर्त के अनुसार, यानी कि जैसे इफ़ है, इफ़ एल्स की बात करें, या फिर हम नेस्टेड इफ़ की बात करें, या एल्स if, if else या एल्स इफ़ की बात करें, नेस्टेड जो है लेडर स्टेटमेंट, इसके अलावा हम स्विच की बात करें, तो ये सभी क्या है, ये सभी कंडीशनल में आती है। तो हम देख लेते हैं एक एक करके दोनों को। पहले तो मैंने बताया लूपिंग। लूपिंग का मतलब होता है जैसे इसके अंतर्गत फॉर लूप आती है, फॉर लूप का मतलब होता है ये एक ही लाइन में पूरी स्टेटमेंट को लिख देता है। दूसरी आती है वाइल लूप। वाइल लूप का मतलब होता है ये तीन स्टेटमेंट, मतलब तीन लाइन में लिखता है। पहले तो होती है वेरिएबल इनिशियलाइज होता है, जैसे वेरिएबल ए लिए इसको जीरो दे दिए, उसके बाद हमने कंडीशन लगाया वाइल करके, ठीक है, उसके बाद हम उसको इंक्रीज करते हैं, यानी कि इंक्रीमेंट लगाते हैं। और फॉर लूप में जो तीनों चीज़ें वो एक साथ आ जाती है। तीसरी जो चीज़ है डू वाइल लूप आता है। डू वाइल लूप का मतलब होता है जैसे मान लो हमने ए को दे दी है एलेवन और कंडीशन बाद में लगी है वाइल के अंतर्गत, ए बड़ा नहीं होना चाहिए किससे, ए बड़ा नहीं होना चाहिए किससे, दस से, ठीक है। मतलब ये कब तक रन होगा, जब तक कि दस तक ना पहुंच जाए या दस से छोटा रहे। तो अगर ए यहाँ इलेवन भी है तो डू के अंतर्गत उसको प्रिंट कर लिया जाएगा, यानी कि गलत कंडीशन है तो भी एक बार प्रिंट कर लिया जाएगा। पर यदि ए को जीरो देते हैं तो वो नाइन तक तो प्रिंट करेगा ही। ये मतलब वाइल जैसा ही है, परंतु ये थोड़ा सा चेंज है। तो तीनों देखने को मिलेंगे इसके अंतर्गत, लूपिंग के अंतर्गत। और कंडीशनल की अगर बात करें तो कंडीशनल में आपको देखने मिलेंगे इफ़, ठीक है, इफ़ के बाद मिलेगा इफ़ एल्स, ठीक है, उसके बाद मिलेगा नेस्टेड इफ़, यानी कि एक इफ़ के अंतर्गत दूसरा इफ़, और फिर मिलेगा लेडर स्टेटमेंट, उसके बाद मिलेगा स्विच केस, ठीक है। तो ये चार पांच चीज़ें इसके अंतर्गत मिलेगी। इसके अलावा ब्रेक भी होता है, ठीक है, और एक कंटिन्यू भी होता है। तो ये सभी किसके अंतर्गत मिलेगी, कंडीशनल स्टेटमेंट के अंतर्गत मिलेगी। तो हमने देखिए यहाँ कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट के अंतर्गत दो चीज़ें देखें, एक तो लूपिंग और एक कंडीशनल। तो एक एक करके पहले हम देख लेते हैं। पहले देखते हैं लूपिंग के बारे में। तो लूपिंग स्टेटमेंट यानी कि ये जो है जैसे हमने एक से लेकर दस तक अगर कोई काम करने को बोले हैं तो ये उस चक्र को पूरा करते रहेगा जब तक कि दस ना पहुंच जाए। तो लूपिंग मतलब बार बार लूप चलते रहना, ठीक है। तो यहाँ देखिए इसके अंतर्गत आपको पहले हम वाइल लूप देखेंगे, फिर डू वाइल लूप देखेंगे, फिर फॉर लूप देखेंगे। तो तीनों जो है एक एक जैसे ही काम करते हैं, पर थोड़ा सा चेंज है तीनों में, ठीक है। इसमें थोड़ा सा चेंज है, फिर इसमें थोड़ा सा चेंज है, और यहाँ पे एक लाइन में हम सारी चीज़ें दे देते हैं। तो पहली चीज़ हम देखते हैं वाइल लूप के बारे में।
वाइल लूप का मतलब क्या है, लूप एक विशिष्ट नंबर तक जो है स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करता है। मान लीजिए हमने एक से लेकर दस तक दिए हैं, तो एक क्या है, स्टार्टिंग पॉइंट है, और यहाँ दस क्या है, एक विशिष्ट नंबर है, तो विशिष्ट नंबर तक जो स्टेटमेंट है उसको रन करेगा। तो ठीक है, जो लूप है। पर यहाँ वाइल लूप की अगर बात करें तो वाइल लूप जो है कंडीशन ट्रू होती है, जब तक कंडीशन ट्रू होती है इसका मतलब है कि ए छोटा है कब तक, दस तक, तो ये कंडीशन क्या है, ये ट्रू है। और अगर ये कंडीशन गलत हो जाती है, देखिए यहाँ जो है कंटिन्यू चलता रहेगा, परंतु कंडीशन अगर गलत हो जाती है तो एंड हो जाएगा। ठीक है, तो वही बात यहाँ बोली जा रही है कि कंडीशन ट्रू होती है तब तक स्टेटमेंट को बार बार एग्जीक्यूट करता है, और जब कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो ये एग्जीक्यूशन जो है स्टॉप हो जाता है। जैसे हम यहाँ पे एक डायग्राम से समझते हैं, जैसे लूपिंग स्टार्ट हुई, ठीक है, तो ये वाइल लूप है, तो यहाँ कंडीशन लगाई गई, कंडीशन लगाई गई मतलब वाइल इस प्रकार लगा है, ए छोटा है कब तक, जब तक कि दस तक ना पहुँच जाए, तो क्या होगा, डॉक्यूमेंट डॉट राइट होगा, क्या ए को प्रिंट करेगा वो बार बार, और यहाँ पे ए को प्लस प्लस करेगा, यानी कि प्रत्येक बार प्रिंट करेगा, यानी कि पहली बार जीरो प्रिंट किया, ए हमने जीरो दी है तो दूसरी बार वो वन प्रिंट करेगा, तीसरी बार टू प्रिंट करेगा, ऐसे प्लस प्लस करके वो अगला प्रिंट करते जाएगा। और जब कंडीशन ए मतलब जो है ए बड़ा हो जाएगा, यानी कि ए जो हो जाएगा अभी तो दस से छोटा है, परंतु जैसे दस पहुँचेगा तो कंडीशन हमारी स्टॉप हो जाएगी। यानी कि देखिए यहाँ पे ट्रू वाली कंडीशन दी है, यानी कि जब तक यहाँ देखिए ए बार बार प्रिंट होगा, यानी कि बार बार वो है इस चक्र को घूमते जाएगा ये वाला, और जैसे ही वो दस पहुँचेगा तो ये फॉल्स कंडीशन यानी कि लूपिंग स्टार्ट हो, मतलब एंड हो जाएगी, ये लूप जो है एंड हो जाएगा। ठीक है, तो जैसे हम एग्जाम्पल के तौर पर भी यहाँ समझते हैं, उसको एग्जीक्यूट करके भी देखेंगे। जैसे सिंटेक्स की बात करें, सिंटेक्स का मतलब होता है प्रारूप। प्रारूप अब आप बताएं, जैसे प्रारूप मतलब कोई भी चीज़ को बनाने से पहले हम उसके रूपरेखा या स्ट्रक्चर तैयार करते हैं, तो ऐसे ही यहाँ पे एग्जांपल देखने से पहले हमको प्रारूप मतलब सिंटेक्स देखना होता है। तो यहाँ वाइल यानी कि कंडीशन देना होता है, फिर स्टेटमेंट यहाँ पे रन होती है वाइल की, ठीक है, जो भी होता है वहाँ document dot write A plus plus सारी चीज़ें। इसका सोर्स कोड देख लेते हैं, स्क्रिप्ट, ये तो सारी चीज़ हम पहले देख चुके हैं। हम यहाँ देखते हैं वी ए आर आई ली हमने, आई को दे दिए जीरो, और जीरो को हमने देखिए यहाँ पे देख लिए जो आई है, आई कब तक छोटा रहेगा, जब तक कि दस तक ना पहुँच जाए, ठीक है, मतलब दस से छोटा हो तब तक वो आई रन होगा, ठीक है। और डॉक्यूमेंट डॉट राइट में वैल्यू आई की हमने प्रिंट कर ली, वी आर लगा लगा के उसको नीचे कर लिया, आई को प्लस प्लस कर लिए। चलिए एग्जाम्पल रन करके देखते हैं। हम स्टार्ट करते हैं सबलाइम टेक्स्ट। ये सबलाइम टेक्स्ट हमने स्टार्ट किए और यहाँ आप देख सकते हैं हमने पहले से एक कोड लिख कर रखा है जिसमें देखिए आपको सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है। ये मैं हटा देता हूँ यहाँ से। देखिए जो चीज़ें हमारी बेसिक चीज़ें हैं वो लिखी हुई है। स्ट्रक्चर आप पहले से बना चुके होंगे। हम स्क्रिप्ट के अंतर्गत आते हैं और सिर्फ क्या लिखते हैं, वी ए आर ए लिख लेते हैं हम और ए को दे देते हैं जीरो, ठीक है। और यहाँ हम दे देते हैं वाइल, और वाइल को ब्रैकेट में देते हैं ए कब तक छोटा है, जब तक कि टेन तक ना पहुँच जाए, ठीक है। और नीचे आएंगे, यहाँ से हम क्या करेंगे, डॉक्यूमेंट डॉट राइट, ठीक है। ये डॉक्यूमेंट डॉट राइट लिखे और ब्रैकेट में लगा के हमने कर दिए वैल्यू ऑफ ए कर दो, या फिर हम सिर्फ ए कर सकते हैं, ठीक है। और प्लस करके एक बी आर लगा देते हैं। बी आर क्यों लगा देते हैं, क्योंकि प्रत्येक के बाद जो है इसको ब्रेक करना चाहिए, ठीक है। और ए को कर देते हैं हम प्लस प्लस, ठीक है। इतना करने के बाद हम इसको जो है रन कराते हैं। हमारी जो फाइल है कहाँ सेव होगी, ये डेस्कटॉप पर एच टी एम एल के अंतर्गत जावास्क्रिप्ट में प्रैक्टिस पेज जो है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जीरो से लेकर नाइन तक प्रिंट कर दिया है। और जैसे यहाँ पे हमारी कंडीशन जो होती है देखिए फॉल्स होती है, मतलब यहाँ पे एक अब तक छोटा है जब तक कि दस तक ना पहुँच जाए, मतलब दस से छोटा रहे तब तक, ठीक है। मतलब एक अब तक प्रिंट होगा जब तक कि दस से छोटा है, दस के ऊपर जैसे पहुँचता है या दस के बराबर पहुँचता है तो हमारी जो लूप है वो बाहर हो जाएगा, यानी कि एंड हो जाएगा। ये चीज़ हमको देखने को मिली कहाँ पे, इसमें वाइल लूप में। आई होप ये समझ में आ गया होगा। जैसे हम यहाँ देखें इस प्रकार से भी हम लिख सकते हैं। देखिए डबल कोट के अंदर इधर सामने लिखने तो वैल्यू ऑफ आई इज़ या ए इज़ लिख सकते हो, उसको प्लस मैंने पहले बता चुका हूँ, दो स्ट्रिंग को आपस में जोड़ने के लिए हम जो है प्लस का साइन लगाते हैं। और जैसे एच टी एम एल के टैग यूज़ करना तो उसको डबल कोट के अंदर जैसे कि वैसे लिख देते हैं, ठीक है। और स्ट्रिंग हमारी इच्छा अनुसार प्रिंट कराना तो उसको डबल कोट में जैसे कि वैसे लिख देते हैं। बाकी जो वैल्यू हमको प्रिंट कराना है, जो कैलकुलेशन वाली, उसको बिना डबल कोट के लिखते हैं और ये प्लस लगा के दो स्ट्रिंग को आपस में जोड़ लिया जाता है। तो हमको इस प्रकार से आउटपुट मिलेगा। Value of I is zero, उसके बाद यहाँ सीक्वेंस में चलेगा तो नाइन, यानी कि टेन पहुँचेगा तो लूप एंड हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो था वाइल लूप। अब बात करते हैं डू वाइल लूप की। तो डू वाइल लूप होता क्या है? डू वाइल लूप जब तक कंडीशन ट्रू होती है तब तक स्टेटमेंट को बार बार एग्जीक्यूट करता है, और जब कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो तब एक बार स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करता है। जैसे मान लीजिए ए को हम जीरो देते हैं तो ये तो रन करेगा, परंतु हम ए को पहली बार में इलेवन दे देते हैं और कंडीशन में हम लगाते हैं ए कब तक छोटा है जब तक कि दस के बराबर ना पहुंच जाए, ठीक है। मतलब दस के बराबर पहुंच जाता है तो कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, ठीक है। तो ये एक बार कंडीशन जो गलत होती है उसको भी रन कराएगा। जैसे यहाँ शुरू में भी अगर रन कराए तो एक बार करेगा, बाद में भी जो एक बार करके देखता है, ठीक है। तो इसके लिए देखो यहाँ स्टार्ट लूप करेंगे, डू वाइल लूप है ये, ब्लॉक बिना कंडीशन के पहले रन हो जाएगा और अगर कंडीशन ट्रू है तो ये बार बार जो है यहाँ पे मतलब एग्जीक्यूट करते रहता है, और जब कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो नीचे जाकर लूप एंड हो जाता है। तो इसका एग्जांपल देखिए यहाँ पे, पहले तो सिंटैक्स है डू, मतलब डायरेक्ट, जैसे मान लो ए को हमने दे दी है जीरो या फिर इलेवन, तो वो एग्जीक्यूट कर देगा डायरेक्ट। फिर उसके बाद इंक्रीमेंट करेगा, इंक्रीमेंट करने के बाद बाद में जब ब्रैकेट एंड हो जाएगा तो वाइल कंडीशन को लगाएगा, यानी कि ए छोटा है टेन से, ये इस प्रकार की कंडीशन यहाँ पे लगेगी बाद में जब एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक है। तो हम कोड देखते हैं, जैसे वेरिएबल आई को हमने जीरो दिए, डू करके हमने डायरेक्ट उसको प्रिंट कर दिए, फिर प्लस कराए और फिर उसके बाद नीचे लाकर हमने वाइल को, वाइल आई छोटा है कब तक, जब तक कि दस तक ना पहुंच जाए। तो इस प्रकार से हमारी कंडीशन यहाँ पे रन होगी। चलिए हम इसको कोड से रन करा के देखते हैं।
तो हम यही चेंज करते हैं, मतलब हम डायरेक्टली ये कंडीशन को यहाँ से उठा लेते हैं, डू करें और डू करके हमने जो है ये देखिए ए को प्रिंट कर दिए, और यहाँ आके हम लेते हैं बाइल, और बाइल लेने के बाद देखिए इस प्रकार से हम जो है यहाँ पे ये ले लेते हैं, ठीक है। एक अब तक छोटा है, मतलब चेंजेस क्या हुए, वाइल की जगह हम डू आ गया और directly same to same print यहाँ पे देखने को मिलेगा डॉक्यूमेंट डॉट राइट, और यहाँ पे हम देख सकते हैं वाइल नीचे लगा है, तो हम इसको रन करके देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे रिफ्रेश करके देखिए, देखिए कोई चेंजेस नज़र नहीं आ रहा है, परंतु यदि हम यहाँ पे 11 लेते हैं, ठीक है, 11 या 10, तो देखो उसको प्रिंट करेगा, मतलब गलत कंडीशन है तो एक बार तो प्रिंट करेगा, सही है तो वो नहीं करेगा, सही है तो उसी प्रकार चलेगा जैसे कि वाइल लूप चलता था, ठीक है। मतलब यहाँ 11 है, जबकि हमारी कंडीशन क्या है, हमारी कंडीशन है कि ए छोटा है कब तक, जब तक कि 10 तक ना पहुँच जाए। पर एक बार उनने प्रिंट कर दिया, बाद में जब प्रिंट कर दिया यहाँ पे, तब आकर उनने कंडीशन को यहाँ पे चेक किया, तो मतलब लूप हमारा एंड हो चुका है, ठीक है। तो वाइल और डू वाइल में अंतर आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं एक लूप और है, फॉर लूप। तो फॉर लूप क्या है, फॉर लूप एक जो लूप दिया है नंबर, मतलब एक स्टेटमेंट को रिपीट होता होता रहता है, मतलब एक जो स्टेटमेंट हमने दी है, जैसे 1 से लेकर 10 तक हमको गिनती प्रिंट कराना है, तो वो लूप जैसे वाइल लूप में होता था वैसे ही यहाँ पे होते रहता है। तो यहाँ हम देख सकते हैं फॉर लूप का जो सिंटेक्स है उसकी अगर बात करें तो फॉर लगता है, इनिशलाइजेशन होता है, यानी कि वेरिएबल आई यहाँ पे 0 दिया जाता है, फिर कंडीशन लगती है आई कब तक छोटा है, जब तक कि 10 न पहुँच जाए, और उसके बाद आई को आई या ए को प्लस प्लस किया जाता है, ठीक है। तो इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट यहाँ देखने को मिलता है, और अंदर जो है फॉर स्टेटमेंट को रन किया जाता है। तो जैसे यहाँ पे हम देखें तो यहाँ पे हमको देखने मिलेगा फॉर लूप जो है स्टार्ट होता है, वेरिएबल इनिशियलाइजेशन होता है, फिर कंडीशन चेक की जाती है, कंडीशन अगर ट्रू है तो यहाँ पे देखिए हमको देखने मिलता है ये लूप की बॉडी होती है, और यहाँ और ये कंडीशन हमारी चलते रहती है जब तक कि कंडीशन हमारी जो है ट्रू ट्रू रहती है, और जैसे ही फॉल्स हुई तो यहाँ पे लूप एंड हो जाता है। तो इसके एग्जांपल देखिए, इसके अंतर्गत हमको तीन चीज़ें देखने को मिली, कौन कौन सी, एक तो इनिशियलाइजेशन देखने को मिला, और उसके बाद हमको देखिए कंडीशन देखने मिली, और इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट देखने को मिला। तो इनिशियलाइजेशन मतलब क्या होता है, ए बराबर जीरो दिए यानी कि इनिशियलाइज कर दिए, ठीक है, लूप स्टार्ट हो गया। कंडीशन दिए यानी कि ए छोटा है कब तक, टेन तक, तो ये कंडीशन हो गई। और इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट का मतलब होता है ए प्लस प्लस, इसका मतलब है कि इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट या फिर ए माइनस माइनस हम दे सकते हैं। तो हम उल्टी गिनती प्रिंट कराए या सीधी कराए, दोनों हम यहाँ पे करा सकते हैं फॉर लूप के माध्यम से, और वाइल और डू वाइल तीनों के माध्यम से, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। फॉर फॉर के अंदर देखिए ये लिए हमने इतना, तो ये इनिशियलाइजेशन हो गया, ये कंडीशन हो गई, और ये हो गया इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट, और अंदर हमने प्रिंट कर दी आई की वैल्यू। चलिए एग्जाम्पल हल करके देखते हैं इसका।
यहाँ हम सभी चीज़ों को हटा देते हैं ये, ठीक है। हम क्या लेते हैं फॉर, और फॉर के अंतर्गत हमको डायरेक्टली ये देखिए बना बनाया भी मिल जाता है जो बॉडी है, ठीक है इसकी। तो हम यहाँ से इसको जो है वेरिएबल आई लिए, आई को हमने दे दिए जीरो, ठीक है। आई कब तक छोटा है, यहाँ छोटा कर दिए, आई यहाँ से छोटा कर दिए जब तक कि दस तक ना पहुँच जाए, और आई माइनस माइनस की जगह आई प्लस प्लस कर दो, ठीक है। और यहाँ अंदर आके हम कर देते हैं क्या, इस प्रकार से यहाँ पे ये हमने करे, और यहाँ पे आके हम इसको प्रिंट कर देते हैं, ठीक है। ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गई, यहाँ देखिए इसको हटा देते हैं। यहाँ जैसे इतना हमने करे और इतना करने के बाद हम ब्रैकेट स्टार्ट करते हैं, करली ब्रैकेट, और यहाँ लिखते हैं डॉक्यूमेंट डॉट राइट, और ब्रैकेट में लिखते हैं ए पे, हाँ, ए नहीं, आई प्रिंट करा है, और आई में हम प्लस करा के बी आर करा देते हैं। क्या करा देते हैं, बी आर। बी आर मतलब होता है लाइन ब्रेक, ठीक है। ये हमने करा है। और देखिए फिर से देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, वेरिएबल आई लिए यानी कि जीरो इनिशियलाइज हो गया। उसके बाद हमने आई को छोटा करा है कब तक, जब तक कि दस तक ना पहुंच जाए, और आई को प्रत्येक बार में एक प्लस करेगा, ठीक है। और उसके बाद डॉक्यूमेंट डॉट राइट आई को प्रिंट करेगा और बी आर यानी कि लाइन को ब्रेक करेगा। चलिए हम इसको रन करके देखते हैं। तो आप देखिए यहाँ जीरो से लेकर नाइन तक प्रिंट कर दिया है, ठीक है। और यहाँ अगर हम कर देते हैं इसको इक्वल, तो ये क्या करेगा, ये इक्वल यानी कि टेन तक प्रिंट करेगा। देखिए टेन तक प्रिंट करा, दिख रहा है आपको, ठीक है। तो ये चीज़ हमने देखे यहाँ पे फॉर लूप। फॉर लूप में आप देखिए तीनों चीज़ें एक साथ ले ली गई है और अंदर डॉक्यूमेंट डॉट राइट सभी में लिया जाएगा, ठीक है। तो फॉर लूप का मतलब होता है एक निश्चित जो कंडीशन है वहाँ तक वो प्रिंट करेगा, जैसे हमको यहाँ पे आउटपुट नज़र आ रहा है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फॉर लूप। अब जो है नेक्स्ट देखेंगे हम। चलिए तो हम यहाँ पे देखने वाले हैं अब कंडीशनल स्टेटमेंट के बारे में। कंडीशनल स्टेटमेंट होती क्या है, एक जो होती है शर्त के आधार पर यहाँ पे कंडीशन को रन करता है, तो इसलिए इनको बोला जाता है कंडीशनल स्टेटमेंट। तो यहाँ देखिए आपको कुछ विभिन्न प्रकार की कंडीशनल कंडीशनल स्टेटमेंट देखेगी, जैसे इफ़ स्टेटमेंट यहाँ देखेगी, फिर सिंपल इफ़ बोलते हैं। जो पहली जो है इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है सिंपल इफ़. और जो दूसरी है इफ़ एल्स, मतलब इसमें आ, सही आंसर भी आएगा और गलत आंसर भी आएगा। मतलब यहाँ पे सिर्फ क्या आएगा, जो सिंपल इफ़ में सही आंसर, और एल्स इफ़ में जो होगा इसको बोलता है लैडर स्टेटमेंट। लैडर स्टेटमेंट मतलब मल्टीपल स्टेटमेंट है, वहाँ पे ये रन करता है। और एक होता है स्विच केस। स्विच केस का मतलब होता है जैसे कि इफ़ एल्स जैसा ही होता है परंतु थोड़ा सा चेंज होता है, ठीक है। तो ये स्विच केस मल्टीपल स्टेटमेंट यहाँ पे भी देखने को मिलती है।
एक होता है कंटिन्यू और एक होता है ब्रेक। तो कंटिन्यू मतलब किसी विशेष कंडीशन को ये स्किप मार देगा और बाकी कंडी-, कंडीशन को जो है मतलब बाकी जो स्टेटमेंट पूरे को रन कराएगा, और ब्रेक का मतलब वहाँ से ब्रेक कर देगा। तो सभी को एक एक करके हम देखते हैं। सबसे पहली बात होती है सिंपल इफ़ की। तो सिंपल इफ़ होता क्या है, जैसे मान लीजिए कोई कंडीशन हमने दी एक बाउंड्री और उस कंडीशन में अगर राइट आंसर आ रहा है तो प्रिंट करेगा, गलत के लिए कोई चीज़ प्रिंट नहीं करेगा। जैसे मान लीजिए कुछ कुछ चीज़ें होती है, जैसे मान लीजिए आप मूवी देखते हैं तो मनोरंजन होता है, मूवी नहीं देखे तो ऐसा कोई घाटा नहीं होगा, ठीक है। तो इस प्रकार की कंडीशन के लिए हम क्या लगा देते हैं, हम इफ़ लगा देते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम डायग्राम से समझते हैं, ये फ्लो चार्ट से स्टार्ट करें। सिंपल इफ़ कंडीशन लगाए। कंडीशन के लिए यहाँ पे देखिए इसमें जो डायग्राम है यहाँ पे फॉल्स कंडीशन नहीं रहेगी, सिर्फ ट्रू कंडीशन रहेगी बॉडी को, और नहीं है तो वो एंड कर देगा, ठीक है। तो ये देखिए इफ़ सिंपल जो इफ़ है, इफ़ में जब यहाँ कंडीशन ट्रू होती है तब इफ़ स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होता है, और यहाँ पे ये वाला जो है किसके लिए है, इफ़ एल्स के लिए है। कौन सा कंडीशन फॉल्स होती है तो फॉल्स वाला यहाँ पे रन होगा। चलिए मैं एक सिंपल वाला इफ़ जो है यहाँ पे रन करके देखते हैं। ये हमने लिए और यहाँ पे हम ले लेते हैं वी ए आर करके हमने ले लिए क्या, हाँ, एक वी ए आर करके एज लिए और एज को हमने कर दिए एटीन, ठीक है। और यहाँ इफ़ लिए अपन हमने और ब्रैकेट लगाए एज, एज बड़ी है बराबर किसके, एटीन के, तो क्या होना चाहिए, वो होना चाहिए प्रिंट डॉक्यूमेंट, यहाँ पर करें हमने डॉक्यूमेंट डॉट राइट और ब्रैकेट में लगाए यू कैन वोट, मतलब आप वोट डाल सकते हैं, यू कैन वोट, ठीक है। पर एल्स नहीं ली है, ध्यान रखना इस चीज़ को, एल्स नहीं ली है। तो आप देखिए यू कैन वोट, मान लीजिए मैं इसको अठारह से छोटा कर देता हूँ, ये सेवनटीन कर देते हैं, तो अब देखिए आंसर क्या आएगा। अब आंसर कुछ नहीं आएगा, क्यों, क्योंकि गलत नहीं है यहाँ पे। पर यदि मान लो हम एल्स लेते हैं और एल्स के बाद भी हम यहाँ पे ले लेते हैं, मान देख लीजिए यहाँ पे एज बड़ी है बराबर किसके, एटीन के, तो यू कैन वोट, और नहीं है तो डॉक्यूमेंट डॉट राइट में क्या होना चाहिए, डॉक्यूमेंट डॉट राइट यहाँ पर लेना चाहिए you can not vote, you can't vote, you can't vote मतलब आप वोट नहीं डाल सकते। चलिए यहाँ पे देखते हैं, जैसे देखिए सत्रह है तो यू कांट वोट है, और अगर हम सत्रह को कर देते हैं जैसे बीस, बीस मतलब वोट डाल सकता है, ठीक है। ये देखिए यू कैन वोट, तो दोनों कंडीशन रन हो रही। एक और होती है कौन सी, नेस्टेड इफ वाली, तो हम नेस्टेड इफ भी यहाँ पर रन करके देख लेते हैं। हम फिर से लेते हैं वी ए आर करके लेते हैं कंट्री, ठीक है, और कंट्री ले लेते हैं हम इक्वल करके सिंगल कोट में ले लेते हैं, जैसे आई है मतलब आई मतलब इंडिया, ठीक है, और वी ए आर करके एज ले लेते हैं कितनी, एटीन। तो हम दो चीज़ चेक कराना चाहते हैं, कौन कौन सी, एक तो कंट्री रहना चाहिए आई, तो वो जो है वहाँ पर चेक करेगा कि एज कंट्री अगर आई है तो एज चेक करेगा एटीन, और उसके बाद उसकी जो वोटर आईडी है वो बन जाएगी, यानी वोट दे सकता है। और अगर एक कंडीशन भी अगर गलत है तो वो काम नहीं करेगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम देते हैं यहाँ दे दी हमने क्या, कंट्री, कंट्री इक्वल टू क्या होना चाहिए, आई। अब कंट्री इक्वल टू आई है तो क्या होना चाहिए, फिर से एक इफ़ लगना चाहिए और फिर चेक करना चाहिए क्या एज बड़ी है बराबर किसके, 18 के, तब जाके कहीं यहाँ होना चाहिए क्या, ब्रैकेट लग के यहाँ होना चाहिए डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट डॉट राइट और अंदर जाकर वो करना चाहिए क्या, यू कैन वोट. मतलब क्या है, देखिए समझिए, यहाँ पे हमने कंट्री लिए आई, तो कंट्री अगर यहाँ पे आई दे दी अभी, अगर हम और कुछ देंगे तो वो यहाँ पे गलत कर देगा, यानी कि आई है सही में आई है तो अंदर घुसेगी जो स्टेटमेंट, यानी कि स्टेटमेंट अंदर जाएगी और एज चेक करेगा 18, एज भी 18 है तो सही है, तो क्या प्रिंट करेगा, document dot write you can vote. और अगर नहीं है तो ये वाला एल्स रन होगा, कौन सा वाला, हम यहाँ पे दूसरा लिख देते हैं डॉक्यूमेंट डॉट राइट और यहाँ आएगा you can't vote, you can not, you can not vote, ठीक है, ये लिख देंगे। अब ये कब रन होगा, यहाँ हम ये लगा देते हैं, ठीक है, यहाँ भी लगा देते हैं, सेमी कॉलन नहीं भी लगाएंगे चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, पर फिर भी हम लगा देते हैं। तो देखिए अगर कंट्री इंडिया है तो एज चेक करेगा, एज अगर है यू कैन वोट, और अगर कंट्री इंडिया है और एज नहीं है 18 तो क्या प्रिंट करेगा, यू कैंट वोट. और अगर कंट्री भी इंडिया नहीं है, यानी मान लो हम पी दे देते हैं, कोई दूसरी कंट्री से आया है, ठीक है, तो ये जो लूप है इफ़ वाली, ये कंडीशन तो अंदर जाएगा ही नहीं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लेंगे बाहर एल्स, और बाहर एल्स लेके हम लिखेंगे डॉक्यूमेंट डॉट राइट और क्या करेंगे, इनवैलिड कंडीशन। इनवैलिड कंडीशन यानी कि जब कंट्री इंडिया ही नहीं है तो इंडिया के अंतर्गत एज क्यों चेक की जाएगी, वोटर आईडी बनेगी नहीं, पहले तो उसको यहाँ की नागरिकता लेना पड़ेगा, तब कहीं जाके एज चेक की जाएगी। तो आखिरी में देखिए यहाँ पे अगर कंट्री इंडिया नहीं है तो समझ लो इनवैलिड कंडीशन यहाँ पे रन होगी। चलिए पहले हम देख लेते हैं, आई दे देते हैं पहले और उसके बाद 18 दे देते हैं, तो कंडीशन कौन सी रन होना चाहिए, यू कैन वोट. चलिए यहाँ पर रन करके देखते हैं, यू कैन वोट आ रहा है। और अगर हम 18 के अलावा दे देते हैं 17, जैसे यहाँ दे दी हमने 17, तो अब देखिए यू कैन नॉट वोट, मतलब जब 18 नहीं है तो यू कैन नॉट वोट. और जब आई को दे देते हैं हम पी, यानी कि दूसरी कंट्री, आई नहीं है यानी कि पी मतलब दूसरी कंट्री है, ठीक है, तो यहाँ पे ये इनवैलिड कंडीशन आना चाहिए, ठीक है। देख लेते हैं यहाँ पे दूसरी दे देते हैं और यहाँ कंट्री उनने चेक कराया चलिए यहाँ पे देखिए हम अगर कंट्री दूसरी देते हैं, ठीक है, कंट्री दूसरी दिए, इसका मतलब है यहाँ देखिए JavaScript में सिंपल जो अगर इक्वल टू लगाना है तो हमको डबल जो इक्वल के साइन है वो लगाना पड़ता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना, जैसे हम सिंपल अगर एक इक्वल लगा देते हैं तो यहाँ पे एक पे काम नहीं चलेगा, दो पे काम चलेगा। तो हमने अभी देखिए कंट्री कौन से दिए हैं, आई नहीं है, पी है, ठीक है। तो हम सेव कर देते हैं और यहाँ पे रन करके देखिए, रन करके हम देखेंगे तो देखिए इनवैलिड कंडीशन दिखा रहा है, ठीक है। और अगर हम आई दे देते हैं, यहाँ पे आई है और यहाँ पे कर देते हैं 18, ठीक है, मतलब कंडीशन दोनों सही है तो यू कैन वोट, ठीक है। और अगर 18 भी है और अगर कंडीशन दूसरी कर दी, जैसे दूसरी कंट्री का है तो इनवैलिड कंडीशन। तो हमारी देखिए तीनों कंडीशन रन हो गई, मतलब इक्वल लगाने के लिए, बराबर करने के लिए आपको डबल इक्वल के साइन लगाना पड़ता है, इक्वल टू, यही यहाँ JavaScript में रन होता है, बाकी दूसरी लैंग्वेज में सिंगल इक्वल से काम चल जाता है। तो यहाँ देखिए हमने कंट्री चेक किए, एज चेक किए, दोनों हैं तो यू कैन वोट, और अगर एज नहीं है तो यू कैन नॉट वोट, और अगर कंट्री भी नहीं है तो ये इनवैलिड कंडीशन। तो ये हो गया हमारा कौन सा, ये हो गया नेस्टेड इफ, ठीक है। अब हम इसमें चलते हैं हमारी पीपीटी में। तो देखिए सिंपल इफ़ में हमने क्या करे थे, सिंपल इफ़ में सिर्फ हमने देखिए आ, हम यहाँ दूसरा एग्जांपल ली, ए बराबर टेन, बी बराबर फिफ्टीन, तो ए बड़ा है, ए छोटा है बी से, ए छोटा है बी से, यानी कि A is less than B, तो राइट आंसर ये सही हो जाएगा। और अगर गलत है तो गलत के लिए यहाँ पे स्टेटमेंट नहीं दी गई है, ठीक है, तो ये आंसर आपका आ जाएगा। इफ़ एल्स में क्या होगा, स्टार्ट करें, इफ़ कंडीशन लगाए, अगर सही है तो ये वाली रन होगी और गलत है तो ये एल्स वाली रन होगी, ठीक है, यहाँ आप देख सकते हैं। तो देखिए सिंटैक्स इफ़, यहाँ पे स्टेटमेंट रन होगी, सही है तो, और गलत है तो ये वाली रन होगी, ये चीज़ हम देख चुके हैं, ठीक है। इफ़ एल्स जो है यहाँ पे देखिए दो कंडीशन हम देख सकते हैं, ए बड़ा है मतलब ए बराबर टेन है और बी बराबर फिफ्टीन है, तो यहाँ देखिए क्या लिखा है, ए बड़ा है बी से, तो क्या होगा, ये वाली कंडीशन रन होगी, और नहीं है तो ये वाली कंडीशन। तो अभी देखिए ए बड़ा है क्या, ए बड़ा नहीं है, मतलब ये वाली कंडीशन रन नहीं होगी, कौन सी रन होगी, ये वाली, यानी कि A is not greater than B, मतलब ए बड़ा नहीं है बी से। तो देखिए A is not greater than B, क्यों, क्योंकि पंद्रह यहाँ पे बड़ा है टेन से, यानी ठीक है बी बड़ा है। तो अब देखते हैं else if statement. Else if statement क्या है, तो देखिए यहाँ कंडीशन होती है, तो कंडीशन बहुत सारी हो सकती है। इफ़ कंडीशन लगाए, अगर ट्रू है तो ये स्टेटमेंट रन होगी, न अगर फॉल्स है तो दूसरी एल्स इफ़ कंडीशन चेक करेगा, अगर सही है तो रन होगा, ठीक है, एंड होना ही है जाकर, ठीक है, रन होने के बाद फिर अगर नहीं है ये वाली गलत है तो ये वाली रन होगी, ठीक है, इसको सही करा तो ये रन होगी, नहीं है तो फिर एल्स वाली स्टेटमेंट रन होगी। तो इसका एग्जाम्पल देखिए, ठीक है। चलिए इसको पहले हम हल कर लेते हैं। मैं ये सारी चीज़ हटा देता हूँ, नए से अपन करते हैं, ये हटा दिए और यहाँ लिए अपन ने वेरिएबल हाँ, पी करके, वेरिएबल पी करके हमने ले लिए सिक्सटी या सेवेंटी फाइव, ठीक है। और हमने यहाँ इफ़ चेक करा है और यहाँ लिखे पी बड़ा है बराबर किसके, सेवेंटी फाइव के। तो अंदर क्या आना चाहिए, हमने परसेंट चेक करा है, परसेंट चेक करा है यानी कि आ, क्या आना चाहिए, document dot write A grade, ठीक है, ए ग्रेड हमने कर दिए और यहाँ पे हमने जो है अगला ले लिए, ठीक है। उसके बाद हमने अगर ये गलत है, मतलब सिंपल सी बात है, अगर पचहत्तर से बड़ा नहीं है तो क्या होगा, छोटा होगा, छोटा होगा तो कहाँ से होगा, तो p बराबर फिर से चेक किए हमने, p बराबर p बड़ा है या बराबर है किसके, सिक्सटी के, तो फिर क्या होना चाहिए, फिर होना चाहिए डॉक्यूमेंट डॉट राइट और यहाँ ब्रैकेट में आना चाहिए, क्या ब्रैकेट में आना चाहिए बी ग्रेड, ठीक है, इस प्रकार ले सकते हैं। नीचे गए तो एल्स इफ फिर लिए और ब्रैकेट लगाए और यहाँ लिखे अपन ने पी, मतलब पी को फिर से चेक कराना किससे, पी बड़ा है या बराबर है किसके, हाँ फिफ्टी के, तो अब क्या आना चाहिए, अब सी ग्रेड आना चाहिए, document dot write, document dot write और यहाँ लिखे अपन ने सी ग्रेड। और जब ये वाली कंडीशन भी गलत है तो एल्स में हो जाना चाहिए क्या, document dot write no grade, no grade मतलब सी के बाद कोई ग्रेड नहीं है, यानी कि ग्रेड नहीं है, सिर्फ पास है, ठीक है। तो ये हो गई हमारी क्या, मल्टीपल कंडीशन, यानी कि अगर ये वाला सही है तो ये रन होगी, नहीं तो ये वाला सही है तो ये रन होगी, नहीं तो ये वाला सही है तो ये रन होगी, ठीक है। और अगर कुछ नहीं सही है, मतलब ऊपर की चारों कंडीशन सही नहीं है, तो ये एल्स वाली कंडीशन रन हो जाती है। तो अभी हमने कौन सा परसेंट दिए, पचहत्तर, ठीक है, पी बराबर पचहत्तर, तो कौन सी रन होनी चाहिए, पहली, देखो ए ग्रेड। और अगर हम दे देते हैं पचहत्तर से लेके सौ के बीच में, नब्बे भी दे देते हैं तो भी कौन सी रन होगी, ए ग्रेड। और अगर हमने साठ पैंसठ देते हैं, ये दे दिए हमने ये सिक्सटी फाइव, ठीक है, देखिए बी ग्रेड, या फिर इसके अलावा हम दे देते हैं फिफ्टी फोर, ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ये रन होगा सी ग्रेड। और यदि हम दे देते हैं फोर्टी फाइव, ठीक है, तो यहाँ पे ये नो ग्रेड रन होगा। तो आप देखिए यहाँ पे हमने चारों चीज़ें यहाँ पे देख ली हैं रन होकर, मतलब एक ही जो वैल्यू है उसको बार बार चेक किया जाए है। जब बार बार इतनी सारी कंडीशन लगती है तो यहाँ पे हमारा यूज़ होता है एल्स if statement, इसको बोला जाता है लैडर स्टेटमेंट। क्या बोला जाता है, लैडर स्टेटमेंट। तो आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, हाँ सॉरी, यहाँ पे हाँ, यहाँ पे हमने देखिए ये वाला देखें एल्स if statement, तो इसके लिए भी आप यहाँ देखिए इस प्रकार से भी हम जो है मल्टीपल एल्स if लगा सकते हैं ऐसे, और हम परसेंट वाला भी लगा सकते हैं। अब बात करते हैं स्विच केस की। स्विच केस क्या है? स्विच केस भी एल्स if जैसा होता है, जैसे हम स्विच एक्सप्रेशन लगाते हैं और यहाँ देखिए केस वन में अगर चेक करें तो ट्रू आता है तो ये स्टेटमेंट रन होती है और ब्रेक हो जाता है, ठीक है, बाद में एंड हो जाता है। नहीं तो अगर ये स्टेटमेंट गलत होती है, ठीक है, तो नीचे वो एक एक करके ऐसे चेक करते जाएगा और डिफ़ॉल्ट है, मतलब इनमें से कोई भी सही नहीं है तो डिफ़ॉल्ट वाली रन हो जाएगी। तो इसके लिए यहाँ पे देखिए सिंटैक्स आपको देखने मिलेगा, case condition statement break, case condition statement और ब्रेक, इस प्रकार से चलते रहता मल्टीपल के लिए। तो हम यहाँ पे लगाएंगे देखिए V A R date, new date करके लेंगे, वी ए आर डेट में गेट डे करेंगे। चलो इसको रन करके देखते हैं हम, डेट मतलब डे निकालने का काम करेंगे। यहाँ हम कर देते हैं वी ए आर डेट और इक्वल करके न्यू डेट करते हैं, ठीक है। अब आप देखिए यहाँ पे आपको दो चीज़ें ध्यान रखना है, जैसे डेट है तो डेट के लिए कैपिटल डी आया है तो आपको कैपिटल डी लिखना ही पड़ेगा, क्यों? क्योंकि वो ऑटोमेटिक बनी हुई है, ठीक है। उसके बाद वी ए आर डे है तो ये अपनी इच्छा अनुसार ले रहे हैं हम, तो यहाँ पे गेट डे, ठीक है, मतलब यहाँ पे डेट के साथ करना पड़ेगा, मतलब डेट और गेट और डी को कैपिटल इस प्रकार, और यहाँ पे हम लिखना पड़ेगा इस प्रकार, ठीक है। तो देखिए आप ध्यान रहे कि जो चीज़ कैपिटल है उसको कैपिटल ही लिखना है। देखिए मैं यहाँ दिखा देता हूँ, यहाँ देखिए डी, डी मतलब डेट का डे कैपिटल है डी, और जो डे है डे का भी डी कैपिटल है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखे हमने, और अब लगाना हमको स्विच केस, ठीक है। स्विच में हमको लिखना है डे, ठीक। इस प्रकार हमने डे लिखे और अब हमको कंडीशन को शुरू करना है। तो इस प्रकार हमने कंडीशन को शुरू करे तो देखिए जब कंडीशन शुरू होगी तो यहाँ पे केस जीरो आएगा, केस क्या आएगा जीरो, और कॉलन लगेगा, और उसके बाद आपको लगाना है document dot write. Document dot write में आपको प्रिंट करना है क्या, टुडे इज़. अब टुडे इज़ क्या है, टुडे इज़ क्या प्रिंट करेगा, जो जीरो है तो उसके लिए यहाँ देखिए क्या प्रिंट करेगा डबल कोट में, जब जीरो आंसर आएगा, मतलब देखिए यहाँ हमने डेट वेरिएबल लिए एक, और डेट में क्या रख दिए, जो करंट डेट है, ठीक है, मतलब जो भी डेट हमने रखे हैं वो डेट किस में चली गई, इसमें, और जो डेट है डेट में से हमने निकाल लिए डे, और डे कहाँ चला गया, स्विच में। अब स्विच में अगर जीरो है तो समझ लेना क्या है, जीरो का मतलब जो, जो वीक स्टार्ट हुआ है उसका, यानी कि टुडे इज़ संडे, मतलब आज क्या है, संडे है, इस प्रकार से ये प्रिंट करेगा और लास्ट में ले जाकर क्या कर देगा, ब्रेक कर देगा, ठीक है। तो एक कंडीशन हुई, मतलब केस अगर जीरो है तो document dot write today is Sunday और ब्रेक कर दिया। अब अगर इसके बाद क्या होगा, ये कंडीशन रिपीट होते जाएगी, अगर वन है तो क्या होगा, डॉक्यूमेंट डॉट राइट और क्या हो जाएगा, टुडे इज़ मंडे, इस प्रकार से होगा। अब ये कंडीशन अगर है तो रन हो जाएगी और बाद में क्या हो जाएगी, ब्रेक। फिर अगर ये नहीं है तो केस क्या होगा, जीरो, और फिर क्या होगा, डॉक्यूमेंट डॉट राइट और टुडे इज़ टुडे इज़ ट्यूसडे, इस प्रकार से आएगा। और अगर ये कंडीशन भी रन हो जाती है तो ब्रेक करेगा, और नहीं है तो केस अगला वाला रन होगा, केस थ्री क्या होगा, ये ट्यूसडे तक हो गया, यानी कि अब केस अगर थ्री है तो क्या होगा, केस अगर थ्री है तो वेडनेसडे रन होगा, ठीक है, टुडे इज़ वेडनेसडे, ठीक है। अच्छा, अब वेडनेसडे भी नहीं है, मान लो वेडनेसडे भी नहीं है, चलो ये तो रन हो जाता तो ठीक है, ब्रेक है, वेडनेसडे नहीं है तो क्या होगा, केस फोर होगा, केस फोर होगा तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट डॉट राइट ब्रेक क्लिक करे, मतलब यहाँ अपन ने करे ब्रैकेट में और यहाँ लिखे टुडे इज़ थर्सडे, इस प्रकार से, ठीक है। और अगर ये यहाँ पे ये रन हो जाता है तो इसके बाद ये ब्रेक होता है, फिर केस क्या आएगा, केस फाइव आएगा और डॉक्यूमेंट डॉट राइट और हमने करे डबल कोट के अंदर टुडे इज़ फ्राइडे, ठीक है। एक और बचा है, हाँ, एक ब्रेक करे और ये सेमीकोलन लगाए, फिर केस सिक्स करे, केस सिक्स करे, डॉक्यूमेंट डॉट राइट और ब्रैकेट लगाए, यहाँ डबल कोट के अंदर हमने लिख दिया क्या, टुडे इज़ सैटरडे, फ्राइडे के बाद क्या आएगा, सैटरडे, टुडे इज़ सैटरडे यहाँ लिखे हमने, और इसको भी क्या कर दिए, ब्रेक, ठीक है, इस प्रकार कर दिए। अब एक बात बताइए, जब छः कंडीशन पूरी हो गई तो देखिए यहाँ छः कंडीशन पूरी हो जाती तो क्या आएगा, डिफ़ॉल्ट, और डिफ़ॉल्ट में हम लिखेंगे डे इज़ नॉट फाउंड, ठीक है, तो हम लिख देंगे डिफ़ॉल्ट, ठीक है। डिफ़ॉल्ट आपको कैपिटल स्मॉल ध्यान में रखकर करना है, और डॉक्यूमेंट डॉट राइट और डे इज़ नॉट फाउंड, इस प्रकार लिख के आप एंड कर दीजिए। देखिए समझे क्या, जितनी कंडीशन होती है उसके लिए हमने यहाँ देखिए जीरो है तो जीरो के लिए क्या कर लिए, टुडे, मतलब पहले तो डेट निकाल के हमने डेट में रखे, उसके बाद इसके अलावा आप परसेंट भी ले सकते हैं यहाँ पे, अल्फ़ाबेट, वॉवल और सिम जो कंसोनेंट है उनको भी चेक करा सकते हैं स्विच के द्वारा। डेट हमने लिए डेट में डाल दिए और डेट से गेट डे करके हमने डे को स्विच में रख दिए। और अगर डे होता है जीरो, मतलब केस में डे के अंदर अगर होता है जीरो तो संडे, वन होता तो मंडे, टू होता तो ट्यूसडे, थ्री होता तो वेडनेसडे, और फोर होता है तो थर्सडे, फाइव तो फ्राइडे और सिक्स है तो सैटरडे। अगर इनमें से कोई भी वैल्यू नहीं है तो क्या होगा, डे इज़ नॉट फाउंड. चलिए रन करके देखते हैं।
आज है वेडनेसडे, तो हम देख सकते हैं यहाँ पे हमको देखने को भी मिलेगा वेडनेसडे, ठीक है। जो आज की तारीख है उसके अनुसार देखें तो वेडनेसडे हमको देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये सभी केस यहाँ पे करंट डेट के अनुसार वो चेक करेगा, ठीक। तो चलिए हम जो है इसको देख लेते हैं। यहाँ पे आपको देखने को मिला, ये एग्जांपल भी आपको देख सकते हैं, यहाँ पे इसको रन करके देख सकते हो। फिर कंटिन्यू एंड ब्रेक को देखते हैं। तो कंटिन्यू जो है, देखिए स्टेटमेंट का इस्तेमाल कुछ स्टेटमेंट को स्किप करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ कंटिन्यू ये सिंबल है और यहाँ देखिए फॉर लूप लगाया हमने कंप्लीट, और उसी के अंदर मतलब हमने लगा दिए क्या, एक अंदर जो है नेस्टेड टाइप इफ लगा दिए, आई बराबर आई इक्वल टू सेवन है तो क्या करेगा, स्किप कर देगा, फिर उसके बाद कंटिन्यू करेगा, ठीक है। और बाद में डॉक्यूमेंट डॉट राइट हमने कर लिए। चलिए इसको रन करके देखते हैं। यहाँ हमने इसको हटा दिए, एग्जाम्पल हटा देते हैं यहाँ से, और यहाँ लिखते हैं हम क्या, फॉर फॉर कराए, वी ए आर करके हमने ए लिए और ए को कर दिए हमने जीरो, ठीक है। और वी ए आर करके मतलब जो ए है, ए कब तक छोटा है, जब तक कि टेन तक ना पहुंच जाए, ठीक है। और ए प्लस प्लस कर दिए, ठीक है। यहाँ हमने शुरू करे और ए अब इफ़ इफ़ लगाए और ए बराबर है किसके, सेवन के, ठीक है। तो अंदर फिर लगाना हमको डॉक्यूमेंट डॉट राइट और ब्रैकेट में लगाना है स्किप्ड, ठीक है। स्किप्ड कर दिए यहाँ पे और प्लस करके हमने लिख दिए ए को, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है। इस प्रकार से हम इसको कर देते हैं और लाइन ब्रेक करना पड़ेगा, ठीक है, यहाँ पे, और हम लाइन ब्रेक भी कर देते हैं, बी आर करके इस प्रकार से बी आर करके लाइन ब्रेक कर देते हैं, ठीक है। और बाद में हम जो है बाहर निकलते हैं तो डॉक्यूमेंट डॉट, चलिए यहाँ पे हम कंटिन्यू भी कर देते हैं, कंटिन्यू वाली कर रहे हैं, ठीक है। तो कंटिन्यू भी लिख देते हैं यहाँ पे इसके जस्ट नीचे कंटिन्यू, और बाहर निकल के जो लगा है मतलब हमारा करली ब्रैकेट, उसके बाहर निकल के हम डॉक्यूमेंट डॉट राइट करके ब्रैकेट लगा के ए को प्रिंट कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे प्लस करके हम बी आर लिख देते हैं, बी आर क्यों, क्योंकि लाइन ब्रेक होना चाहिए। चलिए बाहर निकल के हम इसको रन करते हैं। अब रन करके देखिए ज़रा, देखिए हमने कंटिन्यू मतलब जब आई ए की वैल्यू सेवन है तो स्किप्ट कर दे और बाद में फिर कंटिन्यू करते हैं। मतलब क्या है, जो वैल्यू के सामने हम दे रहे हैं, जो वैल्यू की हम कंडीशन लगा रहे हैं और कंटिन्यू कर रहे हैं, मतलब वो वैल्यू बस स्किप कर देगा यहाँ पे और बाद में सारी वैल्यू को वो रन कर देगा। पर ब्रेक में ऐसा नहीं होता, तो ये ब्रेक में क्या होगा, वो फाइनली वहाँ से ब्रेक कर देगा। तो हम इसके लिए कंडीशन लगा के देखते हैं। देखिए यहाँ पे क्या लगा है, वाइल कंडीशन लगा है, वाइल लगा है, डॉक्यूमेंट डॉट राइट आई करे हैं, आई प्लस प्लस कर दियो और आई की वैल्यू जो है बराबर हो गई है टेन के, तो ब्रेक कर दे, ठीक है।
इफ़ करके, ठीक। चलिए हम चलते हैं यहाँ पे फिर से कंडीशन के अंतर्गत और इन सभी को हटा देते हैं, ठीक। तो यहाँ हमने वी ए आर करके ले लिए ए और ए को दे दिए हैं जीरो और हमने लगाए हैं वाइल, वाइल को कर दिए ए कब तक छोटा है जब तक कि ट्वेंटी तक ना पहुँच जाए, ठीक है। और अंदर हमने कर दिए डॉक्यूमेंट डॉट राइट और यहाँ हम कर देते हैं आ, किसको, ए को प्रिंट कर देते हैं और प्लस करके यहाँ पे बी आर को ब्रेक, ऐसा ब्रेक लगा देते हैं। और अंदर आकर हम करते हैं, देखिए इसी के अंदर हमको लिखना है आई प्लस प्लस, यानी कि ए प्लस प्लस लिखना है, ठीक है, इस प्रकार से। और यदि इफ़ है, इफ़ आई मतलब ए बराबर है किसके, टेन के, तो क्या होना चाहिए, अंदर आकर वो क्या कर देना चाहिए, अंदर उसमें आकर वो ब्रेक कर देना चाहिए। क्या कर देना चाहिए, ब्रेक। जैसे हमने लूपिंग में देखे हैं, मतलब जो ब्रेक देखे थे स्विच केस में, तो इस प्रकार से कर देना चाहिए, ठीक है। चलिए इसको रन करके देखते हैं, हमने कहाँ तक दी है, ए ट्वेंटी तक प्रिंट होना चाहिए, नाइनटीन तक, पर बीच में हमने लगाया है ए जो है बराबर आ गया है टेन के, तो ब्रेक कर दे। चलिए देखिए यहाँ नाइन तक बस प्रिंट करा है, यानी कि टेन तक आ गया है, तो वो ब्रेक कर देगा। क्यों? क्योंकि हमने ब्रेक लगाया है। तो ब्रेक और कंटिन्यू में क्या अंतर मिला, ब्रेक और कंटिन्यू में मिला कि कंटिन्यू जो है जहाँ कंटिन्यू लगाते हैं वहाँ पे उस नंबर को बस स्किप कर देगा और ब्रेक जो है वहाँ से फाइनली जो है एंड कर देगा, ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हैं ब्रेक का एग्जाम्पल और इसके पहले हमने जो कंटिन्यू का एग्जाम्पल देखे। आई होप ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। तो दोनों चीज़ हमने यहाँ पढ़ ली, कौन कौन सी चीज़ें, एक तो पढ़ ली है लूपिंग, ठीक है, और एक पढ़ ली है कंडीशनल स्टेटमेंट। दोनों चीज़ आपकी यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। आप इन दोनों का उपयोग अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। आपको जो भी कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट कर दिया करो। मैं सभी चीज़ों का एक लाइव सेशन या डाउट सेशन लेने वाला हूँ लाइव, तो उसमें आपको काफ़ी आसानी होगी हर सप्ताह, ठीक है। तो जो भी कमेंट आएगी उनको लेकर, जो भी मतलब जिनका आंसर बताने लायक मुझे लगेंगे, तो उनको मैं जो है लाइव के माध्यम से आपको डिस्कस करूँगा, ठीक है। चलिए अब हम पढ़ने वाले हैं जावास्क्रिप्ट के अंतर्गत फंक्शंस के बारे में। फंक्शंस होते क्या है, जैसे मान लीजिए आप किसी काम को बार-बार करते हो, यानी कि कोई काम करने के लिए आप बार-बार कोई भी जो इंस्ट्रक्शन है या कोई भी जो स्टेटमेंट है बार-बार लिखना चाहते हो, ठीक है। तो देखिए ऐसी जो स्थिति में अगर देखें तो हमको जब बार-बार कोई चीज़ें लिखना पड़ता है या बार-बार वही काम करना पड़ता है, तो ऐसे स्टेटमेंट के कलेक्शन को हम नाम दे देते हैं एक फंक्शन का, यानी कि उसको जो है फंक्शन बनाकर रख देते हैं। तो फिर क्या करना पड़ता है, बार-बार उसको लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती, हम उसको सिर्फ कॉल करना पड़ता है। यानी कि जो फंक्शन का नाम है, जैसे मान लीजिए हमने सैंपल नाम से एक फंक्शन बनाया, उस फंक्शन को सिर्फ हम कॉल कर लेंगे उस नाम से। तो क्या होगा, उसके अंदर लिखी गई जितनी भी स्टेटमेंट है या जो भी हमने इंस्ट्रक्शंस लिखे वो एक बार कॉल करने पर यहाँ पर इनहेरिट हो जाएगी या कॉल हो जाएगी या एग्जीक्यूट हो जाएगी। तो ऐसे ही ऐसी स्थिति में क्या होता है, हमारे समय का जो यानी कि समय खूब काफ़ी बच, बचत हो जाती है और बार बार हमको ये सारी चीज़ें लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती, यानी कि हमारे जो काम है काफ़ी आसानी से हो जाता है। तो चलिए इसी के बारे में हम देखने वाले हैं, कुछ फंक्शंस देखते हैं, यानी फंक्शन में काम करने देखते हैं। अच्छा, फंक्शन दो प्रकार के होते हैं, एक तो लाइब्रेरी फंक्शन होते हैं और एक होते हैं user defined function. Library function वो होते हैं जो कि कोई भी लैंग्वेज या किसी भी जो प्रोग्रामिंग भाषा है उसके साथ में इनबिल्ट होते हैं, यानी कि बेसिक काम करने के लिए। अब यूज़र चाहता है कि उसके अलावा भी कुछ फंक्शन जो है उसकी ज़रूरत, मतलब उसकी ज़रूरत इतने में पूरी नहीं हो रही, तो वो ज़रूरत के हिसाब से अपनी इच्छा अनुसार कुछ अप, अपने मैनुअली यानी कुछ कस्टम्स वर्क करने के लिए यहाँ पे फंक्शंस को डिफाइन कर लेता है, तो उन्हें बोलते हैं यूज़र डिफाइंड फंक्शन। चलिए हम यहाँ देखते हैं JavaScript के अंतर्गत फंक्शंस होते क्या है। तो देखिए यहाँ देखिए फंक्शंस, ये जो स्टेटमेंट है एक समूह होता है, स्टेटमेंट का एक समूह होता है, यानी कि बहुत सारी स्टेटमेंट का एक जो ग्रुप है उसको हम फंक्शंस बोलते हैं यहाँ पे। और फंक्शंस की ज़रूरत कहाँ पे होती है, जहाँ हम फंक्शन डिफाइन करते हैं उसके बाद उसको कॉल किया जाता है। यानी फंक्शन कब ज़रूरत पड़ती है फंक्शन की, फंक्शन की ज़रूरत तब पड़ती है जब हमको कोई काम बार बार रिपीटली करना पड़ता है, तो उसके लिए हम यहाँ पे फंक्शन को डिफाइन कर देते हैं। तो फ़ायदे क्या क्या हो सकते हैं, फंक्शन में लिखा गया जो कोड है बार बार लिखना नहीं पड़ता, ठीक है। फंक्शन प्रोग्रामर के समय स्क्रिप्ट की जो स्पेस है, यानी कि बार बार जो बहुत सारा जो स्पेस हो जाता है वेब पेज में, उससे बचत कराता है, यानी कि सिर्फ हम फंक्शन को एक कॉल कर लेते हैं तो इतनी सारी स्टेटमेंट हमारी एक बार में यहाँ पर एग्जीक्यूट हो जाती है। बड़े स्क्रिप्ट को छोटे छोटे फंक्शन में विभाजित किया जा सकता है। अगर स्क्रिप्ट में एरर आ जाए तो उसे आसानी से निकाला जा सकता है, क्योंकि जब कोड कम रहेंगे तो एरर ढूंढना भी काफ़ी आसान होगा। जहाँ पर ज़रूरत हो वहाँ एक फंक्शन, एक ही फंक्शन को बार बार यूज़ किया जा सकता है, यानी कि फंक्शन डिफाइन करने के बाद हम बार बार कहीं भी उसको आसानी से यूज़ कर सकते हैं। ये चीज़ हमको देखने को मिलती है फंक्शन के अंतर्गत। इसके बाद हम अगर बात करें तो देखिए फंक्शन कैसा होता है। तो फंक्शन की अगर बात करें तो देखिए हम यहाँ पे अगर बात करें तो फंक्शन लिखते हैं, फंक्शन का नेम लिखते हैं, जैसे हमने लिखे सैंपल और ब्रैकेट स्टार्ट करे, ठीक है, और उसके बाद करली ब्रैकेट इस प्रकार से लिखी हमने और बीच में स्टेटमेंट लिखी जाती है, ठीक है। तो फंक्शन एक विशिष्ट नाम होता है, ठीक है। फंक्शन की शुरुआत जो होती है उसके नाम और बाद में पैरेंथेसिस, मतलब इस प्रकार से ब्रैकेट लगते हैं ये वाले, ठीक है। उसके बाद बाद में करली ब्रैकेट लगते हैं और करली ब्रैकेट के अंदर जो होता है स्टेटमेंट को लिखा जाता है। तो उसी के बारे में हम यहाँ पर देखने वाले हैं। जैसे अगर बात करें डेफिनेशन की, तो डेफिनेशन होती क्या है, डेफिनेशन की अगर बात करें तो फंक्शन को इस्तेमाल करने से पहले हम जो है उसकी डेफिनेशन लिखते हैं, ठीक है। और JavaScript में अगर फंक्शन को क्रिएट करना हो तो फंक्शन कीवर्ड का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे आप बात करें यहाँ पर फंक्शन डिफाइन करने की बात करें तो ये जो है सिंटैक्स है। सिंटैक्स का मतलब होता है एक प्रारूप। प्रारूप मतलब रूपरेखा हम बोल सकते हैं, जिसके आधार पर एग्जाम्पल को एग्जीक्यूट किया जाता है। तो फंक्शन पहली बात तो होती फंक्शन कीवर्ड लगा, उसके बाद फंक्शन का नाम होता है, कुछ भी हो सकता है। फंक्शन का नाम हम ऐसा दे सकते हैं जो कि कीवर्ड ना हो, ठीक है, पहले से कीवर्ड ना हो, जैसे कि हम एफ यू एन सी दे सकते हैं या फिर सैम्पल दे सकते हैं या फिर एडिशन दे सकते हैं, मल्टीप्लिकेशन, ऐसे हम जो है अपनी इच्छा अनुसार यहाँ पे नाम दे सकते हैं। और यहाँ पे पैरामीटर्स होते हैं। पैरामीटर्स मतलब इसके अंदर कुछ वेरिएबल्स की संख्या डिफाइन की जाती है, वो एग्जीक्यूट मतलब हमारी जो रिक्वायरमेंट के अनुसार यहाँ पे डिफाइन की जाती है। हम चाहें तो इसको ब्लैंक रख सकते हैं या फिर हम वहाँ पे पैरामीटर भी रख सकते हैं, ठीक है। और अंदर उसकी स्टेटमेंट्स होती है, स्टेटमेंट बहुत सारी हो सकती है जो कि हमको बार बार एग्जीक्यूट करना तो उसको हम यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए हमने जो चीज़ यहाँ पे लिखे हैं उसके बारे में कुछ डिफाइन किया गया है। तीन चीज़ें हमको महत्वपूर्ण देखने को मिलती है। एक तो फंक्शन का नाम, ठीक है। फंक्शन का नाम क्या होता है? फंक्शन को क्रिएट करने के लिए फंक्शन कीवर्ड का इस्तेमाल किया जाता है और फंक्शन का नाम कोई JavaScript का कीवर्ड नहीं हो सकता। फंक्शन का नाम जो होता है स्टेटमेंट से संबंधित हो तो अच्छा होता है, ठीक है। जैसे कि हम अगर बात करें तो ऐड करना है तो फंक्शन ऐड बना दिए, मल्टीप्लिकेशन करना तो मल्टी बना दिए, डिवाइड करना है तो सब बन आ, मतलब सबट्रैक्शन करना सब बना दिए और डिवाइड करना तो डिव बना दिए। तो हम बात यहाँ पर कर रहे हैं जो फंक्शन का नाम है मीनिंगफुल होना चाहिए, ज़्यादा अच्छा यही होता है, पर यदि हम चाहें तो कुछ भी रख सकते हैं। इसके अलावा पैरामीटर्स की लिस्ट होती है, तो फंक्शन विदाउट पैरामीटर के भी हो सकते हैं, पैरामीटर के भी हो सकते हैं, ठीक है। तो दोनों चीज़ें होती है। और पैरेंथेसिस के अंदर यानी कि जो ब्रैकेट लगते हैं डबल, इसके अंदर ही हम पैरामीटर यानी कि वेरिएबल को लिख सकते हैं, ठीक है। स्टेटमेंट की अगर बात करें तो स्टेटमेंट बार बार इस्तेमाल होने वाले हैं, जो स्टेटमेंट यहाँ पे लिखे जाते हैं, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। तो एग्जाम्पल हम पहले हल कर लेते हैं। जैसे कि हम लेते हैं, देखिए हम यहाँ पे एक एग्जाम्पल हल करते हैं। हम यूज़ करते हैं सबलाइम टेक्स्ट, और सबलाइम टेक्स्ट में हम यहाँ पे आ, जो स्क्रिप्ट वाला कोड है इसमें देखते हैं जाकर। चलिए डिफाइन करने के लिए यहाँ पे लेते हैं हम फंक्शन, फंक्शन और नेम क्या ले लेते हैं, जैसे हमको लेना है सैम्पल, सैम्पल, और हमने ब्रैकेट स्टार्ट करे, करली ब्रैकेट यहाँ पे स्टार्ट करके एंड कर दिए, एंटर करें, ठीक है। और डॉक्यूमेंट डॉट राइट करके हमने लिए, और यहाँ पे हमने ले लिए क्या, आ, एक प्रकार से हेलो करके, हेलो फंक्शन करके हमने ऐसा प्रिंट करा दिए। चलिए इसको रन करते हैं। तो अब यहाँ पे हम जैसे रन करते हैं, यहाँ पे डेस्कटॉप पे हमारा फोल्डर है H T M L, JavaScript और यहाँ पर प्रैक्टिस के नाम से। तो आप देखिए कुछ रन नहीं हुआ है, मतलब यहाँ पे कुछ आया है क्या? बिल्कुल नहीं आया। क्यों नहीं आया? तो इसके लिए यहाँ पे ध्यान देने की ज़रूरत है, जब हम फंक्शन बनाते हैं तो सिर्फ डिफाइन हुआ है, कॉल किया गया है क्या? आपको पता है जब हम फंक्शन बनाते हैं तो फंक्शन यहाँ डिफाइन होता है और उसके बाद इस नाम से इसको कॉल किया जाता है, यानी कि बार बार जहाँ भी ज़रूरत पड़े तो हम इसको यहाँ पे कॉल कर सकते हैं। तो नीचे आपको देखना पड़ेगा यहाँ पे सैम्पल, और ये हमने इस प्रकार से लिखे और यहाँ पे हाँ, सेव कर दिए और रिफ्रेश कर दिए, तो हेलो फंक्शन आ गया। मतलब ध्यान देने की बात है कि सिर्फ डिफाइन करने से ही कुछ नहीं होता, उसको कॉल भी करना पड़ता है, ठीक है। तो वही बात यहाँ पे देखने को मिली। हमने देखिए आ, कोई भी नाम से ले सकते हैं, सैंपल नाम से ले सकते हैं, एफ यू एन उसके नाम से ले सकते हैं। और कोई भी पैरामीटर पास नहीं किया गया है इसमें। हमने जो देखें कर्ली ब्रैकेट के अंदर हमने स्टेटमेंट दिए हेलो करके, ठीक है। अब देखिए जब तक उसे कॉल नहीं किया जाता, मतलब जब तक कि हम फंक्शन को कॉल नहीं करेंगे तब तक वो इन्वोक यानी कि एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो जैसे हमने इस प्रकार से डिफाइन कर दिए, ये डिफाइन है सिर्फ, है ना, नहीं डेफिनेशन है। अगर हम कॉल नहीं करेंगे तो ये काम नहीं करेगा। जैसे हमने यहाँ पे देखिए फंक्शन कॉलिंग के नाम से एक चीज़ ली है, स्क्रिप्ट में देखिए फंक्शन को कॉल किया जाता है, मतलब कहाँ कॉल किया जाता है वो हमारी इच्छा अनुसार हम डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो स्क्रिप्ट, ये स्क्रिप्ट हमने ली, उसके अंदर फंक्शन हमने लिए एफ ई एन सी, फंक्शन की डेफिनेशन ये कमेंट है, डबल स्लैश यानी कि सिंगल लाइन कमेंट है। उसके बाद डॉक्यूमेंट डॉट राइट में हेलो कर दिए। अब ये फंक्शन की डेफिनेशन इतनी हो गई कंप्लीट, पर अगर इतने से काम चलेगा तो हाँ ठीक है, पर नहीं चलता, ठीक है। तो हमने यहाँ देखिए फंक्शन को कॉल करें तो ये फंक्शन कॉलिंग है, कमेंट बॉक्स में हमने मतलब यहाँ पे ये कमेंट में दे दिए हैं। तो ये देखिए फंक्शन जो है यहाँ पर कॉल किया गया है, यानी कि आएगा क्या आंसर में, हेलो आएगा, ठीक है। अब बात करें कॉलिंग फंक्शन विथ इवेंट, तो हम एक बटन लेते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, हेलो फंक्शन, हेलो फंक्शन को हम जो है कहाँ पे लेते हैं, स्क्रिप्ट के बाहर चले जाते हैं और एक बटन लेते हैं। जैसे कि हमने फॉर्म पढ़े है एच टी एम एल के अंतर्गत, तो इनपुट टाइप बटन लिए थे हमने, इनपुट टाइप करके हमने बटन लिए थे, ठीक है। और यहाँ पे हमने वैल्यू दे दिए, वैल्यू मतलब जो होता है दिखेगा क्या, मतलब बटन जब शो होगी तो उसमें दिखेगा क्या, तो क्लिक मी करके हमने एक बटन ले लिए। और एक होता है ऑन क्लिक, एक इवेंट होता है। इवेंट का मतलब होता है कोई घटित, कोई चीज़ जब घटना घटित होती है, अब वो किस चीज़ से घटित हो रही है, या तो कीबोर्ड से की दबाएंगे तो घटित होगी, या फिर माउस से हम कोई क्लिक करेंगे तो घटित होगी। तो ऑन क्लिक यानी कि क्लिक करने पे क्या होना चाहिए, बटन को हम जब क्लिक करेंगे तो इवेंट एग्जीक्यूट होना चाहिए। तो ऑन क्लिक यहाँ पे हम देंगे क्या, आ, जो हमारे फंक्शन का नाम है। देखिए फंक्शन, फंक्शन का नाम क्या है, सैंपल, और ब्रैकेट लगा है तो हम दे देते हैं सैंपल, और ब्रैकेट लगा है यानी कि हमको ब्रैकेट लगा के ऐसा देना पड़ेगा, मतलब जो सेमी कॉलन है वो देना पड़ता है, ठीक है। और उसके बाद हम इस प्रकार से बंद कर देंगे, ठीक। अब हम जब रन करेंगे यहाँ पे ब्राउज़र में तो हमको एक बटन दिखेगी और बटन पे क्लिक करें तो हेलो फंक्शन आएगा। मतलब क्या है, मतलब है कि जो इवेंट है यानी कि जो बटन है, बटन का एक इवेंट है, बटन में लिखे क्या है क्लिक मी तो शो हो गया। बटन का एक इवेंट है जो कि सैंपल मतलब बटन का क्लिक इवेंट है, लेफ्ट बटन से क्लिक करेंगे और सैंपल जो फंक्शन है उसमें जब कॉल करते हैं तो सेमी कॉलन लगाना ज़रूरी होता है, पर डेफिनेशन के समय सेमी कॉलन ज़रूरी नहीं है, वहाँ पर लगाने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो ये यहाँ पे बटन के माध्यम से हमने एग्जीक्यूट कर लिए। तो वही चीज़ यहाँ पे बोली जा रही कि जब JavaScript में इवेंट में फंक्शन को कॉल किया जाता है तो यहाँ देखिए हमने स्क्रिप्ट में फंक्शन को डिफाइन कर लिए, ठीक है। ये वाला कंप्लीट स्क्रिप्ट एंड हो गई। अब बॉडी के अंदर देखें तो ये देखिए ये जो फंक्शन है आपका हेड सेक्शन में डिफाइन किया गया है, तो हम बॉडी में भी डिफाइन कर सकते हैं और हेड में भी, दोनों जगह आप जैसे मान लीजिए अगर मैं यहाँ से उठाकर फंक्शन को कहाँ रख देता हूँ, जैसे ये पूरा कंप्लीट स्क्रिप्ट उठाकर मैं रख देता हूँ हेड सेक्शन में, जैसे यहाँ आप गए और यहाँ हेड सेक्शन में रखे तो भी तो यहाँ पे काम करेगा ना। देखिए रिफ्रेश कर रहा है तो देखिए ये काम कर रहा है, तो दोनों जगह यहाँ काम करेगा, यानी कि आप हेड सेक्शन में रखो या फिर बॉडी सेक्शन में रखो, दोनों जगह हम जो स्क्रिप्ट है वो उसको रख सकते हैं, वो चीज़ मैं पहले बता चुका हूँ, ठीक है। बॉडी में हमने एक इनपुट टाइप बटन लिए, उसकी वैल्यू हमने ले ली, क्लिक मी आगे पीछे हो सकता है सफल ही है, और ऑन क्लिक हमने फंक्शन ले लिए और यहाँ पे क्लिक मी करेंगे तो यहाँ पे ये आ जाएगा, ठीक है। जो भी हमने लिखे हैं, जैसे हमने यहाँ लिखे हेलो तो यहाँ पे हेलो आ जाएगा। हमने एग्जाम्पल में लिखे थे हेलो फंक्शन तो हेलो फंक्शन आया था, ठीक है। अब बात करते हैं फंक्शन के पैरामीटर्स की। तो फंक्शन में एक या एक से ज़्यादा यानी कि एक से ज़्यादा यानी कि दो तीन ऐसे हम पैरामीटर्स यहाँ ले सकते हैं। सिंटैक्स की अगर बात करें तो फंक्शन कीवर्ड हो गया, फिर फंक्शन नेम हो गया, और पैरामीटर की लिस्ट यहाँ पे हो गई, जो भी हम लेना, जैसे ए ले लिए, बी ले लिए, जो भी हमको लेना। फंक्शन की बॉडी में हमने स्टेटमेंट लिख दिए, ठीक है। देखिए स्क्रिप्ट पर दो पैरामीटर को पास किया गया, जैसे हम अभी देखने वाले हैं, और फंक्शन को दो बार कॉल किया गया, दो बार कॉल किया गया। पहले कॉल में एक आर्गूमेंट दिया गया जो कि आर्गूमेंट दिया नहीं जाता, वो अनडिफाइंड हो जाता, और दूसरे कॉल में दो आर्गूमेंट दिए जाते। तो देखिए हम यहाँ पे एग्जाम्पल में समझते हैं। तो फंक्शन एफ यू एन सी नाम दिया गया, एक्स और वाई उसके क्या है पैरामीटर्स है, और अंदर डॉक्यूमेंट डॉट राइट में हमने क्या करे हैं, एक्स को प्रिंट कर दिए, ठीक है। और दूसरे डॉक्यूमेंट डॉट राइट में हमने जो है वाई को प्रिंट कर दिए। तो जब यहाँ फंक्शन को कॉल किया जाएगा तो एक पैरामीटर दिया गया, मतलब एक आर्गूमेंट दिया गया। देखिए दो चीज़ समझिए आप, यहाँ एक्स और वाई को पैरामीटर बोला जाता है, और जब हम कॉल करते समय एक वैल्यू देते हैं तो इसको आर्गूमेंट बोला जाता है। क्या बोला जाता है, आर्गूमेंट। तो यहाँ एक आर्गूमेंट दिया यानी कि पहले को रिसीव हो जाएगी एक्स को और प्रिंट हो जाएगा एक्स, यानी कि एट वैल्यू आएगी। और जब वाई प्रिंट किया गया तो वाई को क्या आएगी, वाई को आएगी अनडिफाइंड, ठीक है। उसके अलावा जब दूसरी बार फंक्शन को कॉल किया गया है तो कॉलिंग टू में हम देखते हैं टेन और ट्वेल्व हमने दे दी हैं, तो टेन कहाँ चली जाएगी एक्स में, और ट्वेल्व चली जाएगी बाय में। तो दूसरी बार में आप देखिए टेन और ट्वेल्व यहाँ पे आ गया है आंसर। तो चलिए हम जो है एक काम करके देखते हैं यहाँ पे फंक्शन में, ये हटा देता हूँ मैं जो इवेंट है, और यहाँ पे हम इसको हटा देते हैं। चलिए इसको हटा देते हैं, और हटाने के बाद हम यहाँ पे क्या करते हैं, एक फंक्शन लेते हैं, ठीक है। फंक्शन लिए, फंक्शन लिए हमने ऐड वाला, ठीक है, और ऐड, ऐड फंक्शन लिए हमने, और यहाँ पे बेरे जो डेटा मतलब हमने पैरामीटर्स लिए दो, दो पैरामीटर्स लिए, और फिर वी ए आर करके हमने लिए एक्स, और एक्स को दे दिए ए की वैल्यू, ठीक है, और एक वी ए आर करके बाय लिए और बाय को दे दिए बी की वैल्यू, ठीक है। और यहाँ वी ए आर करके हमने ले लिए क्या, जेड, और जेड इक्वल करा दिए हमने क्या, एक्स प्लस वाई, ठीक। अब डॉक्यूमेंट डॉट राइट, हम दूसरा एग्जांपल कर रहे हैं पैरामीटर वाला, तो डॉक्यूमेंट डॉट राइट में हमने जेड को प्रिंट करा है, मतलब हम डबल कोट में लिख देते हैं टोटल इज, और टोटल इज में हमने सेमी कॉलन मतलब कॉलन लगाया, डैश लगा, स्पेस दिए और प्लस का साइन लगा के जेड को प्रिंट कर दिए, ठीक है। इसके अलावा हम यहाँ पे जैसे लिखें, हमने चलिए यहाँ पे हमने फंक्शन को ये सेमी कॉलन नहीं लगाना है, करली ब्रैकेट, और करली ब्रैकेट को यहाँ पे आपको पता है करली ब्रैकेट से एंड हो स्टार्ट होता है और करली ब्रैकेट से एंड होता है। देखिए फंक्शन, फंक्शन का नाम, पैरामीटर की लिस्ट लिए हम सेमी कॉलन नहीं लगाना है, करली ब्रैकेट स्टार्ट हुआ, करली ब्रैकेट क्लोज हुआ। वेरिएबल जो एक्स है इसके अंदर लिए उसमें किसकी वैल्यू आएगी, ए की, और वेरिएबल जो बी वाई है उसमें बी की वैल्यू आएगी, और जेड में जो होगा जेड में एक्स प्लस वाई होगा, और प्लस होकर कहाँ चला गया जेड में, और जेड को प्रिंट कर दिए। अब प्रिंट कब होगा, जब हम ऐड को कॉल करेंगे। तो ऐड को कॉल सिंपल नहीं करेंगे, हम ऐड को कॉल ए और बी यानी कि दो पैरामीटर के लिए दो वैल्यू यहाँ पे लेना पड़ेगा। तो हम ऐड अगर कॉल करते हैं, ठीक है, ऐड अगर यहाँ पे हम कॉल करते हैं तो हमको यहाँ पे टेन और कॉमा लगा के यहाँ पे कोई दूसरी वैल्यू ट्वेंटी इस प्रकार लेना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि टेन जाएगी ए में और ट्वेंटी जाएगी बी में, तो यहाँ एक्स में चली जाएगी टेन और जो बी की है वो वाई में चली जाएगी ट्वेंटी, दोनों को जोड़कर कहाँ चले जाएगी जेड में, यानी कि आंसर आएगा थर्टी। तो चलिए देख लेते हैं आंसर थर्टी आता है या नहीं। तो देखिए टोटल इस थर्टी आया। कैसे आया, देखिए पैरामीटर और आर्गूमेंट, मतलब पैरामीटर लिए हमने ए और बी, दो आर्गूमेंट दिए टेन और ट्वेंटी, दोनों चले गए यहाँ पे, यहाँ अंदर कैलकुलेशन हुआ और जो जेड है वो वापस आकर ऐड के द्वारा वो यहाँ पे दिख गया है। तो हम ये इवेंट के माध्यम से भी लिख सकते हैं, तो आप ये एग्जाम्पल भी कर सकते हैं, जो एग्जाम्पल मैंने बताया वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। चलिए what is function, function parameter और आर्गूमेंट, मतलब एक तो पैरामीटर होते हैं और एक आर्गूमेंट होते हैं, दोनों होते क्या हैं। तो जब हम इसको क्या करते हैं, डिफाइन करते हैं एक्स और वाई, तो उसको बोलते हैं पैरामीटर, ठीक है। और जब हम वैल्यू पास करते हैं तो वैल्यू पास करते समय जो टू और थ्री पास करें हैं वो होती है आर्गूमेंट, ठीक है। जो चीज़ हमने अभी देखे हैं वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। फंक्शन रिटर्न स्टेटमेंट, तो रिटर्न कीवर्ड यहाँ पे लगाया जाता है, तो रिटर्न स्टेटमेंट फंक्शन के लिए ऑप्शनल होता है, रिटर्न स्टेटमेंट फंक्शन के आखिरी में होता है और रिटर्न स्टेटमेंट को रिटर्न कीवर्ड के साथ लिखा जाता है। ये चीज़ हम अभी हम देखने वाले हैं। रिटर्न कीवर्ड के साथ कोई स्टेटमेंट नहीं दिया जाता है, जैसे नहीं जी नहीं है, अगर नहीं दिया जाता है तो क्या होगा, अनडिफाइंड रिटर्न माना जाएगा। तो रिटर्न स्टेटमेंट इस प्रकार से लिख देते हैं, हम यहाँ पे देते हैं। तो देखिए हम यहाँ तक तो वो करेंगे जो हमने अभी करे हैं, जैसे फंक्शन हमने डिफाइन करे एक्स और वाई और जेड बराबर एक्स और वाई को प्लस करके रिटर्न जेड को कर दिए। तो चलिए उसी में हम मॉडिफाई करते हैं। जैसे देखिए हम अगर यहाँ पे इतना लिखते हैं, चलिए ये हमने लिखे कितना, ये लिखे, तो यहाँ पे हम सिर्फ क्या लिख देंगे, रिटर्न, क्या लिख देंगे, रिटर्न जेड। ये रिटर्न जेड लिखे तो जहाँ भी ऐड फंक्शन को ड्राइव क्या किया जाएगा, कॉल किया जाएगा, तो जेड जो है वहाँ प्रिंट हो जाएगा। तो हमको ऐसा नहीं लिखना पड़ेगा। अब यहाँ लिखना क्या पड़ेगा, डॉक्यूमेंट डॉट राइट, ठीक है। डॉक्यूमेंट डॉट राइट आप सीधे लिख सकते हो या फिर मैं दूसरी मेथड से बताता हूँ आपको। जैसे वी ए आर करके हमने सी लिए और सी बराबर हमने लिख दिए क्या, ऐड, और ऐड में हमने दे दिए क्या टेन, मतलब ट्वेंटी दे देते हैं और कॉमा लगा के हम फोर्टी दे देते हैं, ठीक है। अब एक बात देखिए, ऐड के अंदर ट्वेंटी और फोर्टी ली हैं तो वो ऐड का निकल कर कहाँ चला गया, सी में, ठीक है। मतलब यहाँ ट्वेंटी कहाँ चले जाएगी, ए में, और फोर्टी कहाँ चले जाएगी, बी में। दोनों आए यहाँ पे और प्लस हुए, प्लस होकर सिक्सटी हो गए जेड में, और जेड रिटर्न होकर कहाँ गए यहाँ में, और अब सी में कितनी वैल्यू है, सिक्सटी। तो जब हम डॉक्यूमेंट डॉट राइट करते हैं, डॉक्यूमेंट डॉट राइट करते हैं और यहाँ टोटल इज़ कराते हैं, टोटल इज़, और यहाँ पे हमने कराए और स्पेस देकर प्लस करा के हमने सी ले लिए। तो आप बताइए यहाँ पे आंसर कितना आएगा, यहाँ पे आएगा सिक्सटी। क्यों? क्योंकि जो रिटर्न कराए जेड को, जेड आ गया सी में और यहाँ पे हमने प्रिंट करा लिए। चलिए रन करके देखते हैं आंसर आता है कि नहीं। सिक्सटी आंसर आया, बिल्कुल सही है हमारा जो काम हम करें हमने वो सिक्सटी आ गया है, ठीक है। तो हमने यहाँ डॉक्यूमेंट डॉट राइट ना करा के क्या लिखे, रिटर्न, और डॉक्यूमेंट डॉट राइट हमने बाहर आकर करे हैं स्क्रिप्ट के मतलब फंक्शन के बाहर, तो यहाँ पे रन हो गया, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे हमने जो है डॉक्यूमेंट डॉट राइट और जो फंक्शन की वैल्यू ऐसे डायरेक्ट आप यहाँ कर सकते हैं या फिर एक वेरिएबल लेकर उसमें ऐड कर सकते हैं, तो आपका आंसर यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा फंक्शन हो गया, रिटर्न के साथ भी फंक्शन हो गया। फंक्शन जो है यहाँ पे पैरामीटर और आर्गूमेंट होते क्या है वो भी हमने देख लिए। इसके अलावा हमने एग्जांपल फॉर फंक्शन पैरामीटर भी देख लिए, फंक्शन पैरामीटर है ना, ये कॉलिंग इवेंट के साथ में देख लिए, फंक्शन की कॉलिंग होती क्या है, डेफिनेशन क्या होती है। इसके अलावा हमने बेसिक जो डेफिनेशन वो भी देख लिए। ये सारी चीज़ फंक्शन के अंतर्गत हमने देख लिए। चलिए अब बात करने वाले हम एरे के बारे में। तो एरे होती क्या है, जावास्क्रिप्ट के अंतर्गत एरे क्या होती है वो अभी हम देखने वाले हैं। तो देखिए एरे का मतलब होता है एक कलेक्शन। क्या होगा, एक कलेक्शन। जैसे मान लीजिए हाँ, आप वी ए आर करके ए लेते तो आप टेन स्टोर करते हैं, वी ए आर करके आप बी लेते हो तो आप ट्वेंटी स्टोर करते हैं, यदि सी लेते हैं वी ए आर करके तो आप थर्टी स्टोर करते हैं। मान लीजिए आपको तीन वेरिएबल लेना है तो आप तीन मतलब तीन वैल्यू ले स्टोर करना है तो तीन वेरिएबल लेते हैं। यदि दस स्टोर करना दस वेरिएबल लेंगे। यदि आप पचास स्टोर करना चाहते हैं तो, तो दिक्कत बन जाएगी ना। तो इसी दिक्कत को दूर करने के लिए, इसी परेशानी से हम बचने के लिए क्या करते हैं, यहाँ पर एरे का इस्तेमाल करते हैं। तो एरे क्या होती है, मल्टीपल जो वैल्यू है उसका एक कलेक्शन होती है जो कि एक ही नाम से, यानी कि वी ए आर करके हमने ए डबल आर करके ले लिए और इसके अंदर हमने ब्रैकेट में दे दिए, जैसे टेन देना, ट्वेंटी देना, या फिर जितने भी सौ एलिमेंट देना, हज़ार एलिमेंट देना, तो सभी एक एरे के नाम से ही हम जो है उसमें स्टोर कर सकते हैं। बस इसमें ध्यान रखना पड़ता है एक इंडेक्सिंग वैल्यू चलती है। इंडेक्सिंग वैल्यू मतलब जैसे दस आइटम ली हैं तो जीरो वन टू थ्री, यानी कि पहला आइटम कहाँ स्टोर होगा, जीरो में, दूसरा वन में, तीसरा टू में, इस प्रकार से यहाँ पे स्टोर होते हैं। तो ये चीज़ हमको ध्यान में रखना होगा, ठीक है।
किसमें, एरे में। तो चलिए इसी के बारे में हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो एरे क्या है? एरे एक स्पेशल वेरिएबल है। स्पेशल वेरिएबल का मतलब होता है एक विशेष वेरिएबल जो अपने आप में बहुत सारी वैल्यू को रखता है, यानी कि एक या एक से अधिक वैल्यू को अपने अंदर रखता है, इसलिए इसको एरे बोला जाता है। अब इसके पास में एक लिस्ट होती है, लिस्ट आइटम की लिस्ट होती है। अब ये कार के नेम की हो सकती है, ठीक है, या फिर कोई व्यक्ति के नाम की हो सकती है, कोई वैल्यू हो सकती है, ठीक है। अब सिंगल वेरिएबल की अगर बात करें, जैसे हम जैसे एल ई टी भी एक जो है वेरिएबल डिक्लेरेशन के लिए कीवर्ड है, या वी ए आर भी एक कीवर्ड है डिक्लेरेशन के लिए, जो कि मैं पहले बता चुका हूँ। जैसे कार वन नाम से एक वेरिएबल लिए तो इसमें देखिए एक कार का नाम स्टोर होगा, कार टू नाम से लिए तो कार जो एक कार का नाम स्टोर होगा, कार थ्री के नाम से लिए तो तीसरी कार का नाम स्टोर होगा। पर क्या आपको पता है कि सिर्फ तीन ही वेरिएबल तीन कार के नाम स्टोर करेंगे हम? बिल्कुल नहीं, हम बहुत सारी कार, यानी कि अगर तीन सौ है तो क्या यहाँ पे वेरिएबल लेने में हमको कठिनाई नहीं होगी? तो इसी कठिनाई को दूर करने के लिए यहाँ पे सॉल्यूशन के तौर पे क्या उपलब्ध है, एरे है, ठीक है, जो कि अपने आप में मेनी वैल्यूज यानी कि बहुत सारी वैल्यू जो है सिंगल नाम में स्टोर करता है, ठीक है। और एक्सेस जब करते हैं तो एक्सेस करने के लिए हमको ज़रूरत होती है इंडेक्स नंबर की। तो इंडेक्स नंबर कहाँ शुरू होते हैं, जीरो वन टू इस प्रकार से यहाँ पर स्टोर होती है, जो कि हम आगे देखने वाले हैं। तो आप देखिए यहाँ पर जब हम क्रिएट करते हैं तो यदि हम डिफाइन करते बराबर वैल्यू दे रहे हैं तो हम कॉन्स्ट, कॉन, जो कांस्टेंट है उसके नाम से दे सकते हैं, या फिर ऐसा नहीं देना था हम वी ए आर करके दे सकते हैं, या फिर एल ई टी करके दे सकते हैं। तो ये आपके ऊपर है कि आपको प्री डिफाइन यहाँ पे वैल्यू देना है या फिर डायनेमिकली आपको चेंज करना है। डायनेमिकली चेंज करना तो वी ए आर दे सकते हैं, एल ई टी दे सकते हैं। अब यहाँ एक एग्जाम्पल लिया गया है doc type H T M L, H T M L लिखे, ये सारी चीज़ तो हमारी पुरानी हो गई। अब आते हैं हम स्क्रिप्ट से। तो देखिए कॉन्स्ट करके कार लिए, कार में हमने लिखी एक दो तीन इस प्रकार से लिखे और डॉक्यूमेंट डॉट राइट में सिर्फ एक बार में कॉल कर लिए। तो चलिए एग्जाम्पल हल करके देखते हैं। यहाँ मैं ये फंक्शन सारी चीज़ हटा देता हूँ क्योंकि हमारा फंक्शन यहाँ पर हो चुका है, ठीक है। चलिए हम लेते हैं यहाँ पे क्या वी ए आर करके हमने लिए कार्स, ठीक है, और इक्वल करके हमने दे दिए। इक्वल करके आप कभी भी ऐसे बड़े वाले जो ब्रैकेट है इसमें देना होता है, बड़ा वाला ब्रैकेट मतलब जो स्क्वायर ब्रैकेट होता है उसमें आपको डिफाइन करना होता है। तो सभी चीज़ें डबल कोट में लिख लीजिए। जैसे आप देखिए, हाँ, हम गाड़ी का नाम दे देते हैं, ठीक है, या फिर आप यहाँ दे दें कंपनी का नाम, ठीक है, यहाँ नेक्स्ट दे देते हैं, ठीक है। इसके अलावा हम दे देते हैं हाँ, इस प्रकार, इसको डबल कोट को इस साइड लगाना। ये तीन कार के नाम हमने किस में स्टोर करे, कार्स में। अब जब हम कॉल करेंगे तो कॉल करते समय आपको डायरेक्टली कॉल करना है, कुछ नहीं करना है। Document dot write, document dot write आप इस प्रकार करें और यहाँ पे आपको सिर्फ कार्स लिखना है। कार्स लिखना है यानी कि लाइन से ये तीनों शो होना चाहिए, कॉम अलग अलग है, ठीक है। तो चलिए रन करके देखते हैं।
देखिए टाटा महिंद्रा नेक्सॉन, ये कॉमा लग लग के जो है तीनों कार आ गई है। तो देखिए एक ही वेरिएबल में हमने क्या ली है, तीन मल्टीपल आइटम को स्टोर करे हैं, यानी कि है क्या ये, ये एरे है, ठीक है। तो एरे है ये, आप समझ गए होंगे। अगला हम देखते हैं एक और चीज़, जैसे देखिए आप अगर इसको डिफाइन करें, जैसे हमने अभी लाइन से एक लाइन में डिफाइन कर ली, अगर आप एंटर भी करते हो तो आप इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, मतलब इसमें एंटर करने का कोई विशेष प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो चलिए हम एंटर करके भी देख लेते हैं। जैसे मान लो आप यहाँ पे जाते हो एंटर करते हो, फिर यहाँ जाते हो एंटर करते हो, फिर यहाँ जाते हो एंटर करते हो, तो आप तीन लाइन में भी लेते हो तो आप देखिए यहाँ पे आपको कोई परिवर्तन नज़र नहीं आएगा, ये रन हो जाएगा, तो इससे कोई इफेक्ट नहीं होगा, ठीक है। ये चीज़ भी आप कर सकते हो। उसके अलावा आप देखिए यहाँ पे जो है इंडेक्स नंबर के थ्रू भी जो वैल्यू है वो एंटर कर सकते हो, ठीक है। जैसे देखिए हमने एक डिफाइन कर लिए कार्स के नाम से ब्लैंक, ब्लैंक मतलब कुछ भी वैल्यू, यानी कि चार पाँच छः दस कुछ भी वैल्यू आप स्टोर कर सकते हो। चलिए हम इसको करके देखते हैं। जैसे हम यहाँ नॉर्मली क्या करते हैं, ये हमने ले लिए इस प्रकार खाली, और खाली करके हमने जो है यहाँ पे क्या लगा लिए सेमी कॉलन, और इनको हम हटा देते हैं सभी चीज़ों को, ठीक है, इस प्रकार। और हम चलो सभी को हटा देते हैं, स्क्रिप्ट को नीचे ले आते हैं। ये हमने लिए कार को क्या कर लिए, कार को हमने ले लिए हैं ब्लैंक, और जब हम कार करके क्या लेते हैं जीरो, और जीरो करके इक्वल करते हैं, मतलब देखिए यहाँ पे इंडेक्सिंग वैल्यू आपको पता है, पहला आइटम आपका जीरो में आएगा, दूसरा वन में और तीसरा टू में, और ऐसे बढ़ते जाएंगे, ठीक है। तो हम ले लेते हैं यहाँ डबल कोट में, जैसे हमने ले लिए फिर से टाटा, और यहाँ सेमी कॉलन लगाना, कॉमा नहीं लगाना आप, है ना। कार्स करके हमने ले लिए क्या, कार्स करके हमने वन ले लिए। उसके बाद इक्वल करके आपको क्या लगाना है, इक्वल करके आपको आ, जैसे महिंद्रा, ठीक है, फिर सेमी कॉलन लगाना, कार्स करके आपको क्या लेना है, फिर टू लेना है, और आपको इक्वल करके लगाना है यहाँ पे ये आप दूसरी कंपनी का नाम लिख सकते हैं, और ये सेमी कॉलन। देखिए अब जब हम कॉल करेंगे तो भी ये काम करेगा। तो हम कैसे कॉल करेंगे, सिस्टम वही हमारा document dot write, document dot write हमने लिखे, ब्रैकेट स्टार्ट करें और ये कार्स लिखे और सेमी कॉलन से आप बंद कर दो और हम रन करके देखते हैं। तो देखिए कोई चेंजेस नहीं। तो आप देखिए या तो आप डायरेक्टली लिख सकते हो इस ब्रैकेट के अंदर, या फिर आप इंडेक्स नंबर जीरो वन टू अलग अलग यहाँ डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा देखिए हम अगर नंबर भी लेते हैं तो नंबर भी आप इस प्रकार से ले सकते हैं। नंबर के लिए डबल कोट लगाने की ज़रूरत नहीं, तो आप इसको हल कर लेना, तो आप यहाँ पे इसको देख सकते हैं, ठीक है। अब ये देखिए अन्य जो लैंग्वेज थी, अन्य लैंग्वेज में क्या होता था कि आप जो है किसी इंडेक्स में नंबर स्टोर कर रहे हैं तो नंबर ही नंबर करना पड़ेगा, मतलब यहाँ पे अगर वेरिएबल आपने स्ट्रिंग ली हो तो स्ट्रिंग ही स्ट्रिंग लेना पड़ेगा, नंबर लिए तो नंबर नंबर लेना पड़ेगा। पर जावास्क्रिप्ट में इस प्रकार की कोई बाउंडेशन नहीं है। तो आप देखिए यहाँ पे क्या कर सकते हो, वन स्टोर कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा जैसे यहाँ आप हेक्साडेसिमल मतलब जो बुलियन है, बुलियन भी स्टोर कर सकते हो, ये देखिए इस प्रकार से, ठीक है। तो जब हम इसको प्रिंट कराएंगे तो आप देख सकते हैं हमारे पास में देखिए तीनों चीज़ें आ गई, यानी कि हम डिफरेंट टाइप के जो डेटा टाइप है उनका यूज़ कर सकते हैं एक ही टाइप के वेरिएबल में। तो यहाँ डेटा टाइप का कोई बाउंडेशन नहीं होता है जावास्क्रिप्ट में। तो आप देखिए यहाँ न्यूमेरिक भी ले सकते हो, स्ट्रिंग भी ले सकते हो और बुलियन भी ले सकते हो और सबको एक साथ एक्सेस भी कर सकते हो, ठीक है। एरे को क्रिएट करना हमने देख लिए, वी आर से या कॉन्स्टेंट हम क्रिएट कर सकते हैं और इस प्रकार हम सीक्वेंस में नाम लिख सकते हैं। एरे को एक्सेस करने के लिए अगर बात करें तो इंडेक्स के अकॉर्डिंग भी हम एक्सेस कर सकते हैं। चलो यहाँ पे हम देखते हैं, हम अगर बात करें एक को निकाल, एक को लाना है तो हम देखिए यहाँ पे देते हैं जीरो को, सिर्फ जीरो। तो यहाँ पे प्रिंट क्या होगा, प्रिंट होगा सिर्फ वन। क्यों? क्योंकि हमने सिर्फ जीरो को बुलाया है। यदि हम बुलाते हैं टू को तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो ट्रू है वो आएगा। यदि हम बुलाते हैं वन को तो हम सिर्फ यहाँ पे महिंद्रा को बुला लेते हैं, ठीक है। तो इंडेक्स अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं और सारे जो वैल्यू है उनको एक साथ हम यहाँ पे प्रिंट भी करा सकते हैं, ठीक है। लेंथ ऑफ एरे की अगर बात करें तो एरे की लेंथ हम देख सकते हैं। जैसे हम अगर बात करें यहाँ एरे हमने ली है, चलिए हम फिर से लेते हैं, ये लिए हमने और हमने ले लिए वी ए आर करके कार्स लिए और इक्वल करके हमने इस प्रकार ले लिए। डबल कोट के अंदर हम ले लेते हैं क्या, आ, फिर से कंपनी के नाम ले लेते हैं, या फिर एक बार एक और काम करते हैं, ऐसे हम ले लेते हैं one comma two comma three comma four, ठीक है। और डॉक्यूमेंट डॉट राइट करते हैं, डॉक्यूमेंट डॉट राइट करते हैं तो यहाँ लिख देते हैं, हाँ क्या लिखेंगे, नेम डॉट, मतलब जो हमारी आ, कार लिए हमने, या हम ले लेते हैं नम्स, नंबर्स लिए हमने, तो जो एरे का नाम है वो हमको लिखना है यहाँ पे नम्स डॉट लेंथ, यहाँ लिखना हमको इस प्रकार, ठीक है। ये लिखे हमने और ब्रैकेट को बंद करें, ठीक है। तो यहाँ पे जब हम इसको रन करेंगे तो देखिए हमारा जो भी है, जैसे यहाँ तीन है, एक दो तीन, तो यहाँ आंसर कितना आएगा तीन, और हमारे पास में हमने कितने लिए एक दो तीन चार, हमारा आंसर कितना आना चाहिए, चार आना चाहिए। तो आंसर चार आ रहा है, यानी कि हमारे पास कितने एलिमेंट है, एक है, दो है, तीन है, चार। तो जो डॉट लेंथ है, एरे नेम डॉट लेंथ के साथ में हमने उसकी कंप्लीट लेंथ को देख ली है, ठीक है। उसके अलावा चेंज एरे एलिमेंट वैल्यू, तो जैसे मान लो यहाँ पे देखो हमारे पास में ये है, ये है तीन हमने ली है, बाद में हम चाहते हैं कि जो नेम जीरो है वहाँ पे राकेश की जगह कमलेश हो जाए तो भी हम कर सकते हैं, तो आप ये करके देख सकते हैं, ठीक है। बाद में हम जब प्रिंट कराएंगे जीरो को तो राकेश की जगह कमलेश यहाँ पे आंसर आएगा। पहली बार में तो राकेश आएगा, दूसरी बार में कमलेश आएगा, ठीक है। उसके अलावा फॉर लूप के माध्यम से भी हम जो है एरे के एलिमेंट को यहाँ पे ला सकते हैं, ठीक है।
देखिए आप इस प्रकार से भी हल कर सकते हैं। तो जो वी ए आर आई है, यहाँ पे जीरो दिए और यहाँ पे क्या कर सकते हैं हम, जो आई है उसको प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पे आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इसका भी आप उपयोग कर सकते हैं। तो ये तो था हमारा एरे। अब बात करते हैं यहाँ पे डायलॉग बॉक्सेस की। तो JavaScript में ये जो है लास्ट टॉपिक है डायलॉग बॉक्सेस का। डायलॉग बॉक्सेस मतलब एक फ्रंट में एक विंडो आती है जो प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट होती है, यानी कि कहीं उसकी स्थिर अवस्था नहीं होती, वो कहीं भी एडजस्ट हो सकती है, ठीक है। कुछ कुछ तो जो है हेडर पे ही आती है, ठीक है। तो जैसे डायलॉग बॉक्स जो होते हैं यूज़र और एप्लीकेशन के मध्य कम्युनिकेशन का आधार होते हैं, तो इन्हीं के बारे में हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो तीन डायलॉग बॉक्स होते हैं ज़्यादातर, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए तीन प्रकार के डायलॉग बॉक्स जो है सपोर्ट करता है JavaScript के अंतर्गत, जो कि अलर्ट है, कंफर्मेशन और प्रॉम्प्ट, तीन चीज़ें होती है, यानी कि अलर्ट, कंफर्मेशन और प्रॉम्प्ट बॉक्स। तो ये तीनों के बारे में हम देखने वाले हैं। अलर्ट, तो अलर्ट की अगर बात करें तो ज़्यादातर जो है कुछ वार्निंग देने के लिए, वार्निंग मैसेज देने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। जैसे कुछ फील्ड हमने खाली छोड़ दी है तो रिक्वायर फील्ड होती है, उनके लिए इसका उपयोग किया जाता है वार्निंग के लिए, ठीक है। जैसे हम अगर बात करें तो आप यहाँ अलर्ट मैसेज दे सकते हैं इस प्रकार, जैसे हम उपयोग भी करते हैं। चलो यहाँ पे हम उपयोग करते हैं, यहाँ हम दे देते हैं अलर्ट करके, अलर्ट करके हमने दिए प्लीज़ फिल ऑल एंट्री, ठीक है, या हम कर देते हैं ऑल एंट्रीज, ठीक है, और इसको हम रन करते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे आपको इस प्रकार से आएगा प्लीज़ फिल ऑल एंट्रीज, ठीक है। इसको हम बटन में भी रन कर सकते हैं इस प्रकार से, जैसे हमने किस में किए थे, हमने वो जो हमारा फंक्शन था उसमें किए थे, तो फंक्शन बना के हम बटन में भी इसका उपयोग कर सकते हैं। तो आप इसको ध्यान से करके देख सकते हैं। फिर होता है कंफर्मेशन बॉक्स, तो ओके या कैंसिल इसकी दो वैल्यू होती है, ठीक है। कंफर्म, ओके मतलब कंफर्म होता है और कंफर्म हुआ तो ट्रू रिजल्ट आता है, और अगर कंफर्म नहीं हुआ तो फॉल्स रिजल्ट आता है। तो इसके लिए देखिए हम कर सकते हैं यहाँ पे देखिए, जैसे हाँ एक वेरिएबल लेते हैं, वेरिएबल में हम कंफर्म करके do you want to continue इस प्रकार कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम जो है डायरेक्टली लेकर देखते हैं, और अगर नहीं काम किया तो फिर हम जो है ध्यान उसको देखेंगे। चलिए एक वेरिएबल लेते हैं, वेरिएबल करके एक ले लेते हैं हम हाँ कन करके, कंफर्म करके, और यहाँ करते हैं कंफर्म और do you want, do you save the document, इस प्रकार से हम जो है इसको मैसेज लिख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे अच्छा जो वेरिएबल है उसको कॉल तो करना पड़ेगा, तो document dot write, document dot write में हम कर देते हैं कॉन, ठीक है, इस प्रकार।
देखिए ये देखिए ये आया है, do you save the document, तो ओके कैंसिल, ओके करेंगे तो ट्रू और कैंसिल करेंगे तो फॉल्स रिजल्ट आएगा। देखिए ओके करें तो ट्रू आया और अगर फिर से हम रिफ्रेश करते हैं और कैंसिल करते हैं तो फॉल्स रिजल्ट आता है। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट होता है। फिर भी हम यहाँ पे देखिए इफ़ यदि जो वेरिएबल है उसमें अगर वो ट्रू के बराबर है तो क्या आना चाहिए, यूज़र वांट टू कंटिन्यू, और अगर यहाँ ट्रू रिजल्ट आएगा, और एल्स अगर नहीं करता है तो क्या होगा, कैंसिल करेगा, user does not want to continue, यानी रिजल्ट क्या आएगा, फॉल्स आएगा। तो इस प्रकार से भी हम इसको ले सकते हैं। और ये सारी चीज़ कहाँ पे होगी, ये सब हमने फंक्शन में दी हैं, और फंक्शन कहाँ कॉल किया जा रहा है, ऑन क्लिक इवेंट पे। चलिए एक और डायलॉग बॉक्स देख लेते हैं जहाँ हमारी कंप्लीट चीज़ें यहाँ पे एंड हो जाएगी। प्रॉम्प्ट डायलॉग बॉक्स जो है काफ़ी यूज़फुल है, पॉपअप के तौर पर इसको यूज़ किया जाता है इनपुट के लिए, यानी कि रन टाइम पे अगर यूज़र से इनपुट लेना है तो उसके लिए यहाँ पे इनपुट किया जाता है, ठीक है। मतलब एक प्रकार से इंटरेक्शन करता है ये रन टाइम पे यूज़र के लिए, ठीक है। तो एक प्रॉम्प्ट बॉक्स आता है जिसके अंतर्गत हम देखें तो लेबल आता है और एक डिफ़ॉल्ट स्ट्रिंग आती है, तो ओके और कैंसिल होता है। तो चलिए इसको हम हल करते हैं। जैसे हम यहाँ देखिए एक वेरिएबल लेते हैं, वेरिएबल के अंतर्गत प्रॉम्प्ट भर देते हैं और जो भी वैल्यू आती है वो वेरिएबल में यहाँ पे प्रिंट हो जाएगी। चलिए हल करते हैं, यहाँ पे इसको मैं हटा देता हूँ। एक वेरिएबल लेते हैं नेम, ठीक है, और नेम में हम करते हैं प्रॉम्प्ट, और प्रॉम्प्ट में हम कर देते हैं प्लीज़ एंटर योर नेम, ठीक है, ये कर देते हैं हम। और यहाँ जाकर हम इसको एक वेरिएबल जो हमने लिए नेम उसको डॉक्यूमेंट डॉट राइट करके हम प्रिंट करा देते हैं नेम, ठीक है, इस प्रकार से। चलिए यहाँ पे हम इसको रन करते हैं। ये देखिए एक बॉक्स आ गया, हम लिख देते हैं यहाँ पे एस एस डब्ल्यू एजुकेशन, ये हमने नाम लिखे और ओके करें। ओके जैसे करें तो हमारी स्क्रीन पे ये आ गया है। तो ये जो होते हैं प्रॉम्प्ट बॉक्स होता है, हम इसको फंक्शन के तौर पर भी ले सकते हैं और ऑन क्लिक इवेंट में भी इसको उपयोग कर सकते हैं। ये सारी नोट्स आपको जो है मिल जाएगी यहाँ पे। जैसे एक एप्लीकेशन है Sarkar Study Waves Education, उसमें आप जाओगे तो कंप्लीट आपको सीरीज़ वाइज जो है लेक्चर मिल जाएंगे, ठीक है, आ, मतलब एच टी एम एल के भी मिल जाएंगे, सी एस एस के भी और जावास्क्रिप्ट के भी, और ये कंप्लीट रूप से आपको वहाँ पे मिल जाएगा। वेब डिज़ाइनिंग कोर्स के अंतर्गत भी मिलेगा और सेपरेट सेपरेट भी आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप सारी चीज़ों को देख सकते हैं, ठीक है। इस आ, यहाँ पे आई बटन भी आती है, वहाँ सारी चीज़ें प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी आपको, तो उनमें भी जाकर आप देख सकते हैं। और नोट्स आपको टेलीग्राम में आप मैसेज करेंगे तो वहाँ पे भी आपको मिल जाएगी। आई होप सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, एच टी एम एल से रिलेटेड, सी एस एस से रिलेटेड या जावास्क्रिप्ट से रिलेटेड, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सीरीज़ के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।